अस्सलाम अलाइकुम Novels Library में खुशाम दी हमारी Novel वडेरा सिस्टम बेस नोवल है वनी बेस नोवल है रिवेंज बेस है आफ्टर निकाह बेस पोर्स मेरिज बेस रूड टीचर एंड स्टुरेंट बेस वेरी रूड हीरोस मरीज एंड वरीद सिद्धी रूड हीरोईंस नश्रा एंड नार और हैप्पी एंडिंग नोवल है हमारी चारिए बढ़ते हैं नोवल के जाने मिल गया तुम्हे सुकून और तनफुर से देख रही थी यही चाहते थे तुम मकसद पूरा करी लिया आखिरकार उसकी दबी दबी मुस्कुराइट नश्रा को और भी ज़्यादा सेखपा कर रही थी अभी कहां पुरा हुआ बीबी एभी तो बहुत सी मसाफ़त और तेकर नहीं है थीनी पर हाद बांधे उसके सजे रूप पर तन से फ़र निकाह डाल कर वो कमरे से जा चुका था कि मुतमेइन अंदास पर वो घुस्से से अपने गिर्ट लिपते सर ताज टुपटे को एक जटके से अपने तन से जुदा करके बैट पर फैंकते मुठिया भेंच गई थी तो फिर जान लोके आज के बाद तुम्हारी जिन्दगे को मजीद जहन्म बनाने में मैं सबसे ज़्यादा पेश पेश हूँ उसके हुले से दान पीसकर और मुखातिब हुई थी निकाहा कर लिया है मगर बीवी हूँ मेरी जूती भी तुमारी बीवी ना बने उसका घुसा किसी तौर कम होने में नहीं आ रहे था घुसे से बैट सूट का शिशे के सामने खड़े होकर परपल दीदा जेप काम वाले सूट में अपने सजे सौने रूप को देखा इस मन्हूस के लिए सैयार हुई थी मैं तेजी से सब देवर उतारा घुसा शदीद था बस नहीं चल रहा था कि वो दोबारा सामने आर उसका सर तोड़ दे कब सोचा था वो जिसकी कोई शनाक तुना थी जिसका सारे जिन्दगी मजाख उड़ाया था आज ही उससे इतना अहम रिश्टा दूर जाएगा और वो तो हमेशा से उससे नफरत में पेश पेश रही थी आह खिसमत नहीं दिन भी दिखाने थे मार्च तुम जैसे दो टिके के इनसान से मेरा अब निकाह भी होना था वो अपनी खिसमत पर इस लमें इतना मातम करती कम था तुम्हारी पाकिस्तान वापसी कब है उसके कंदे पर साटिकाए उदास नजरों से सामने देख रहे थी कल है वो मसलसल मुबायल पर मस्रूफ था वरीद तुम इस वक मेरे साथ वक गुजानने आये हो उसके मुबायल पर चलते हातों और उसकी बे तहज़ी पर वो जटके से कंदे से साटिका उठा कर खबगी परी निगाह उस पर डाले बोली यार अब तुम्हारे साथ होने का ये मतलब तो नहीं कि मैं पूरी दुनिया से कटके रहूं उसका यूं हंग जाताने वाला अंदास उसे एक आंख नहीं भाया था मैं नोट कर रही हूं कि तुम्हारी बाजु को एक जटके से उसके बाजु से निकाल कर उसकी चानब खश्मा की निगाहों से देखने लगा तुम्हें अभी हकीकत तस्लीम कर लेनी चाहिए कि तुम्हारा और मेरा साथ यहीं तक था उससे आगे का खुआप तुम नहीं देखो तो अच्छा है उसके पास से उ जिसे वो फिछले छे सालों से जानती थी नजाने कितने दिन शामें और हता कि राते तक उसके साथ गुजार चीथी आज उसे वो कोई अजनवी महसुस हो रहा था कि आँखों में अजीव सी बेकानगी थी मैं महबत करती हूँ तुमसे तब डबाई आँखों से उस बेमहर को देखते वो बस रोने के करीब थी ओफ प्लीज जैने बी प्रैक्टिकल ये महबत औहबत कुछ नहीं होता बस जरुरत होती है मुझे तुम्हारी और तुम्हें मेरी जरुरत बस यही तक भी बाकी सब बेकार की चीज़े होती है और तुम जैसी एक फॉरें लड़की मसा चको और ऐसे किसी दिन मेरी जगे तुम हो और कोई तुम्हारी इस जजबे का ऐसे ही मसा पुड़ाए अपनी जगे से हरी होती हो एक एक लफ्स चबा कर बुलती बेदर्दी से आंखों से बहने वाले आंसों को साफ करती ते जिसे पाक से निकलती चली गई उस वास की थी तुमने फोन पर वो जो बैट पर बैठी पप से उसके इंतजार में थी उसे यूँ घुसे में अपनी जानी बढ़ते देखकर अभी समलने भी नपाई थी कि वो उसका मुह अपनी हाथ में दबोच कर जटका देखकर बुला तुम जैसी औरतों के साथ सिर्फ वक्त को हसीन बनाने के लिए चंड लम ही गुसारे जाते हैं इससे आगे कोई और मकाम नहीं दिया जाता जितनी जल्दी हो सके इस बच्चे से अपनी जान चुरूआओ और क्या गरंटी है कि ये बच्चा मेरा है वो उसके कानों में जहर घोल रहा था महर निगार की आँखों से आंसू बहने लगे एक जटके सुसका मूँ छोड़ा साइं आप जानते है कि मैं इस कोटे की जिनत बनते ही आपके हिस्ते में आई थी इस कवर से वो अपनी बेगुनाही का सबूत दे रही थी मुझे क्या मालूँ जैसे जूटे तालुग तुम लोग बनाती हो वैसे ही नजाने कितने चूट और घड़ती हो मगर मेरी बात याद रखना उंगली उठा कर उसके खुबसर चेहरे को तनाफूर से देखते वानिंग का अंदाज अपनाया तुम किसी का कारناमा मुझे नहीं थोग सकती और फर्स करो ये मेरे और तुम्हारे हसीन पल की यादकार के तौर पर तुम्हारे वजूद का हिस्ता बन भी गया है तब भी मेरा इससे कोई तालुग नहीं हो सफ़ाक अंदाज अपनाय हुए था अभी कल ही उसे मालुम हुआ था कि जिस कोटे वाली से वो एक महीने से तालुग बनाए हुए था तो उसके खून को खुद में सेंच रही थी बसे सुनना था कि मलिक सर्फरास कुसे में पागल होकर चहर में उस पौठी में पहुंचा जो महनिकार के हुसन के नजराने के तोर पर से देर रखी थी निकार तुम जैसे से तो किसी सुरत मैं नहीं करने वाला, तुम भी इस मसीबत से चुटकारा हासिल करो वैसे भी मैं एक मेनी से ज़ादा किसी के साथ रहना पसंद नहीं करता मेरी बीवी मेरे घर में मौजूद है और अलाद भी आनहीं वाली है मगर तुम उसे बावर करवाता नखुआ से तुम उसके जाने वंगले उठा का उसे कड़ी नजरों से देखने लगा तुम किसी सुरत और मुकाम हसिल नहीं कर सकती हमारी औरतों की एक इज़त है तुम जैसी उसे उनका क्यात मुकाबला इसके लहजे का जहरी लपन महनिगार की दिल को चलनी कर रहा था और इन्ही इज़दार औरतों से चुप चुपा कर आप जैसे अपनी इज़द को बढ़ाने हमारे कोटों पर आते हैं शिकवा कुना नजरों से जो सास उसने बुला उमलिक सर्फरास से बरदाश नहुआ बकवास करती हो उल्टे हाथ का थपड़ अपने से चंगस के फासले पर बैठी मैं निगार को मारने में उसने पल भर की देर नहीं की थी गाल पर हाथ रखी वो उसकी आँखों में आँखे डाले बैठी थी मेरा भी वादा है आपसे ये बच्चा आपके लिए उम्तिहान ना बना दिया तो मेरा नाम इस सफ़हस्ती से मिटा देना उसका ने डर अंदास मलिक सर्फरास को आग लगा गया फस्से से उटकर वो कमरे से बाहर चला गया अब की बार पास पड़े फोन से वो मलिक सर्फरास का नंबर मिला रही थी कुछ देर पहले ही वो डेरे से वापस आय थे मरदान खाने मौजूद मुलाजिम से मारिच के बारे में सफसार किया मलिक जी वो तो पिछले बाहर में मौजूद है नहर वाले लोगों का कुछ मसला था बस उसे के सिलसले में उनसे बाच्चित करें मौलाजिम ने तफसील बताई उसको बो फौरण मेरी बात सुने और उन लोगों को बिठाओ मैं खुद इस मौमले को सुनूँगा मुसीबट डाली हुई है इन लोगों ने लाडाए ठगडों से बास नहीं आते अपनी पक को गुसे से सर से उतार कर सामने मौजूद लगड़ी की खुद सुनूरत मेस पर रखते बोले जी मलीक साब मुलाजिम फौरां से पहले मारिच को बलाने भागा अभी उन्हें इंतजार करते ज्यादा वक्त नहीं बुज़रत था के दाएं जाने से काही रंगे शल्वा खमीज में कंदों पर हल्के सुर्मई रंगी चादर फैलाए आंखों पर संग्लासस लगाए उन्हें वो किसी शहजादे से कमना लगा अपनी उलाद से बढ़कर उन्हें उसे चाहा था और उसने भी हमेशा इस चाहत का मान रखते उलाद से बढ़कर उनसे महबबत की थी उनके पास आते ही हमेशा की तरह चुपकर उनका दाया हाथ थामकर महबबत से लबों से लगाया जी बड़े साई मौदिब अन्दास में हाथ बांदे सा जुकाई उनके पास खड़ा था कैसा है मेरा शेर सुबा से नजरी नहीं आया महबब से चूर लहजे में पूछा उसे मखातिब करते उनके लहजे में बेहत फखर शामिल होता था नहर वाले मौमले में मसरूफ था ये नफरत और भी बढ़ चुकी थी जो हुकम बड़े साई मौदबाना अंदास में सर को होले से जुका कर हो होली के अंदर के जाने बढ़ा घंटे बाद उसकी फिजारो हुआ से बाते करती शहर के जाने बढ़ गई अपनी अडियल मन कोहा से तो वो भी अच्छी तरह वाकिफ था और उसे राह रास्त पर कैसे लाना था उससे भी वाकिफ था और फिर उसने अपना कहा पूरा कर दिखाया महनिकार, इंतिजार ही कर भी रह गई मगर उसने नहीं आना था वो नहीं आया हर तरह का तालुक वास्ता वो खतम कर चुका था सिर्फ ये एक कोठी उसके नाम थी वरना शायद वो उसे यहां से भी दर्बदर कर देता कोठी बेच करो एक छोटा घर ले चुकी थी वो वापस कोठी जाना नहीं जाती थी वज़ इसके अपनी जात नहीं बलके उबस्ता था मलिक आयाज ने उसके वादे पर सब मख़ी रखते ना सिर्फ उससे मलिक सर्फराज की इस बेराहरवी पर माजूरत की थी बलके उसका और उसके बच्चे का खच्चा पानी भी उठा लिया था मलिक सर्फराज की सरकत की तजदीक मलिक आयाज ने उसके खास बंदों से उखलवा कर ली और जो इस बात में कोई शक ना रहा कि महरनिगार के कोफ में पलने वाला बच्चा उसके भाई का ही है तब वो खुद को महरनिगार की मदद करने से रोक न पाए इस बच्चे को नाम भी मलिक आयास ने दिया था मारीज उन्हें अपने बेटों साही लगता था इसलिए उसकी इफाज़त और उसकी परवर्श में उन्होंने कोई कसर न उठा रखी थी आ गया मेरा शेर चौदरी वज़ाहत अली उसे गले लगा कर उसकी पीट थप थपा कर बोले कैसे यह आप अब बस आई को महबब से उनके हाथ चुमकर आँखों से लगाते भूला मैं फिर से जवान हो गया हूँ उसके चौड़े कंदो को थामकर मुस्कुराती आँखों से अपने खुबरू बेटे को देखा जो बाहर की दुनिया में जाकर भी अपने असर रंग नहीं भूला था कुछ देर पहले ही उनका बड़ा बेटा चौधरी वलीद उसे एरपोर्ट से लेकर आया था और चंग घंटों बाद ही नहां दोकर वो उनकी खिदमत में हाजिर हो गया था सफेद करकड़ाता शलवार खमीस पहने अपनी मकसूस खांदानी चादरकंदों के गिर्द ओड़े उनका वरीद उनकी आँखों को ठंड़क पहुँचा रहा था आप हमेशा से ही जवान हैं वो भी भारी मूचों तले उना भी होंटों पर मुस्कुराहत लाकर बोला चलो कोई रोटी टक कर खाते है वली से छोटे हुदैद ने सवाल किया भाई इन्शालला अगले हफ़ते से वनैपकिन से मूँ साफ करके बोला ले अभी तो तू आया है और अप पिसे शहर चला जाएगा माँ को बस तरसा कर रख उसके साथ वाली कुर्सी पर मौजूद सुग्रा वेकम ले जिम उदासी ले बोली बस कर ये दूसरी की चाक्री अपने बाब दादा की जमीने को देख सामने ही उसकी दादी रुकया बेकम मौजूद थी परख्त चहरे वाली सब्तर साल की होकर बिंकर रॉब और दब्दबा वैसे का वैसा ही था नखुष से बोली सुग्रा ने एक नजर बेटे को देखा उन्होंने बड़ी कोशिश की थी उनकी उलाद में इस खांदान और यहां के लोगों जैसे खरूर और रौनियत ना आए मगर इस खदर काम्याब नहीं हो सकी खुद वो आजज़ी पसंद और अल्लाह से डरने वाली खांदून थी मगर यहां एक से एक गरूर में डुबा वजूद था और यही गरूर उनकी उलाद में भी था बहुत से है यहां बाब दादा की चायदाद को देखने वाले मुझे अभी सिफ अपना शौक पुरा करना है और पिएचडी में मैंने उन जमीनों पर उगाने और दबाने के लिए नहीं की एक वही था जो रुकया बेगम को यू जवाब दे सकता था कुछ वो उनसे खफा भी था और यह खबगी बहुत सालों से थी वो चानती थी कि वो हग बचानी पैसी लिए उसे कुछ कहती भी नहीं अच्छा अच्छा चल तू शौक पूरा कर चौदरी वचाहत ने पौरन बात बदा और तेरा शादी का क्या इरादा है या फिर जोग ले रखना है सारी उमर रुकया बेगम भी कहां पीछे अटने वाली थी उनकी बात पर उसके चहरे करंगी अखलक से बदला किसी और में इतनी जुरत नहीं थी कि उसे ये सवाल पुछते सब उसके जुनून और उसकी इसपास से जुड़ी शिदत से वाकिफ थे जोग लेगी मेरी जूती मुझे सिर्फ बदला लेना है पहले वो लेलू फिर शादी भी कर लेंगे उसके लहज़ में नफरत थी या बदले की आग की तपिश अंदाजा लगाना मुश्किल था और आप तो ये बात पूछे ही मन आपकी लापरवाही की वज़े से मैं इस आग में जल रहा हूं रुकया बेगम की आँखों में आँखे डाल कर बोला घुस्से से नैपकीन टेबल पर फैंक कर जोर से कुरसी पीछे घसीड कर तनफन करता निकल गया अमा साहीं हट करती है आप आज ही वो पहुँचा है और आज ही आप ये मन्हूस दिकर लेकर पैट गई चौधरी वज़ाहत मा को मलामत करने लगे तो तुम आज गाउं जा रही हो वो दोनों इस वक्त हॉस्टल की ग्राउन में बैठी शाम के मंज़र से लुप अंदोज हो रही थी हाँ याँ बाबा साही ने बुलवाया है शायद भाई की शादी की डेट फिक्स कर रहे वो बेजार सी घास को नोच रही थी इतनी मुस्तरब क्यों हो वो दोनों दो दिनों से उसकी बेचानी को नोट कर रही थी वो दो दिनों से उसकी बेचानी नोट कर रही थी क्या नहीं होना चाहिए वोल्टा से सवाल करने लगी तो तुम्हारी इस हरकत के बाद तुम क्या समझती हो तुम्हारे बाबा साइए तुम्हें खुलो की हार पहनाते यकीनन सब इस्थतार लोग बेटी की बेरारवी देखकर इसी तरह से किसी भी एरे गेरे के साथ बादने पर तयार हो जाते है वो भी उसकी हरकत पर अब तक उससे खफ़ा थी अब तुम शुरू हो जाओ अरे मैंने कौन सा उस साइम कमीने से शादी कली थी इस कदर डरपोक मर्द मैंने जिन्दगी में नहीं देखा अरे बजाए खुश होने के के लड़की खुद चल कर उसके घर आ गए है अपने माबाप पर फिर मेरे माबाप को इंवोल कर गया वो अभी भी अपने किये पर शर्मिंदा नहीं थी की बात सुनकर वो अफसोस सर हिलाने लगी यानि तुम अभी इस बात को मामुली ले रही हो और जितना उसकी अकल पर अफसोस करती कम था नार तुम भी न है दे यार कितना बड़ा एडवंचर कर रही थी मैं अब वो बुस्तिल मेरे बाप की हस्यास से डर गया अब बाबा साई ने भी पकर कर उस नीच शक्स के पले बांदिया उसके लहज़े में भी भी मारिज के लिए नफरत थी नार के दिल को कुछ हुआ वस एक नजर उसे देख कर रह गई वो मारिज से अच्छे से वाकिफ थी कई बार उसे उन्हें हॉस्प्रेल लेने आते देखा था इस लम्हें नशरा की बे अपली पर माता मी कर सकती थी जो इतने डैशिंग और असल मर्द को छोड़ कर अब भी साइम जैसे बंदे के ना मिलने पर अफसोस कर रहे थी बीबी आपको लेने आए है हॉस्टल की एक मुलाजिमा तेजी से उनके करीब आते बोली अच्छा आ रही हूँ बाकी सब को भी बता दो मुह बिगाड़ते बोली प्लीज नशरा अब मजीद कोई बेवकुफी मत करना वो उसे समझाए बिना न रह सकी हाँ एक मैं ही तो बेवकुफ हूँ बाकी सब तो अकल मंद है उसे जटकर खड़ी वी अच्छा आप खफा मत हो वो भी उसके साथ खड़ी होते उसे बेख्यार बाजो के घेरे में ले गई उसकी खबगी कहां उसे चैन लेने देती थी चलो मुझे छोड़ने आओ और हाँ अगर भाई की डेट फाइनल हो गई वो तो तो तुम्हें हवेली बुलवा लूँगी और मैं कोई इंकार न सुनो उसकी बात पर वो उसे बस देख के रह गई सोचूंगी वो ठंडी सांस लेकर बोली सोचने की नहीं हो रही बस मैंने कह दिया ना आना है तो आना है वैसे भी तुम्हारी कौन सा कोई आगे पिछे है के तुम्हें इजाज़त लेनी पड़ी वो चल्दी में हद गलत पात कर गई अपने कहे अलफास की संगीनी का एहसास तब हुआ जब नार उससे चंद कदमों के फासले पर रुक गई चंद कदम लेने के बाद उसे एहसास वो अकेली चल रही है मुरकर नार को देखा तो एहसास हुआ कुछ गलत बोल गई है I am sorry नार लेक्तम वापस आते वो मुलतजी लहजन बोली और मश्किल अपने आंसु पी कर मुस्कराई कोई बात नहीं कुछ गलत भी नहीं कहा तुमने हसकर उसकी बाठ ताली नहीं यार मैंने तुमें हर्ट कर दिया वो उसके कंदों पर हाथ रखकर बोली अब पश्टाई के क्यों बिना सोचे समझे बोलती है आपी जल्दी करें मारिश भाई कब से इंतिजार करें इससे पहले कि उन दोनों में मजीद गुफ्तगू होती हानिया भागती हुई उन तक आई मारिश का नाम सुनते ही नश्रक हलक तक कड़वा हो गया जबके नार का दिल बुरी तरह धरका चलो जाओ तुम अब मैं गेट तक आती हूँ इसका हार पकड़कर वो तेजी से लिए अंदर की जानी पड़ी कुछ दिर बाद ही वो उन चारों की हमरा उनकी गाड़ी तक आई चेरह हजब मामोर चादर से चुपा रखा था सिपां की दिखाई दे रही थी मारिश ने एक निगाँ गलत नार पर डाली इसे एक नजर देख कही दिल अंदर तक सरशार हुआ गाड़ी की सीड समालते भी साइड मिरर से नार को देखना नहीं बूला था सब खामोशी से फिजारों में बैठ चुकी थी नार की बहुत मन्नतों के बाद सबब नशरा खामोशी से इस लमय जीट में बैठ चुकी थी नार की नजर बेसाखता मारिज के जाने उठी इसे अपनी जाने देखता पाकर वो बुखलाई तेज़े से नश्रा को हाथ लाकर वो अंदर के जाने पड़ गई मारिज के जहरे पर खुश्खवार से मस्कुराहाट बिकरी उनकी नजरों की यांख मचोली नश्रा की नजरों से उचल न रह सकी चल लमे तो वो गूं रह गई कुछ दिर बाद एक जहरेली मस्कुराहाट उसके लबों पर बिकरी क्या कर रही हो तिम यहां उच्छोट इसी बच्चिस लमे बाग में हवेली के बाकी बच्चों को पिलते हुए देख रही थी अभी चंदमी हुए थे उसे वहां खड़े जब उसके अकब से उससे चंद साल बड़े एक लड़के की करक्त आवाज उसकी समाहतों से टकराई वो डर कर उचली खौफ जदा नजरों से पीछे मुर कर देखा ये वही बच्चा था जो उसके यहां आने पर उससे नार्वा स्लूक रखे वे था दो दिन पहले भी उससे मार खाई थी और अब वो फिर से खुसीले तासुरा लिए उसकी पीछे कड़ा उससे घूर रहा था मैं तो बस ऐसे ही यहां खामुश अभी उसकी आवास अलग से खुरी तरह निकल भी ना पाई थी कि एक जोरदार था पर ने उससे बिलकुल खामुश करवा दिया मेरे आगे बोलती है तु है क्या उसकी दो चोटियों में से एक को जोर से अपनी गिरफ्तम लेते उसके सर को जोर से जिंचोडा वो तकलीब से बिलबिला कर रह गई आएंदा मेरे सामने जुबान मत चलाना वो इस लनों से 10 साल नहीं 30 साल का इस हवेली का वो मर्द लगा जो औरतों को किसी काबिल नहीं समझते जमीन पर पटक कर वो गिर जा वो जा 28 साल की कली इस जुल्म पर किसी को अपनी मदद के लिए बुला भी नहीं सकती थी उसका यहां था ही कौन वाक्त ने उन जालिमों को उसका हाकिम बना डाला था आप वो जैसे चाहे उसे इस्तिमाल करते अपनी हिच्टियों पर ममश्किल खाबो पाते अपना ना सावचूत खसीड कर चामन के दरखत के तने से लगकर सुकर सिमट कर बैठी नजाने कितनी देर रोती रही कभी काल पर हाथ रखकर जलते काल को सहलाती कभी अपने बालों को थाम कर उनकी तकलीफ कम करने की कोशिश करती अमा मुपर हाथ रखके माँ को आवाज भी नहीं दे सकती थी कोई सुन लेता तो उसकी और भी शामत आनी थी वो नहीं जानती थी कि इस लड़के को उससे क्या बेट था बस उसका जब दिल करता उसे धनक कर रख देता और कोई बच्चा उससे इस तरह पेश नहीं आता था मगर ये न जाने क्यों मत मारो मुझे मैंने अमा मैंने क्या विगाड़ा है तुम्हारा वो जोड़ जोड़ से चिला रही थी बिलक रही थी मगर वो वहशी बिना उसे अपनी वहशत का निशाना बिना सुने उसे अपनी वहशत का निशाना बना रहा था बकवास बनकर खमीनी कहींगी तो है तेरी वज़े से उसका थपर इस कदर जोड़दार था कि उस बेचारी के होट फड़ गए मगर वो किसी सूरत उस पर रहम करने को तयार ना था बेटा वो तुमें बताना था एकदम मनजर बदला कोई फोन पर ना उसे शल्टन याद रही ना कोई और कैसे हुआ ये इतनी पहरेदारी में कैसे मैं छोड़ूंगा नहीं एक एक को उधार रहा था अपने बाल नोच रहा था कैसे फिला ते वो उट बैठा आंके फार कर इर्दिर देखा मगर वहां कोई ना था चेंटन थी ना ही ये उसका फ्लैट था वो तो इस लंभी हवेली में अपने कमरे में मौजूद था मगर ये खुआब बहुत सालों से ये खुआब उसे तंग कर रहा था सरहातों पर गिरा एक लंबी सांस खारिच करता वो कमफटर गुस्टे से खुद पर से हटाता जल्दी से उठा साइट टेबल से मुबाइल उठा कर वहां से वक्त देखा रात के धाई बज रहते हर सीम तो सनाटा था मुबाइल वापस पटखकर सिग्रेट और लाइट उठाकर बालकुनी के जाने रुप किया नॉंबर के खुन खवा ने उसके जल्दे दिमार को पुर्सकून किया सिग्रेट सुलगा कर बाग में मौजूद किसी कहर मरई नफ्टे को पर फैंक कर पाओं से उसे ऐसे मसला जैसे सिग्रेट नहीं उसे तकलीब देने वाला वो शक्स हो मुबारक हो अल्ला ने आपको दो बेटियों से नवाज है वो जो कबसे मस्तरिप सा इधा से उधार चक्कर कार रहा था डॉक्टर के बाहर आकर खुशकवरे सुनाने पर थम सकया उसे आज ती के शायद बेटा हो मगर अब उसके बाद आपकी वाइफ दोबारा बच्चा कंसियों नहीं कर सकती लहाजा अब दोबारा आप ऐसा कुछ मत कीजेगा वरना उनकी जिन्दगी की हम गैरंटी नहीं दे पाएंगे अब भी इस बहुत पैचिदा था मगर अल्ला ने इन दोनों की जिन्दगी रखी थी इसलिए ये दुनिया में आई डॉक्टर की बाद पर उसके कंदे चुप कर रह गए पिछले छे सालों से उसके साथ यही हो रहा था सिर्फ एक जरनाब थी उनके तीन साला बेटी जो उनकी आउलाद में से अब तक जिन्दा सलामती बागी सब बेटे अल्ला को प्यारे हो चुके थे एक बार अल्ला ने बेटा सही सलामत दिया मगर डिलेवरी के चंगांटों बादी अल्ला ने उसे वापस बुला लिया नजाने किसकी बद्धुआएं मेरे बच्चे की खुशियां खा गए इश्रत बेकम रोते वे मलक सरप्रास के कंदे के साथ लगकर चहको पहको रोने लगी किसी की बद्धुआएं नहीं इनसान के अपने आमाल कभी कभी उसकी राहें घोटी कर देते है शुकर करो अल्ला ने उल्लाद से नवास है मलिक आयास ने गला कंकार कर एक हाथ से भाई का गंदा थप थपाया अपने बेटों पर गुरूर मत करे भाई की बात वो बरदाश न कर सका हाथ जटा कर नखुआ से बला मैं अपने बेटों पर गुरूर नहीं करता यहीं फर्ग है मुझ में और तुम में अपनी पगड़ी दुरूस करके वो वहां से जा जिके थे चंद दिन बाद ही मारिच को लिए वो हविली में दाखिल हुए कौन है यह बच्चा गंदमी रंगत का प्यार असा साथ साल का बच्चा मली कयास के हमरा आते देख कर रजिया माया को तख्तपा इहत्यास से लिटा कर खड़ी हुई इश्रत बेकमर जरीना के भी तासुरात रजिया से मुक्तलिफ नहीं थे यह मेरे दोस्त का बेटा है माबाब दोनों जिन्दा नहीं है इसलिए मैं उसे यहां ले आया अप से यही रहे का मली कयास की बात पर हौल में आते सर्फरास के कानों में खड़ी थी भाई साहब ऐसी कहानिया बहुत परानी हो चुकी है पताये का सरा कौन से दोस्त का बेटा है यह जब से पगड़ी मली कयास को मिली थी तब से मली सर्फरास वैसे ही भाई से जल रहा था ना पीसी जलन के तहट वो चान बूचकर बाप जैसे भाई पर इंसाम लगाने लगा इसकी बात पर वहां मौझूद तीनों खवातिन के चहरे के ताफरास लमा भर के लिए बदले तुम नहीं जानते उसे बड़ी मुश्किल से भाई की बात को बरदाश्ट करते उन्होंने अपना लहजा एतिदाल पर रखा अगर महनिगार ने उन्हें कसम ना दी होती तो जरूर इस वक्त मली सर्फरास को इस बात का अच्छे से जवाब देते कि खूब कही आपने ऐसे कैसे हम किसी भी एरे गरे को अपने घर में रख ले क्या आप अपने रिवायत भूल चुके हैं हाँ यहां हमारी बेटिया भी है जिन्होंने कलको जवान होना है एक ऐसे लड़के को हम कैसे यहां रहने की अजासत दे सकते है जिसका ना आगा पता ना पीछा क्यों अमा गलत कहा कि मैंने उसने रहुनियत से कहते मा को भी बीच में खसीटा और वो तो हमेशा उसकी अच्छी बुरी बात की तायक करती थी इसलिए तो बिगड़ा था सर्फरास ठीक कह रहा है बेटे हमारी यहां बच्चिया गेरों से परदा करती है कल को यह उसी के साथ यहां बड़ी होगी हम कैसे लोगों को जवाब देते फिरेंगे तुम किसी यतीम खाने में उसे बिजवाओ उन्होंने भी सफाकिस से कहा जिनका आगा पीछा हो करतूद तो कभी-कभी उनके भी ठीक नहीं होते पांदान और हसब नसब से अगर शराफ़त आनी होती है तो इजदतार लोग कभी कोटों परना जाते मलिक आयास ने अपकी बार अपनी संजीदा नजरे भाई की आँखों में गार्टे जैसे से कुछ पावर करवाया मलिक सरपरास की जुबान एक दम तालू से चुपक गई वो किस बात का हवाले दे रहे थे उच चौँक कर उसने मारिच की तरफ देखा उस चहरे ने किसी की याद बड़ी शिदत से दिलाई रंगत एतनी साफ नहीं थी मगर आँखे भू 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 भी थी इशरत बेगम की दिल में मारिच के हवाले से शका चुका था भू से रखने को तयार नहीं थी बहुत देर मलिक आयाज और उनमें बहस चलती रही जरीना की महवियत तूटी क्या आपको भी मुझ पर शक है उनके लहजे में एकास थी जरीना हुले से मस्कुराई क्या आपका ये सवाल करना बनता है क्या अतने सालों में इतना ही जाना है मुझे उनके चहरे का पिनान देकर उन्हें धारास मिली बंदा बशर है लोगों की बातों में आ भी सकती है उनके चहरे पर भी आसुदा मस्कुराहट बिक्री अगर ये आपकी भी ऑुलाद होती तो मुझे इस पर्चे से कोई परखाश नहीं थी हर इनसान अपने किये का जिम्मेदार खुद है अगर आप गुनहा के मर्टकित होते तो अल्ला ही आपके ले कापिये हम इनसान अपने आमान की जिम्मेदार है दूसरों के नहीं बस मुझे तकलीफ हो रही है कि लोग गुनहा का रिष्टा बनाती क्यों भूल जाते है जो जान इस सबकी पादाश में दुनिया में आती ही वो किन तकलीफ हों से उसरती है मैं कोशिश करूंगी कि मारिच को मेरी जानिब से कोई तकलीफ सहनी ना पड़े मगर बाकियों कर मैं कुछ नहीं कह सकती वो सरीना कि समझदारी और खुद से महबब से बहुत अच्छे से वाफिक थे आज भी उन्होंने अपने शोहर को मायूस नहीं किया था दूआ करो मैं उसे पड़ा लिखा कर इस काबिल कर दो कि वो हमारा मौताज ना रहे उन्होंने सत्के दिल से शोहर की बात पर आमीन कहा पुछोगी नहीं इस बचे की असल हकीकत क्या है उनके हाथ ठांते उन्होंने फिरमाईशे अंदाज में पुछा कुछ हकीकते मालूम नहों तो ही बहतर होता है लोगों के असल जहरे अगर नजर आ जाए से इतिमाद उच जाता है मैं चाहूंगी कि आप सर्प्राइस भाई के सराथ को कभी फाश न करे अल्लह बहतर हिसाब लेने वाला है जरीना के बात सुनकर उगूंग रह गए आपकी कोटे वाली बात पर सर्प्राइस भाई का चुपोना शायद और किसी को महसूस ना हुआ हो मगर मैंने इस खामशी से बहुत को चाफस कर लिया नजरे उठा कर उन्होंने शोहर की हरान नजरों में जानका वो वाकि बहुत जान दीदा औरती आज मली कयास को इस बात का यकीन हो गया थी आप अल्लह का इनाम है मेरे लिए बेख्तियार उन्हें सुद में समोते वो सरगोशी नमा आवास में बोले अल्लह सक्की परदबोशी करे उनके सीने पर सरकते जरीना ने सची दिल से दुआ की जू ही उसकी पिजारो हवेली के पार्किंग एरिया में रुखी तब लड़कियां हौले से अपनी अपनी चादरे समाल के उतरी अंदरूनी हिस्से से दो तीन मुलासिम आए उनका सामान गाड़ी से निकालने लगी नश्रा भी अपनी जानिब के दर्वासा खोल कर उतरी ड्राइविंग सीट से उतर कर मारिज गाड़ी के करीब खड़ा उसके उतरने का मनतजर था सुनो मैंने चपल पहन ली है मेरी हिस गाड़ी में रखी है मेरे कमरे में लेकर जाओ गाड़ी से उतर कर अंदर की चानिब इशारा करते और तहक्म से मारिज से मुखातिम होती अंदर की चाने बढ़ने लगी अम्मा नाजीरा बीबी के कमरे में उनकी जोधियां पहुचा दे उसकी हुकम के जवाब में मारीज ने पास खड़ी अम्मा नाजीरा का ओवास दे अपनी हुकम अदोली पर वो भुना कर मुड़ी और उसके करीब पहुच को उसके सीने पर उंगली रख कर बोली तुम लेकर आओगे मेरे कमरे में समझे मगरूर लह जिनों से उसकी एहसियत बावर करवाने लगी उसकी बात और हरकत पर उजच करने वाली मस्कुराइट उस पर उच्छाल कर दाइन हांसे गिलासे सतार कर कमीज की अगली जेब में रखते ऐसे मस्रूफता जैसे वो उससे नहीं किसी और से मुखातिव हो मुस्कुराइटी नजरों से एक नजर अपने मुकाबल गुस्ते से लाल जहरली नश्रा को देखा काश कि मैं अमा नजरा होता आपको हुकम बचा लाने में एक सिकन की भी ताखिर ना करता वैसे आज मलिक आयास सहाब से मलिक सहाब से पूछ लेता हूँ कि आज से बीबी के हर काम आप मेरे जिम्में लगा दे हत्ता कि गारी में बिठाने हैं गारी से उतार कर उनके कमरे तक पहुँचाने कामल भी कहें तो मैं अपने इन नातवां बाजों से अंचाम दे लिया करूँ ताके बीबी को फैर जमीन पर रखने की भी जहमत ना करनी पड़े फिर आपके कमरे के सफाई भी मैं अपने जिम्में लगवा लेता हूँ और अगर कहती है तो जब जब आप रातों को डरकर अमा नजीरा को अपने कमरे में सिर्वाती है तो खिदमत भी मैं ही अंचाम दे लेता हूँ और हाँ रुकिए आपके बालों में बरश भी आज से मैं ही कर दिया करूँगा और जब आप वाश बन करो अपनी बकवास वो जो नजाने क्या क्या खिदमतों को अपने नाम लिखवाने के दर पर हो रहा था नश्रा को उसकी फिल अफचानियों को टोक नहीं पड़ा तो चेहरा जो कुछ तेयर पहले गुस्से से लाल हुरा था अब भया की लाली बिखर गई थी उसे अंदाजा नहीं था नहीं का नामे पर साइंग करती वो उसके इस कदर बेबाग गुफदगू करने लगेगा आएंदा सोच समझ कर मुझे मेरी हैसियत बावर करवाईएगा वो क्या है ना ये वक्त ने बहुत कुछ बदल दिया है एक गहरी निकाह उस पर डाल कर हौले से मुस्कराती मुच्छों को ताउं देते उसे मजीद आग बगुला करके ये जब उटा अमा मेरे जूते लेकर आएं अपनी लोड़कडाती आवास पर बमश्किल काबू पाते मरदान खाने के जाने जाते मारिज के पुष्ट को गूरती वो चादर जटकते जनान खाने के जाने पड़ी सर आप यकिनन हमारी यूरिसिटी की तरक्षी में चार चान लगा देंगे प्रिंसिपल के आफिस में बैठा हो बहुत देर से दाद औ तहसीन वसूर कर रहा था सर वरीद कोई भी मसला हो आपने बेची जख हमें कह देना है सब उसके आगे पीछे बिच रहे थे और क्यों न बिचते बाहर की यूरिसिटी छोड़ कर वो यहां अपने मुलक में नौकरी करने आया था और फिर इस कदर टैलेंटेड उस्ताद उन्हें शायद मिलता ना सिर्फ टैलेंटेड था बलके घजब का वजिया और यंग भी था चादरियों का गरूर उसमें भरा पड़ा था अभी भी कब से बैठा किसी को खातिर में नहीं ला रहा था मैं अपने मसाइल खुद ज़्यादा बेहता तरीके से हल कर लेता हूँ आप परेशान ना हो शिस्ता अंगरिजी और गैर मलकी लहजे में अपनी बात कहकर वो उन्हें मज़िद इंप्रेस कर रहा था प्रिंसिपल ने फखर से मस्कुराते महां मौझूस सबसादेजा को ऐसे देखा जैसे कह रहा हूँ देखा मेरी चॉइस क्या गोहर नायाब ढूनकर लाया हूँ कल से मैं अपनी कलास से इंट्रो के साथ जहां से आपके पुराने टीचर ने छोड़ा था वहीं से शुरुआत कर लूँगा आप सब बुक्स और माटेरियल मुझे मुझे मुईया कर दीजिए ऐसा मैसुस हो रहा था वो अपनी तारीफों से अब बेज़ार हो चुका था कली वो गाउ से शेहर आया था शेहर में उनकी कोठी मौझे ती जो भी पढ़ने की गर्स से यहां आता था उसका खियाम उसी कोठी में होता था अपसे वो कोठी वरीद के जर इस्किमाल होने वाली थी आज उसका स्टाफ से मुलकात का दिन था और कल से उसने जोइनिंग देनी थी उसे रुपे पैसे की कमी नहीं थी इसलिए उसे इस तीस से गर्स नहीं थी कि वो कहां पढ़ा था बस उसे अपना ये प्रोफेशन बनाना था उसका इरादा अपना कॉलेज बनाने का था मगर उससे पहले वो एक्सप्रियंस लेकर सब बारी के उकम अदे नजर रखना था था कॉलेज की जमीन वो बहुत पहले ही गे चुका था जब वो अभी पिएजडी कर रहा था बस कुछ साल यूनी में जॉब के साथ साथ उसका इरादा कॉलेज तामीर करवाने का था उसका ख्याल था कि इसी यूनी से वो हुनहार तालिब इल्मों को भी चुनकर अपने कॉलेज पढ़ाने की आफर करेगा बहुत कुछ सोच कर यूनी आया था तौका के एन मताविक हर कोई उससे मरूब नजर आ रहा था एक तो उसकी अपनी शक्सियत भी फिर बाहर की डिगरी का टेक दोनों ने मिलकर उसे इन सब में नुमाया कर दिया था यहां आकर चन्ड एक पुराने स्कूल के दोस्तों से रापता भी किया उससे मिलने को विताब थे अगले दिन यूनिशिटी क्लासेस के बाद उसने दोस्तों से गेट टुगेदर का फैसला किया था कुछ ही देर बाद प्रिंसिपल के आफिस ते उठकर सार सक्रिया की हमरा वो अपने आफिस के चानिब बढ़ गया बहुत देर से वो उसे एक लड़के के साथ हस्ते देखकर पैचोताब खारा था वोसेली नजरे नकाब में छुपे चेरे को बुरी तरह गूर रही थी जैसे ही वो लड़का यूनीक के अंदर की चानिब बढ़ा वो तेजी से गाड़ी गुमा कर इसके सामने ले आया यूँ अचानक गाड़ी सामने आने पर वो दर कर दो कदम पिछ़टी अचंबे से गाड़ी मौटूत मारिज को देखा वो संग्लासिस आंकों पर लगाए मूँ पर संजीदा तासुरात भी खिरे सामने के जाने देख रहा था अपने मक्सूस मलिकों वाले हुलिय शल्वार फरमीस पर चादर डाले वो नार को हैरा था उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो यहां क्यों है आप कली तो नश्रा और बाकी सब को हवेली लेकर गए है इसका जीब पुरसरार अंदास पर आखिर उसे ही आगे बढ़कर उसे याद करवाना पड़ा गारिंग बैठो की बात के जवाब में उसका हुकम नार की समझ से बाहर था क्या कह रहे आप वहरा जदा से पूछने लगे कम सुनाई देता है इस गदे की बाते तो बड़ी आराम से तुम्हें समझ आ रहे थी मेरी बाते क्या इतनी पेचिदा है कि उन्हें समझने के लिए बाकाइदा को कोई मौमा हल करना पड़े उसका फंकारता बेलेचक लहजा नार को अब परिशान कर गया वो जो आज तक कभी मुखातिब नहीं हुआ था आज कैसे हक जाता रहा था मुझे समझ नहीं आ रही आप यहां करने क्या है और मुझे पर ये रॉप किस कुशी में चार ले वो भी लहजे को सक्त बनाकर बोली आँखों से नाखवारी वाज़े जहलक रही थी तुम अच्छी तरह जानती हो मैं क्यूं और किसलिए तुम्हें मखातिब कर रहा हूं गारी में बैठो लोग मतवचे हो रहे हैं आखर उसे नार को इर्दगिर्द का एहसास दिलाना पड़ा होस्टर छोड़ दूँगा मजीद गोया हुआ वो भी इर्दगिर्द एक नज़र डालकर गारी का दर्वाज़ा खुलकर बैठ गई बहुत से लोग अपनी मतलुबा बस के इंतजार में खड़े ये मनसर बड़े शौक से देख रहे थे नार को आखर मारिश की बात मानती ही बनी आएंदा तो मज़े यू किसी लड़के से बात कर भी नज़र ना हो सुन लो पहले उसे बोलने के लिए मुग खुलता देखकर वो हाथ से रोकया मैं जानता हूँ उसे फ्लास फैलो था मगर यूनी के डिसकेशन यूनी के अंदर ही ठीक लगती है यू पबलिक स्पार्ट पर खड़ी होकर वो यू बेतकलुफी से बात कर रहा था कि बिल्कुल मुनासिद नहीं उसका अंदाज उसे जतना हैरान करता कम था वो ऐसे बोड़ा था जैसे बहुत करीबी तालिक या बेतकलुफी हो आप कौन होते हैं मुझे ये सब कहने वाले अपनी खूर आंके उसके संदीदा चहरे पर डालते हो तुलकी से बोली क्या मुझे बताने की जरत है क्या मैं कौन हूँ उसकी जाने एक नज़र देखते हो वो रुक रुक कर आखरी तीन अलफास पर जोड़ डालकर बोलता नार को हका बका कर गया तो क्या वो जान गया था उसकी हरांगी पर मोड कारते एक नज़र से देखकर वो मुभम सा मस्कुराया तुम बहुत एहम हो मेरे लिए और ये बात तुम जानती हो वो उसे क्या कुछ बावर करवा गया था अब क्या फाइदा ये सब बताने का वो बमश्किल चहरा मोड कर अपने आंसों जब्त करने लगी बहुत देर हो चुकी है फिलोटराते लहजे पर बमश्किल काबू पाकर बोली फिल्कुल भी देर नहीं हुई है मेरे ख्याल में अभी तो असल वक्त आया है तुम जैसे कहोगी मैं वैसा ही करोगा अतिबार करो मुश्कर वोसे यकीन दिलाता हो बोला इस पर यकीन नहीं है किसी पर भी नहीं अब किसी पर अतिबार नहीं वो नफ्में संद्लाते बोली आंसों टूट कर उसकी नाकाब में जजब हो रहे थे लहजे में बर्सों को मसाफत की मैं तुम्हारा यकीन और मान कभी नहीं तोड़ूँगा, वो हर मुम्किन तरीके से यकीन दिलाना चाता था, मुझसे दूर रहें आप, वो लहजा सफ्ट करके बोली, ये नामुम्किन है वो भी अटल लहजे में बोला क्या बताएंगे किसी को, कौन हो मैं आपकी वो से चैलेंज करने वाले अंदाज बोली जो हकीकत है, वो बता दूँगा डरता नहीं मैं किसी से, और इतने अर्से में इस बात का तो अंदाजा हो गया होगा तुम्हें वो भी उसका चैलेंज कुबूल करते बोला नहीं, मैं आपको को नहीं सकती फ्लीस, दोबारा मेरे रास्ते में मत आये का हॉस्टल के करीब कारी रोकते उसने एक नजर भर उसे देखा, कितना खौफ ता उसके अंदर तो मतासिफ हुआ, इसका फैसला तुमने नहीं, मैंने करना है तुम बेफिकर होकर जाओ और अपना ख्याल रखो मैं हर लमा तुम्हारे आसपास ही हूँ उसे यकीन दिलाता हूँ, उसे जाने का इशारा करने लगा नार ने बेबस, नजरोस उसे देखा, वो जिद्धी था ये तो वो जानती थी, हामोशी से गारी से उतर कर मरे मरे कदमों से अंदर जाने लगी कितना चाहा था उसने कि वो उसे ये सब छुपा ले मगर वो नाकाम रही थी अब उसे नश्रा की फिकर ओड़ी थी, अगर जो उसे ये सब मालम हो जाए उसका रियक्शन क्या होगा इसने बताया भाई साहब को मेरे और महरनिकार के बारे में वो अपने तमाम खास मुलाजमिन को लाइन हाजिर कर चुका था फसे से धारता और पागल हो रहा था उसके एक और कमजोरी उसके भाई के हाथ लग गई थी साहब, साहब मेरे इतिला के मताबक महरनिकार ने खुद बड़े मलिक को पून किया था चेहरू ने डड़ते ड़ते उसे इतिला दी तब मुझे बता नहीं सकते थे तुम सब इतने साल चुपा कर रखा और अब वो सैंपोलिया यहाँ इस हवेली तब पहुँच गया है वो गाली खुद कहा है वो फंकारते भी बोला चेहरा लाल सुर को रहा था आँखों से शोले निकल रहे थे वो वो साल वो मर गई है उसने फिर से हौले से बोलते गया ऐसे कहा जैसे अपने जुन का इतिराफ कर रहा हूँ अच्छा हुआ उसे भी अब मर जाना जाये गुसे से उसकी नाक के नतने बुरी तरह से फूले हुए थे बस नहीं चल रहा था मारिज को अभी के अभी मार देता उसे कल से बाड़े की रखवाली के लिए रखो आगे का काम मैं खुद करूँगा कुछ सोच कर उसने बागी मुलाजमीन को जाने का शराक्य शेरू को पास बिलाकर सरोगोशी के से अंदास में कहा साब जी पड़े मलिक साब ने उस बच्चे से ऐसे कोई भी काम लेने से मना किया है और फिर से खौफ से धर-धर कापते हो बोला ठीक है कल मैं शिकार पर जाना हूँ और भी मेरे साथ जाएगा और इस बार मैं कोई ना ना सुनो जैसे भी बंदवस कर सकते हो करो अपने गुसिली निकाहें शेरू पर जमाता हो एक एक लवस पर जोड़ दे कर बोला जी सरकार मैं कुछ करता हूँ जानता था उसकी बात ना मानने का क्या नतीज़ा हो सकता था इसलिए शेरू को मानते ही पड़ी अगले दिन जैसे तैसे मलिक आयास को मनाकाश बीरू ने मलिक सर्फरास के हमरा भी जाता दो मलाजमीन के साथ मारेश भी था वो जानता था कि मलिक सर्फरास उसका बाप है कि माने उससे कुछ नहीं छुपाया था थाकि उसकी हकीकत भी अभी वो नाजायस लब्स के मानी समझने की उमर में नहीं था मगर ये जरूर जानता था कि उसका बाप उसके लिए दिल में कोई एहसास और जजबा नहीं रखता मगर एकनी नफ़त रखता है ये अंदाजा उसे आज हो जाना था जंगल में कुछ दूर ही अभी वो पहुंचे थे कि मलक सर्फरास ने दोनों मुलाजमीन को गंस देकर एक मकसूर जगे पर उखने का कहा तुम लोग यहीं इंतजार करो मैं आगे जाकर शिकार करके आता हूँ वो दोनों हुकम के खुलाम थे लिहाज़ा जैसा मालिक ने कहा वैसी क्या चलो तुम मेरे साथ मुरकर गारिंग बैठे मारिश को बादर नुखास तर मुखास करते गारी से उतरने का शरा किया वो चुप चाप गारी से उतर गया उसे लिए ओ काफी आगे आ चुका था मारिश को समझ नहीं आ रही थी किस किसम का शिकार है जिसमे ओ दोनों बस चलते हैं चले जा रहे वो आगे एक पहाडी है भाग कर देखकर आओ वहाँ मुरगाबिया मौजूद है या नहीं अगर हो तो मुझे बताने में आकर वहाँ उनका शिकार करूँगा एक जगे रुकते उसमें सामने मौजूद टिले नुमा पहाडी की चानिब शारा करते मारिश को मुखाथिप किया वो सरिला था एक चानिब दोड़ने लगा मरिक सर्फराज ने उसे दोड़ते देखकर अपनी गन निकाल कस्पी टांगो का निशाना लिया अभी वो इतनी तेजी नहीं ढाव सकता था कि पल में उसकी नजरों से औरजल हो जाता वो बड़े सुकून से उसका निशाना ले चुका था यावाज के साथ उसे मारिश गिर कर रोता नजर आया इसकी बिल्बलाहट पर वो जहर खुन मस्कुराइट गनी मुच्फु तले लबो पर सजाए वहां से हट चुका था ना जाने क्यों शेरो को मलिक सर्फरास के तेवर ठीक नहीं लगे मारिश को उसके साथ भेश तो दिया मगर वो अंदर से खौफ ज़दा था डड़ते हुए मलिक आयास के पास गया जान की अमान पाउंड तो कुछ अर्ट करने है हाथ जोड़े वो मलिक आयास से मुखातिवा जो मरदान खाने में मौझूद मुच्छी को पास बिठा जमीन का हिसाब किताब करने मसूफ थे एक नजर शेरू को देखकर मुच्छी को वहां से जाने का कहा शेरू उनका वफदार बंदा था मलिक सर्प्रास कि बहुत से काले कामों से वो उन्हें आगा करता था इस तरह कि उसका नाम कभी नहीं आया था कहो कले में मौझूद चादर ठीक करते उस से गोया हुए छोटे मलिक साहब के तेवा ठीक नहीं लगते वो उस बच्चे को ले तो गए है मगर मुझे डर है कि वो अपना अंदेशा उन्हें बताने लगा साथ ही साथ उस दिन की कुफता को भी मनवान सुनाए तो तुम्हें ने उसकी सिपारिश की थी कि उसे ले जाने दे वो एक कड़ी निगा उस पर डाल कर बोले जी अपनी गलती का शिद्द से हिसास हो रहा है नजाने क्यूं दिल कह रहा है वो इस बच्चे के साथ कुछ बुरा करने वाले है उसका खौफ़दा लहजा उनकी भी पेशानी पर तफकरात की लकीरे खिल गया मेरी जीब निकालो कुछ सोच कर एक दम वो उठे कुछी देर में वो दोनों चंद और गार्ड्स के साथ उसी जंगल में पहुँच चुके थे सामने मलक सरफरास को मरगाबियां पकड़कर गारी में रखते वे देखा मारिज उन्हें कहीं भी नजर नहीं आया मारिज का आए उसे ना पाकर वो गुस्टे से मलक सरफरास के जाने बर्ज जो कुछ करड़ाता हुआ नजर आया यही कही था शायद किलते किलते आगे निकल गया हो उसे इकलाते देखकर उन्हें अंदाजा हो गया कि शेरू का शक सच में बदल चुका है शेरू, सबदर, पजाहत, सब फैर जो इस जंगल में जब तक मारिज नहीं मिलेगा, कोई जंगल से एक कदम बाहर नहीं निकालेगा मलक सरफरास पर एक टीकी नजर डालते वो चिलाए कुछी देर बाद चेरू के बाजों में खुन से लटपत, बेहोश मारिज को देखकर उनका दिल किया मलक सरफरास को यहीं जमीन में गाड़ दे मलक साहब उसे गोली लगे, बहुत खून बेह रहे, वहां तवा उन तक पहुंचा इतने से बच्चे का, यह हाल देखकर मलक आयास आके बढ़कर सब मुलाजिमाओं की फरवा की बगए एक जोड़दार थपड, मलक सरफरास के दाएं काल पर जड़ चुके थे, एक हाल से शच्टर, मलक सरफरास का गरेबान पकड़ा तुम बाप नहीं, वो साफों जो अपने मतलब के लिए अपनी उलाद की निगलने से भी दरीग नहीं करता दूआ करना हैं बच्चा बच जाए, नहीं तो अपने अन्जाम की फिकर कर सरगोशी नुमाँ आवाज में उससे अच्छी तरह बावर करवा दिया कि मारिज उनके नजदिक क्या हैसित रखता है मलाजमीन की वज़े से उनकी आवाज इतनी धीमी थी कि उन दोनों के लावा कोई और इस सच को ना सुन सके जटके से उसका ग्रेबान छोड़का शेडु को गाड़िंग बैठने का इशरा करते हो खुद भी जीब में सवार हुए एक है मलक सरफरास के मूँ पर धूल उड़ाते वहां से निकले तुना है हमारे सिमस्टर में नए सराय है फौरन कॉलिफाइड है और बाहर की उनीकी जॉब को लाद मारकर यहां पढ़ाने के लिए आए है नश्रा की वापसी का क्या सीन है जानते थी कि नश्रा उसके ज्यादा क्लोस है यार रात को बात कुई थी कह रहे थी कि इस विकेंड पर उसके भाई की शादी के फंक्शन शुरू हो जाएगे जहासा अगले पंड़ा दिन तक तो वो नहीं आएगी नार की बात पर वो मूँ बना कर रह गई तो इतने दिनों की छुटी मिल गई क्या उसे वो कुछ हरांगी से बोली उन्हें तो सब टीचर्स दो दिन की छुटीों पर छाड़ कर रख देते थे वो हमारी जैसी नहीं है उसका अबा साही यहां पर डोनेशन देते है उनके बच्चों को फेवर नहीं मिले की तो किसी मिले की नार की बात पर उचुप रह गई कुछी देर बात दोनों नए टीचर की क्लास रिटेंड करने पहुँच चुकी थी वर्जिशी जिसमें फाला लंबा चोड़ा संजीदा सा वरीद तमाम स्ट्रेंट को अपना गिर्विदा बना गया काली शर्वार कमीज पहने कोनियों तक कफ फोल्ड के वो वज़ाहत का शाहकार था रोल नंबर 201 क्यों क्या आप मेंसे कोई उनकी इतनी लंबी गैरहाजरी की वर्जिश जानता है वरीद एक ताराना निगाख सामने बैठे स्ट्रेंट्स पर डाल कर बोला आज उसका यहां कलास के साथ पहला दिन था अपने इंट्रो के बाद उसने अटेंडन्स लगाने शुरू की नकाब में मौजूद एक लड़की ने हाथ खड़ा किया जी उसने उसे बताने का इशारा किया सर वो गाओं गई है उनके भाई की शादी है उसकी बाद पर वो सरी लाकर रह गया भाई की शादी पर अतनी लंबी चुटी अपनी शादी पर क्या करेगी उसकी बाद पर गलास में कहका लगा नारक उसकी बात नाखवार गुसी आँखों से चलकती नाखवारी वरीद की जीरक निकाहें से चुप नहीं सकी बैट जाएं उसने इग्नोर करते से बैटने का शारा किया थोड़ी देर बाद वो तमाम क्लास से उनका इंट्रोर ड़क्शन ले रहा था मेरा नाम नार एहसान है इतने मुक्तसर तारूप पर वरीद ने दाएं आँख की अबरू उठा कर ऐसे देखा जैसे काओ ये क्या था बस अपनी हैरत को अलफास पहनाए जी सर मेरी जात ही मेरा तारूफ है उससे जादा तारूफ फिलहाल मेरा नहीं है उसकी बात में वरीद को मखमसे में डाला वो लड़के उसे अजीब सा मौमा लगी बंदे उचकाए कोई ambition नहीं है आपकी जिन्दगी में इस डिगरी के बात क्या करेगी नजाने क्यों उससे बात करने को दिल किया अभी सब से बड़ा ambition ये डिगरी है और 9% पाकिस्तानियों की तरह डिगरी के बात अच्छी नवगरी एहम गोल है जिन्दगी में उसकी बात पर मतासर के इन मस्कुराट उसके चहरे पर बिकरी मतलब आप हकीकत पसंदे है अच्छी बात है मतासर हुए बेगर ना रहा नाकाब में मौजूद कमी लड़कियों को इतना कांफिट उसमें देखा था वरना अमोमन घबराई ही होती अब की बार उसने गहरी निगाहों उसकी काली सया गोर आँखों पर डाली नार ने सरस्ते निगाहों का साविया बदल हकीकत पसंद होने से जिन्दगी आसान हो जाती है और उमीडे नहीं बनती ना तूटती है ना तकलीव देती है सब मज़े से उनकी गुफटगों सुन रहा थी कूट अच्छा लगा है जानकर के मेरी कलास में इतने कलासफर मौद है नजाने उसने तारिफ की थी कि मज़ाग उड़ाया था कुछ लोग दबा दबा हंस रहे थे नार को तो ऐसा ही लगा कि ये तारिफ नहीं मज़ाग उड़ाना था अब की बार वो खामोशी रही इसी खामोशी से अपनी सीट पर बैट दे अच्जिब बात का जवाब दिया है इस पर मज़ाग उड़ाने की क्या बात है सरगोशी नुमा आवाज में जरुआ से मुखावी अरे नहीं उन्होंने वैसे ही का आए वो बात टालने वाले अंदाज बोली तुम अभी से उनके चमचा गिरी करने लगी एक आख नहीं भाया मुझे ये बन था वो खश्मगी निगाहों से देख कर बोली तो किसने का एक आख से देखो दोनों से देखो भाज आएगा उसे नॉर्मल करने के लिए मैं साहिया अंदाज बोली वैसे तुम्हें भाने से क्या गर्स तुम्हें कौन सा इससे पहले कि उसके मुझे कोई अधीम बात निकलती नार नों से जोर से कुनी मार कर खामोश करवाया मुझे शॉपिंग करने शहर जाना है मज़े से जरीना की गोद में सरक के लेटी नाज उठवा रही थी अच्छा शाहाब से कहती हूँ तुम्हे ले जाए उसके बाद समारते बोली क्यों अब मैं मारिज की जिम्मेदारी हूँ वही लेकर जाएगा मुझे करनारी शरीना का कम कमी जब्त चुआफ देता था अगर देता था तो नश्रा के हाथों वो खूब इकलोती बेटी के होने के फायदे उठाती थी और शायद उसी वज़े से बिगडी भी थी वरना उनके बेटे इसकदर बेरारवी का शिकार ना थे आप बस मुझ पर तशद्द करती रहा करें एक तो आप सब की वज़े से उस नाजैस वो तेजी से उठकर बैठती उनके सामने होते तू बदू बोली उसकी बात पर फूरी होने से पहले जरीना उसके मुझ पर हाथ रखकर आँके निकाली आइंदा मारिज के लिए कोई बकवास की तो जुबान कीश दूँगी अपनी दादी और फुप्वियों की जुबान मत बोलो मैंने तुम्हें कितनी बार समझा है और तुम कौन होती हो से ये ताना देने वाली उनका बस नहीं चल रहा था उसका मूत खड़ो से लाल करते थी बहुत अच्छा किया तुम्हारे बाबा साइनी जो तुम्हारा निकाह मारिज से कर दिया मैं ते कहती हूँ जल्दी से रुकसाती भी कर दे जान चुटे मेरी तुम्हारी इतनी बेबाग और निडर गुफतक उसे कभी अपने भाईयों को देखा है मारिज के साथ ऐसी कोई बात करते उनसे सबक सिखो हम अपने किये के जिम्मेदार खुद है कोई और नहीं लहाज़ा दूसरों की बातों में आकर उसे गलत जच मत करो वो उसे अच्छी तरह लुतार रही थी अब वही लेकर जाएगा तुम्हें बासार बिल्कुल सही करता है वो तुम्हें किसी खातिर न लाकर वो अच्छी से जानती थी मारिज को और उसकी शराफत को वही तो था जिसने साइम के साथ उसके चक्कर चलने का मली कयास को बताया था युनिरसिटी जाते उसे गोया तो गोया पर लग गए अपने क्लास फैलू साइम को पसंद करने लगी वो भी उसकी खुशूरते से मतासिर रुआ एक दो बार महारी शहर किसी काम से आया वही उसने किसी रेस्टुरेंट में उसे साइम के साथ देखके बड़े सबाह से मली कयास को बदाया कि वो भड़के नहीं यहां मली कयास ने नश्रा से बात की वही वो इस सब का कुछ और मतलब निकालते जिद में आकर एक रात सब छोड़ चार का साइम की घर जा पहुची कि उससे निकाह कर ले वो सब को उसके लिए छोड़ आई है साइम इससे सिर्फ वक्त गुजारी के लिए दोस्ती कायम रखे वे था इतनी आगे का तो उसके वहम गुमान में भी ना था उसके माबाप मली कयास को अच्छे से जानते थे उन्होंने भी अपने बेटे को अच्छा लोताड़ा और फॉरण मली कयास को फोन कर दिया उनके फोन से पहले ही मारिज ने एतिला उनको पहुचा दी कि नश्रा घर छोड़ कर भाग गई उसने कुछ दिनों से अपने कुछ बंदे उसके पीछे लाक आए वे थे जो इसकी एक एक रिपोर्ट मारिज को देते थे वो हवेली की सबी लड़कियों के लिए इतना ही इस्तास था मगर इस सब करते इसके भी वहमगमान में ना था कि नश्रा को साइंग जैसे आवारा सिपत लड़के से बचाते बचाते खुद भी फज़ जाएगा मली कयाज उसी रात कुस्ते में नश्रा को हवेली लेकर आए और आती उसका निकाह मारिज से करने का फैसला किया जरीना तो किसी हद तक मुतमें होगी मगर खांतान के आखी सब लोगों ने इतिरास किया कि जिस लड़के को बच्पन से नाचायज बच्चे के हवाले से जानते थी यूं हवेली की लड़की उसे कैसे देते मगर अलमली कयास के फैसले के सामने कोई चूब भी नहीं करता था और यूं सब के अतिरास के बावजूत नशरा और मारिज का निकाह होकर रहा तब से नशरा ने उससे और विबैर मान लिया साफूरा खाला ये चोटे चौदरी मुझ पर इतना घुस्ता क्यों करते है कुछ देर पहले ही वो उसके कमरे में सफाई के लिए भेजी गई थी उसकी किताबे देखकर उनकी जानिब अभी बड़ी ही थी के पीछे से कोई तेजी से कमरे में आया और आने वाला भी कोई और नहीं कमरे का मालिक था तुम तुम यहां क्या कर रही हो अबल तो वो उसे का अपने कमरे में देखकर ही भना गया था और उस पर मस्तजाद वो उसकी बुकरे के करीब खड़ी पिश्तियाक से उसकी किताबे देख रही थी मैं तो यहां सफाई के लिए उसे अपनी चानिब कुंखवा नजरों से देखकर वो हिकलाते बोली ओ शट अप मेरी किताबों का सफाय करने आई थी बताओ क्या चुराएं यहां से बोलो उसे इसलमी वो पागली लगा था जो बिना सोचे समझे बस उस पर गुस्ता उताने के बहाने जूनता था सहाब मैंने कुछ नहीं चुराया रोते वे अपने चोटे चोटे हातों को उसके सामने जूरते वो बेबस थी चदीद बेबस कब सोचा था जिन्दगी में कभी ऐसे हालात का सामना करना पड़े का नाजो नाम में पढ़ने वाली आज जियू रूल रही थी डफाओ जाओ मेरे कमरे से दोनों उकालों पर ये पैदर पे थपड़ों की बरसाद करते भूल गया था कि जो गुस्सा वो उस पर निकाल रहा है वो उसकी हगदार नहीं वो हापनी कापनी वहां से भागी सीधी मुलाजिमों के बने वी इससे की चारिबाई सफूरा खाला उसका लाल चरह देखकर समझ गई कि उपर से चोटे चहदरी से मार खाकर आई है तो क्यों गई वहां एक वही यहां उसके दुख समेटने वाली थी वरना तो कोई किसी को कुछ फरक नहीं पड़ता था मुझे बड़ी बेगम चहदराईन ने भीजा था उनका कमरा साफ करने के लिए वो रोते वे रोते खुद पर बीती रोधात बता रही थी दूसरी जानिब सहुरा वेगम अपने बेटे को ऐसा दरिंदा सिफ़त देखकर उसे टोके बिना न रह सकी यो तुम उसे यूं बेदर्दी से मारते हो इंसान है वो उस बच्चे के निकलती वो उसके कमरे में मौजूद थी अमा साई मत उसकी साइड लिया करे वो अपनी उमर से कहीं बड़ा उन्हें लगा मैंने खून में नहाया अपना भाई देखा था आपने नहीं वो अपनी लहू छलकाती आंखों से एक नजर उन्हें देखकर रह गया वो मेरा भी वेटा था मैंने मौफ कर दिया सबको तो रोते हुँ उसे कंदों से थाम कर अपने साथ लगाते हुँ बोली कैसे कर सकती है आप उन्हें माफ कैसे मैं नहीं कर सकता उनके हाथ जटकर दूर हुआ वैसे ही सफाग था बस कर दो वरीद ये मेरे हाथ जुड़े है वो बच्ची मर जाएगी रोज तो मुसे मारते हो यही सीक्र है वो अपनी पढ़ाई से अपकी बार उसे घुस्त से डांट दिने लगी थी हाँ बुजदिल बना दे उसे अपनी तरह नजाने किस लमे रुकया वेगम कमरे में आई उन्हें पता नहीं चला अल्लह के कहर से डरे वो दबी आवास में बोली कवह मती के उनके सामने एतिरास कर पाती उना हंजार डरा अल्लह से मेरे बच्चे को गारी के नीचे रौनते वो धारी और तू बिलकुल सही कर रहा है तो उसके साथ वो से मजीद शेर बनाका चली गई सुखरों ने अफसोस से उन्हें देखा ये उन्निस्टिस से आने के बाद वो बहुत देर से खामोशी से समरे में बैठा था रौकिंग चेयर का रुख खिर्की की जानिक था लायानी सोचों ने घेर रखा था कैसे जूनो तुम्हें हाथ की मुठी बनाकर मारते को हौले हौले ठौक रहा था उसी लब में मुबाइल वज़ा उसके खास बंदे का कौन था हाँ कुछ पता चला की है उसकी गुमशुद्गी के चंद दिन बाद ही वो अपनी बेटी की घर हमेशा के लिए चली गई थी क्योंकि उसका शौक किसी अक्सिडन में मर गया था तो सफुरा विकम को महां मजबूरन जाना पड़ा वरीत को ये न जाने क्यों कहानी में जोल लगा पता करो वो आप कहा है उनका अड्रेस मुझे बिजवाओ तो सोच कर उसने उसे एक नया काम दिया जैसे आपका हुकम सरकार हमद्दिब अंदास मोला अभी फोन बंद किया ही था कि एक बार फिर से फोन की बेल बज़ी कहां है यार दूसरी चानी फखर था कहीं नहीं घर पे यूँ एक लंबी सांस खायच करके बोला तू आ जा तुझे एक फ्रेंड से मिलवाओं उसके लेज़े में मौजूद खनक सुनकर उसकी चेहरे पर भी मुस्कुराहट दोड़ गई वो प्लेब वो आये था नजाने एकने दिन भी किसी लड़की के बगर कैसे कुजार दियो थे आता हूँ फोन बन करके तेज़े से तयार होने चल पड़ा कुछ दिर बाद यो फखर के सामने बैठा था जो पहले से किसी तरह तरहदार लड़की से बाते करने महसूस था तीनों शहर के महंगे होटल में इस वक्त मौझूद थे यह मेरा बहुत प्यारा दोस्त वरीद है खाली में बाहर से पड़कर आया और अब यहां भी पढ़ाएगा साथ ही साथ मोटिवेशनल स्पीकर है बहुत से मुलकों में में सेमिनार्स कर चुका है मगर अब पाकिस्तान में अपनी खिदमात पेश करने आ गया है उसकी बात पर मकाबर लड़की मतास्र कुन अंदाज में वरीद को देखने लगी और यह रिदा है मेरी यूनी फेलो सोचा आज तुम से मिलवाओं उसकी बात पर दोनों ने एक उसरे को देखकर खैर मकदमी मस्कुराहत देखी इनका इतना लंबा छोड़ा तारुफ और मेरा बस इतना सा वो एक अदा से बुरा मूँ बना कर बोली तुम अपना तारुफ खुद करवाओ मेरे ख्याल से तुम ज़्यादा ने बारी में बता सकती हो अच्छा गाइस मुझे जरा दरूरी कॉल आ गए मैं फिर किसी रिम तुम दोनों को जॉइन करूंगा वो देखी से वहां से उटता हुआ बोला कोई देर फखर को वहां से जाता देखने के बाद उसने अपनी मेतनाती सी सहर जदा निगाहें उसके चेरे पर गारी थी जी तो आप अपना मुकमल तारूफ करवाना पसंद करेगी कुर्सी की पुछते से टेक लगाए आराम दा अंदास बैठे वे कुर्सी की हत्ती पर कोहनी टिकाए दाएं हाथ की बन मुची होंट और तोड़ी पर टिकाए वो रिदा को पुदरत का शाहकार ही लगा बलैक ड्रेस पैंट पर लाइट ग्रेश शर्ट पहने पॉर्मल से उलिये में घने बालों को जेल से सेट किये वो एक शानदार मर्द था दाड़ी और घनी मुचे उसकी वजाहत को चार चांद लगा रही थी सुद्वानाद, तनी हुई भवें, गरूट चलकाती आंके सब बेहत पॉफिक था तो खुद इस वक परपल स्लूलेस टॉप और वाइट टाइट पर खुब्सूरती से तैयार भी किसी का भी इमान मुतजल्जल करने की सलाहियत रखती थी इतनी जुनती क्या है, मिलते नहीं तो मजीद खुर कर एक बुसरे के सामने आएंगे शोल्डर कट बालों को नास से जटकते वे मुकाबल को अपने सहर में चकर चुकी थी वेल सैड टॉप अच्छा लग रहा है आपका वो ऐसी लड़कियों को काबू करने की गुर से वाकिफ था कुछ दिर बाद जब वहां से उठे तो नंबर्स एक्स्टेंज कर चुके थे बेतकलुफी खासी बढ़ चुकी थी मुझे पहले हॉस्टर जाना है जीप में बैठती वो हुकम सादर करके बोली मारिज ने एक नज़र बैक्वी मिरर से चादर से चहरा चुपाए नश्रा को देखा आपने बाद आज जाने का कहा था लिहासा गारी सीधा बाद आरी जाएगी ओबलेटर का दाज बोला तुम तुम समझते क्या खुद को तो बमश्किल घुसा जब करके बोली हर बात पर उसकी नफी जो समझता हूँ वो हैसियत आप मानने को तयार नहीं मस्कुराहर दबाता हूँ इस लम्हें उसे शदीद जहर लगा अपनी लुक्स मुझे दिखाने की ज़रत नहीं है उसके पुरकशिश चेरे से बमश्किल नजरे चुड़ाई वरना दिलने वारदार शुरू कर दी थी अब मुझे अपनी सब लुक्स सिर्फ आपको और आपको अपनी सब लुक्स सिर्फ मुझे ही दिखाने की जरूरत है वो कहां हारने वाला था भरपूर जो आपकारवाई कर रहा था पता नहीं किस लम्हें तुम्हेरे साथ आने का कह दिया अब उसे अपनी गल्दी का शदीद एहसास हुआ उसने तो सारे रास उसका बी-पी हाई करवा देना था इसलिए कहते हैं कुछ पैसले सोच समझ के करने चाहिए वरना पश्टावा ही आता आता है वो ना से बना उसे समझा रहा था अच्छा तुमसे मशोरा नहीं मांगा वो तड़क कर बोली मांग लेती तो अच्छा होता बैक्यू मिरर से एक बार फिर उसकी ब्राउन आँखों को देख था नश्रा अपकी बार खामोश रही वो उसे जेर करने लगा था और यह उसकी ने खतरनाग था कोई उसे खुद पर हावी नहीं उने दे सकती थी ने नाममकिन था उसकी लिए उसकी पुरसोष नजरे दूर तक यह तो में उलज रही थी वो जितना उसे जिच करने की कोशिश करती उससे ज़्यादा खुद हो जाती सुनो तुम्ही कोई लड़की पसान है क्या नजाने दिमाग में क्या समाए कोई देर बात फिर से बीडो के छटे को छेड़ा कोई भी तो आप से कोई बेतकुलिफ ही नहीं कि आप से शेयर करता पिरूं इसकी बात पर माते पर बल वाज़े नमदार वे देखो अगर है तो मैं तुम्हारी शादी करवा दूंगी सिरियसली मजाग नहीं कर रही वो हर तरह से उससे जान चुडाना चाहती थी बीबी आपका और मेरा मजाग है भी नहीं बेतर होगा जो फासले चुरूं से काइम है वो कायम ही रहे अपकी बार वो उसे शेट अप कॉल दे रहा था तो तो इस निकाह मुसीबत का मैं क्या करूँ उजिनलाई इतने मुकद्दस रिष्टे के साथ ऐसे अलपास लगाने मनासिब नहीं है वो उसे टोक कर बोला अच्छा उस्ताद साहब उस रचट अपक गई ये तो मारीज भी नहीं जानता था कि उनके इस रिष्टे का अंजाम क्या होगा मैं तो मलिक आयास के एसानों का बदला चुकाने की छोट इसी कोशिश की थी पिछले दो गहंटे से वो होस्टल में हॉस्पिटल में मौजूद थे अब तक उसकी हालत नहीं समली थी बड़े मलिक सहाब आप होसला रखें अल्लहा बहतर करेगा वो मसलसल उनका होसला बना उनके साथ मौजूद था अगर उसे कुछ हुआ मैं उसकी माँ को कयामत की दिन क्या मूरिखाऊंगा उससे वादा किया था कि मैं उसे हर मसीबत और हर आफ़स से बचा कर रखूंगा क्या पता था उसका बाफ उसकी जान लेने के दर पे आ जाएगा सही कहते गुनाहों की दलडल इंसान में हर तमीज खतम कर देती है दिल खाला होने लग जाता है वो मस्तरिब से अधर उधर चकर कारते फिर चन्नमों के लिए कॉरिडर में लखके बेंच पर बैट जाती मगर सुकून नहीं मिल रा था कुछी देर बाद डॉक्टर आपरेशन रूम से बाहर आया गोली तो निकाल दी है मगर बच्चे का खून बहुत बैगया है और इसके लिए खून की बॉतले लगाई गई है दूआ करे माजूरी ना हो जाए उसमें कोई डॉक्टर के बाद पर वो धेस गए घड़ी बुरी तरह मतासिर हुई है मगर कोशिश करेंगे के बच्चा ठीक हो जाए डॉक्टर के बाद पर उनके चहरे पर परिशानी के साइं लह राए जितना भी महंगा इलाज हो कुछ भी हो आप प्लीज उसे माजूरे से बचा ले मैं पानी की तरह पैसा लगा दूँगा मडिको की यूँ बेबस उस डॉक्टर ने पहली बार देखा था बस बच्चे को वो शाचर एक्सरे डिपोर्ट सा जाएं पर ये कुछ बहतर कहा जा सकता है यहां इलाज मुम्किन ना भी हो सका तो आप उसे शेह ले जाएगा वहां यकिनन बहतर अंदास में डॉक्टर आपकी मदद करेंगे बाकी सब अल्लह की हाथ में हैं डॉक्टर अपनी बात मुकमल करके चला गया फिकर न करे बड़ी मलिक साहब अल्लह बहतर करेगा और फिर वाकर इन्होंने बेदरीख पैसा लुटाया मुझपर इतने मुलाजिमों के सामने मेरे भाई ने हाथ उठाया छोड़ूंगा नहीं मैं किसी को ड्रैवर को बाहर निकाल कर वो अकिला इगुसे से पागल होते जंगल से निकला था रैश ड्राविंग उसने सिंदगी में कभी नहीं की थी मगर इस लम्हें वापे में नहीं था ड्रैश पोर्ट केक खुप्या खाने से शिराब की बोतल निकाल कर आदी एकी सांस में खाली की समझता क्या यह यहां का बड़ा बन गया तो हम सब का खुदा बन बैठा जैसा कहेगा जो कहेगा हम करते चले जाएंगे घलत फहिमी उसकी मैं मैं ऐसा जाल बिछाओंगा कि सब मरतबा और मकाम चीन लूँगा उसके घुसे ने उसके भोश औ हुआस सिलब कर दिये तेस रफ्तार से वो पगडंडी पर जीब तड़ा रहा था नशे में दुद सामने से आते बच्चे को वो देख ही नहीं पाया गाड़ी के साथ साथ उससे भी उडा ले गया साथ ही बाग में खिलते इसके भाई दॉलते वो इसके करीब आए पकड़ों से वरीद भाई की लाश देखकर चिला रहा था दस साल का वरीद रो रहा था चिला रहा था वरीद आंके कोलो गाड़्स पर उनने लिए गाड़ी में बैठे जीब के पिछली सीट पर भाई का सर गोद में रखे तो मुसलसल उसे पुकार रहा था मगर वरीद दिन्दा होता तो सुनता हॉस्पिलल पहुशने पर डॉक्टर ने मायू से कहिसार करते उसके एकस्पायर होने की तस्दिक की वरीद ने रो रोकर पूरा हॉस्पिलल सर पर उठा लिया था जी सर आपने बुलाया मुझे उन्हें एक हफ्ता हो चुका था वरीद से पढ़ते वे बहुत से स्ट्रेंट तो उससे बेतकल्ब भी हो चुके थे जिनमें बड़ी तादार रड़कियों की थी चैनल एक को छोड़कर बाकि सब भी वरीद की गिरविदा थी जी नार आईए पिलीस तो मसरूफ से अंदाज में अपने आफिस में बैठा वहुत सी फाइल्स अपने आगे फिलाईस का मुंतजर भी था ये कल के लिक्चर के नोटस है मैंने सारी किलास के रिये कौपीज निकलवा ली है आप सब में डिस्ट्रिब्यूट कर दे और इन्हें बता भी दे के नेक्स विक इसी में से टेस्ट आएगा कागल सुका एक बलंदा उसकी जानी बढ़ाते हैं सादा से अंदाज बोला लेकिन सार में कलास की सिया नहीं हूँ बैतर है कि आप उन्हें को ये काम दे वो अंदर आकर यूँ ही खड़ी थी उसके इशारा करने के बावजूद बैटी नहीं थी उसके दो टोक अंदास पर वरिद का असाइमेंट स्टेक करता हाथ रुका फुरसी के सार टेक लगा कर फुरस सस्ते उसे देखा उसके निगाहों के गहरे इरतिकास पर जुजबुजवी नज़रे जुकीवी उसकी टेबल पर मौझूद पेपर्स पर थी क्या मैंने आप से पूछा कि एक लास की सी आर कौन है और क्या एक हफ़ते बाद भी आपको ऐसा लगता है कि मुझे ये मालूम नहीं होगा कि सी आर कौन है वो सी आर पर सोड देते तंजिया अंतास बुला तो सर मुझे ये काम देने का मकसद उसमें बहुत से टीचर्स के बारे में सुन रखा था जो उमर का लिहास ना करते अपनी स्टूडेंट्स पर डोरे डालते है बहुत सो से तो वो वाकिब बीटीसी ले कुछ रिचर्स के पास वो कभी अकेली नहीं जाती थी मिशा नार, नश्रा और जर्वा एकट्टे ही जाती थी मगर आज दोनों ही उनी नहीं आई थी लियाज उसे मजबूरां अकेले आना पड़ा आप मेरी स्टूरेंट है और ये मेरी मर्जी कि मैं किसी भी स्टूरेंट को कोई भी काम दे लू इस देट के लिए अपकी बार वो नाखवारी से बुला उसे डिक्टेट करने वाले लोग बुरे रगते थे तो उसे वो कैसे बरदाश करता और आएंदा टीचर से बहस मत किजे का मैं उमर में आप से बहुत बड़ा ना सहीं बहरेयार टीचर हूँ और आप ऐसी हूर पर ही नहीं जिनके दीदार के लिए मैंने अपने रूमें बलाए टेकिट एंड यू में गुनाओ वो अच्छी तरह उसकी तब्यास साफ कर चुका था उसे डड़कियों की कमी थी क्या सोच कर वो उसे यूँ बात सुना गई थी नकाब होने के बास वो उसके चेहरे पर अपने अलफास की फिफ़त नहीं देख सका मगर उसकी नजरों की बड़ती नगवारी को अच्छी तरह महसूस कर गया उसे वो लड़की पहले दिन से खुद को उँची चीज समझती लगी थी या उसी के साथ ऐसे बहेर कर रही थी बाकी टीचर्स से उसने उसकी काफी तारीव सुनी थी मगर पहले दिन से वो जैसे हद बंदिया कायम कर रही थी वरीद को एक काफ नहीं भाई अजीब खुद पसंद ड़ड़की थी नार खामुशे से पेपर्स पकड़कर बाहा निकल गई कैसी हो तुम और कुछ देर पहली हॉस्टल आई थी आज का दिन ही बुरा था सुबा वरीद से जार सुनने के बाद उसके डोर टेस्ट इंतहरी बुरे हुए जिन्दा हुँ बस उसके फार खाने वाले अंदास पर नश्रहरान है हुआ क्या है इतनी गुस्से में क्यों वहरा से बोली वो जो नए सराय है वो तमीद बानने लगी हाँ क्या हुआ उने वो भी दिल्चस्पी से सुनने लगी हुआ अजीब घमंडी इंसान है अब तुम बताओ क्लास को टेस्ट के बारे में इंफॉर्म करना नोट्स देना मेरा काम तो नहीं है सीयार क्यों बनाया हुआ एक लास में यह उसका काम है ना वो उसकी ताइद चाहने लगी हाँ ना सीयार बनाने का मकसद ही यही है कि वही टीचर्स के सब काम इस्टुरेंट तक पहुंच जाए नश्रा ने उसकी हां में हां मिलाए वही ना सर ने आफिस बुलाया और कहा नोट्स बच्चों को दे कर टेस्ट का इंफॉर्म करे तो यही बात मैंने उन्हें समझाई उल्टा मुझे डाटने लगे उसकी वज़ात पर नश्रा कहरी सांस भर कर रहेगे यार दफा करो कहते हैं तो कर लिया करो तुम्हें पता है ना यूनि में किसी टीचर से बिगाडने का मतलब यह है कि आप अपने ग्रेड से हाथ दो ले अब तुम बिला वज़ा अपने ग्रेडिंग मत खराब करवा ले ना ऐसी तुम्हारे पीछे न पढ़ जाए वो उसे समझाने लगी क्यों भई मेरा मामा लगता है कि उसकी हर बात मानू आइंडा ही हो आफिस में बुलाया है मैं तो सुना दूंगी मैं जी बाकी सब जो चमचिया आंगे पीछे फिरती हो उसे काम ले वो इस वक्ट कुछ भी सुनने को तयार नहीं थी अच्छा पिरीज मेरे आने तक कोई फटे मत करना एक तो तुम्हे आदत है तर जूट का पच्चार करने की उसे टोक कर बोली हाँ तो लोगों को सही गलत की तमीज होनी चाहिए वरना बहुत से लोग भुकतान भुकतते हैं वो स्यासियत भरे लेज़ें बोली तुम बताओ भाई की शादी की तयारिया कहां तक पहुंची वो बात बदल गई उन तयारियों को छोड़ो तुम अपनी तयारी रखो तुमने महन्दी वाले दिन आना है वो से याद दिलाने लगी यार सच में तुम्हारी शादी में आ जाओंगी लेकिन ऐसे भाई की शादी में आना जीव लगता है वो वहाँ जाने से कत्रा रही थी और वज़े बता भी नहीं सकती थी मैं कुछ नहीं सुन रही समझे तुम बेवफा पहले तो कह रही थी हाँ हाँ जब बुलाओगी आ जाओंगी और अब बहाने बना रही हो वो ख़फा से लेजिन बोली अच्छा आ जाओंगी वहाँ मानने वाले अंदाज बोली सर इस रिपोर्ट पर साबे इस इंडरस्टेर्स ने फिट बैक दिया है आप फिरी हो जाए तो मैं आपको इमेल कर दे दी फखर के सामने इस वक्त उसकी ऑफिशियल मेनेजर किसी नए प्रोजेक्ट को डिसकस करने के साथ-साथ एक पुराने प्रोजेक्ट के बारे में मुटला कर रही थी ठीक है मिसहसान आप इम वाले प्रोजेक्ट के डील साइनल समझे गेती से कहें कि इमेल उन्हें हमारे रिस्पॉंस और मिटिंग के कर दे जिसमें हम प्रोजेक्ट पर साइन करेंगे और साबर इंट्रेस्टरिस के इशूस के मुतालिक रिपोर्ट मुझे भिजवाएं ताके उन्हें भी जल्दी देखा जाए क्योंकि आदी पैमेंट को हमें कर चुके है हमारा क्लाइंग खराब नहीं होना चाहिए एक हाथ से मसलसर नने वाले फोन को उठाकर रिसीवर कान से रगाते हो उसे जरूरी हिदायत दे रहा था ये कैसा वो उसे मसलूफ देकर उठने वाली थी जब दूसरी जानी बात करते है उसमें उसे बैटने रहने का शारा किया तो चुप चाप बैटकर उसके फारिक होने का अंतजार करने लगी जी केती दूसरी जानी उसकी सेकरेटरी थी पर कोई वरीद साप आपसे मिलने आए हैं आपके साथ अपारिमेंट तो नहीं हैं मगर वो बज़िद है क्या आपसे मिलना है शायद आपके दोस्त है गेती प्रोफेशनल अंदास में उसे बता रही थी अरे बहजे उन्हें और उनकी शकल याद कर ले मैं जितना भी मस्रूफ हूँ मेरी अपारिमेंट वो ना हो उस बंद एक आफिस में आते ही आपने सीधा मेरे आफिस में बेट देना है वो खुशगवार लहजे में बोला नार को इतना अंदाजा हो गया था कि वो जिस किसी के बारे में भी बात कर रहा किनन कोई बहुत पुराना दोस्त है जिमिस हैसान वहाँ जो रेड़ वाली फाइल हो अभी लेकर जाए और सब डिसाइन्स को अच्छे से देखकर आज ही फाइनल करें दो दिन से ये काम भी पैंडिंग है अपने रूम में लगी फाइल्स की शेल्फ की जाने बिशारा करते हो बोला सर नमबर बताएं अपनी जगे से उटते हो बोली क्योंकि वहाँ दस बारा की तादाद में लाल रंगी फाइल्स थी कोड नमबर है वो अपने सामने मौजूद फाइल से देखते हो बोला जहां सब फाइल्स 113 के नमबर और उनके डिटेल्स मोटे मोटे अलफास में लिखी वी थी वो सर इलाते शेल्फ की जाने बड़ी उसे लमे कोई हलका सनौख करके अंदर दाख लुआ नार की दर्वाजे के जाने पुछत थी आईए आईए चौधरी साहब आज मेरे आफिस को रौनक कैसे बख्षी नार का फाइल पर रखका हाथ लमे भर के लिए थमा चौधरी के लफ़ पर उसकी आदाश के परदे पर बड़ी तकलीफ दे तसावीर उगरी तो जटक कर वो अपने काम में मसरूफ रही बिल्कुल ठीक तुम सुनाओ नार का वाज जानी पहचानी लगी फाइल निकाल कर मुड़कर एक नज़र आने वाले को देखा प्रीम के लड़के कुर्टा शलवार में मखसूस अंदास थे बालो को जेल से सेट किये अपने मगरूर नकोश के साथ वहां आने वाला कोई और नहीं उसके सर वरीद थे उसका हलक तक पड़वा हो गया सर यही है वरीद फखर से बगलगीर होने के बाद उसकी टेबल के सामने रख़ी कुर्सियों में से एक पर टिकते रहा था कि दाएं जानिब से आने वाली निस्वानी आवाज सुनकर ठिटका कुर्सिय पर बढ़ते बढ़ते नजरे कुमा कर उस जानिब देखा नकाब में मौदूद लड़की को मतहीर नजरों से देखा आवाज उसे सुनी भी महसुस हुई नासिक आवाज बेतासूर और हर तरह के आईसास स्यारी नजरे उसे चौंका गई उसके नजरे खुद पर महसुस करके और जुस्पुस हुई जे मिस ऐसान यही फाइल है उपिनार की मौजूद की वहां फरामोश कर चुका था ठीक है सर आप जब फिरी हो जाएं तब बता दीजे का मैं तब तक बाकी लोगों से डिसकस करके इस फाइल को फाइनल करती हूँ वरीद को भरबूर अंदाज में जननादास करके एतिमाद से बोलती हूँ कोई और नहीं नार ही थी वरीद को अब किसी भी शक की कुछ जाईश नहीं थी वो चहरा मौट चुका था किसी किसम की जान पहचान का तास्र भी दिये बगए ठीक हो गया मैं ठैंक्स और गेती से कहिए का कुछ अच्छा सा बचवाए वो भी शायद उसे वहाँ से बेजने की जल्दी में था वो सर इला कर वहाँ से निकलने लगी जब दरवाज़े से गजरते अपने पेच्छे वरीद की आवाज सुनी तुम्हारे आफिस में नकाब कोश हसी नाई भी होती है वरीद की बात पर लाहूल पड़ती यार क्या उसने तुझे पहचाना नहीं या तुने उसे वहरा से बोला क्योंकि दोनों ने अजनबियों वाले तासरा आती दिये थे दोनों ने पहचान लिया था मगर उस पहचान के जार करने की दोनों तरफ हुआश नहीं थी इसे मूँ बिगार कर कहने पर वह अब भी हैरान था वो क्यों वखर अपकी बार उल्जा छाद मैडम खुद को तोप चीज समझती है अब लड़किया मेरे आगे पिछे पिड़ती है तो इसमें मेरा क्या खसूट मगर उन मेडम का कहना है कि ये कोई लोफर किसम का टीचर है बाई तुम अपनी शराफत रखो अपने पास और अचार डालो उसका ना मैंने तुम्हे घास डाली ना ऐसा कोई इरादा है वाम वखर के अटिट्यूर दिखाती है आज ही जब वो क्लास की किसी लड़की से कॉरिडूर में खड़ा बात कर रहा था तब नार की ये नाया बलफास इसके कानम पड़े थे यार ये फारिया को देखा है जो हर वक्त सर वरीद के आगे कुछे फिरती रहती है जरौा और वो उन से कुछ पास्के पर कॉरिडूर में जरौा उसे टोक कर बोली अगर टीचर्स की खुशामदे करके ही ग्रेट लेने हैं तो इससे बहता है मैं डिग्रेट में मास्टर करूँ वैसे भी मैं अपने वर्ड बढ़ाने के लिए डिग्री ले रही हूँ वरना तुम जानती हो कि मुझे इसकी जरौत नहीं हो साफ गो इसे बोली हाँ यानि तेरी स्ट्रेंट तुझे लोफर समझती है इंट्रेस्टिंग उसकी पूरी बात सुनकर फखर अपना कहका न रोक सका तुझ जानता है मुझे ऐसे लोग सक्त बुरे लगते है जो खुद को अलग जाहर करने के दर्पे हो चाल मीठे बोल उससे तो बोलू तो ये मैडम भी और लड़कियों की तरह आगे पिछे फिरती नजर आए वो अलग बात है कि ऐसी हो को मैं मुझे नहीं लगाता वो राउनत भरे अंदान बोला इतना बड़ा बोल नहीं बोलते आगे आजा फखर ने नजाने उसे नसीट की थी मज़ाग में का था हो सरजटक करे गया वैसे कब से मेडम काम करे या वो पूछे बगए नहीं रह सका यार असल में बाबा के किसी दोस्त की जाने वाली है तो बाबा नहीं उसी दो साल पहले यहां रखता है माबाप है नहीं होस्टल में लेती है बस और इससे जादा कुछ नहीं पता उसके बारे में महनती बहुत है और टैलेंटेट भी उसकी बात पर वो महस्त सर हिला करेगा उसे कोई खाद दिल्चस्पी नहीं थी और तो सुना तेरे हालात कहां तक पहुँचे और जिस जाने बशारा कर रहा था उसे समझकर मुभम समस्कुराया बहुत फास लड़किया भई कल तो मेरे घर आने पर तयार हो गई थी मैंने ही रोका कि दरा होस्पा करो बैडरूम तक भी ले जाओंगा वो तफसील बताने लगा I told you बंदी बहुत पिट है उसे आफ मार का बोला दोनों को कहका भरपूर था ये क्या कर दिया तुमने कुछ देर पहले वो मारेज को शेहर के हॉस्पिरा छोड़कर हवेली आये थे शेहरो को वो मारेज के पास ही छोड़ाय थे ताके वो उनकी गैर मौजूर की मुसका ध्यान करे मगर हवेली आते ही एक नई मुसीबत उनकी मुनतजर थी मुझे समझ ही नहीं आई वो कब काड़ी के आग आ गया गया नशे से चूर लह जही मली कयास को समझा गया कि किस वज़े से इस बच्चे को देख नहीं पाया और फिर वही हुआ जिसका उन्हें डर था शाम से पहले पहले जर्गे के मौजजजीन उनके घर मौजूद थे आपके भाई ने बिलकुल अच्छा नहीं किया कल उस बच्चे के कुल है परसू जर्गा बठे का अगर उसने भागने की कोशिश की तो कुफारा आपको भनना पड़े का उनकी बात पर तफक्र की लकीरे उनके मात्रे पर नमुदार ही आप एका मत करें मैं और छोटे मलिक चर्गे में आएंगे जो फैसला भी चौधरियों की जानिब से आएगा हमें मन्सूर होगा उनकी बात पर वो सब कुछ देर बैटने के बाद उर गए अब क्या होगा चर्गे के लोगों के साथे ये इशरत बेकम ने कहा उन सब को ही अन्दाज़ा था कि आप क्या हो सकता या तो खोन के बरले खोन या फिरवनी मुझे क्या पूछ रही है उसको पूछे जो नशे में धुद कारी चला रहा था वो भी धाड़े सब औरते जनान खाने में मौजूद थी मैं मैं नशे में नहीं फूस्चे में दुद था जूल गए क्या क्या किया था आपने वो भी खुळ्रा कर बोला क्या किया था इन्हां बो एक मासूम पर गुली चलाते शरम नहीं आई तुमें वो भी दूबदू हुए एक कमी कमीन के लिए आपने मुझे मुझे मुलाजिमों के साल ने माला मेरा ग्रेबान पकड़ा और कह रहे है कि क्या किया है मैंने वो बदली हाजी से बोले बस कर दो तुम दोनों इश्राइट बेकम जोर से बोली ये परसो जरगा जाएगा और अगर इस बार आपने उसके गुनाहों के परदा कोशी करने की कोशिश की तो अच्छा नहीं होगा वो मा को तंबिया करके गुस्ते से मलिक सरफरास को देखते वहां से निकल गए सुनो उस अनान खाने के करीब से बुसरा था जब नश्रा की आवास सुनकर रुका कुछ तपे हाथ बानकर नजरे जुकाये खड़ा रहा कितने शरीफ लगते हो इस तरह खड़े हुए मासूम से जिसके मुह में जुबान बिना हो इस लम्हें यूँ खड़ा हो से वाकर बड़ा मासूम से लगा मारिश के चाहरे पर मकसूसी मुबहम मुस्कुराह तुबरी तो बाकियों को तो बेहद अच्छी लगती थी मगर नश्रा को आग लगा दे थी क्या मेरी तारीफे करने के लिए आपने मुझे रोका है प्लीज जितनी भी करने है जल्दी करे मुझे जरूरी काम है उसको चड़ाने का कोई मौका वो हाथ से जाने नहीं देता था इतनी तुम क्रिस एवेंस खुमू बिगार कर बोली ओ यानि इंडियन्स मुवीज के बाद अब आपने हॉलिवूड की मुवीज भी देखना शुरू कर दी है और जानता था अब वो मजीद भड़केगी हाँ देखूंगी और शाद एक दिन फिल्मों में काम भी करने लगो तुम्हें क्या तकलीफ है जिस बाद के रोकत हो तो अब कही पीछे रह गए थी दोनों की अजली दुश्मनी शुरू हो चुकी थी उसके जवाब पर अब की बार मारीज के जहरे पर नावावार सासरात उबरे नजरे उठा कर सुलकती नजरों से उसके हसीन मुकड़े को देखा अब आप में मलिक आयास की बेटी नहीं है सिर्फ मेरी मन कोहा भी है सोच समझ कर बोला करे गहरा संजीदा साथ लहजा और नजरे उसकी रिल्ल की हड़ी में फरेरी सी दोड़ा गई ओह बड़ी खुश फैमिया नहीं होगी तुम्हें वो उसका मजाक उड़ा कर बोली अगर इस कागस के टुकड़े पर साइन करने के बाद भी आपको ये गलत फ़हमी है कि आप अब जो चाहें करेगी और आपको पूछने वाला को नहीं होगा तो बेतर है कि उसका इलाज कर ले हुले से उसके नजदीक होकर उसकी जानिब जुकते वोसे बहुत कुछ पावर करवा गया नश्रा तो चन्ना में उसके लहजे की गंभीरता पर चूपी रह गई तुम तुम मुझे उस पेपर की बुनियाद पर बलेक मेल नहीं कर सकते उसके लहजे का सहर तोड़ कर उसके पीछे होते कमजोर लहजें बुली मारी जैसे मुस्कुराया जैसे किसी बच्चे की बात पर मुस्कुराया जाए जायज रिश्टे बलेक मेल नहीं करते ये लूली लंगडी बेसाखिया नाजैद रिश्टों को चाहिए होती है फिचे हटकर खड़े होते उसकी नज़रे दोबारा जुक चुकी थी फ़िर ये सब तो मुझे डिसाइट करना है कि जिस रिश्टे को लेकर तुम मेरे सर पर चड़ने की कोशिश कर रहे हो उसे कब और किस दम्हें तोड़ना है फिलहाल तुम्हें यहां रोकने का मकसद इतना था कि कल मेरी बेस फ्रेंड नार को शेर से ले आना बाय के शादी वो अटेंड करेगी अपने दिल में पनबते बहुत से जवाबात को दिल में रखते हूँ असल बात की जानिवाई जिससे वो उसे रोकने की गल्ती कर चुकी थी जो हुकम आपका ताबदारी से बोला यही ताबदारी इस वक्त भी मुझे चाहिए होगी जब इरिश्टा मैं खतम करूँगी जादे जाते भी उसे अपनी हैसियत दतलाना नहीं भूली शोहर से इतनी तौकात नहीं लगानी चाहिए जरूरी नहीं वो हर उमीद पर पूरा उतरे मस्कुराहट मोटो पर रोखते नजर उठाकों से चैलेंज करती निगाहों से देखता उसे हमेशा की तरह बेहत बुरा लगा शोहर माइफुट वो गुस्ते से मुठियां भेच कर बोली ना ना इतना गुस्ता नहीं करते देखे आपके हसीन चहरे पर जुरिया पर जाएगी निशला होंट दातों में दमाता हो फिर से उस पर चोट करके ये चाओ जा उससे पेचोता आप खाती उसकी पुछत को गूरती रह गई सर मैं कमिन उसे दो दिन के लिए चुटी चाहिए थी बागी सब टीचर्स को तो वह इंफॉर्म कर चुकी थी और उनसे चुटी अप्रूप करवा ली थी मगर सब की तरह उसे वरिट के आफिस भी जाना था येस कमिन मसरूप से अंदाज में उसे अंदर आने का उन्दिया दे चुका था फखर के आफिस में से देख लेने वाली बात का हवाला उसने अगले किसी भी दिन उसे नहीं दिया था नार रिलेक्स थी कि उसने इस बारे में किसी किसम की कोई बात नहीं की थी जे फरमाएं चन पल के लिए लापटॉप से नजर हटा कर उसने सामने मौजूद नार एहसान को हमेशा की तरह सर से पाओ तक देखा वो सट पटाई ऐसा लगता था एकनी बड़ी चादर के अंदर तक उसकी नजरे गुस रही हो या फिर वो किसी खोज में हो उसे तो ऐसा ही मेसुख हो रहा था जब से हकीकत मालू हुई थी वो अब और भी उसे इगनोर करती थी मगर उस्ताद होने के नाते किस हटा की इगनोर कर सकती थी फरमाएं या आज यहीं इसी हालत में सोने करादा है उसकी मुससल खामुशी पर वो तडख कर बुला प्रिजन्टेशन तयार करती हो मखल हुई थी कल उसने एक सेमिनार अटेंड करना था और उसमें प्रिजन्ट भी करना था अभी भी वो उसी पर काम कर रहा था सर वो मुझे दो दिन की लिए उख चाहिए मंडे को मैं आ जाओंगी वो तेजी से बोलते साथ ही हाथ में थामी दर्खास फॉम से हिकाल कर एक पेपर उसके सामने रखा सब टीटर्स अपने अपने दस्ताखत कर चुके थे अब सिर्फ वही रह गया था क्यूं दर्खास थाथ में पकर कर उस पर एक नज़र टालने के बाद अब उसकी फोश्च की नज़रे उसके चेहरे पर टीकी थी सर वो गाउं जाना है मेरे कजिन की शादी उसने जूर का सारा लिया मेरे इतिला के मताबिक आपकी कोई फैमिली नहीं हैं और फखर सली जाने वाली रिपोर्ट के मताबिक उसे जता कर बोला वो लम्मे भर के लिए चुप हुई आप मेरे बार में इंफॉर्मेशन एकटे करते फिर रहे उभी हर जिजग पालाय तक रखकर उसकी गहरी बोलती आंखों में देखकर बोली मेरे दोस्त के भाई की शादे जो काओ गई हुई है उसी की शादी पर जा रही हूँ अब की बार उसमें साब को इसे काम लिया तो जूट बोलने की क्या ज़रा थी वो लम्म में उसकी नजरों के उसके खौफ तासुर के सहर से बहा निकला क्योंके टिचाथ एकनी आसानी से फिर लियू नहीं देते वो लहजे को बहुत हट तक मतवाजन कर चुकी थी और अगर मैं अब लियू ना दू तो और अगर मैं अब लियू ना दू पेन हाथ में पकरते उसे गुबाया फिर मैं यहीं समझूंगी कि जूर की वकत सच से ज का रहता नहीं खेर अब ऐसा नहीं आपने सच बोला इसलिए आपको लियू दे देता हूं क्या याद रखेगी मज़ाग के अनसर मैं बोला याद तो वाकरी रखा है आपको फोहले से बढ़ बढ़ाई कुछ कहा आपने उसकी तेस समाहते उसका पूरा जुमला तो ना सुन कि मगर कुछ अलफास पले पड़े मगर वो भी अधूरे और अधूरी बाते हमेशा उलचा देती है जैसे वरीद को इस लमें मजीद उलचा गई नहीं सर थैंक्स बोला था वो बाद बना कर बोली उससे दर्खास लेकर उसे एडमिन्स आफिस में जमा करवाना था दर्खा उसे फोन करके बता चुकी थी कि वो तैयारी कर ले शाम में मारीज उसे लेने आएगा उची जगते वे हॉस्टल से निकली वार्डन से मिलकर मारीज उसे बलवा कर खुद बाहर आकर गारीम बैच चुका था फ्रंट सीट का दर्वाजा उस पिले खोल रखा था वो उसे है इसकी चाते हुपूचा लहम दिलिला बिल्कु ठीक हो खुछ दिली से बोला नचरा ठीक है उसके सवाल पच्छम से उसकी शबीया जहन के पर लहराई अभी निकलने से पहले वो उसे दालान में नजर आई थी उस पर पढ़ने वाली एक नजर मेहीं तो उसका भरप रही थी नहीं खैर अब इतनी भी बेवाकुफ नहीं है खैर उनका जिकर छोड़ो इस वर सिर्फ अपनी बात करो उसे टोग गया आप आपको मेरे बारे में कैसे पता चला वह हैरान थी वो जो सारी दुनिया से चुप चुकी थी मारीज ने उसे कैसे पा लिया था तुम से कभी ये मौका मिले सोचा तुम्हारे साथ एक कप चाए पी ली जाए पहली बार तुम यूँ अकेली मेरे साथ मौजूद हो एक छोटी सी टिट्टो बनती है ना उसकी बात पर नार की आँखम बेक्तिया रांसो आये कब सोचा था कि जिन्दगी में अब कभी कोई अपना मिले का मैं तो नकाब में हूँ आपको किसी ने ऐसे मेरे साथ देख लिया तो वो अपना डर बयान कर गए मुझे तो कभी भी इस बास से डर नहीं लगा कि अगर ह उतरने का शरक किया थोड़ी ही देर बाद वो दोनों होटल के अंदर मौजूद दो कुर्सियों वाली टेबल पर आमने सामने बैठे थे चाय के साथ सैंडवीचेस का ओर्डर दे कर वो दोनों इदोधर की बाते करने लगे खरियत आज बड़ी दिनों बात तुमने याद क किया है नजाने की उनी से आने के बाद एक पल को भी वो नज़रे उसके जहन से नहीं अटी थी यूँ दिल उसकी जाने खिच रहा था उससे समझ ही नहीं आ रही थी किसी आँखों पर वो यू दिल हा जाएगा उसके कभी वहम कमान में भी ना था आकर तंग आकर उसने रि कुछ ही देर बाद स्टालिश सी बलेक शलवार कमीज में बालों को जेल से सैट किया नक सकता वो तैयार था दोनों मकरररा वक्त पर पहुंच चुके थे तुम शलवार कमीज इतनी क्यों पहनते हो हैलो हाय की बाद उससे सवार किया बिना नह रह सकी गो कि उसे लबास खमीर में पेवास हो जाती है जिन्हें चाह कर भी हम छोड़ नहीं सकते तुम यही समझ लो इन मेंसे एक चीज़ मेरा शलवार कमीज पहना भी है वो जाहत देने के साथ ताथ एक तारान निगा इर्द गर्द भी डाल रहा था जब एक मखसूस आवास में उसे अपनी जान प्षिशने लगी नार भी उसे देख चुकी थी मगर हमेशा की तरह नजरों में अजनवी तास्र मौजूद था जो वरीद को खौला कर रगया क्या हुआ उसे मसलसल खामुशी से दाएं जाने चुक चुक की बान कर देखने पर टोक गई रिदा ने कुछ चौंकर साथ वा जैसे होश में आया तुम आडर करो अपकी बार सीधा होकर बैठा दोनों बाजू टेबल पर टिका कर मेनु कार्ट अपने सामने किया रिदा भी सर जटक कर मेनु कार्ट की जानी मतवज़ हुई वरीद ने उसे मसरूफ देखकर एक बार फिर दाएं चानी नजर मर्द ने उसके गिर्द बाजू फैला कर गोया उसे अपने हिसार में लिया वरीद की गोया तन बदन में आग सी लग गए कौन है आखिरी जो इसकदर इस्तिकाक जता रहे उसके मताविक तो आज वो नश्रा के भाई की शादी अटेंड करने चारी थी फिर यूँ एक कुछ पूछ रही थी हाँ हाँ ठीक है और चौक कर उसकी जानी मतवज़खवा तो जो तुझे तुम्हारी तब्यत कुछ चीक नहीं लग रही है उसे मसलसल गुमगुक एफियत में देखकर आखिर उसे कहना पड़ा नहीं मैं ठीक हूँ पेशानी रगड़ते वो उसे ता नहा का मरतकिब हो मैंने बात कर ली है तुम बाहर मामों के पास पढ़ने जा रहे हो वीकेंड पे जब वो हॉस्टल से हविली आया उसे इतला देने लगी थी ठीक है नहीं मा की बात को नौरमल अंदाज मिलिया मुझे फोन पर उसके बारे में अपडेट करती रही का वो अ बातों से दूर रहो उसके कपड़े अलमारी में ठीक करते नजरे चुड़ा कर उसे टोक गई क्यों मेरा तो बहुत गहरा तालूख है उन बातों से वो वाकिए अपनी उमर की निजबत बहुत बड़ी बाते करता था इस लमें भी उन्हें 10-11 साल का वरीद नहीं लगा उसर टटक कर अपनी किताबे कोड़ चुका था जर्गा फैसला करने के लिए तैयार बैठा था एक जानी मलक के लोग बैठे थे तो दूसरी जानी चौहदरी आमने सामने बैठे चौहदरी मलक सरफरास खुर रहे थे तो आप लोगों का क्या फैसला है आके जर्गे के प्राबर के शरीक है इस वक्त हम सब सिर्फ आपका फैसला सुनने के लिए बठे आपने सला मशुरे से जो भी फैसला किया है मलकों को खुबूल करना होगा उन्होंने एक तीकी नज़र मलक सरफरास और मलक आयास पर डाली मलक आयास ने सरह लाकर उनके फैसले को की गोया त मलक सरफरास के खौफ से सफैद पढ़ते चहरे को तंजिया नज़रों से देखते वज़ात अली चौदरी ने अपना फैसला सुनाया लेकिन ये वो बेकसूर है मलक सरफरास को शायद पहली बार किसी तकलीफ का एसास हुआ था पहली बार उसके दिल पर हाथ पड़ा था अ का अभी तो शुकर करे एक ही बच्ची वनी के लिए मांगिए दो नहीं इसके सफाक अंदास पर मलक सरफरास भड़क गया बखवास बन करो मूँ तोड़ दूँगा मैं तुम्हारा वो गुस्से से चिलाया मलक आयाद ने इसके कंदे पर हाथ रखकर शान्त किया गुस्से के से काम मत लो हमें आपका फैसला मनसूर है इस वक्त यहां जंग फुच अदर करने का मतलब हालात मजीद बिगारना था आपकी बेटी नहीं है ना इसलिए तकलीफ नहीं हो रही है वो उनका हाथ च्टरक्तर फंकारा अवलाद चाहे अपनी हो या किसी और की तकलीफ एक स रात तक जरनाब वनी बनका चोधरियों की हवेली में उनके अताब सेने पहुँच चुकी थी जबकि मलीकों की हवेली में आज मातम कसा समा था रीदा के साथ पूरी शाम गुजाने के बाद भी और नॉर्मल नहीं हो पा रहा था क्यों मैं उससे सर पर सवार कर रहा हूं कम जिसे से खुद से सवाल जवाब कर रहा था वो मेरा स्टेंडर्ट नहीं है खुद को जिसे याद दिला रहा था उसके दिमाग में चलती सोचो की अलगार का खात्मा मुबाइल पर उसके खास बंदे की आने वाली कॉल से हुआ हैलो क्या खबर है तो गंभीर आवाद म बोल वहीं उनका घर है उसने तफसील बताई तुम एक चक्का लगा कर आओ फिर मैं खुद जाओंगा उसने मजीद इदाया थी जैसे आपका हुकम चौदरी साब वो हुकम बज़ा लाया मचामता था सफुरा खाला पठान है उसकी दादी एक बार अपनी जवानी में सवाद ग रहूंगा मजार नाम के हुले से मुखाती बाता खायर में वही चोटी बच्ची थी उस दिन उन दोनों के आँख मचोली का केल नश्रा भूल चुकी थी लेकिन आज मारिज को अकेले नार को लाते देखकर वो फिर से शक में पढ़ चुकी थी उन सब को लाने के लिए भी अपने साथ बोडी गार्ट लेका जाता था तो फिर उसकी दोस्त के लिए ये अलग सा वरविया क्यों अंधरोनी हिस्से से निकल कर वो ड्राइवे के करीब आई जहां मारिज ने पिचारों को रोका उसमें से निकलते मारिज और नार नश्रा को नहीं देखा था मारिज के पसंद करता था तो उसके साथ निकाह का ड्रामा क्यों नार के आने पर खुश होने की बज़ाए वो गुस गम वो गुसे की तस्वीर बन गए थी मारिज ने नार को उसका बैक थमा कर जो ही मुड़कर जनान खाने से मुलाजमों का वास देनी चाही अन्रोनी हिस्से के जान कर अपने मखसूस अंदाज में सर नीचे करके नजरे जुकाते वो नार के आगे से अटा नार उसे देखकर तेजी से उसकी जानी बढ़ी मारिज भी उनके खरीब से गुजर कर मरदान खाने की जानी बढ़ने लगा डगता है आज हर खौफ और ख़तरे से आज़ाद होकर म अज़ाद देने लगा वही तो खेर तुमसे बाद में बात करूंगी नार चलो तुम्हें बाकी सबसे मिलवाओं मारिज को तो अच्छे से जानी गई हो उसे बासों से थामी वो अंदर की जानी बढ़ी मगर एक और गहरावार करना नहीं भूली थी मारिज ने बमश्किल म आया था अमा साही ये मारिज को मैं भाई कह लो बच्चों सी आवाज मों इस्तियाक से बोली हाँ मगर दादी साहीं के सामने ना कहना उन्हें अच्छा नहीं लगेगा माने तोकव वो अपनी दो पोनियों वाला सर खिला कर बोली आँखे नम हुई ऐसा लगा वो मनजर उन दादी साही और फुपु साही कहती है वो गंदा लड़का है हम क्यों उसे इस शादी में बिलाएं तो नाक चड़ा कर बोली जरनाब मुझ बना कर है गई वो आज वी मारिज के बारे में यही राय रखती थी मारिज भाई ये शर्बत पीले वो अपना गिलास चुप करके गर्मी में बैठकर किताब परते मारिज के पास लेकर आई गुडिया तुमने पी लिया रोज की तरह उसने वही सवाल दोराया उसकी सौतेली बहन थी मगर मारिज की तरह वो भी उसकी चाने किची चली आती थी हाँ ना उजट से अपनी दोनों पोनियों वाला सर हिला कर ब भाई होना उसे भाई का बहुत चौक था जैसे नश्रा के बड़े भाई असीद भाई और साबिर भाई थे हाँ मैं तुम्हारा ही तो भाई हूँ उसके पास बैठी मज़े से बाते करने में मस्रूफ थी नश्रा के भाई मत बनना बस मेरे भाई बनना और फह मारिश यंद दान्स बोली मारिश उसकी तंबिहा पर मस्कुराय बिनाना रह सका नहीं मैं उस नश्राडी का भाई कभी भी नहीं बन सकता मैं तो अपनी इस परी जैसी नार का ही भाई हुआ नूँगा उसकी फरमाईश पूरी करते उसने उसे प्यार का नाम भी दे दिया था जर्नाम ख गुजरे थे जब उसने दिल में मसम्मम इरादा किया और चोधियों की हवेली का पता करता अपनी गुडिया को देखने किसे हमें वहां पहुँच चुका था क्या चाहिए दर्वाजे के बाहर कड़े गार्ज ने पुछा खाने को कुछ है वो फकी नहीं था मंगर बहन की जलक के लिए साइल बन गया फेरों मैं अंदर से लेकर आता हूँ तुम इधर ही रहना उसकी बात पर एक्दम उसने आगे बढ़कर उसका हाथ थामा बहुत दूर से चल कर आ रहा हूँ तक कुछ देर के लिए अंदर बैठ सकता हूँ उससे समझ नहीं आई वो कैसे अंदर जाय लिहाज़ा बहाना बनाया बच्चा समझकर उस चौकिदार ने भी अंदर बुला लिया वो बड़े से बाग के एक जानिब जामुन के बड़े से दरख के साथ टेक लगा कर इधर उधर देखने लगा कुछी देर बाएंच आनिब उसे मुलाजमों के कार्टर में से एक औरत और उसके साथ जरनाव रोती भी नजर आई और उसके बहलाती वे एक कार्टर की जानिब ले गई मारिश की दिल को गोया किसी ने मुठी में जखड़ा मा और दाया के बाद एक वही तो थी जो सच्चे दिल से उसकी जानिब बड़ी थी उसे महबब दी थी रिष्टे का मान दिया था और वाज उसके लिए कुछ न कर सकता था भारे दिल लिए वो वहां से उटकर चला गया मगर दिल में मसमम इरादा कर लिया कि उसकी खबरगीरी करता रहेका पिर अक्सर ही वो इस हवेली के आसपास रहने रहा चंद देने ही मलिक आईास को इस बारे में मालू हो गया उन्होंने उसे कमरे में बिलाया क्यूं बार बार उसके पास जारे हो कोई भी तबहीद बाने बिना वो सीधा असल बात की जाने वाए तो बहने मेरी वो उन से हर तरह की बात कर लिता था अगर किसी को मालूम हो गया कि तुम इस हवेले से आते हो तो वो उसका जीना और हराम कर देंगे वनिंग की खबर गिरी नहीं के जाती वो से समझाने वाले अंदास बोले मैं ऐसी किसी रसम को नहीं मानता वो मेरी बहन है और मुझे हर हाल में उसकी खबर रखनी है वो पहले बार उनके समनी यूँ जिद लगा कर बैठा था आखिर उन्हें उसके जिद के सामने हार नहीं पड़ा था और यूँ वो टोड़ी चुपे वहां जाने लगा चनने एक बार दिन के उजाले में जाकर हवेली के अंदर के रास्तों से वाकिफ हो गया बारा साला जर्नाब को जब सफुरा खाला ने उस हवेले से निकाला हो तब भी इसके हमरा मौजूद था मगर ऐसे के कोई जान नहीं पाया जिस गाड़ी में सफर करके उसावाद पहुंची मारिज में उस गाड़ी मौजूद था और फिस सफुरा खाला की बेटी को पैसे दे कर उसके बारे में वक्तन फौकतन मुतला करने का कहा वो कब वहां से शहर के स्कूलर फिर कॉलिज बढ़ने के लिए गई वो एक एक बात से वाकिता ना सीफिय बलके कई बार उसकी मदद के लिए पैसे तक सफुरा खाला की बेटी को दिये उसके हॉस्टल का इंतजाम तक उसने करके दिया मगर ऐसे के कोई नहीं जान सका उसने हकीकत में उसका भाई होने का हक अदा किया था उसे तो गोया हवेली आका चुप सी लग गई थी अभी तक वो अपनी माँ से नहीं मिली थी इसकी जुरुआ बहने तो उसी हॉस्टल में रहती थी उनसे कई बार मिल चुकी थी आओ तुम्हें अब्बा साइंस से मिलवाओं इसका हाथ थामें मरदान खाने की जानी बड़ी एक वहीत थी जो यू बे धड़क कहीं भी चल पड़ी थी मरदान खाने की जानी में चाते दो काम वाले सामने से आते नजर आये शादी का घर था बहुत से कामों के लिए लोग बिलवाये जुके थे उन्हें देखकर वो एकदम चेहरे जुकाए वापस मुड़े बेठक से निकलता मारिज लाइट वालो को वापस आता देखकर हैरान हुआ खेरियत है वो यही समझा उन्होंने कोई और बात के लिए साव वो दोनों अब कहे भी नहीं सकते थे के कॉरीडूर में आपके घर की जनानिया है उन्हें हिचकचाते देखे वो खुदी तर्वाजा पार करके जुहीं बहार निकला नश्रा मजे से जनाब का हाथ था में कमरे के करीब आती दिखाई दी वो कहर बरसाती नजरों से देखने लगा शुकर था कि सर पर डुपटा ले रखा था आप यहां क्या कर रहे है सर लहजन बोला अबा साईंसी मिलना है उसे किसी खाते में न लाते हो बोली आप मर्दान खाने में क्या कर रही है अब कि बार वो दबी दबी आवास में कुर रहा है कि तुम्हारी नहीं मेरी हविले जहां चाहे जाऊँ वो पहले ही उस पर तपी हुई थी लग रहा था उ गुस्से को मज़ीद हवा दे रहा है आप जाए मलिक साहब कुछ देर में अपने कमरे में जाएंगे वही मिल लीजेगा फौरान उसे वहां से चलता क्या मैंने तुम से नहीं पूछा कि मुझे ये बताओ कि मुझे क्या करना चाहे क्या नहीं जा रहे ये के नहीं अब की बार उसका रहजा बेलचक था नजरे भी उठी हुई उसके चेहरे का गुस्से से तवाफ करते चिंगारिया बरसा रही थी और तरक्की बतरक्की अब की बार मेरिज़ के लिए उसका दिमाग ठिकाने लखाना जरूरी हो गया उसे कुछ भी समझने का मौका दिये बिना मजबूती से अपनी डाएं हाथ के शिकंचे में उसका बाया बाजो थाम कर देजी से रुख घुमा कर उसे खीशता हुआ अपने साथ चलाने लगा क्या कर रहे हो ये तुम? तुमारी हमत मुझे हाथ लगाने की वो बुरी तरह सट पटाई थी दनान खाने के बैरूने हिस्से के जानिब लाकर ही उसका बाजो छोड़ा अंदा मुझसे बेफजूल बहस मत किजेगा उसका बाजो छोड़ते उसकी जानिब जुटते बारी लहजे में की जाने वाली तंबिया उसे शेश्टर कर गई तो कभी इतने खुर्दरे लहजे में उससे मुखादिब नहीं हुआ था अगर दोबारा ऐसा कुछ हुआ तो मुझसे नर्मी की उमीद मत रखिये का हंगली उठाकर सिवान करता तेजी से मुड़कर मरदान खाने की जानिम चला गया तुम क्यों इतनी जित्ती हो जनाब बे चारगी से उसे देखकर रह गई हमारे जिए के रवये पर अभी तक शदीद हैरत का शिकार थी वो सोच भी नहीं सकती थी कि वो कभी यूं तहक्माना अंदाज में उससे मुखातिब होगा अगले दिन भी जल्वागर होकर अब गुरूब होने करीब था मगर उसे किसी कुल चैन नहीं था आखिरों किसके साथ थी कल से ख्याल उसे खाय जा रहा था कुछ सोच कर मुबाइल खुला क्लास के सियार ने हर टीचर के साथ एक वेटसाप गुरूप बना रखा था जिन में सब उस्टरंट को भी एड़ किया था वरीद ने वो खोल कर उसमें से जरनाब कर नमबर भून निकाला कुछ सोच कर ये टेन एजिस वाली हरकत की उसका नमबर डायल किया कुछ ही देर बाद दुसरी जानिफ से फूर उठा लिया गया हेलो उसकी रस खोलती आवाज सुनकर वरीद को ये गुना सुकून मिला अपनी कैफियत पर वो खुद हैरान था हेलो नारहसान से बात हो सकती है जजबात के बरक्स अलफाज इंतहे कुर्दुरे थे जी मैं बात कर रही हूँ दुसरी जानिफ उसी के होने पर उसने गहरा सांस खारिज किया मैं वरीद चोदरी बात कर रहा हूँ अपना तारूफ उसी उक्षड अंदाज में करवाया जी सर आपने मुझे कॉल क्योंकि अपकी बार दुसरी जानिफ भी लहजे में खुरदरा पन था आपको कुछ नोट दिये थे सुफियान ने आपने वो मुझे रिटर्न करने थे जो के आपकी बगए चले की वो लहजे में अजना वीपन समो के बोला जैसे बस यही कहना था ओ सॉरी सर्ट मैं फरीहा को कहती हूँ मेरे रूम से लेकर आपको कल दे देगी उसे हकीकत में भूल गया था कि वो नोट से वरीद को वापस करने है सरे ठीक है वैसे इससे पहले कि वो फोन डगती हूँ मजीद गोया हुआ शादी का बहाना करके आप तो टी पार्टीस कर रही है मुझे तो अब भी अकीन नहीं कि आपने अपनी लिव की जो वज़े बताई वो सही भी है ये मज़िद कोई छोल है उसके इतनी प्रसनल बात पर वो सेखपा हो गई वो समझ गई वो कल का हवाला दे रहा है जब उसने उसे मारिज के साथ देखा था एक्सक्यूज मी सर मैं अपने प्रसनल मैटर्स ना किसी के साथ शेयर करती हूँ ना किसी को अजाज़त देती हूँ कि उनमें से डखल अन्दाज़े करें उसके ठीक ठाक इज़त अफ़ाई कर गई और आप पहले भी एक बार प्रसनल हो चुके है कि बात वरीद को तैश दिला गई आप जैसे स्ट्रेडर्स पर चेक रखना बहुत जरूरी होता है वनना हमारे इदारे का नाम खराब होगा यहां आप जैसी लड़किया पढ़ती है जो शादी के बाहने बना कर लड़कों के साथ टेट्स अभी उसकी बात पुरी नहीं हुई थी जब चिलाई आप होते कौन है मुझ पर ऐसे रकीक इल्जाम लगाने वाले बैतर है के पहले अपनी तर्बियत करें फिर दोसरों को सबक पढ़ाए वो भी उसे बेरनुक्त सुना कर फोन बन करके घटी है इनसान ऐसे लोग कभी नहीं बदलते फोन बन करके बढ़बढ़ाए अगले दिन शाम में महंधी से पहले वो उसे अपने साथ लिये मली कयास के कमरे में मिलवाने पहुंटी मैं आ जाओ अब बस आई दर्वाजे पर नाउक करके अंदर आने की अजाज़त मिलते ही दर्वाजा वाउक करके अंदर जाने से पहले पुछा आ जाओ बेटे भारी मरदाना आवाज पर नश्रा की पीचे खड़ी जनाव का दिल भराया काश उसका बाब भी आज जिन्दा होता तो वो कमस को मुसे देख तो पाती आंसु पीते नश्रा का हाथ थाम कर औंदर दाख लूए अब बस आई हमारी दोस नार आई है अपसे मिलने उसे उनके सामने करती बोली वो जो महंदी के लिए तयार होकर अब खुद को आएने में नाखदाना निगाहों से देख रहे थे नश्रा के अंदर आते ही आएने के सामने से टे नार ने जुकी नज़े उठा कर उनके शफीक चहरे पर डाली सफैद और सयाम उचे और दाड़ी उनके शख्सियत में रौप के साथ साथ एक अलगी शफकत बरा ऐसाद जगा रही थी उनकी नज़े भी अपने भाई की कमनफी बेटी को देखकर अश्क बावी उसके छोटे छोटे हाथ याद आए जो अक्सर वो अपनी फरमाईश पूरी करने पर उनके भारी हाथों को थाम कर उन पर प्यार करती थी दो पोनियों वाली सरनाब अभसीन लड़की के शकर इक्तियार कर चुकी थी उसने उनके खांदान का खासा था सरनाब भी उन्हीं में से एक थी जिसे बंदा देखे तो फिर ठिटक कर रुख जाए उसके सलाम करने पर उन्होंने आगे बढ़कर उसका चहरा हाथों में धामा वो घबराई जबके निश्रा शच्टर उन्हें अपनी किसी दोस के साथ ऐसे करते देख रही थी प्यार करने करे मखसूस अंदास सिर्फ इस खांदान की बच्चों के साथ अपना है जाता था एक दम जुकर उन्होंने उसके मांते पल्लब रखे इस अंदास पर जनाब का दिल किया हर मस्यद बलाए ताक रखकर उनके पुशफिक चोड़े सीने पर सरक कर अपनी हर तकलीब बहादे मगर वह ऐसा कुछ नहीं कर सकती थी बमश्किल आंसुपी है माशालला बहुत प्यारी बच्ची है महबत उनके लहजे से ही आया हो रही थी नश्रा तो साकित खड़ी थी उन्होंने कभी उसकी किसी दोस्तों सर पर हाथ पिरने के अलावा ऐसा कोई अमल नहीं किया था तो क्या मारी जुन्हे नार के लिए अपनी पसंदिद्धी बता चुका है कि देहनी रुक गही और ही बहक रही थी क्या मेरा बाप मेरे के किये सजा देगा कि मुझ पर सौतन लाएका अपनी परगांदा सोचों में मगण खड़ी थी आप जब फारिक हो तब मुझे आप से कुछ जरूरी बात कर नहीं एक दम कुछ सोचते मली कयास से मुखातिवी फंक्शन के बाद तो मेरे कमरे में आ जाना पीछे हटे उसे देख कर बोले जी बहतर चलो उन्हीं जवाब देते हो जर्नाब से मुखातिवी मेहन्दी के फंक्शन में औरते और मरत अलग अलग थी जोलग का इतिमाम किया गया था जर्नाब अपनी ही दो बहनों और बागी कजिन से साथ सब इंजॉय कर रही थी जबके नश्रा चुप चुप सी थी उसे क्यों नार और मारिश को एकटे सोचना बुरा लग रहा था उसे समझ ही नहीं आ रही थी मैं आती हूं उसे लगा आप मजीद इनी सोच रहा तो उसका दम घुट जाएगा माया से कहती वो उटकर पिछले बाग की जानिप आई इस वक्त वहां कोई नहीं था मरदान खाने में असीद के दोस्त और घर के मर्द थे जबके औरतों ने महंदी का फंक्शन हवेली की रहायशी हिस्ते के सामने वाले बाग में कर रखा था वो खामुशी से चलती बाग में मौजूद मस्ली आपशार की जानिपाई जिसके इर्द गिर्द बर की कमकमे लगे थे महंदी और गलाबी रंके शरारी और घुटनों तकाती शाट पर गोटे का बेहत नफीस काम हुआ था कमर तकाते बालों को चुटिया में गोन कर उस पर गेंदे के फूर लगाए हुए थे मांग में बिदिया और सब समोतियों वाले जुंके हातों में चुड़ियां और पाउं में हमरंग खुस्ता पहले दुपटे को गले में डाले और खतरनाख असीन लग रही थी मरदान खाने का एक दर्वाजा पिछले बाग में खुलता था असीब का दोस्त महरान फोन के सिगनल खराब होने की वज़े से पिछले दर्वाजे से बाहर निकला हाँ यार अब आवाज आ रही है एक फोन कान से लगाए दूसरे से सिग्रेट के कश्ट लगाते एकदम उसकी नजर बाई जानिब आपशार के करीब खड़ी लगी पर पड़ी बड़ की कमकमों की रोश्टी में उसके चहरे से भी रोश्टी फूट रही थी हाँ क्या कहा सबसरा को देखकर उस जाने उससे आने वाली आवाज को फ्रामोश कर चुका था मैं तुसे बाद में बात करता हूँ अपनी पुर्शोक नजरे उस पर टिकाय फोन बन कर चुका था से पहले के उसके कदम नश्रा के जाने बुटते पीछे से कंदे पर पढ़ने वाले भारी हाथ ने उसे बेख्तियार उखने पर मजबूर किया मुर्कर देखा मारी सर्द तासरात लिए उसके पीछे खड़ा था उसे असीद के वालिद के खास बंदे की हसे से जानता था खाना लग चुका है बैतर है कि आप अंदर तश्रीफ ले जाएं उसके मुर्टे उसके सर्द अलफाज में उसे लमा बर को खफ़त जदा किया सिकंदे से हाथ अटा कर फिर से हाथ पुष्ट पर बांदे उँ मुबाइल के सिगनल ठीक नहीं थे तो इसलिए में यहां आ गया वो खफ़त मिटाने को वज़ाहत देने लगा बेतर है कि जितने दिन आप यहां हैं मुबाइल के सिगनल ना भी आएं तब भी आप इन कमरों से बाहर न आएं वरना हर तरह के सिगनल बन करने में मुझे एक पल नहीं लगेगा इसका जतलाता अंदास महरान का लग खशक कर गया एक खास उसे अंदर जाने का शरक या इसा जुकाय तेजी से अंदर के जानी बढ़ा उसके अंदर जाने तक मारिज की नजरों ने इसका पीछा किया आया के पीछे मुड कर उस मूरत को ना देख ले जैसे ही वा अंदर गुम हुआ अब की बार उसने करदन मोर कर खश्मे की नजरों से नश्रा को देखा जो अपनी हुलिया से बेपरवा यहां खड़ी ती कुछ सोच कर कदम उसके जानी बढ़ाए आप यहां क्या कर रही है सहद लहजा अब भी बरकरार था उसकी आवाज सुनकर वो फौरण पड़ी साग ग्रीन शलवार और कुर्टे में शानों पर काली चादर डाले मारिश को देखा इस कदर हुसन देखकर महरान का ठीटकना बनता था मगर वो मारिश था नफस को उसकी इंतिहा पर आजमाने वाला उसके हुसन ने भी दिल पर कोई वारदात नहीं की थी आप क्या कही खड़ी भी तुम्हारी मर्जी से हूँ वो जो पहले इसकी वज़े से मुनतशर सोचे लिए बद्दिल हो रही थी उसे सामने देखकर कोया फट पड़ी जनान खाने में जो मर्जी करे उसके बात के जवाब में बड़े तहमने से समझाया जानती हूँ दूद पीती बच्ची नहीं हूँ दान चबा कर बोली काश कि आप जानती और समझती होती तो यूँ मुझे आप पर वक्त जाय नहीं करना पड़ता वो भी तरखा तो किसने का आए वक्त जाय करो अभी तुम्हारे दस्तरस में नहीं आई कि ऐसे हुकम नामें जारी करते फिरते हो एक निकाह क्या हो गया तुम तो मेरे कुल मुक्तार बन बठे हो तो उससे मजीद उलच रही थी यहां बीवी के दर्मियान सबसे एहम यह निकाही होता है बागी सब तो दुम्हारे के तकासे अपने मकसूस अंदाज में हौले से मस्कुराते उसे और भी पतंगे लगा गया इस वक्वास का मकसद कहना क्या चाते हो महबत किसी और से और बश्री तकासे कही और पुरे करना चाते हो वह मारिज वह उसके तंस पर मारिज के मस्कुराते लब सुकडे पहले भी कहा था सोच समझ कर बोला करे लहजा संजीदा हुआ हम हर काम सोच समझ कर करे और तुम जहां दिल चाहे मूँ मारते फिरो वह आपे से बार हो रहे थी कहा मुमारा है मैंने आंके सुकेर के गुस्से से जब्रे भेंचे इतने ही तुम धन्ने तुमना क्या खैले मुझे नहीं मालूम तुमारे और नार के बीच क्या चल रहा है और आ गए मुझ पर पाबंदिया लगाने और चटकी कुछ मालूम हुआ वो सुबह से अपने खास बंदे की कॉल के इंतिजार में बैठा था चौदरी साब वो कह रहे है कि उनकी बेटी तो यहां से बहुत अरसा पहले किसी और शेयर चली गई कि बास सुनकर उस लग गया क्या मतलब इस वकवास का कहां गई वो उफंकरा साब वो नहीं जानते मन मनाया यह पता करवाया है तुमने इतने दिन लगा कर नाकाम इंसान वो धारा वो जो कफसे इस इंसजार में था के अब अपनी मन्जिल के नस्दिक है जल्दी वो उस लड़की को उसके किये की सजा देगा अब भी वही का वही खड़ा था साब मैं फिर से पता करता हूँ बेचारगी से बोला जानता था अब वरीच चौदरी उसका क्या हशर करेगा तुम रहने दो कर लिया तुमने पता मैं हवेली जाकर खुद ही कुछ करता हूँ और तुम भी अगले हफ़ते हवेली पहुचो वरीच की धंकी पर उसे अपनी मतवक्का हालत का अंदासा हो गया था कि उसके साथ हवेली पहुचने पर क्या सलूक होगा साब आप मुझे एक और मौका दे हाथ के हटेली पर मारा उसी लम्हे फोन फिर से गुन गुनाया बेजार ओकर फोन उठाया दूसरी जानिब सुग्रा बेकम थी कैसा है मेरा चान लहजे में शिदीद महबबत थी ठीक हूँ आप बताए बमश्किल अपने गुसे पर काब हुपाया इस वक्तों जिस कदर डिस्ट्रॉप था किसी से बात नहीं करना जाता था मगर मा का फोन देखकर उठाई लिया मैं भी ठीक ही हूँ अच्छा मैंने तेरे लिए रिष्टा देखा है उनके इश्तियाग भरी लहजे पर छंसे नकाब से जहांकती दो आँके उसकी नजरों के सामने लहराई क्या जल्दी आप लोगों को वक्ताया देख वरी तेरे बड़े दोनों भाईयों की शादिया कब की हो गई और तू ऐसे ही फिर रहा है उनके लहजे में जैसे दुख था तो उनकी शादिया जल्द होने का मकसद ये है कि मैं भी उसी रविश को बरकरार रखो तो उखड़े लहजें बोला अभी सिर्फ रिष्टा पक्का कर देते है जब तू कहेगा शादी कर देंगे उसे मनाने लगी आप जानती है कौर भी मेरे नाम के साथ जुड़ी है पहले उसे ढून लू वह इस हकीकत को जुटला नहीं सकता था और ना ही कोई और इसकी बात पर सुग्रा बेकम लमा भल को चुप रह गई वो वनी थी बेता और वनी से नसले नहीं चलाई जाती वो दोखी लहजे में हकीकत कहने लगी तो मैंने कब उसे बीवी समझ चा मुझे उसे ढून कर उसकी इतजुरत की सजा देनी है जो उसने मेरे पीछे से हवेली से भागने की की है उसकी लहजे का सर्दपन उन्हें परिशान कर गया बेटे छोड़ दो से उसके हाल पर उन्होंने उसे अपने रआदे से हटाने की कमजोर सी कोशिश की आप तयारी करे मेरी मंगने की मगर मुझे अपने रादे से हटाने की कोशिश मत कीज़े का अप अजनभी लहजे में बोला लड़की कौन है एक दम ख्याल आने पर पूछा मेरे चचा की नवासी है बाप MP है और शेहर में ही होती है शायद तुम्हारी यूनिरसिटी में पढ़ती है उन्होंने तफसील बताई नाम वोगरे सब बताया में पता करवाता हूँ उसके मान जाने पर ही वो खुश होकर उसे मजीद बताने लगी हेलो अभी महन्दी का फंक्शन खतम हुआ ही था वो कमरे में आकर कपड़े तबदील करके सोने की तैयारी करी रही थी जब अनजान नंबर से कॉल आई तो सोचकर फोन उठा लिया दूसरी जानी फरिया थी फरिया तुमने इतनी लेट कॉल की सामने घड़ी एक बचा रही थी हाँ यार असल में मेरा बैलेंस नहीं है और घर का वाई फाई भी खराब है मैं सर को कॉल करके बताना चारे थी कि उनके नोट्स मैंने सर बाकिर को दे दिये थे क्योंकि सर आज यूनी से जल्दी चले गए थी तो मैं चार एक यूनी इनफॉर्म कर दू मगर भाई के नंबर से शायद कॉल कर रही हूँ और वो अननाउन नंबर देखकर शायद पिक नहीं कर रहे है फरिया ने उसे फोन करने की वज़े बयान की तो अब तुम ऐसा करो कि सर को कॉल करके बता दो कि सर बाकिर से नोट्स ले ले यागर ले लिया है तो कन्फर्म कर दे वो मज़ीद कोया हुई तो यार मंडे को फूश लेंगे तो शक्स को फोन नहीं करना चाहती थी यार कल सर का सेमिनार है तो मैं याद नहीं उन्होंने कहा था उन्हें वो नोट्स उसके ले चाहिए और अगर उन तक ना पहुँचे तो तुम्हारा और मेरा हशर कर देंगे सब ही वरीद की इंसर्ट करने के आदत से डरते थे तो बहुत बुरी तरह बेज़द करता था अच्छा यार देखती हूँ उन्हों बना कर बोली इस ना पसंदिदा शक्स से बात करना उसे इम्तिहान लगता था प्रीज यार उन्हों प्लतची हुई अच्छा ठीक है फिर से घड़ी में वक्स देखते हामी भरी इसका फोन बन होते ही उसने वरीद का नंबर मिलाया तुसरी ही बेल पर फोन तो उठाया गया मगर आगे से किसी निस्वानी आवास पर उलमा भर के लिए खामोशी कौन है भई तेके लेज़े में पूछा गया वो सर वरीद से बात वो सकती है वो अपनी हैरत चुपाती बोली और वेट दूसरी जानिब से बेज़ार लेटे में कहा गया कौन है उसे वरीद की आवास सुनाई दी तुम्हारी कोई स्टुएंट है शायद अजीब है उसने मैनर्स नहीं कि किसी के प्रसनल टाइम में उसे डिस्टरब नहीं करते फोन को होल्ड करने की जहमत के बिना वो जो कोई भी थी अपने नादिर ख्यालात के इसार कर रही थी क्या उसने शादी कर ली जिस इस्तिकाक से उस लड़की ने फोन उठाया था और जो जूमानी बात कही थी इससे तो जरनाब को यही अंदासा हुआ उस जैसी लड़की ये सोच नहीं सकते थी कि मिया बीवी के रिष्टे के बगर भी लड़का लड़की इस इस्तिकाक के साथ इस लमे एक दुसरे के साथ रात के इस पहर मौजूद हो सकते है हेलो कुछी देर बात उसकी भारी सहर बख बिखेरती आवास फोन में उपरी हेलो सौरी सर मैंने इस वक्त आपको डिस्ट्रफ किया असल में फरीह ने आपके नोट सरबाकिर को दे दिये थे कि उन्होंने आपको दे दिये है उसने सीधे साथे अंदाज में पूछा था वरीद के वहम गुमान में भी नहीं था इस लमें वो से फोन करे कि जिसके ख्यालों से पीछे चुड़ाने को वो रिदा को शाम में ही अपने साथ घर ले आया और इस वक्त वही उसके साथ मौजूद थी वो वश्रूम में गया ही था जब उसका फोन बज़ा वरीदा ने बिना इजाज़त उसका फोन ठालिया था वश्रूम से बाहर आते उसके हाथ में अपना फोन देखते से नागवार गुजरा अगर फोन पर भड़ती आवास सुनकर उसकी सारी नागवारे पर ही जास होई थी कि क्या हो रहा था उसके साथ वो परिशान होकर रह गया नहीं उन्होंने मुझे कोई नोट्स नहीं दिये इंतहें गयर जिमेदार है आप और आपकी दोस्ते भी जिस वक्त मैं यूनी में था तब उसने मुझे नोट्स क्यों नहीं दिये नजाने किस बात का गुस्ता निकालते उस पर उलट पड़ा एक्स्की उजमी सर आप इस तरह मुझे इंसर्ट नहीं कर सकते उसे शदीद सुपकी महसुस हुई थी और इस वक्त अब आप पून करके अपने मजीद गयर जिम्मेदार होने का सुबूत दे रही है उसका गुस्ता कम होने का नाम ही नहीं ले रहा था चायद ये गुस्ता सा नाम के लिए उसके दिल में पैदा होने वाली हैसियत का असर जायल करने के लिए था फरिया का कोई ईशू था वो आपको कॉल नहीं कर पाई इसलिए उसने मुझे कहा फिर आपकी वाइफ से भी इस वक्त कॉल करने पर स्थियूस कर चुकी हूँ आप से भी कर लेती हूँ उसे खुद भी इस वक्त फोन करना अच्छा नहीं लग रहा था पता होता इतनी बेज़ती करेगा कभी भी कॉल ना करता वाइफ उसे इसी का लब्स हैरत से दोराया जी अभी आपकी वाइफ ही थी थी ना वो भी उसकी हैरत पर मतहीर हुई नॉनसेंस वो फिरसे उसे रखीद गया फोन उठाकर बालकुने में जा खड़ा हुआ रिदा ने चुक्ती निगाहों से उसका अजनबी अंदाज देखा वो मेरी बीवी नहीं है वो नहीं जानता थे उसे ये वज़ात क्यों दे रहा है तो फिर वो इस वक्त वो अपनी हैरत चुपा नहीं पाई और बेतुकी बात कह गई जैसे ही अपनी बात समझाई खुदी खामोश हो गई सिर्फ दोस्त है वो मजीद वज़ाहत देने लगा मुझे क्या हो आपकी जो भी हो आप मुझे क्यों वज़ाहत दे रहे ओके सर बाई उसने अपकी बार मजीद कोई बात करने से इस्टिनाब करते फोन बन किया उफ ये इस किस्म के है फोन बन करते माते पर हाथ रखा मैसेज की विपर फोन के जाने चौंकी वाकई इल्मैनर्ड है अगली जाने जाने से भी ग्रेटेंस सुनने के बाद फोन रखते है उसकी हिदायत पर वो इस्तेसाया मस्क्राई अजीब इनसान है मेरी कोई बहुत रिश्टदार है कि मैं पूरी फॉर्मिलिटी के साथ फोन बन करूँ वो हूँ करके रह गई रिश्टा तो है दिल के किसी कोने से आवास आई जी अब बस आई उनके पैगाम भेजने पर उनके कमरे में मौझूद थी जी बेटा आपको कोई बात करने थी उसने कमरे पे नजर दोड़ाई मा भी मौझूद नहीं थी उसने सुक का सांस दिया यानि वास्तानी से उसे बात कर लेगी मुझे आपसे मारिज के बारे में बात करनी है जो सामने बैट के दाएं जानी पर अपने मकसूस सोफे पर बैठे थे उसके जाने पूरी तरह मतावज़े है बैठो अपने सामने बैट पर उसे बैटने का इशारा किया तो मेकने की अंदाज में उनके सामने बैट पर तिकरी नजर जुकी वे थी कहो उसे बोलने का उंदिया दिया मारिज किसी में इंटरिस्टेड है उसने गोया उन्हें बहुत बड़ी खबर दी और ये मारिज ने आपको खुद बताया है चनलम बाद उन्होंने गोया सवाल नहीं किया उसे बिसात पर पेचिदा चाल में घसीटा नहीं मगर मैं आखे रखती हूँ और दिमाग भी उन दोनों का इस्तिमाल करके मुझे अंदाजा हुआ है वो बड़े इतिमाद से बोली और यह इतिमाद ही उसकी शक्सित का खासा था अंदाजे और मफुरूज़ों पर कायम की जाने वाली राय कभी कबाश शदीद पच्छावे का बावस भी बनती है उन्होंने गोया उसे वौन किया कि कुछ गलत न बोले मुझे यकीन है कि उसका मेरी दोस्त के साथ कोई चक्कर चल रहा है उसे यहां बगर किसी बोडी कार्ट के लेकर आया ना सिफिये बलके मुस्कुरा बिराथ अर्मिड दोस्त जो अजनवियों से बात करना तोहीन समझती है वो बड़े मज़े से उसके साथ फ्रंट सीट पर बैट कर आ गई अगर उन दोनों का अपस में इंटरेस्ट है तो मुझे कोई अतिराज नहीं है मगर मेरी इस मजबूरी के रिष्टे से जान चुरुआ दे उसके बोलते चले जाने पर फुलजे आप किसकी बात करी है उसके अंदास पर और इशारों पर बुरी तरह चौंके वही मरी दोस नार जिससे शाम में मिलवाया था वो और मारिश का चक्कर अभी उसकी बात मुमें ही थी जब मेली कयास की धार पर वों पहुंचकर रह गई जरूरत से ज़्यादा आगे की सोचने वाले अकलमन नहीं अध्से ज़्यादा बेवकुफ होते है और मुझे अफसोस है आप ऐसे लोगों में से है वो बमश्किल अपनी आवास पर काबू पाकर बोले बेतर के आप किसी के बारे में राय कायम करने की बज़ाए अपने काम से काम रखती उसे दो टोक अंदास में खामोश करवा गए मगर वो कहां खामोश बटने वाली थी अब बस आई गुसा की माव लेकिन मैं हर चीज बरदाश्ट नहीं करूंगी आपको जूट लगता है बिलाए मारिच को कुछे उससे भी अभी उक पिसी तोर टलने को तयार नहीं थी अब की बार उनके शोला बरसादी नजरों ने उसे घूर कर देखा पास रखा फोन उठाया इसी को कॉल मिलाई मारिच बेटे फोरन मेरे कमरे में आए उनकी बात सुनकर वो मसरूर हुई अब पता चले का मुझे वेवकूब बना रहा थे जान चुटे कि उससे वो दिली दिल में अपने इस इकदाम पर खुश हुई कुछी देर बाद वो दर्वाजा नौक करके अंदर दाकिल हो चुका था उसे देखकर लमे भर को ठिटका आओ बेटे मडिक आयास के लहजे में जरा भर बरहमी नहीं थी जिसे महसूस करके वो जुजबुज हुई ऐसी बात पर उसके लट्ते लेने चाहिए थे पर अब बस आई भी न उसे चोर नजरों से देखकर रो तलमल आई जी मडिक साई वो अपने मखसूस अंदाज में उनके करीब आकर उनके हाथ पर बोसा दिया पीछे हटकर हाथ आगे बानकर अदब से खड़ा हुआ नजरे नीचे थी कल असीद की दुलहन की रुखसती के साथ-साथ नशरा को तुम्हारे साथ रुखसत कर रहा हूँ इंतिजाम उसके मताबिक कर लए वो जो तवर्जे से उनकी बात सुन रही थी मोचकर रगए अब बस आई गहरे सदमे से बस उतना ही बोल सकी जिसे तुम एस्केंडलाइस करती फिर रही हो वो इस घर की बेटी जरनाब है और उसकी बहन है सौदेली इस से आगे तुम्हें जानने की जरूरत नहीं और ना मुझे बतानी की खुएश है ये मारिच इस घर का खून है माजुरत बेटे मैं उससे ज़्यादा इस तच को चुपा नहीं सकता था क्योंकि अब बाद दो लोगों के किरदार पर आ गई है मारिच को देखकर उन्होंने माजुरत खुआना अंदास में कहा जो बेबसी से उन्हें सच बोलते देख रहा था और वो हैरत की तस्वीर बनी अपने साथ हुने वाले जल्म पर वाविला करने की बचाए अब ने इनकिशाफ पर शदीद हैरत जदा थी आप जाकर अपने रुखसती की तैयारी करे उसे मतहिर और खामूँच देखकर उन्होंने उसे वहां से निकाला वो चुपचाफ वहां से उडगे मारिच तुम यही बैठो उसी की छोड़ी जगे पर मारिच को बैठने का शारा किया वहतिजाज बिलन के बिना चुपचाफ वहां से जा चुकी थी अगला दिन सारी हवेले के लिए हैरत का दिन था रात तक सबको सिफ असीद की बारात का इल्म था सुबह उठे तो उसके साथ साथ नश्रा की रुकसाती की खबर भी पूरी हवेले में जंगल की आग की तरह फैल गए इतना बड़ा फैसला एकदम जरीना ने भी उनसे सवाल पूछा क्या आपको एतिराज है मुबायल पर नंबर मिलाता उनका हाथ रुका आँखे पल के पल उठाकर उनके जानी देखा जो बैट पर उनके सामने बराच्मान थी चहरे पर हरानी थी या परेशानी उन्हें समझना मुश्किल था मैंने अतराज नहीं उठाया मगर अचानक नश्रा इस सब के लिए शायद तयार नहों उन्होंने जिजक कर कहा मारिज बेवकूफ और करमकल नहीं है वहर रिष्टे के तकासे को बहुत अच्छे से जानता है जबरदस्ती किसी पर मसलत नहीं होता बेफिकर है वो से संभाल लेका हमसे बहतर उसे मालूम है कि आपकी बेटी के उसके साथ कैसे तालुकात है इस बाती बच्चा नहीं है तबियत में हेराओ है इसलिए मुझे फैसा करने में जिचकी चार नहीं हुए उन्होंने तफसीले जवाब दिया मेरा ख्याले आपकी तसली हो गई होगी जो काम कुछ महाबाद होना था अच्छा हुआ के अभी हो गया सब एकटे है दोनों के जिम्मेदारी से अभी फारिक हो जाएंगे मुबाइल पर मसलसल कुछ देखते वो नहीं भी जवाब दे रहे थे मगर रुकसती के बाद क्या वो होस्टल और मारीज यहां तो फिर फाइदा क्या हुआ उनके अभी भी तसली नहीं ही थी आप से किसने कहा के नशराब होस्टल में रहे की मेरा शेहर वाला अपार्टमेंट मैंने उन दोनों को दे दिया है मारीज उसे रुकसत करवा कर वहीं ले जाएगा वलीमा हम को चरसे बाद रखेंगे अपकी बार वो उनकी जाने पूरी तरह मतवच हुए मुबायल एक साइड पर रखकर उनके जाने देखका जवाब किया जरीना के भी चहरे पर इत्मिनान के साही लह रहाए अपनी बेटी के उख़ड मिजाजे से वाकिफ थी डर था कि होस्टल गई तो कोई इंटाहे कदम न उठा ले ठीक है आपने बहतर फैसला किया उटने से पहले वो उनके फैसले को सराहे बिना नहीं रह सकी मारिज की समझदारी पर तो को शक था ही नहीं कहा था ना तुम्हारी शादी पर हवेली आओंगी सब लड़कियों को जैसे ही माल हुआ सब उसे मुबारक बात देने शड़ी आई जरनाब सब में पेश पेश थी नश्रा ने खाली निगाहों से उसके जानी देखा क्या हुआ नश्रा नश्रा की मतोश हाला देखकर वो ठिटकी सब के कमरे से निकलती हुँ उसके करीब आई क्या तुम इस वैस्ते पर खुश हो उसके सवाल पर भी उसकी हालत में कोई कमी ना आई जलू इसी हुलिये में बैट पर बैटी हुँ उदासी की तस्वीर बनी ही थी जरनाब उसके सामने बैट ते उसके हाथ अपने हाथों में लेकर तुम जरनाब हो कुछ दिर बाद उसके मूँ से निकला भी तो क्या जरनाब बुरी तरह चौंकी तक तुम कौन जरनाब बड़ी मुश्किल से लफजों को जोड़ तर करके खुद को अंजान जाहर करना चाहा मालूम हो चुका है मुझे मज़िद मत चुपा वो उसके हाथों में दबे हाथों को जटका दे कर बोड़ी एकदम हाथ उसके हाथों से निकलते उसके गिर्द अपने बादू का इसार बनाकर उसके कंदे पर फूरी टिकाए आंसो को बहने दिया नजाने किस-किस बाद पर आंसो बारे थी चन्नात की हलत कुछ मुक्तलिफ नहीं थी तुम से उनिर्सिटी में जिस दिन मुलाका थी उसी दिन जब तुमने अपने गाओं हावेली और ताया साई का बतायर में उसी दिन जान गई थी कि तुम मेरी वही दोस्त हो नजाती थी उब भूल चुकी थी कि आज उसी रुकसाती है याद था तो बस इतना कि बेहनों से बढ़कर दोस्त उसके सामने है जिसकी तकलीफ पर कई बार उसने आंसो बहाए थे छोटे होते वनी का बस इतना इल्म था कि वनी होने वाली लड़कियां तो बारा कभी अपने घर वापस नहीं आ सकती मगा शौर की वन्जिले तैय करते मालू हुआ कि वनी सिफ घर और अपने प्यारे छोड़कर नहीं जाती बलके इंसानिया सो सुलूक होता है उसके साथ ऐसा सुलूक के इंसान और वहशी में फर्क करना मुश्किल हो जाता है बस उस दिन के बाद वक्ता जरनाब को याद करके रोती और उसके लिए दुआएं करती बस वहाँ एक काम करने वाली थी उन्होंने मुझे वहां से निकालने मदद दी उनकी बेटी सवाद के करीब एक गाउ में रहती है उन्होंने अपने खास आत्मे के साथ मुझे वही भेज़वा दिया और फिर वहां कुछर से रहने और पढ़ने के बाद उन्होंने मुझे पंचाब भुजवा दिया यहां शेहर में होस्टर में दाकिल करवाया बस फिर कॉलिज के साथ साथ जॉब भूडी उसमें भी उन्हीं लोगों ने मदद की और उनके रेफरेंस से मुझे ये जॉब मिली उसने तक्सीली बताया तो तुम जो हर महीने दो दिन के लिए कहीं जाती हो तो क्या वो सवार जाती हो नश्रा ने एक और सवाल उठाया मैं उन्ही से मिलने जाती हूँ वही तो है मेरे अपने वो यासियत भरे लहजे में बोली नहीं अब से हम भी तुम्हारे अपने है हांसु पोंच कर मुस्कुराकर से देखा दोनों हौले से मुस्कुराई बहुत याद किया तुम्हें बद दुआएं की तुम्हारे लिए नमावाज और मुहबत भरे लहजे में जरनाब को कोई शक नहीं था अबासाई और मारिज वाकिफ थे तोंसे नजाने और वो सवार Sabbath कर रही थी आ खुस्द से मखातिब की मैं जब यहां से वनी होकर गई मारिज भाइ तक से मलिकों की हुएले आ कर मेरे खाब गिरी कर रहे थे मेरे वहां से निकलने, सवाच जाने और फिर वहां से बंजाब, जौब, गर्जव, एक एक चीज़ से वाकिफ है इसके लेज़े में मारिज के लिए अकीदत ही अकीदत थी तुम जानती हो तुम उसकी सौधेली बहन हो उसकी इतला पर जानाब की इतनी ही लगमे बेकीनी से उसे देखे गई क्यों क्या, कहना चाती हो तुम्हें किसने कहा वो शदीद भेरत में मुटला थी कर रात ही कुछ गलत पहमी की बिना पर मारिज के बारे में अब्बस साइण से बात करने गई थी वहीं उन्होंने तुम्हारे बारे में और मारिज के बारे में बताया मगर मैं नहीं जानती चाचा साइण ने दुसरे शादी कब की और अगर की थी तो मारिज को खुबूर क्यों नहीं किया जर्नाब को बता कर उसे मारिज से ही क्योंकि वो तो पिल्कुली लारिम थी मारिज भाई मेरे अपने भाई है उसके लिए तो ये अनकिशाफ एक इनाम ही था सारी उमर यही सोचती रहे कि काश भाई होता तो शायद वो से इस पिरदाफ से निकाल लेता मारिज ने जिस तरह उसके बारे में हर लम्हा खबर रखी वो भी उसके लिए बहुत था मगर उसके बाप की दूसरी शादी का यहां किसी को क्यों नहीं पता था और उसके बाप ने मरते दम तक उससे नफरत क्यों कायम रखी और फिर ताया साई का भी उसकी हगीकत से परदा ना उठाना ये तो ऐसा था जो अभी भी मारिश के बारे में कोई नहीं जानता था सिवाय ताया साई के, वो दोनों अपनी-पनी सोचों में खल्ता थी मगर दोनों की सोचों का महवर एक ही शक्स था मारिश हाँ भाई खैरियत बड़ी जल्दी में मुझे बिलुआया है वो इस वक्त पकर के घर पर उसकी कमरे मौजूद था दोनों एकी सोफे पर आमने सामने बैठे वे थे हाँ यार खुछ डिसकस भी करना था तुमसे और मशुरा भी लेना था वरीद को वो पुछ उलड़ा सा लगा खैरियत मौमला घंबी लगता है वो खुशकोर अंदाज में उसके टेंशन कम करने के लिए बोला तुमारे ख्याल में कैसी लड़की से शादी करने चाहिए उसका सवाल बहुत गएर मतवक्त था मेरे ख्याल से जो दिल को भाए कुछ तौकफ के बाद वरीद ने जवाब दिया नहीं मेरा मतलब है जिन के साथ हम दोस्तिया रखते हैं उनके साथ या फिर उन से हटकर फखर की बात पर उसने भुमे सुक्यरी यार ये जो दोस्ति टाइप की लड़किया होती है इसे फ़क्त गुजारी के लिए होती है हमारी ब्रादरी में ऐसी उसे दोस्ति तो की जा सकती है मगर शादी तो किसी शरीफ और ऐसी लड़की से ही करते है जिसे एक दमाने ने ना देख रखाओ तो उसने महिस इंकारा भरा और तुम्हारे साथ भी किसी को वनी किया था उसे से मुझालिक सवाल करने लगा तुम अपना मसला बताओ मुझे चोड़ो उसे फखर का यू पोच टाच करना बहुत नाःवार गुज़रा या डाड़ी ने एक लड़की को मरे लिए पसंद किया है अब वो असल मुद्दे पर आया तो अच्छी बात है कौन है वो वरीद मुतजस हुआ तुम जानते हो उसे तुम्हारी स्टुरेंट भी है फखर का लहजा सरसरी था मगर उसकी बात सुनकर वरीद को 240 वाट का जटका लगा क्या मतलब मेरी स्टुरेंट अब की बार उसका लहजा कुछ तर्श था या वही नार एसाम मेरी कंपरी में जोट जॉफ करती उस दिन तुमने ही तो बताया था कि तुम्हारी स्टुरेंट भी है बहुती बावकार लड़की है उसके मौसे जर्नाब की तारीब सुनकर नचाने क्यों वरीद का दिल किया इसकी आवाज यही पर दबा दे अर तुम्हें पसंद है वो अब की बार उसने लिजदा अजनवी ही रखा मगर वो जानता था वो इस मौमले में अजनवीत नहीं दिखा पाएगा अफ कॉर्स यार ऐसी बाप पर्दा औरत किसे पसंद नहीं होगी और तुम्हें ने तो अभी कहा है कि शादी के लिए ऐसी लड़की होनी चाहिए शरीक उसके जवाब पर वरीद को एक दम अपना दम घुटा महसूस हो मेरे ख्याले मुझे डैडी को हाँ कर देनी चाहिए अब देखो ना हम जितने भी मूट हो जाए ऐसी लड़कियों को कुबूल नहीं कर सकते जो वक्त तो चार-चार लड़कों से अश्क वाशी किया लड़ा रही हो जबकि हमें भी मालुम होता है कि ऐसी किसी एक के साथ सेंसियर नहीं होती उसकी बात सुनकर वो इस दिजाईया मुस्कुराया और तुम क्या तुम इस एक के साथ सेंसियर हो लोगे अब कि उसने फखर को कटरे में लाखडा किया अरे यार ये बाहर की काम तो चलते रहते लेकिन घर के अंदर तो जिन्वेन पीस होना जाई है अंच हुआ कांग दबा करो खबास सेंसा चलो जो तुम्हें बहतर लगता है करो मुझे जरा जरूरी काम से जाना है फिर मिलते है उसकी बातों पर अदम दिख्जस्पी का मजाहरा करते हो एक दम उठा अरे ऐसे कैसे खाना आज मेरे साथ ही खाओ वो भी उसके अचानक उटने पर हरान हुआ हलाके जब उसने वरीद को फोन करके बलाया था तब तक उसने यही कहा था कि आज हो बिल्कुल फिरी है हाँ पहले प्लैन था लेकिन फिर याद आगया मसाई ने कुछ काम कहा था वही करने जा रहा हूं इसने पाग बनाई अच्छा चल ठीक है फिर तो क्या कहता है मैं हाँ कर दो वह भी आज उसे जिच करने पर तुला था यार जिन्दगी तुझे गुजानी है जो पैतर लगता है कर लेना ने जान चुड़ाई अच्छा बुद की शाम आफिस में पार्टी है तो भी इन्वाइटेड है जरूर आना फ्लीस हो मैं सर हिला कर फौरण वहां से निकला मजीद कुछ देर वहां रहता तो शायद वो सच आवया कर देता जो अभी तुद से भी चुपा रहा था नार एहसान से महबबत का तालुब शुरू हो चुका था मली कयास के उकम पर नश्रा को मातम कर रही थी एक ऐसा शक्स जिसे सारी उमर मुलाजिम समझा नाजैस तसवर किया एक दम वो उसी खांदान का हिस्ता निकला एक ऐसा शक्स जिसके लिए दिल में हमेशा से नफरत के सिवा कोई और जजवा पैदा नहीं हुआ वो उसके साथ सारी उमर का साथी बन बैठा वो रोती ना तो और क्या करती मारिश खुद पर कटे पैड़े पैड़े बिठाए बिलकुल खामोश था गाड़ी में सिर्फ नश्रा की सूंसो की आवास आ रही थी सुर्क लहंगे में दुलहन का पूरा रूप ओड़े भी वो मारिश की दिलके तार बजाने में नाकाम साबित कुई थी वो जानता था ये रिष्टा मजबूरी का है और मजबूरी के रिष्टों में कभी कभी गुनजाइश बड़ी मुश्कित से निकालनी पड़ती है जो से मली कयास की वज़े से निकालनी पड़ी वरना इतनी बेबाग और खुदसर लड़की शरीक ह्याद के लिए उसकी चौईस कभी नहीं रही थी उसे हमेशा धीमे मिज़ाज की शरम और भरम रखने वाली लड़कियां अच्छी लगती थी मगर वाय फिसमत उसकी हिस्से में ये नादिर पीस ही लिखा था उसकी सूसू की आवाज पर एक उचर्टी निकास पर डाल कर हटा लेता चादर में लिप्टी अपने हुड़ी और आपसी रिष्टे से बेनियास हो बस रोने में मसरूफ थी अगर इनसान अकल का इस्तिमान कर ले तो ऐसे ना पसंदिदा तालुक हालाथ से ना गुजाना पड़े आखिरकार मारिज की सर्द बरपसी आवाज गाड़ी में गुंची तुम्हारे मशुरे नहीं चाहिए वो भी तरखी उसका वो हाल था रसी जर्गी मगर बल नहीं गए आपको मशुरा देने का शौक मुझे है भी नहीं मगर ऐसे मातम करने का फायदा उससर ढटक कर वला मैं मातम करूं या जो भी क्योंसे मतलब रोना धोना भूल कर अब वो से लड़ने को तयार भी चादर चहरे से सरका कर अपने होश रुबा रूप उसके जानिब किया मारीज ने एक नजर उसके दुलहनों वाले रूप पर डाली धरकनों में कहीं थोड़ा सा रतियाश परपा हुआ मगर वो खुद को जल्दी अपने खोल में समेट लाया चादर चहरे पर डाले उसकी बात के जवाब में तहक्म से कहा नहीं डालती ये लो बाकी की उतार कर गोला सा बनाकर पिछली सीट पर फैंकते दुरुशत और किसकदर गुस्ताखाना लचे में बोली मैं असीद और साबिर नहीं और नहीं आपकी अबासाई हूं जो आपकी बत्तमीजी बर्दाश करे चादर पकड़े और फौरा नोड़े एक नहौआ नजर उसके सजे धजे सरापे पर डाल कर तो फिर से दबे दबे चटखते लहजें बोला नहीं पहनूंगी कैजी से अपनी चानिव का दरवाज़ कर बाहर निकला ठाकी आवास से दरवाज़ बंकिया नशरादम साथे उसके जार एहना सेवर देख लेथी दिलसहमा गाड़ी के सामने से ठकर काट कर jejा जोड़ की जानिवा जोड़ से दरवाज़ कोल कर कॉल कर लीजेगा रात के ग्यारा बचे इस तुनसान सरक पर उसे यू तनहां छोड़कर जा रहा था उसका पैग उसके कदमों के पास फैंका उसका बाजो छोड़कर अपनी सीट के जाने बढ़ा वो जो कब से खामूश और हवास बाखता खड़ी थी उसे गारी स्टार्ट करते देखकर अग्दम होश में आई मारिच मारिच वो चिल आई इस पहरवा के लिए यहां खड़ी रहती तो उसके साथ क्या क्या उच्छ नहीं हो सकता था उस सोच करी काप गई दर्वाजा खोलो वो अपनी चानी वाली सीट का दर्वाजा बचाने लगी क्योंकि वो अंदर से गारी लॉक कर चुका था ठोड़ी दर्व योही गारी स्टार्ट किये खड़ा रहा और वो बेबस इससे दरोते दर्वाजा बचाती रही अब कुछ नहीं करती प्लीज दर्वाजा खोलो तो मुझे यूँ छोड़ कर नहीं जा सकते रोते वे वो चीख रही थी उपर जब्च करते मारीज ने हाथ बढ़ा कर लॉक खोला वो तेजी से दर्वाजा खोलती बैक थामे अंदर बढ़ी तो मैं जरा शर्वाज नहीं आती तो रात के अंदरे में मुझे यहां चोड़ के जाते उसे शर्म दिला रहे थी और आपको शर्म नहीं आ रही अपनी हुलिये पर न्यू दुलन बनी आप मेरे साथ प्रंट सीपर बैठी यहां से गुजरते हर बंदे को अपने आप दिखाना चाती है चादर में आपको आपके बाप ने मेरे साथ बिठाया था उस चादर का तकद तो उस पामाल करते कि आपको शर्म आई वही ठंडा ठार लहजा जो मुकाबिल को मुझमित कर दे मैं डिस्टरब्ड हूँ अपकी बारो मनमन आई तो मैं तो जैसे ढोल ताशे बजा कर आपको अपने साथ ले जा रहा हूँ मैं आपसे ज्यादा डिस्टरब्ड हूँ अपक्या जो दिल में आये करता फिरू गारी को फिरसे सड़क पर डालते हूँ उससे सवाल करने लगा जो पिछली सीट से जादर उठाकर खुद पर लपेट रही थी ये सब जितना आपके लिए गयर मतवका है उससे ज्यादा मेरे लिए है क्योंकि शादी के लिए आप जैसी बद्तहजीब और बद्तमीज लड़की मेरी ट्वाइस कभी बद्तमीज नहीं रही मुझे मजबूरी में आपको जेलना पड़ रहा है उसकी साव गोई नश्रों को फिर से पतंगे लगा गई तो इंकार क्यों नहीं किया मुनाख पिला कर बोड़ी आप से कहीं बेबस मैं हूँ मैं मलक साय के हिसान का बदला अगर ही हूँ आपको खुद का नाम देका चुका सकता हूँ तो मुझे इस रिष्टे पर कोई एतिराज नहीं मगर इस रिष्टे को मैं सिफ एक कागस की हैसियत से ज्यादा कुछ नहीं दे सकता उसे बहुत कुछ साफ साफ जता गया हाँ मैं तो मरी जा रही हूँ तुम्हारी महबते पाने के लिए उसको तर्की नहीं मुझे ऐसी कोई गलत फेमी नहीं है ना मैं ऐसी बाते सोचता हूँ और आप से उसे जलते कोईलों पर खसीड गया यानि वो उसके नजदीक क्या थी कि उससे रिश्टा बनाने का सोचना भी नहीं चाता था नश्रा ने मुठ्यां भेज कर वो मिश्किल खुद को कुछ और कहने से बाज रखा वो तो आज उसके जाद के बखिये उद्रने पर लगा था मैं खुद से महबत ना करवा दी तो कहना तो दिल में कुछ और ये रादे बान रही थी ये जाने बगए कि उससे ज़्यादा वो खुद उसकी महबत में गिरफतार होने वाली है आदी रात वो दोनों अपने अपार्टमेंट पहुंचे उसके बास से अभी तक उन दोनों के मावैन मज़िद कोई बात नहीं हुई थी दोनों अपनी अपनी सोचों में उल्टे वे थे मारे जिन उसे कोई रियायत नहीं दी वो अपना वैग घसीटी खुद उसके पीछे चल रही थी शुकर था कि उसने लिफ्ट से उपर जाने का फैसला दिया था वन्ना तो से महसूस हो रहा था आज अगले पिछले सारे बरले निकाल की रहेगा कोई पता ना था कि सीडियों से चलता लेकिन यहां उसने नशना पर थोड़ा रहम खाया अपार्टमिन के सामने खड़े होते की होर में चाबी कुमाई चोट इसी लॉबी से गुजर कर लाउंज में दाख लुआ आगे बढ़कर दाएं हाथ पर मौजूद स्वीच बोर्ट पर लगे मुक्तलिब बटन ओन के पूरा लाउंज अलाभी जगमगा उठे अंदर आते उसे परवा नहीं थी कि वो उसके पीछे आ रहे है की नहीं ऐसा मैसुसरा तो अकेला है नश्रने सुलकती नजरों से उसकी पुछत देखी अभी तक दरवाजे पर खड़ी थी उसे आज इन हो गया था मारिज किस बला का नाम है वो जब तक लोगों को अपने आगे पीछे फिरते देखती रही थी उसके नाज नकरे पल पल उठाये जाते थे आज सब एक खौब बन गया था उसके बाप ने अकिनन उस रात का बदला निकाला था मारिज से उसका निकाह करके जब उसने अपनी बाप की इज़त मिट्टी में रोलते हुए साइम के घर अपने कदम रखे थे फरोना फिर से ओध कराया था तो अपना बैग घसिती मरे मरे कदमों से अंदर दाक्री वी वो सामने दो कमरे है उन में से दाएंवाला मेरा है बनाना नहीं जाता लेहाज़ा बेफिकर होकर रहे सुबह आपको यूनी छोड़ने जाना है लेहाज़ा मैं तो सोने जाना हूँ आपका जब सद्मा कम हो जाए तो आप भी सो जाएगा वो अच्छी तरह सो से उसकी हैसित जतला चुका था यह तुम बार-बार मुझे क्या जताने के कोशिश करते हूं मैंने क्या महबबत के शादी की है तुम्हारे साथ जो तुम मुझे कभूल ना करके मुझे मेरी हैसित बता रहे हो अपने कमरे के जाने जाते उसने नश्रा की भिपरी आवाज सुनी मैं बार-बार अपनी हैसित खुद को याद दिलाता हूं मुड़कर उसके सजें सौने रूप को देखा आंके तो रोर रोकर वो साफ कर चुकी थी मगर होंटो पर अब भी लाल सुर्की अपनी छप दिख ला रही थी हैसित याद रखते तो यहों मुझे नीचे से अपना बैग यहां ना लाना पड़ता उसके हाथों ने पहली बार इतना बोज उठा था उसका तो लाना बनता था उसके रुहां से लहज़़ पे मारिज अपनी हसी ना रोक सका वो वाकई पहली बार यहों बेबस हुई थी इसकी हालत मारिज को मज़ा दिला गई चैन वो क्या है कि अब ना चाहते भी हस्यत तो बड़ता ली गई है मेरे चाहने ना चाहने से क्या होता है अपनी जिच करने वाली मुस्कुराट उसको चाल कर वो कमरे में बन हो गया यह देखी बिना के वजीद रोने के लिए लाउंज मचुर सोफे पर कबज़ा कर चुकी है कुछ दिर रोते रहने के बाद उसे एहसास हुआ कि वो इस वक्त लाउंज में तन तना है अपना बिखरा वजू समेटे वो खड़िए बैक घसीरती इस कमरे के जानी बाए जिसकी तरफ मारीज ने इशारा किया था दर्वाज़ा खुलकर अंदर दाक्त लुई हाथ मारकर दर्वाज़े के करीब स्विच बोर्ट टर्टोला सब बटन दबा दिये कमरा रोशन हुआ एक ताराना निगा कमरे पर डाल कर तसलिव ही कि कमरा पुरा आसाईश था दर्वाज़ा खुलते साथ ये बैड दगा बैड के सामने सिवार गीर अलमारी उसके सामने ड्रेसिंग और उसकी बिलकुल सामने दो सोफे रखे थे वो मतमें होती बैक से आरामदा लिबास निकालने लगी अलमारी के सामने चोड इसी लॉबी बनी थी वही वाश्रूम बना था और इसके सामने खिड़की बनी थी जिस पर दबीज परदे पड़े थे नश्रा लिबास लेकर वाश्रूम में बन होगी कुछ देर बाद बाहर निकली सर शदीद दर्ड कर रहा था कुछ सोचकर बाहर आई लाउंच के साथ ही उपन के चंट था फिरिज खुला खाली फिरिज उसे मूँ चुड़ा रहा था खुसे से बन करके महरिच के कमरे के दर्वाजे के चाने बड़ी दर्वाजा बचाया नहीं धर धराए कुछो कुछ देर पहले लेटा था अभी आग भी न लगे के दर्वाजे पर सबल जंग बजने की आवाज महसुस ही ना खुद चैन लेंगी ना दूसरे को लेने देगी उबर बड़ा कर उठा लाइट जलाकर दर्वाजा जटके से खुला जी फरमाएं मजीद कितनी लड़ाई बाकी है इसका पुर्सकून मगर तंजबरा अंदास नश्रा को चलाकर राख कर गया मुझे कोई ज़रत नहीं तुम से लड़ने की मुझे चाय पीनी है सरदद उसे फटा चारा है सब्स और हरे रंग के इमतिजाज का सूट पहने फेरा दुए बालों की धीली सी तोटी बांदे तो पटा एक कंदे पर डाले हो आकई दिमान खराब कर देने वाली हुसंद और लापरवा इसकी लगड़ रखी थी मारी ने एक नजर देखकर नजरे फेरी मगर उसके सवाल पर फिर से नजरे उसकी जाने गुमा कर किसी कदर हैरानी से देखा मैं आपके लिए अभी चाय बनाओ फेराब के इजहार भी किया अभी वो उसे बता चुका था कि उसका तालुक अब उसके मुलाजिम वाला नहीं रहा और वो फिर भी रॉप ज़ाने आई थी जानती हूँ ऐसी उमीद तुम से रखनी अब बबस है दूद नहीं है फिरिज में और मुझे चाय पीनी है वो बेजान ले जिम बोली मैं फरहाद हर्गिस नहीं कि इस वक्त आपके लिए तूद की नहर खो दू उसे जिस कदर जिच कर सकता था कर रहा था नश्रा ने दान पीसे बाजार से जा कर लाओ उफार खाने वाले अंदास बोली मारीज ने मुड़कर सामने दिवार पर लगी घड़ी पर वक्त देखा तीन बढ़ चुके थे इस वक्त मेरे किसी रिष्टेदान ने दुकान नहीं खोली होगी सुबह होगी तो मैं सब चीज़े ला दूँगा पैन किलर खा ले वो मज़े से मशरा देकर उसके मूँ पर दर्वासा बन कर गया नश्रा हैरा से मूँ खोले उसका मशरा सुनती उसकी बेरुखी पर फिर से रोने बढ़ गई पैर पटके अपने कमरे के चाने बड़ी रोते रोते किस लमें आँख लगी उसे अंदाजा नहीं हुआ शुकर यार तुम आगई आज सर वरीद का टेस्ट है परिया उसे देखकर बेख्यार बोली सर नाब नश्रा की रुकसती होते ही मलिक आया से जाज़त लेकर निकल आई थी उन्होंने अपने खास ज्रैवर और चन बोड़ी कार्ट के हमराओ से होस्टर बिटवाया था हाँ यार सुबह उटकर तैयारी कर ली थी उसने एक बार फिर से सामने मوجود नोट्स पर नज़र दोड़ाई नश्रा कब तक आएगी फरीहा की बात पर उसे कल की रात याद आई यार उसकी भी रुकसती थी कल रात वैसे तो वो शहर आ गई है लेकिन पता नहीं आज आती है कि नहीं आखिर सब को मालुम तो होना ही था ना उसकी दिला पर फरीहा का मूँ खुल गया आरे इतनी अचानक और किसके साथ जर्णाब के लाव उसकी निकाह के बारे में कोई नहीं जानता था हाँ वो उसकी कजिन के साथ उसका निकाह हो चुका था तो बस सब के लिए ही सर्पराइस था मगर उसके अबबा साई ने पहले से सोच रखा था कि उसके भाई के बारात के साथ उसकी रुखसाती भी कर देंगे उसने फॉरन बात बनाई वाव यार ऐसे अच्छानक शादिया भी कितनी रॉमेंटिक होती है वो अपनी ही राक अलाब रही थी यह तो नश्रा और जर्नाब भी जानती थी चौती रुमें मौझूद नकाब से जांकती दो आँकों ने उसे एक गुना सुकून पहुंचाया वो अपनी बदलती कैफियस सफ खायब था बिना देके सिर्फ आँकों और शक्सियत पर दिल हार जाना उसका वतीरा नहीं था ये पहली बार था और ये पहली बार ही बहुत जान लेवा था ना रहसान आपकी तैयारी है आज की टेस्ट की अटेंडन्स लेने के बाद उब रहा है रास उससे मुखातिब हुआ जी सर मैंने फरिया से पूछ लिया था और उन्होंने मुझे टेस्ट की तिरा दे दी थी मैं तैयारी करके आई हूँ ये पहली बार था कि जरनाब ने उसे सीधा जवाब दिया था ठीक है मैं फिर पांच मिर्ट दे रहा हूँ चल्दी से रिवाइस करें सब फिर मैं टेस्ट शुरू करता हूँ उसने एक नज़र सब को देखा फिर हाथ में बंदी घड़ी पर वक्त देखके उन सबसे मुखातिब हुआ टेस्ट लेने से पहले उसने सब लड़के और अभी वो इसके पास से बुजर कर आगे ही पढ़ाता कि जर्नाब के पीछे बैटे लड़के की सर्गोशी नुमा आवास सुनाए दी नार मिस नार सहबा दो तीन बार भी उसे बुलाने पर जर्नाब ने मुड़कर ना देखा अहतिशाम मुड़े बिना ही वरीद की वरीद को यह हरकिस कवा रहा ना था अभी वो ठकर काटकर दूसरी रो में गया ही था कि फिर से इसे इतेशाम के आवास सुनाए दी नार ये तिसरे का आप्शन बता दो या नार एहसान के साथ इस बेतकलुफी से मखातिब होने वाले को वरीद बख़शता भी तो क्यों कर और कैसे मुड़कर फिर से तेज नजरों से उन दोनों के जानिम देखा जहां जरनाफ चान चुराने के लिए उसे हाथ से दोग का इशारा करे थी यानि दूसरा आप्शन क्या सारी दुश्मनी तुल्खी और बेसारी उसी के लिए रहती थी वरीद का उसे यूं किसी को ए टेस दे एंड आउट उनके जानी बढ़कर गुस्ते से उन दोनों के हाथों से टेस्ट की शिट्स खीटी सर मैंने कुछ नहीं किया अपनी सफाई देने की कोशिश करने लगी मुझे चूट बोलने वाले नहायद बुड़े लगते हैं उनली उठाकर से वार्निंग देता ह उसकी आँखों में आँखे डाले उससे खुरा उससे दो का इशारा कौन कर रहा था आपकी मामूर का बेटा है जिसे इशारों में आप जवाब बता रही है पूरी किलास के सामने इसने कोई लिहाद नहीं रखा और ये तू सबी जानते थे कि वरीद चौदरी बेहिज़त करते कोई लिहाद नहीं करता इस वक्त मामला नार एहसान का था जो उसे कभी खातिर में नहीं लाती थी सर में बोली तो नहीं ना उसने सवज्जा पेश करने की कोशिश की थी हाँ तो इशारों में सारा टेस्ट करवा दे आप मुझे तो आज मालिभ हुआ के नकल उसे ही क कर रहा था मैंने सिफ जान चुडाने के लिए बताया था वो बेचारगी से बोली मौमला नंबर्स का ना होता तो वो इससे बहस ना करती मगर वरीड टेस्ट से पहले बता चुका था कि इसके मां उनके फाइनल पेपर में शामिल की जाएगे ना रहसान इतनी बेबस तो आफिर में उधारा था जर्नाब ने खा जाने वाली एक नजर एक नजर इतिशाम पर डाली जिसकी वज़े से ना सिफ इसकी इंसर्ट हुई बलके टेस्ट का आखरी सवाल भी मिस हो गया वो बैग उठाकर तनफन करती किलास से निकल गए दर्वाजे को लग रहा था कोई बजा नहीं रहा बलके तोड़ने का इरादा रखता है वो जो तक्ये में मूँ देकर पड़ी थी सर उठाकर मुंदी मुंदी आंखों से इर्द गिर्द देखा चन लबहें लगे उसे इर्द गिर्द के माहुल से मानूस होने में क्या है उसके लावा यहां जो दूसरा शक करने में वो फल की देर नहीं लगाती थी फल से तो उसके रंग ही निराले थे अपना चक्राता सर थामे वो मश्किल बैट सूतरी कुस्टे से दर्वाजा खुला नहीं जाना धहर से दर्वाजा बन करके रात वाला बदला उतारा मारिश के चैले पर ना चाहते भी मुझे महसुस करवाना चाहते हो कि मैं दुनिया में नहीं जहन्नम में हूँ अपकी बार दर्वाजा खुल कर वो बेबसी से बोली इसकी बात पर मारिश होले से चौकर से टेक लगा कर उसकी चानिम चुका इसके अंदास पर पहले तो बहुंच कर रही इससे नजर ना मिलाने वाल यूँ फजल करती नजरों से देख रहा था कि नशना को लगा उसका दिल उचल कर हलक में आ गया हो आंके फैली मगर अपनी जगे से हटने की हिम्मत उसमें ना हुई उमारिश नहीं कोई साहिल लगा दुनिया में अगर सारी जिन्दगी सिर्फ आसाइशे, सुकून, आराम और खुशियां ही मिलती रहे तो फिर जन्नत और दुनिया में कोई फरक नहीं बीबी अगर दुनिया बनाए ही इसलिए है कि जन्नत और जहन्नम दोनों का थोड़ा सा मसा हम यही चक ले समझ ले, अब दुनिया में ही जहन्नम का थोड़ा सा मसा आपको भी चकना है, यहां तैयारी करेंगी तो वहां की तैयारी भी होगी ठैर ठैर कर बोलता और नश्रा को नजाने क्या समझा रहा था, वो तो बस इस ताहर के फिलते होंटों को देख रही थी उसके सहर में जकरती जा रहे थी, आच आए, आज तो मैंने नाश्ता बना दिया है, कल से आप अपने सब काम खुद करेगी क्योंके बदकिसमती से आप मेरी बीवी है और आपके अबस आएं की तरह मैं अमीर कबीर नहीं के नौकर अफोर्ट करो, तो कल से आप अपना काम करेगी और मैं अपना, मज़े से चौकर छोड़ते वे सीधा हुआ, और हाँ, अब ये कह कर के, मुझे तुम्हरे यह अहसान नहीं चाहिए, इस रिसकुस को लाथ मत मारिये का, तो कि बहरे आल आपको इस वक्त इस एहसान की अशद जरूरत है, फ्रेश होकर आ जाए, अपनी मुझों को मखसूस अंदाज में दाएं हाथ की दो अंगलियों से सवारते, वो जैसे उसके अंदर तक उतर गया, नश्रा रखी थी, नश्रा को ये सादा सा नाश्ता भी इस वक्त नेमत ही लगा, कल सुबह के नाश्ते के बाद से उसने कुछ नहीं खाया था, इस वक्त पेट में शदीद चुहे तोड रहे थे, खामुशी से टेबल के करीब रखे, फ्लोर कुशन पर बैठ कर, खाना शुरू कर किया, मारिज, शायद नाश्ता कर चुका था, इस वक्त उसके सामने सोफे पर बैठा बस चाय के मक से चुस्किया ले रहा था, मैं आज यूनिसिटी नहीं जाओंगी, सा नीचे किये ही, उसने अपना फैसला सुनाया, बहतर, मैं फिल कुछ काम से जा रहा हूं, शान तक आ जार रहा था, उसके जानी मतवच हुआ, वापसी पे जरनाब को लेते आओगी, उसे हुकम दे रही थी, या उसकी राय मांग रही थी, मारिज समझा नहीं सवाली है, नजरों से उसके जानी देखा, मतलब क्या उसे लाना पॉसिबल है, यूनिसिटी तीन बजे ओफ हो जा जब दोबारा उसकी आवास सुनाई दी, जी, अपके मुड़े भी ना बोला, लहजे में जुनलाड थी, मैं दोपहर को क्या खाऊंगी, मारिज ने मुड़ कर, उसकी जानी बैसे देखा, जैसे कह रहा हूँ, नह बड़ा मसला बयान किया है, जो इस लम्हें उससे चन कदम के फास्ते पर खड़ी थी, खुदी तो तुमने कहा था, अपसे आप अपना काम खुद करेंगी, और मैं खुद, तो फिरिज में कुछ होगा ही, तो मैं अपनी लिए बनाऊंगी ना, और फिर जर्नाब भी आएगी, उसके लिए भी बनाना पड़ेगा, मारिज ने उसके पर हंसी दबाए, किस कदर घरेलो लग रही थी, उलजी उलजी, ये सब बाते करती, मारिज ने नजरे जमीन पर काड़ी, माबादा आँखे उसके एहद को तोड़ कर गुस्ताकी की मुर्तकित ना हो जाए, आप फिकर नहीं करें, ये वसूल कल से लाग होगा, वैसे भी अ अजनबियत, मगर उनमें ऐसा रिच्टा ही कब था, तो उसे कोई उमीद दिलाता, कोई दिल को खुश करने वाली बात करता, या उसका हैसास करता, नश्रा उसे रोबोर्ट कहती थी, और रोबोर्ट अब एकदम से इंसान कैसे बन जाता, ऐससाथ तो इंसानम होते, रोबो माई दीरे से सरिला का चला गया, मुझे क्या हो रहा है, मैं क्यों उससे उमीद बान रही हूं कि वो मेरे लिए किसी और तर्ज में सोचे, किसी और लहजे में बात करे, वो इलची परिशान सी वहीं बैठकर सर थाम गई, महबत ने बड़ा कारा वार किया था, क्रेड ओवर होते ही वो दोनों उसके सामने उसके आफिस मौटू थे, आप बाहर चाहे, मैं हतेशाम से बात कर लो, फिर आप अंदर आईए का, नश्रा को भी, हतेशाम के पीछे अपने आफिस में आते देखकर उसने बाहर के जाने पिशारा किया, वो चुप चाप बाहर निकल गई, अपनी सीट समाल कर, अब उसका रुख एथिशाम के जाने था, जी तो क्या मसला था आपका, क्यों तयारी नहीं थी, और अगर तयारी नहीं थी, तो मुझे साब बता देते, तमाशा करने की क्या ज़रत थी, उकड़े तेवरों से उसे आड़े हातों ले रहा सर एक ही सवाल पूछा था ना, बाकी तो एथिशाम बढ़ा, इठला कर ऐसे बोला जैसे वरीद का चहता इस्ट्रेंट हो, एक पूछा, चाहे दस, आइंदा ये हुआ, तो आप वन वीक के लिए क्लास से आउट कर दिये जाएंगे, और आइंदा, इसकी बात काट करो, की उंगली सो से दर्वाज़ के जाने का शरक किया, पिर निकलते ही जरनाब अंदर दाकिली, सौरी सर, अंदर आती है, उसने वजाहत देनी चाही जब उसने हाथ उजाकर उसे खामोश करवाया, सामने टेबल पर रखी फाइल खूली, जिसमें सब टेस्ट मौजूद थे, उसमें से जरनाब का टेस्ट निकाला, लास्ट कुश्टन आता है, उसके सवाल पर उलमे भर को हैरान ही, जी जी सर, सारा टेस्ट आता था, वो फिर से वज़ाहत देने लगी, ओके ये पकड़े और यहाँ बैट का टेस्ट मुकमन करे, उसकी महरबानी को जितना हैरान होती कम था, हावास भाल रखे टेस्ट घामा, उसके सामने जरकी कुरसी पर खामोशी से बैटकर बैक से पेन निकाला, उसकी नज्ञे टेस्ट पर और वरीग की नज्रे उसपर टीकी थी, दोनों कोहनियां कुरसी के हत्तों पर रखे, आतों को बाहं पेवस किये, चाहादत की उ पूम्लियों को मिलाए होंटों पर रखे वो मसलसल उसे नजरों की फोकस में लिए वे था जरनाब जानती थी उसकी नजरे मसलसल उसका तवाफ कर रही जो आता था लगता था वो भी भूल जाएगी सर उठा कर लहसे भर को उसके जानिम देखा उसकी यू देखने पर भी उस सरसरी से रखते उसने दाएं जाने मौजूद सोफे की जाने बशारा किया वरीद के जहरे पर पल भर को मस्कुराट आई जिस जरूर लहजे में शीरी नहीं गुली थी वो गहरा सांस खारिच करती वहां से उठकर सोफे पर जाबाए थी वरीद ने अब की बार सवज्जे स सिमाल करने के बजाए आने वाली ने सिर्फ इसका नाम लेने पर किफा किया वरीद ने कुछ चौंग कर उसे देखा साइड ब्लू जीन्स पर गिरे और पर्पल टॉप पहने दुपटे से आसाद बालों को केटर से बांदे एक जाने बैक डाले दूसरे हाथ में एक रजिस्टर ठामे हाथों में बेश बहा अंगोटिया पहने वरीद को गुमान हुआ जैसे वो किसी मॉडलिंग के लिए को नहीं कहेंगे इसकी बेतकलुफी काबल दीद थी वरीद ने हाथ से खुरसी पर बैठने का इशारा किया जरनाब उन दोनों से बेखबर टेस्ट करने मगन थी ऐसे जैसे वो आफिस में अकेली हो एक बार भी सर उठा कर उन दोनों को नहीं देखा ठैंक्यू एक अदा से बैठते अंग्रेजी तर्जल खातुप अपनाने की नाकाम कोशिश की वरीद ने मुठी होंटों पर जमा कर मस्कुराहट रोकी मैं जूफिशा आपकी मंगेता तुबी हाथ उठा कर उसकी जाने बशारा करते फिसर जी वो खरीब अंदास में कहा कि बात पर अपकी बार ज फिंडेट हार अंदास परो कुछ किफ़ा जदा सी वी जी बताया था मगर आपकी तस्वीर वगरा कुछ नहीं बेजी वरना शायद आपको पहच जानने में इतनी देर ना लगाता मुठी नीचे करते वो अपनी ही शाहना अंदास में उसे खातिर में लाय बगार बोला ना अंदास पर जोफिशा को शदीद सुपकी महसूसी वो जो समझी थी कि वो उसे मतासर करने में कामियाब हो गई है अपनी सोच पर लाना भेचती तनफन करती उटकर उसके आफिस से वाक आउट कर गई उसके निकलने का नोटिस लिए बगर वरीद अपनी जगे से उटकर ज टेस्ट को देखते उसी पोजिशन में जुके सर के उठाए बिना बस आंखे उठा कर एक पूरी उस पर डाली जो यकिनन नकाब में मुस्कुरा रही थी वैसे मुबारा को सर वो फिर से तीर चलाना नहीं भूरी अपी मुबाराक बाद अपने पास रखे जल्द किसी और अ चाकर निकल गई ये तो उसे यकीन था कि वरीद उसे हर किस और कभी भी पहचार नहीं सकता तो आखरी प्रियर्ड के लिए जा रही थी जब उसके सेल पर नश्रा की कॉल आई तो ऐसी हुबे मुरावत सुबह से इतने फोन किये अच्ट में मेरी याद आई छूटते उसे बस यार तब है ठीक नहीं थी कल यहां आते आते भी देर हो गई पस शदीद ठकावर की बेसारी से ट्रेजिक में अपनी रूदास सुनाने लगी इसलिए आज यूनी भी नहीं आई वो मजीद कोया हुई हा ना अच्छा सुनो लास्ट प्रेट के बाद हॉस्टल मत जाना म मारिश तुम्हें लेने ही उनी आएका शाम तक मेरे साथ रेना बहुत उदास उड़े हुई यहां उसकी बेचारी सी आवास पर जरनाब को शदीद दरसाया अच्छा ठीक है वो फॉरन मान गई मैं तुम्हें मारिश के नंबर देती हूँ वो कॉल करेका तुछा लेना उस उसे तुम्हारा नंबर दे दिया है और फिर से हिदायत देने लगी ठीक है आखरी प्रिएट के बाद मारिश के नंबर से कॉल आए जरनाब ने बिना हिचकिचाए फोन उठा लिया जी भाई आवास मुहपत बुली थी मैं में गेट पे हूँ आ जाओ उसकी बात सुनते है उसके कदम में गेट के जाने बढ़े जरनाब को आता देखकर मारिश ने फौरण दर्वाजा खुला जरनाब उसे धीरे से सलाम करती बैट गई उसके दर्वाजा बन करते उसने गाड़ी आगे बढ़ाई दो आखोंने बड़ी सुलक्ती निगाहों से उने देखा वो उन तो ये फिब कौन है वरीत ने कुछ सोचकर मुबायल निकाल कर नंबर डायल किया दुसरी जानिब से फोन उठाती उसने बगए सलाम दुआ के अपनी बात पर एक गारी का नंबर बेच रहा हूं पता करके बताओ किसके नाम पर है और जबंदे का पायो डेटा भी मुझे एक दो दिन में बिजवा तहक्कुम से कहते साथ ही फोन बंद किया गारी का नंबर उसी नंबर पर सेंड करके गारी में बैठ कर जन से में गेट की जानिब बढ़ाई आप नश्रा के साथ फीक नहीं कर रहे है गारी बैठते उसने भाई से शिक्वा किया मैं तो कुछ नही कर रहा ये तो उनके किसमत कर रही है और मुभम सा मस्कुरा कर बोला आप इतने ला तालग क्यूं बन रहे है उससे वो दोस्त की वकालत करने लगी इन चन्द दिनों में ही उसने देख लिया था कि उन दोनों के दर्मान खिचा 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 तालुक है तो मुसे छोड़ो को ये बताओ सुबा नाश्ते में क्या खाया था मुझे मेदार भाई की तरह पूछने लगा असल में स्टॉपिक से उटाया था जिसकी औराक पर लिखी कहानी क्या से क्या करने वाली थी वो खुद भी उसके अनजान था आप बात बदल रहे हो गूर कर बोली यही समझ लो वो भी हत्यार डालते हो बला भाई क्या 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 आप वाकरी मेरे मतलब बाबा साइं के बेटे है और मेरे भाई उसकी हिमत नाहिए से सौतेला भाई कहने की मारिज ने मुस्कुरा कर सरह लाया क्या मैं इस हकीकत से वाकित हो सकती हूँ उसके सवाल पर लब भेंच कर रह तो मियें बताया किसमें कुछ आनता तुठा फिर भी इससे पूछने लगा नश्राने अपना अंदास, अंदालत सच होने पर वो महसर हिला कर रह गया ये कभी नहीं सुद्रे की, बीबी सी वही की बड़़ाय मनकर जन्नाबनस की बड़़ा हट बड़ आराम से सुन ली भी बता नहीं पा रहा था, प्लीज भाई प्लीज, पहले बार किसी बात की खौईश की है, उसकी बात पर वो एमोशनल हो ही गया, मगर वादा कर रह तुम किसी को भी नहीं बताओगी, अपनी प्यारी दोस को भी नहीं, उससे वादा लेने लगा, मुझे पता है मेरी दोस बहुत प्यारी है, बार बार प्यारी कहे कर आप लगता है अपने दिल की बात कह रहे है, उस शराज से बुली उसे अंदाजा नहुआ, वो दो बार उसे प्यारी कह गया है, जरनाम की शरीर अंदास पर उसे पूरी से नवासा, अच्छा अच्छा सौरी, अबा मुश्किन ह सी रोक कर बोली मारिज ने आइस्ता इस्ता सब राजों से पर्दा हटाया बाबा साई ने मरते दम तक सायन साई से वादा लिया था क्यों ये हकिकत किसी को नहीं बताएं कि उनके मताबिक उन्होंने जिन्दगी में तो ऐसे कोई अच्छे काम नहीं किये न्याजा हो चाते थे उनके वफात के बाद लोग उन्हें बुरे अलफास में याद ना करें खास दोर से नहारी अमा साई का इतिबार हो मरते मरते तोड़ जाते पर यह उन्हें गवार नहीं था इसकी बात खतम होते है कि इतने ही देर काड़ी में खामोशे चाही गई इनसान इनसानों से कितना खौफ जदा रहता है उनके सामने अपना इमेज खराब नहीं करना चाहता मकर इस सब में उसे ये डर और खौफ क्यों नहीं होता कि ये तो सब मिठी हो जाएगे उस अल्ला के सामने अपना क्या मूँ लेकर जाएगे उसके सामने इमेज खराब होने की फिकर क्यों नहीं होती इसकी बात पर मारीज एक कहरा सांस भर कर रह गया ये सब बताने का मतलब ये नहीं कि तुम उनके बारे में बुरा सोच हो उसे संब्या करने लगा आपकी मा यकिनन बहुत अच्छी आउरत होगी आप मुझे बाबा साइं का परतू नहीं लगते तो यकिनन आप अपनी अम्मी जैसे होगे इतनी खुशनसीब है वो जिनके आप जैसी है सारी उमर लोगों के सामने सवाल निशान बनने को तैयार है लेकिन जिनोंने आपको अपनाया अपनाया नहीं उनके लिए बुरा नहीं सुनना चाहते वो रश्क से उसे देख रही थी ऐसे नहीं कहते जरनाम हम सबने अपने अपने आमाल का हिसाब खुद दे में उनके मसायल को समझने लग जाए तो शायद हम लोगों से शिक्वे करने छोड़ दे नजाने वो कितने मजबूर होंगे कि वो मुझे अपना नहीं सके पदीमा लहजा जन्नाब के दिल में उसका मुकाम और बुलंद कर गया पता है क्या मैंने कभी शिक्वा नहीं किया कि मेरी दुनिया में आने की वज़े क्या थी क्यूंकि उसमें मेरा हाथ नहीं था और अल्ला तो जानता है ना जब मैं उसके आगे सर्खरू हूं तो मुझे इनसानों के कहे जाने वाले लफ्स नाजाइस पर तकलीफ महसूस नहीं होती लोग अपनी उसके जहनियत के मताबिक बात सोचते मेरी जात पर फर्क नहीं परता क्यूंकि अन्ला नहीं के घर में पाल पोस कर बढ़ा करवाया सायसाइं की बेश बहा महबत मुझे मिली मैं किसी आसाइश और नेमत के लिए तरसा नहीं पर लिख लिया अपना कारोबार कर रहा हूँ बस यहीं बहुत है मेरे लिए उसकी बातों ने जरना को खुद का महासबा करवाया हम दोनों बहन भाईयों की गिसमत एक सी है बेनिशान आसूस के गालों पर लोटे ऐसे नहीं कहते हमसला के बंदे है और इतनी बड़ी शनाख बहुत है मुसल्मान है यह काफी नहीं इस हजब नजब में क्या रखा है मारिज ने हाद बढ़ा कर उसके सर पर थप थपाया दुरोते रोते मस्कुरा कर उसने भाई की जानी देखा इंदा ऐसे नहीं कहना उसका होसला बढ़ा रहा था रंग वोबू का सहला था मुकरर रवक्त से गंटा लेट वो फखर के आउफिस के फंक्शन में मौझूद था एक मशूर होटल के लॉन में सब इंतजाम था वो भी सबके दर्मियान कबसे मौझूद किसी फास को ढूने में मगन था किसे तलाश कर रहे हो फखर ने भी उसकी बेचा नहीं भाफ ली थी किसी को नहीं बस ऐसे ही देख रहा था वो बात बना कर बोला मैंने डैड़ी को हां कर दी है फखर की बात पर उसने अजीब से तासुरास से देखा देखा ऐसे जैसे उसकी बात समझने की कोशिश कर रहा हो कि वो क्या कहना चा रहा है अरे यार वही नार एहसान से शादी करने वाली बात था वो उसके तासुरास से समझ गया कि वो यकिनन भूल चुका है वरिद को देर चुक भी रह गया वो वाकर भूल चुका था कि फकर ने उसके लिए पसंदेश की और शादी करने का कुछ दिम पहले ही इसार किया था यहां वाश्रूम किस साइट पर है उसकी बात का जवाब देने की बज़ए उसने कुछ और ही कहा हाँ वो इस तरह उसके इतने रूड अंदास पर फकर को अजीब सा एसास हुआ बज़ए खुश होने या कोई अच्छी बात करने के उस दिन भी वो वहाँ से भाग गया था और आज भी वो इसकी बात को नज़र अंदास कर गया उसने एक जाने बशारा किया वरीज सर हिला कर उस सिम्ट चल पड़ा जब अंदर के जाने बढ़ते सामने से आते वजूद से तसादम होते होते बच्छा वरीज ने एकदम को रोक कर खुद को सामने से आती लड़की से टकराने से बचाया सामने वाली बचलत में नकाब दरूस करती आ रही थी जब अंदर आने वाले से टकराते टकराती बची नकाब सेट करता हाथ उलजा नकाब यखलक से चहरे से गिरा वरीज जो सौरी करने के लिए सामने वाली की जाने निकाह उठा चुका था सामने खड़े वजूद की आँखों से तर नचाने कब से आच ना था मगर अपने सामने इस मुकमल हुसन को आच पहली बार देखकर उसे महसुस हुआ जिसे शायदी आच से पहले इतना मुकमल हुसन देखो वो कोई और नहीं जरनाब और वरीद के लिए नार एहसान थी वो जो कब से उसे ढून रहा था अंदाजा नहीं था आज यूं किसमत उसके रूबर उलाएगी कि वो इस चांद की चमक से आँखों को खेरा होने से नहीं बचा सके का उसे नहीं मालूम था क्यों हकिकत में इतनी हैसीन थी या उसकी नजरों ने उसे हुसन के सिंगासन पर बिठा दिया जरनाब ने उसे साकित खड़े देखकर जल्जी से नकाब किया इस खेल में दोनों हार गए उसे देखने के बाद वरीद को कोई और चेहरा वहाँ दिल को नहीं भारा रहा था खुछी देर बाद और फिरसे सब में मौझूद था जरनाब भी मौझूद थी दोनों बहुत बार आमने सामने आए जनाब तो भरपूर अजनवियत का तासूर ही दिये हुए थी मगर वरीद वो अब उस अजनवियत को बरकारा नहीं रख सकता था उसे अब वो चाहिए थी वो जो इतने दिनों से अपनी कैफिया से अंजान था अब जान गया हम तो तेरी मंगनी की तैयारी करना है तुझे साथ लेकर जाना है अबते वाले दिन तेरी मंगनी रखिये ओ मेरे शेरा वो मस्कुराते उसे खुशकबरी सुना रहे थी मगर उसके लिए ये खुशकबरी हर्गिस नहीं थी मैंने आप लोगों से बात करनी ही थी आज अच्छा हुआ के आप आगए मैं इस लड़की से शादी नहीं कर सकता उनके सामने सोफे पर बैठते हूँ मजबूत लहजे में अपना फैसला सुना चुका था दिमाग खराव है तुमारा कि बात सुनती ही वचा चौदरी आप ऐसे बार हो गए चौदरी साहब इसकी पूरी बात तो सुन ले सुगरा बेगम ने उनके कंदे पर हाथ रखकर उन्हें ठंडा करने की कोशिश थी क्या पूरी बात सुनू और पूरी बात है ही क्या और मज़िद गुस्ता हुए गुसेली नजरों से सामने देखा जाओ उसका इत्मिनान खाबली दित था मिला हुमें आपकी पसंद की ही लड़की से उसे किसी फिल्म में हिरोईन होना चाहिए मेरी बीवी की हैसित नहीं मिल सकती उसे उसी इत्मिनान से उन्हें मज़ीद आग बॉलकला कर गया तो तुम अंदर जाओ वो कुछ कहते कहते रुके सुगरा विगम को सामने कमरे में जाने का इशारा किया अम्मा साहीं यहीं बैखेगी जो बात होगी उनके सामने होगी मां को आँखों से ना उटने का इशारा कर गया तो खोलो तुमारे करतूद इसके सामने वो मुँ से जाग उड़ाने लगे थे क्या करतूद है मेरे मैंने वही कुछ किया है जो हमेशा से अपने खांदान के मर्दों को करते देखता आया हूँ अगर आप मेरे अफेयर्स की बात कर रहे तो फिर यहां करतू सबी के खुलेंगे आप समयर उबे निडर अंदास में बाप के दूबद हुआ यह तमीज है तुमारी यह कहती है तुमारी तालीम अपने पे बात आते देखकर वो आग बखला हुए वो हमेशा से मूफ अट था और यह सब जानते थे फिर चाहे सामने वाला उसका बाप हो या बाप का बाप हाँ मगर मा के साथ वही बत्तमीजी कभी नहीं करता था मेरी तालीम ने मुझे यही सिखाय है कि सच चाहे दूसरे के मुतालिक हो या अपने मुतालिक बोलने में आर महसुस नहीं करनी चाहिए मैं तो मानता हूँ कि मैं और्टों के साथ अफियर सुलाता हूँ शराब पीता हूँ क्योंकि मैंने बच्पन से इस धर के मर्दों को यह सब करते देखा है और अगर इतना ही बुरा है तो आप क्यों करते हैं आपने का औरत पर एक्टपा क्यों नहीं किया क्या मर्साही बेखाबर है नहीं हर्गिस नहीं और अगर यह सब इतना ही जुम था तो जब पहली बार आपको मेरे शराब पिने सिगरेट पिने और किसी नामहरम लड़की की जानिब रागिब होने का इल्म हुआ था सब मुझे क्यों नहीं रोका मैंने तो हमेशा आपको यही कहते सुना यह तो मर्द की शान है तो अपनी मर्सी की औरत के साथ शादी करना क्यों गुना है वो बोला तो फिर बिना रोके बोलता चला गया मुझे आपकी पसंद की लड़की अपने लिए अची नहीं लगी सिम्पल उसमें तालीम, तर्बियत और कर्टूत कहां से आ गए वाज उन्हें रगीद ने लगा था आप बताए मासाई क्या गुना है उस्तरों का मा के जानी था जिनके सामने वो अपने बाप के सब कर्टूत खोर चुका था जिन पर आवाज उठाने की उसकी मा को इजाज़त नहीं थी बेटे ऐसा नहीं है अच्छा बताओ का नहीं लड़की धीमे लहजमे शोहर के पास उठकर वो बेटे के करीब सोफे पर बैटे महबब से कंदे पर हाथ रखा तुम्हारी मुरगे की फिर वही एक टांग अरे मैं इन लोगों को हाँ कर चुका हूं तुम जानती नहीं क्या होगा मेरे साथ उदोनों मा बेटा को घूर कर बोले क्या होगा जिस सीट के लिए आप उनके पीचे पीचे फिर रहे असम्बली में उचीट नहीं मिलेगी उब वजहा चौधरी का बेटा था बाप की एक एक रम्स से वाकित मेरी शादी मेरी जिन्दगी की खुशी के लिए है आपके सियासी मफदात और सौधा बाजी के लिए नहीं और जिस लड़की को आप मेरे लिए पसंद कर चुके वो दो बारा अबोर्शन करवा चुकी है और जाहरे सादी तो उसमें अभी तक ही नहीं उसके इस तरह खुलं खुला सब हकीकते बताने पर सुगरा बेगम नजरे चुरा गई माजूरत के साथ हम चौधियों का मसला ये है के बाहर मूँ मानने के लिए हमें हर तरह की औरत पसंद है माँ बाप मर चुके है इसे रिष्टेदार की हाँ पली बड़ी है और फिर एक खास उमर में हॉस्टेल्स में रहना शुरूर को गई अब अपना कमाती है और खाती है और बदकिसमती से आपके बेटे को घास नहीं डालती मगर आपका बेटा से फुसी कीचा रखता है वो साफ गोई से सब बताता सला गया ये लड़का मुझे पागल कर देगा गुसे से अपने जगे से उठकर चकर कमरे में लगाने लगे आप टेंशन न ले सुबा तफसीर से बात होगी मेरा ख्याल है इतना ही शौक काफी है आपके लिए वो अपनी जगे से उठते वे माते माते पर बोसा देख कर बोला आप लोग भी रेस्ट करें मैं भी ठक गया हूँ उन पर एक नज़र डाल कर वो अपने कमरे की जाने बढ़ा देख रहे हैं इस बेल अकाम को वो कहर बरसाती नज़रों से पंदा जाते देख रहे है थुसे उसुर उसका नहीं वो सच कहता है जो देखा है वही कर रहा है वो साधे लेचे में भी बहुत गहरा वार कर गई चलिए सुबा बात करेंगे उनसे पहले वो सामने मौजूद कमरे की जाने बढ़ गई अरे वाँ भी मेरे पीछे से तो यहां का माहुली बदल गया वो तीनों इस वक्त कैफे में बैठी थी दो दिन से नश्रा भी उनिशिटी आ रहे थी वरीज से वो अभी तक सिर्फ कायबा ना मतारिफ थी हाँ में हाम कर लाई अगर सरवरीद नामा बन हो गया है तो काम कर ले वो किताब टेबल पर रखती उन दोनों से बोली वैसे मैंने सुना है सरवरीद ने तुम्हारा टेस्ट पहले कैंसल करवा दिया था प히र तुम्हें आफिस बुला कर टेस्ट कर वा दिया नश्रा की बाद पर उसने एक लम्हें के लिए उसकी जानिव देखा हाँ ना जब हैतिशाम ने कनफेस कर लिया कि चीटिंग वो कर रहा था उसे वानिंग देने के बाद सर ने मुझे पूछा टेस्ट के बागी सवाल आते हैं मैंने का आते हैं तो सर ने दे दिया ये कहकर कि आएंदे हरकत ना हो आखरी बात के अधाफा उसने अपनी जानिब से किया वरीद का अपनी जानिब जोकाओ अच्छे से महसूस कर चुकी थी इसकी बात पर नश्रा ने महस सारी लाया आखरी फिडियर के बाद जरनाब ने उसे रोका क्या हुआ मारिश आ चुका है जल्दी ना पहुंची तो उस्ता करेगा वैसे भी वो मुकमल तोर पर शोहर बन चुका है उमू बना कर बोली अच्छा है ना तुम्हें ठीक करके रख देंगे भाई उसकी हालत पर मुस्कुराई हाँ हाँ तुम हस लो जल्दी बोलो बल्के ऐसा करो साथ ही चलो शाम में मारिश तुम्हें हॉस्टल ड्रॉप कर देगा उसकी सुने भी ना अपना ही प्रोग्राम बनाने लग नहीं नश्रा ऐसे बुरा लगता है रोज रोज जाना तुम्हारी इर भाई की प्राइवेसी डिस्क्राव होती है उसे सहुलत से मना करने लगी हाँ प्राइवेसी हमें कोई प्राइवेसी नहीं और बुरा समू बना गई चलो ना उसे अपने साथ घसीटने लगी कैसी हो वो जो पिजारों से टेक लगाय ख़ड़ा था उन दोनों को साथ आते देख चुका था जन्नाब के करीब आकर सलाम करते उसकी खैरियत पूछी छीकू आप कैसे हैं मस्कुराते लेजिंग पूछा पिछली सीट का दर्वाज़ा खुलने लगी जब जन्नाब ने उसका हाथ थामकर अगली सीट की जाने धाकेला तुम आगे बैठ चाओ तर्वोशी में कहती वो पिछली सीट समाल चुकी थी जन्नाब ने खिफ़त से मारिज को देखा जो कंदे उचका कर रह गया जन्नाब दान पिस्ती अगली सीट पर मारिज की हमरा बैठी उन्हें फ्लेट पर उतार थी मारिज अपने किसी काम से जा चुका था क्या हरकत थी ये जन्नाबन से आड़े हाथों लिया क्या उजान बुचकर अंचान बंदी चादर उतार कर किचन के जानी बड़ी जन्दगियों में दाकिल होने के लिए जबरदस्ती करनी पड़ती है अपना मुकाम कुद आगे बढ़कर बनाना पड़ता है वो दोनों लाउंस में फ्लोर कुशन पर आमने सामने बैठी थी तुम्हारा भाई बहुत वाज़े उन्दास में बता चुका है कि मैं उसकी पसंद नहीं और मुझ जैसी लड़कियां उसकी पसंद कभी भी नहीं है वो यासियत भरे रहज़े में सा चुका कर बोली जरनाब को उसकी आवाज में नमी कि आमेजिश महसूस हुई तो क्या हुआ नहीं रही तो अब हो जाएगी तो कोशिश तो करो वो इसकी कोद में रखी हाथों पर हाथ रखकर गया उसे हौसला देने लगी कैसे कोशिश करो वो मौक कही नहीं देता जब वापस आता है तो बस अपने कमरे में गुम हो जाता है कमरे से बाहर आता है खाना पीना किया और फिर अंदर बन मुझे तो जूटे मूँ पूछता भी नहीं और वो ओ देखो एक देख्ची में अपने लिए बना कर गया है और दूसरी में मैंने अपना बनाया है नहाते ही कह दिया था अपने सब काम हम खुद करेगे कोई किसी का काम नहीं करेगा पलकों से नमी साफ करते केचन मौझूर चूलो पर रखी देख्टी उनकी तरफ इशारा किया तो तुम भाई के बिना कहे उनके काम कर दिया करो कमसकम उन्हें महसूस तोगा ना कि तुम उनकी इचाने बरागिब हो रही हो उसकी बाद पर नश्रा ने सुखा जाने वाई नजरों से देखा लड़की अच्छी लगती है इशार में पहल करती महबत करने में पहल कर ली तो इशार में क्या मुमानियत है और फिर तुम उनकी बीवी भी हो जार्ज रिश्टों में ये नहीं सोचते महबत में किसने पहल करनी है सौदे बाजी थोड़ी है कि कोई कुछ दे तो ही हमने भी देना है मिया बीवी की रिश्टे की तो खुबसूरती ही है कि कभी एक इशार करे और कभी दूसरा जर्नाब की बात पर वो कोई कोई नजरों से देखने लगे बहुत प्यारा रिश्टा ही है नश्रा से यूँ अपने अपने मफरोजों में खराब मत करो अगर भाई से महबत हो गई है तो जरूरी नहीं उसके सामने जाकर आई लव यू बोलो छोटी छोटी बातों का हिसास करो वो खुद तुम्हारी जानिप मतवज़ होंगे जिन लोगों ने महरूमियों में जिन्दागी बसर की होती है न वोने रिश्टों और महबतों को महसूस करने के लिए कुछ वखत दिये होता है मुझे पूरी उमीद है अगर तुम सच्चे दिल से उनके जानी बढ़ोगी तो वो भी तुम्हारी तरफ मतवज़़ होगे उपर से ही रोबोट टाइप बनते है वनना बहुत अहसास करने वाले है वो कितनी जल्दी मारिज को समझ गई थी तुम्हें नहीं पता बहुत कुंकवार है वो उफ बरफ की तरह ठंडा गुसा है और ऐसे गुसे की मार बड़ी ज्यादा होती है आग जैसे गुसे को तो पानी के बंदों से बुझाया जा सकता है बरफ पर तो पानी भी असर नहीं करता है वो जजज़री लेकर बोली अब तुम कहो के वो एक ही दम तुम्हें बीवी बना ले तुम्हारे आगे पिछे फिरे तो ऐसा कैसे हो सकता है ऐसा साथ अभी तुम्हारे बडले है उन्हें तो महसुस करवाना है वहां सकर बोली है क्यों हो गई मुझे ऐसे सफ़त बंदे से महभबत पता नहीं तो एकदम इतना अच्छा लगने लग गया है वो बेचार की से बोली यही तो निकाहा की तासीर है वो महभबस उसे देखते बोली हारे हां तुमने कोई बात बतानी थी एकदम उतने मसलों से लच्टों से ख्याल आया मैं जिस आफिस में काम करती हूँ सब बहुत अच्छे मतलब मेरे बास के फादर सफुरा खाला के दामाद के जानने वाले है उन्हीं की मदद से मुझे जौब मिली थी वो तमीद बाने लगी नश्रा तवाज़े से उसे सुन रही थी तो कम कम आफिस आते हैं ज्यादा तर सर्फखर ही होते है लेकिन कल वो आफिस आए और उन्होंने मुझे अपने आफिस बिलाए है वो तफसील बताने लगी फिर नश्रा मुतजस हुई तो चाहते हैं कि उनके बेटे से मैं शादी कर लो उन्होंने कहा कि वो सफुरा खाला के दामाद के रोस भाई से में रिष्टे की बात करना चाहते है तो मुझे तो कोई एतिराज नहीं उसने बात ख़तम करके नश्रा के जाने देखा तो तुमने क्या कहा वो फुर्जोश हुई यार मैं क्या कहती मैंने कहा जैसे आपको मुनासिब लगे लेकिन जर्नाब तुम तो वनी हो मेरा मतलब है कि तुम्हारा निकाह रचकिचाई जानती थी ये मौदू उसके लिए बहुत तकलीवदा है मैं वनी जरूर हुई थी मगर एक तो वो शक्स जब 18 का हुआ तो उस मिल्क में नहीं था और मैं उसके आने से पहले महां से भाज चुकी थी लहाजा निकाह तो हुआ ही नहीं इसकी बात पर नश्रा एकदम चौँगी तो मैं कैसे पता कि उसकी वापसी होगी है उसने फौरण जर्नाब की बात में एक बात उचक ली अरे मुझे कहां से पता होगा मेरा कहने का मतलब है शाद वो वापस आया हो या नहीं पहरे आल में तो निकल आई इसमें बड़ी मुश्किल से बात बनाई वो हरकिस भी नश्रा को ये नहीं बताना चाहती थी के जिस तरवरीर की तारिफों में वो आज दुनिया जहां एक कर रही वो असल में वही है जिसकी वो वनी है हाँ फिर तो रिष्टा हो सकता है वैसे वो है कैसा नश्रा ने श्टियाक से पुछा कौन जर्नाब अभी उसके पहले सवाल में ही उलची वी थी अचंबे से पूछा अरे यार तुम्हारा बॉस फखर वैसे मेरे ख्याल में तुम्हें मारी से बात करनी चाहिए तुम्हारे घरवाले हम है मेरे ख्याल से उन्हें हम ही से बात करनी चाहिए नश्रा की बात परो लमा भर को चुप हो गई अजीब लगेगा मैं भाई से ऐसी बात करूँ किया तुम बता सकती हो ने उसने मदद तल्ब नज़रों से नश्रा को देखा यार अच्छा चलो मैं बात करती हूँ इंकार करते करते हो हामी भे गई दो दिन हो गए थे सुखरा बेकर्म और वचाहर चौधरी को उसके साथ सर खपाते मगर उसकी ना हामे बदल ही नहीं रही थी शाम के पहर वो तीनों लौन की कुर्सियों पर बैठे चाय पी रहे थे और साथ साथ उसे समझाने का काम भी कर रहे थे आप लोग क्यों नहीं समझ रहे मुझे वो लड़की किसी भी तरह मन्जूर नहीं वो जुनलाया हुआ था मगर तुम्हारी पसंद कुर्दा लड़की के साथ भी मैं इसी सुरत तुम्हारी शादी नहीं करवा सकता हम क्या मूद दिखाएंगे लोगों को कि गाओ के चौजरी किसी करीब और यतीम के साथ अपने बेटे का भीहा करवा रहे वो सकत कभी ना नसरों से देख कर बोले एक तो मुझे यह समझ नहीं आती जिन्दगी हमारी है मगर हमें परवा लोगों की करनी है वो साच जिटक कर बोला बेटे हम इस मौशरे से कटकर तो नहीं रह सकते ना सुगरा बेकम ने उसे समझाना चाहा मैं इससे पहले कि कोई जवाब देता कि उसका मुबाइल बोल पड़ा मैं भी आता हूँ उन दोनों के जानिब देखकर वो वहां से उड़ गया समझ नहीं आरे कौन है जिसने यूँ जादू कर दिया उस पर पजाच चौधरी मुझो को ताओ देते बिगड़े हुए लेटे में बोले सुगरा बेकम खामूश ही रही उन्हें तो कोई एतिराज नहीं था वरीद की पसंद पुर्दर लड़के से उसकी शादी करवाने पर शाम में मारिज घर आ चुका था कुछ सोचकर उसने जरनाब लड़ायत पर अमल करते अपने वर मारिज के लिए चाय बनाई चाय के दोनों का फ्रे में रखकर सेंटर टेबल पर रखके हिम्मत मुझतमा करके उसके कमरे के दर्वाजे पर नौप किया कुछी देर बाद दर्वाजे में मारिज नमुदार हुआ ची नजरे जुकी भी थी वो मैंने तुम्हारे और अपने लिए चाय बनाई है पीलो कुछ बाद भी करने है तोड़ तोड़ कर वो मुश्किल जुम्ला पुरा किया मारिज ने किसी कदर हैरस उसे अपने सामें औरेंज और पिंक रंको के इम्तिजाज का सूट पहने अपनी शरी के हयात को देखा उस पर नजर भी बड़ी एहतियास से डालता था जानता था कि उसके करीब भड़ता हुआ शोला मौजूद है मगर वो इस शोले को थामने की गलती नहीं करना जाता था राख बनने से डरता था आपने ऐसे ही जहमत की मैं आही रहा था अपने लिए चाय बनाने सादा से लहजे में कही गए उसकी बात नश्रा को इतनी भी सादा ना लगी बीवी हूँ तुम्हारी अगर मेरे हाथ की बनीवी चीज खाप भी लोगे तो मर नहीं जाओगे सब शरम जिटक बालाय ताक रखकर वो उसे खरी-खरी सुना गई मर तो वैसे भी रहूं रोज आपके तेवर देखकर निश्ला लब दातों में दमा कर मस्करहाट रोपता उसे फिर से जिच करा था देखो मारेच उंग्री उठा कर कड़े तेवर उसे देखा देखना नहीं चाता हाथ सीने पर बान कर चौकर से टेक लगाई कमबख्त के स्टाई इस पदर जान लेवा है तो नजरों से अपने सामने आफ़ वाइट शल्वार कमीज पहने फुरसत से खड़े मारेच को देखकर देली दिल में बड़बडाई मैं चाहती हूँ कि हम यू दुश्मनों की बजाए दोस्त बनके भी तो रह सकते हैं अब जिन्दकी तो साथ गुजानी है जैसे तैसे भी सही तो क्या जरूरी है लड़ जगर कर गुजारी जाए कहीं तुम ढ़ल जाओ कहीं मैं ढ़ल जाओंगी मारेच ने अपकी बार अपनी गहरी बोलती से आँकों से उसकी जानी देखा जैसे यकीन कर रहा हो कि वही है जो हवीली वालों में से सबसे ज़्यादा उसके खिलाब बोलती थी उसे हकीर जानती थी वह सोचते हैं आपकी बनाई जाए ठंडी हो जाएगी और आपको कुछ बात भी करनी है मुझसे उसकी बात का जाब देने की वज़ा अपने जगे छोड़ता सामने मुझसो सोफे के जानी बड़ा नश्राबी गहरा सांस लेकर अपना मत हाथ में लेकर उसके सामने फ्लोर कुशन पर बैड़ गई मारिज नी नोडिस किया था और जब से यहाँ आए थे उसके सामने ज़्यादा तर नीचे फ्लोर कुशन पर बैठती है बजाए उसके साथ सोफे पर बैठने के क्योंकि बदकिसमती सी वहाँ एक ही सोफा था जिस पर ज़्यादा तर मारिज जी बैठता था मुझे जन्नाब के हवाले से तुमसे बात करनी है संजीता लहजिम बोली क्यों? क्या हुआ? तो एकदम बुरी तरहां चाउंका जिस ओफिस में जॉप करती है वहां के बास चाते है कि उनके बैठे से शादी करे वो जन्नाब का रिष्टा लेकर आना चाते है उसकी बात पर कुछ हैरान हुआ यहां लेकर आना चाते है उसने मजीद हैरत का मजहरा किया यहां कैसे लेकर आएंगे? उन्हें क्या पता मैं और तुम उसके भाई और भाबी है वो तेजी में फिर से उससे जुड़े रिष्टे का बड़े आराम से धार कर गई मेरा मतलब है कि मारिष्ट की आँखों में बिखरते तब असुम से अंदाज हुआ कि वो फिर से बड़े धर्ले से उसके और अपने माबैन रिष्टे का इज़ार कर गई है हसना बन करो अपनी खिपत मिटाने को उस पर रौब जाड़ा मैं कब हसा हूँ? उसने हैरानी से उसका इल्जाम सुना उसके लब नहीं मस्कुराए थे मगर आँखे मुझे डी ट्रेक करने की जरूरत नहीं है असल बात पर फोकस करो वो फिर से उस पर चड़ दोड़ी साप छुपते भी नहीं सामने आते भी नहीं वो कहां रिष्टे ले जाना चाते उस पर गहरा वार करके वो बात समेट कर बोला उसकी बात पर वो भी तफसील से बताने लगी जर्नाब की किस हद तक मर्जी है चाय के मक्य किनारों पर हाथ पिरते उससे बोला मेरा ख्याल है उससे कोई एतिराज नहीं है वैसी वो बहुत प्रैक्टिकल बंदी है महबत और बबत नहीं है उसे मारिच जानता था वो बेबाग है और बगए जिचके आराम से हर बात कर देती है मगर मारिच को उसका बेचिचक अंदास कुछ फिला उसने सिर्फ मर्जी जानी थी वो महबत के मसाल भी बीच में ले आई मैं तायां साइन से बात कर लो फिर देखते है एक बात पूछो वो कुछ राज़दारी से बोली जी मगर सवाल मेरी जाद से मतालिक ना हो पहली हदबंदी कायम कर गया मबादा अब उसे महबत के हवाले कोई बेबाग सवाल कर लेती इतने भी तुम एहम नहीं के हर वक्त तुमारी बाते कर दी रहूं उमज़े से छिडाओ कर बोली शुकर है मारीज ने जान बुछ कर मक टेबल पर रखकर दोनों हाथों को उपर उठाकर शुकर अदा किया तुम जानते उस लड़के को जिससे जर्नाब वनी हुई थी नश्रा की बात पर एक तकलीव दस आया उसके चेहरे पर लह रहाया आपने क्या करना है ये जानकर उसके सवाल पर सवाल कर गया क्या उन्हें कोई गर्स नहीं कि जर्नाब कहां गई है देखो न वनी यूँ भाग जाए तो यूँ ये कोई आम बात नहीं है उससे अपनी हैरत शेयर करने लगी अच्छा है उन्हें गर्स नहों कम असकम हमारी बेहन तो सुकून की जिन्दगी गुजारेगी ना उसकी बात पर वो महस सरहिला कर रह गई हाँ क्या पता चला दूसरे जाने वाली हेलो के जवाब नो उसने पूछा गाड़ी के मालिक का नाब मारिज मलिक है दूसरे जाने से उसे इतिला दी गई और कुछ जी वो मलिक अयास का खास बंदा है और शायद मलिक सरफरास के भी खास बंदों में उसका शुमार होता था वैसे तो गाओं में रहता था मंगर हाली में उसकी शादी मलिक अयास की बेटी से हुई है और अब यहाँ अपने अपार्टमेंट में बीवी के साथ रहता है पुरी तफसीर सुनकर वरीद को बहुत कुछ याद आया वो जो नारहसान के चक्करों में जरनाम मलिक को भूल चुका था मलिकों का नाम सुनते उसे दोबारा अपना बचला याद आया ठीक है एक काम करो पता करो के एक लड़की नारहसान उसकी बीवी की दोस्त है उसके अलाव उसका मारिज मलिक या आयाद मलिक से क्या रिश्टा है क्योंकि वो महस उसकी बीवी की दोस्त नहीं लगती जो दोबारा उसे अकेले मारिज के साथ देख चुका था वो अंदाजा लगा चुका था कि नार एहसान महद नश्रा मलिक की दोस्त नहीं चीक है मैं पता करवाता हूँ और एक और बात वो जो फोन बन करने लगा था फिर से फोन के जानी मतवज़ हुआ हाँ बोलो दुसरी जानी मौजूद शक्स को मजीद बोलने के जाज़त दी चौधरी साहब आपकी बनी लड़की के साथ सफुरा खाला के लावा एक और मलासमा भी हमा वक्त रहती थी वो अब भी हवेली में काम करती है उसका नाम शादा है शाद वो भी उस लड़की के पारे में कुछ जानती हो वो काफी दिनों से हवेली में मौजूद मालूमा ते खटी कर रहा था ठीक है मैं इस विकेंड में आ रहा हूँ मैं आकर उसे खुद अगलू आँगा आंके सुकेर कर गयर मरई नुक्ते को देख कर बोला कुछ तो तुम्हारा कनेक्शन है मलिकों से उसे एकदम नार एहसान की शक्सियत पुर असरार सी लगी और शक्सियत की पिछे क्या असरार था वो अब उसे हर हाल में जानना चाता था वो जर्नाब तक पहुँच चुका है नश्रा को इनिसिटी ड्रॉप करके सीधा मलिक आयास के पास पहुँचा उन्हें शहर के खरीब के एक कजबे में बुलाया था जहां उनका फॉर्म हाउस था वो नार एहसान तक पहुँचा है जर्नाब तक नहीं वो उसकी तस्रीक करते बोले और आज कल वो जर्नाब को ढूंता फिर रहा है मेरी गाड़ी का नंबर में पता करवा चुका है वो ना सिर्फ जर्नाब से बाख़बर था बलके उसके दुश्मन से भी इतना ही बाख़बर था तो पहुचने दो वो कुछ नहीं कर सकता उन्होंने उसके इस्तराब को कम करने की कोशिश दी वो बहुत घटिया शक्स है अगर उसे मालूम हो गया तो कहीं उसे नुकसान न पहुचा है उसके चेहरे से परिशानी वाज़े टपक रही थी जर्नाब का होस्टल में रहना ठीक नहीं है वो अपने खच्चात बयान करा था वो जितना भी घटिया हो वो नार एहसान को नुकसान नहीं पहुचाएगा सुकार ककश लेते वो इतमिनान से बोले कैसे हो सकता था कि कल का बच्चा मारिश तो अपनी बेहन से बाख़बर हो और वो अपनी बेटे से बाख़बर ना रहें हमेशा मलिक सरफरास से बढ़कर उसे चाहा था वो उन्हें अपनी पुरसुकून और तंग ना करने वाली तबियत के बास वैसे ही बहुत प्यारी थी उसके वनी होने पर वो बहुत प्रुए थे मगर इस वक्त वो इतने वेबस थे के ऐसी रसम के खिलाफ नहीं बोल सकते थे उनकी अपनी बीवी वनी होकर आई थी वो अलग बात थी कि उन्होंने उन्हें बीवी का दर्जा दिया बाकाइदा नहीं कहा किया लेकिन जब वो वनी लेकर आई थे तो कैसे वने के रसम को सब रोक पाते आप क्या कहना चा रहें वो समझ कर भी उनकी बास समझना नहीं चाता था दिल कह रहा था ये जूट हो जोगो सोच रहे वो अपने माबाप के सामने जरनाब और नार एहसान से शादी का कह चुका है ना सिब कह चुका है बलके लड़ रहा है मस्कुराते उसे देखने लगे मुझे वरीद की एक आदत बहुत पसंद है और जितना भी बुरा सही शराबी और और ओरतों के पीछे वाला सही मगर जब वो किसी से महबत करता है तो पूरी जीचान से करता है चाहे फिर वो उसकी मा ही क्यों ना हो या नार एहसान शष्टर उनकी बाते सुनदा था आप यह सब कैसे जानते है उसने तो अपने कुछ खास बंदे उसके पीछे लगा रख लेते मगर सायां साई उससे भी ज़्यादा बाखबर कैसे थे वक्त आने पर पता चल जाएगा उसे अभी इस इश्क की आग में जलने दो यह मेरा दावा है कि वो नार एहसान को कभी कोई नुकसान नहीं पहुटाएगा और जहां मुझे जरा सब इस शक उसरा तुम से पहले मेरी बंदू की गोली से वो मरेगा उनके लिए जमी अफलक चट्टानों की सी सकती दराई और जबो जर्नाम के बारे में जाम लेगा आप क्यों चाहते ही कि वो जर्नाम तक पहुँच जाए उसका बस नहीं चल रहा था कि जर्नाम को वरीग की नजरों से कहीं चुपा ले वो जानता था वो इनसान नहीं दरिंदा था जिसने दस साल की उमर में उसे मारने से दरेग नहीं किया था अब तवाना मर्द बनकर वो कैसे उसे नुकसान ना पहुँचाता मगर मली कयास ना जाने ये बात क्यों नहीं समझ रहे थे क्योंकि ये जर्नाम की खौईश है कि वो अपनी पूरी कोशिश करे और फिर उस तक पहुँचे उसमें उसकी क्या मसलियत है मैं भी तुम्हारी तरह नचान हूँ मेरी बेटी ने आज तक मुझसे कुछ नहीं मांगा मगर ये खौईश उसने बड़ी चाह से की है उनकी बात पर वो हक तक उनका चहरा देख रहा था यानि जर्नाम ने इस सब के बारे में बरहे रास मली कयास से बात की थी जर्नाम ने जैसे ही उसे पहचाना था उसने मुझे फोन करके सब बता दिया अब एक रास से पर्दा बता रहे थे मगर अभी बहुत से रास चानने बाकी थे वो चानता था कि जब मली कयास की मर्जी होगी तब यू बताए कि लहाज़ उन्हें कुरेदना बेवकुफी है इसलिए उचुप चाफ उनसे इजास लेकर चला गया वो कुछ देर पहले एक लास लेकर अपने आफिस आया था चब कुछ देर बाद वो भी उसके पीछे उसके आफिस में मौटूद थी इस रात के फंक्शन के बाद आज वो दोनों आमने सामने हुए वरीद तो उस दिन के बाद से उसके ठेरे के सहर से बाहर ना सका था मैं कमिन सर दर्वास नौक करके वो अंदर आने के जाज़त मांग रही थी उसके मतरन्नम आवास वरीद के दिल पर खुवार की सुरत बरसी येस प्लीस अंदर आने के जाज़त मिलते भी वो उसकी टेबल के सामने आकर खड़ी वे अंदास कुछ लड़ने कसा था क्या मैं कूछ सकती हूँ उस दिन एहतेशाम को आपने क्या कहा था वरीद ने कुछ ना समझने वाले अंदास में उसकी खुबसरत आंखों के टानिब देखा तर नकाब से नज़राती उसके दिल को रोज एक नए ही अंदास एक हायल करती थी किस दिन वो तो उसे रूबरू देखकर हर चीज परामोश कर जाता था पिर एहतेशाम क्यों कर याद रहता जिस दिन टेस्ट के दौरान आपने उसे चीटिंग करते पकड़ा था और आफिस बुलवाया था वो जोड देखकर बोली कुछ भी नहीं बस यही कहा था कि आएंदा ऐसा नहों उसे बस इतना ही याद रहा था नहीं सर आपने इसे पियन ही कहा था आपने उसे मुझसे दूर रहने का कहा था क्या मैं पूछ सकती हूं कि क्यूं और किस हवाले से आपने उसे यह वार्निंग दी थी उसकी आवाज उची नहीं थी मगर सकते लहजा उसके शदीद गुस्से का पता दे रहा था वो अच्छा इंसान नहीं है कुछ खास अच्छी कंपणी नहीं है उसकी इसलिए वो उन किया था वो कुछ सी के साथ टेक लगा कर फुरसा से उसे देख रहा था तो फिर ये बात आपको उसे सब लड़कियों के हवाले से कहनी चाहिए थी आपने मेरा नाम लेकर मुझे स्केंटलाइस कर दिया है एकदम वरीद को उसकी आँखों में नमी दिखाए दी उसकी माते पर लातादाद बल पड़े कहाए वो मुठियां भेचे वो उससे से खड़ा हुआ प्लीज बहुत महरबानी आपकी मजीद मेरे लिए कुछ अच्छा मत कीजिये का मैं से एक कहने आई हूँ कि मुझे किसी के साथ भी यू आएंदा मत कहसी दिये का जैसे वो किलास की सब लड़कें से बात करता वैसे उसने मुझे से भी कर ली आपका ये सब कहना बनता नहीं था वांसो पीतों से बहुत कुछ समझा गई और अगर मैं ऐसा ना करू उसे मुझे देखकर वो सवाल उठा गया मेरे और अपने दर्मियान इस उस्ताद और शागिर्द के रिष्टे के तकद्स का तो ख्याल कर ले वो तुल्की से बोली कहां लिखा है के एक उस्ताद अपनी शागिर्द से शादी नहीं कर सकता उसकी बात पर वो जो उसकी जाने जरा से रुख किये बोल रही थी पूरी की पूरी उसकी जाने मुरी I want to marry you बगर कोई दूसरी बात कि वो उसके सर पर बंब फोर चुका था How dare you वो फटी फटी आंखों से से देख रही थी What do you mean by this किसी से शादी का इज़ार करने में क्या बुराई है या गुना है उसका अंदास वरीद को नागवार गुजरा Excuse me sir आपके दोस्तर फ्रास कर रिश्टा मेरे लिए आ चुका है और बहुत जर्ड़ मैं उसके लिए हाँ भी करने वाली हूँ वो बड़े तमिनास से अब उसके सर पर बंबारी कर रही थी अप ऐसा कुछ नहीं करेगी वो जबड़े भेच कर बमश्किल खुद पर जब्द करता बोला और मैं ऐसा क्यों नहीं करूंगी उसकी आँखों से उसे खुद का मजाक उड़ाती लगी थी इसलिए कि वो आपके साथ सेंसियर नहीं है वो मुझे बता चुका है वो कही से भी आपको सूट नहीं करता अपनी बात पर जोर दे कर बोला एतिशाम बुरा लड़का है सर फखर बुरे है ना वो मुझे सूट करते है ना ये तो क्या आप इतने ही अच्छे इनसान है कि आप मुझे सूट करते है नकाब से झांकандが आके उस से इंतिहान ले रही थी जी क्योंकि वो दोनों आपसे महबद के दावेदा नहीं और मैं उनमे और मुझमें यही सबसे बड़ा फर्क है कि मैं आपसे महपत करता हूँ चंद कदम उठा कर उसके मुकाबल आया दोनों बाजों सिने पर बांदे कितने दिन के लिए वो भी जरनाब थी उसे पूरी तरह जाम देती मेरी अब तक कि जो भी जिन्दगी थी मैं उसे चोड़ने को तयार हूँ बड़ी मज़े से उसे अपनी रादों से आगाह किया आप मुझे इस वक्त ऐसे शक्स की तरह लग रहे है जो किसी मुसल्मान औरस से शादी करने के लिए खुद को मुसल्मान के रूप में ढाल लेता है और जब वो मिल जाए तो वापस अपना चोला पहन लेता है फुद पर जबर मत करें मैं आपके काबिल नहीं आप अपने जैसी लड़की डिसौर करते है इस तजाईया अंदाज मुसे आइना दिखा कर मुझने लगी जब इसका बाजू वरीद की रफ्त में आ गया गुस्से से बाजू छुडवाया आइम सॉरी वो अपनी हरकत पर शर्मिनदा हुआ यू शुड़ भी वो दान पीस कर बोली प्लीज मेरी बात तहम्मल से सुन लो प्लीज नार ते कहा था कि उसके सामने ना आए उसके सामने आए और फिर वो देखे कि जिस नार एहसान से वो महबत कदावेदार है जर्नाब को देखते ही क्या करेगा अभी उसकी ये खुआश पूरी हुई थी वरीज चौधरी को अपने सामने गिर गिराते देखने की जो इतना बड़ा दावा कर रहे उसकी हालत पर महसूस हुई सब कुछ जानता हूं तुम्हारे बारे में और मुझे तुम्हारे बैक गराउंड से कोई मसला नहीं है तुम्हारा मेरी तरह उंचा खांदान नहीं है मुझे इससे भी कोई फरक नहीं पड़ता मुझे सिर्फ तुम चाहिए हो वो किसी भी सुरत उसे मना देना चाहता था अपने हैसास उस तक महचा देना चाहता था कि वो भी उस आँच को महसूस करें फ्लीस तर अपनी मुकाम से इतनी नीचे मत आईये ये आपको सोट नहीं करता मुझे दूर रहे तो बहतर है वनना कहीं पष्टाना ना पड़े उसकी रास, समय, गहरी, सोगवार, नजरे वरीद को मनचमित कर गई उसकी मज़ीद कुछ भी सुने बिना उसके आफिस से जा चुकी थी उसके आफिस से बाहर निकल कर रोते वे सीरिया उतर कर यूनियसिटी के कदरे खामोश और कम रश्वाले हिस्टे के जानिब आई वो इस वक्त किसी का सामना नहीं कर सकती थी और इस तरह रोते वे तो कभी भी नहीं उसे लगा था उसके एक एक जखम पर वरीड के लफ़ों ने फाय रखे हो उसका हर गिरगड़ाया लफ़ उसके लिए तरहस्ता हर एहसास उसके जखमों को सी गया था क्या जीब था जखम देने वाला ही मसीहा बना था नकाव गिराय वो चहरा हातों में दिये बिलग बिलग करो रही थी उसने अल्लह से दूआ मांगी थी कि वो शक्स एक बार उसकी जिंदगी में उसके सामने आया वो उससे बदला ले सके और उससे बहतरीन बदला क्या था कि वो जो उसे अपनी नफनत कर निशाना बनाता रहा था आज उसकी महबत क्ले कासा फैलाए भीक मांग रहा था क्या खूब इनसाथ किया था था अल्लह ने मगर नहीं अभी वो सिर्फ नार एहसान के सामने गिर्गडाया इस सो जाती और रोते रोते खामोश है अपने आंसों सकी से कालों से रगड़े अब तुम्हे जर्णाब के आगे भी यू ही गिड़ाना होगा अभी मेरा बतला पूरा नहीं हुआ वरीज चौधरी तकलीफ और अजियत तुमने जर्णाब को दी थी तुमाफी भी उसी से मिलेगी महबत और धथकार ने कहा तुम्ही जर्णाब को है फिर जर्णाब के इश्क में तरबता हुआ तुम्हे देखूंगी तो कहीं इस दिल और वजूद की अजियते कम होगी तुम बेरहम थे तो मैं भी अब बेरहम हूँ तुम्ही से ये गुर सीखा है वो सामने देखते मुसलसल उसकी हेले से मुखादिती और फिर कभी कभी किसी से मिलने वाले दुख इस कदर जान लेवा हो जाते है कि इन्सान पत्थर बन जाता है शायद जर्णाब भी पत्थर बन चुकी थी जिस पर वरीद की महबत शायद कभी असर अंदाज नहीं होने वाली थी और यही शायद वरीत की सजा थी रात की वरीत के बारे में आका हुआ था अपनी परेशानी में सुबह अपना खाना बनाना यात न रहा मली कयास से मिलने के बाद नश्रा को युनिरसिटि से पिकर ड्रॉप करने के बाद वो आपस अपने ओफिस जा चुका था कोई नहीं जानता कि मलिक आयाज ने बहुत पहले मारिच को मलिक सर्फरास की इसे में से कुछ जादाद दे दी थी जिसे बेच कर वो शहर में अपना कारोबाश शुरू कर चुका था अब वो मलिक आयाज का महताज नहीं था मगर वो फिर भी उनके साथ जुड़ा हुआ था कुछ दिन वो शहर में इस अपार्टमेंट में बहुत अर्से से रह रहा था और कुछ दिन वो मलिक आयाज के पास उनके हवेली रहता था अपने बेटों से ज़्यादा अपने मौमलात के लिए वो उस पर इन्हसार करते थे वो भी उन्हें बाप का समान देता था रात में जिस वक्त वो अपने अपार्टमेंट वापस आया नश्रा उसके और अपने लिए खाना बनाने मगन थी पिटन के करीब आकर उसे सलाम किया तुम चेंज कर लो खाना रेड़ी है मसरूफ से अंदाज बोली मारिज ने चौन कर उसे देखा आपने क्यों बनाया मेरे लिए उसकी बात पर नश्रा ने गुसरते देखती कर धकन वापस रखकर मुर कर कड़े तेवरों से उसके करीब आई अगर मैं चीजों को नॉर्मल करने की कोशिश कर रही हूं तो तुम्हें क्या मसीबत है दोनों हाथ कमर के नाएं माएं रखके उससे वुझगुझ कर रही थी मुझे इतनी इनायतों की आदत नहीं है बीबी वो सुबह से डिस्टरब था इस लम्हें उसे तंग या जिच नहीं करना चारा था सादे से लहजे में अपना मसला बयान किया मुझे भी ये सब करने के आदत नहीं थी मगर कर रही हूँ उस दिन भी कहा था कुछ तुम ढ़लो कुछ मैं ढ़ल जाओंगी जिंदगी आसान हो जाएगी मैं इतनी बुरी नहीं मारिच जितना तुम मुझे समझते हो अपनी सफाय देते आँके नम ही जिने उस पे हिस्ते चुपाने के लिए वो नजरे जुका गई यही पूछ रहूँ आप क्यू ढ़ल रही है मैं आपका मियार नहीं हूँ बीबी ना कभी हो सकता हूँ मैं इस हकीका से बहुत अच्छी तरह वाकिफ हूँ आप कुछ को यह हलकान मत करें अपनी बढ़ाई करें और फिर जिसरे चाहेगी मैं खुद आपकी शादी करवाँगा इस वक्त सिर्फ इसलिए चुपूँ के आप अपनी बढ़ाई मुकमल कर ले और मलिक साइंग को भी अभी मैं किसी अजिया से गुजारना नहीं चाहता कुछ असे बात आपको छोड़ने और आपकी शादी कहीं और करवाने के बाद मैं उन्हें कायल कर लूँगा वहरस से मूँ खोले उसके नादिर ख्याला सुन रही थी तुम गस्ते से इसके बादों पर हाथ मारका उसे खामोश करवाया तुम इस काबिल नहीं कि तुम्हारे लिए इनसान कुछ सोचे तुम क्या समझते हो अगर मुझे किसी और से शादी करनी होगी तो तुम्हारे लिए यूख खवार होगी तो चीखी मैंने इसलिए आज आज आपको सब बात क्लियर कर दी है अगर आप की समझते है कि मलिक साइं की वज़े से आप मजबूर है तो मैं मजबूर नहीं हूँ मैं आपकी हर तरह की मदद के लिए तयान हूँ वे चागी से बुला कैसे समझा है उसे कि वो अपनी अवकाद जानता है और उससे बाहर निकलने का उसोच भी नहीं सकता वो कैसे उसे बीवी बना ले जिसने अपने लब्दों से हमेशा उसे गाहिल किया था अभी शायद वो इस तनाई और इस रिष्टे के जिरेसर उसे वो मुकाम दे दे मगर क्या गरंटी है जब इस नाम नहाद महबब के खमार उदरे तो वो आपस उससे जमीन पर लापट के तुम जैसे मर्द ना मर्द कहलाने के लाइक नहीं जो अपनी औरतों को दूसरों को देने के लिए तैयार बैठे है वो गुसे में उसकी गरत को निशाना बना गई बीबी मारी धाड़ा तुम्हें नजर नहीं आ रहा मैं सब क्यों कर रही हूँ तुम बदला लेने चाहते हो ना मुझसे मैं जो तुम्हें हर लम्हा जलील करती थी तुम इस सब का बदला ले रहे हो ना मुझसे तुम जानते हो कि मैं महबबत कर बैची हूँ तुम से तुम जान बुचकर मुझे और नीचा करना चाते हो यग दम शिद्ध ते गिरिया से रो पड़ी ऐसा नहीं है वीबी आप समझ नहीं रही आप जिसे महबबत कह रहे है तो शायद उन्सियत है जो दो लोगों को एक साथ रहते हो जाती है जब इस महबबत की पट्टी आपकी आँखों से उतरेगी तब मैं आपको वही मारिच नहीं नहीं जासर आओगा आपके बाप के टुकडों पर पलने वाला नाजायस मारिच वह वही अलफाद दोरा रहा था जो कभी उसके लिए इस्तिमाल करती थी महबबत की पट्टी मकसद क्या है तुमारी जबकवास का आँसू पोचे वह उसका और भी इम्तिहान ले रही थी उसके कैसे बताता निकाने उसके दिल पर भी असर किया है मगर वह इस अहुषर के जिर असर ज्यादा देर रह कर उसे हासिन नहीं करना चाता था अपनी हदवकल्ायूत से निकलना नहीं चाता था और वह थी कि अमतिहान बनी उसके नस्दीक से नस्दीक सर होती चा esa один कही दिल की धरकरों में वो बसने लगी थी मगर वो दिल को डान टपट कर चुप करवा रहा था तुम समझते हो तुम कोई बहुत खुपसरत इंसान हो कि तुम्हारी खुपसरते से मतासिर होकर मैं तुम्हारे इश्ट में पागल हो चुकी हूँ नश्रा अपनी महबत के तोहीन बरदाश न कर पाई हाँ मैं मानती हूँ के मेरी जाने से तुम्हें सबसे ज़्यादा तकलीफ पहुंची मुझे हकीकत का इल्म नहीं था इसलिए फुपसाई और दादी इर्दगिर्द के लोगों से जो सुना स्टेटस यहें सब अवल रज़े रखते हैं मगर अब मुझे अंताजा हुआ है यह सब तो कहीं बाद में आता है तुम बहिस्यत इनसान बेहद अच्छे हो और तुम्हारी सच्छाई ने मुझे तुम्हारी जाने बरागिब किया है तुमने एक बार भी मुझे साइम के हवाले से कोई ताना नहीं दिया किसी मर्द के लिए ये बात ही इस चात बेज़दी से कम नहीं होती कि वो ऐसी औरत से शादी करे जो किसी और के नाम से कभी बदनाम हुई हो अगर तुमने यह सब बरदाश्ट किया तुमारी इसी बात ने मुझे तुमारा गर्वेदा बनाया हलाके साइम से मुझे इश्क और मुहबत नहीं हुई थी वो तो सिफ उस बिजदिल की बातों की सच्चाई को जाशने के लिए उसके घर जा पहुची यह सोचे समझे बगएर के इस हरकत से मेरी जात पर क्या हुर्फ आ चुका है मगर तुम्हें मेरी इतनी बड़ी खामी से कोई फरक नहीं पड़ा मारीच खामोश उसे सुन रहा था उसे यह यकीन करने में लिक्त महसुस हो रही थी के नश्रा बीबी उसकी अच्छाईया उसके सामने गिनवा रही थी मैं जानती हूँ तुमने अबा साइं की महबतों का कर्स उतारा है मुझसे शादी करके मगर मर्द कर्स उतार कर भी लोगों पर एहसान जताना नहीं भूलते तुम किस मिट्टी से बने हो मारिच रोज मुझे अपना एक नया रूप दिखाते हो रोज अके रुवीदा बनाते हो तुम जादू करो मुझे अपने बस में करके मज़ा लेना चाते हो ना मेरी तलब का घुसे से चोड़े सीने पर मुके मारे आँखों से जलतल रहा था बेबी वो आगे बढ़कर उसके आँसों पोचना चाता था मगर खुद को फिर कैसे माफ करता जो नश्रा को महबत की इस तकलीफ से दोचार ना करने के रादा रखता था वो नहीं चाता था उसे छोड़ना मारेश के लिए तकलीफ दा हो उसने जिन्दगी में बहुत से तकलीफे देखी थी मगर महबत के इस नासूर से वो दूर ही रहना चाता था अपनी माँ को इस तकलीफ में दिम्रात मरते देखा था तब इसे खुद से एहद कर लिया था ये खुद को कभी महबत के करीब भी फटकने नहीं देखा उन बाच्चाहों का क्या है किसी को तकलीफ मुब्तिला करके छोड़ जाते है वो नहीं चाता था कि कल को जब नश्रा को अपनी महबत गलती लगे तो वो उसे भी ऐसे ही छोड़ जाये जैसे उसके मां को उसका बाफ छोड़ गया था दफ़ा हो जातो तुम इस काबिल ही नहीं के मैं तुम्हारे लिए उस अंदाज से सोचू रोते विखरते भी जब उसे अपनी जगे चमे देखा तो मूँ मौर कर सिंग के करीब गई मूँ पर छीटे मार कर खुद को परसुकून करने की कोशिश की मगर मुहबद की आप कब किसी को परसुकून होने देती है मारिज ने आगे बढ़कर चुलह बंद किया डिश में बिर्यानी निकाली जो वो उसके और अपने लिए बना चुकी थी नश्रा ने मुड़कर उसके जाने निकाहें गलत भी नहीं डाली तिश लेकर जाकर टेबल पर रखी प्लेटे और चमच वो पहले ही रख चुकी थी आएस्ता रवी से चलता उसकी पुष्ट पर जा खड़ा हुआ बाज उससे पकड़कर उसका रुख अपनी जानी किया वाइट और ब्लू रंगों के मितजाच का नेट का सूट पहने सूजी आंके और बिकरा हुलिया लिए वो उससे घूर रही थी मैंने कभी नहीं जा था आप मुझसे ऐसा कोई तालुक जोड़े मैंने कभी ऐसी कोशिश नहीं की कि आप मुझसे महबत मुब्दला हो अहां मुझे कहने दे उसे मुझ कोलता देखकर उसके हुंटों पर शहादत की उंगली रखकर बोला इस लंस से वो जी जान से काम गई उसका गुलना चहरा देखकर मारिज ने फौरान उंगली हटाई उसकी हुंटों का अपनी उंगली की और पर उबरा लंस उसके लिए भी जान लेवा ही था मैं इस मुझबत के वाकई काबिल नहीं अभी कुछ वक्त गुजरने दे खुद को परके मैं एकदम इस रिष्टे को नहीं बढ़ा सकता इतना मजबूत आसा आपका मालिक नहीं अभी तो आपके नाम के साथ अपना नाम जुड़ा देख करी दिल इस तब पर यकीन करने को तयार नहीं आपकी महबत का बार नहीं समाल सकता हाँ ये कोशिश कर सकता हूँ कि आप और मैं दोस्तों की तरह रहे मगर मैं ठहरा पत्थर दे इसलिए भी इस पत्थर को मौम होते वक्त लगेगा तब तब सिर्फ इतनी सी दर्ख़ास है खुद पर जल्म ना करे आप बुरी नहीं है आपको हमेशा महबत और अइतिमाद ही इतनी मिली के आपने बस उसका नाजाएस पाइदा उठा लिया वरना आपकी शराफ़त पर कोई शक नहीं मैं जानता हूँ साइम वाला मौमला में आप उतनी कुसुरवार नहीं है इसलिए मैंने मलिक साइ को बताया जानता था कि आप सिर्फ उसकी चिक्नी चुक्री बातों में आ गई है वरना आपका मेयार दस लड़कियों को भुकताया हुआ शक्स नहीं हो सकता था इसलिए आपको ठोकर लगने से पहले बचाने की अदनासी कोशिश की और आपकी नफरत करुख अपनी जानी मौड लिया दीमे लहजे में बोलता हूँ नश्रा की दिल की धरकने बढ़ा रहा था और फिर आँखों का नरम गरम तासूँ उसकी महबत मुब्तिला ना होती तो क्या करती तीर चलाने के गुर रख्तिवे भी वो मासूम बनता था कि उसने उसे मुब्तिला करने की कोई कोशिश नहीं की फिर मैं कमज़फ मर्द नहीं जो आपको ऐसे घटिया ताने दू मैं अपना मुखाम अच्छे से जानता हूँ बस आपसे दर्खास है मेरे लिए यूँ खुद पर जल्म ना करे आपको यूँ तकलीफ में देखको यकीन जाने मैं भी पूर सुकूर नहीं रह पाता कि बाजो को थामे वो उसे खुद से दूर रहने के सबक सिखा रहा था आहस्ता से हाथ बढ़ा कर उसकी पलकों की नमी को उंग्लियों की पोरों पर चुना फिर एकदम हाथ फीचा अब सब को छोड़ कर फिलहाल खाना खाए बिर्यानी लगता है बहुत दिल से बनाई है आपने आएं खाते है फिर चाय में बनाऊंगा हौले से मुस्कुराते इसका हाथ थामे टेबल तक लाया नश्रत उसकी हाथ में दबे अपनी हाथ को भी हस्रत से देख रही थी अभी बाजू और आँखों पर उभरता उसका लंग क्या कम था जो हाथ भी उसने खैद में कर लिया था खाने के दोरान वो इधोधर की बाते पूछता उसे नॉर्मल कर गया था मैं गाउं जा रहा हूँ मारिज मलिक की फ्लैट का जायजा लेते रहना कोई भी गएर मामूली हरकत हो तुमने मुझे फॉरण आगा करना है वो कपड़े बैग में रखने के साथ साथ पोन पर किसी से महों गुफता गुथा अपने बाप की पसंद कुरदर लड़की तो रिजेक्ट कर चुका था और अपने फैसले में भी अटल था इसलिए वजहार चौदरी को उसके आगे गुटने ही टेकने पड़े इस वक्त वो उन दोनों को वापस छोड़ने भी जा रहा था और जर्नाप का मालूम करने के लिए भी अपनी हवेली के एक और मुलासमा जो सफ़ुरा खाला के साथ होती थी उसने निशान दही कर ली थी अब वो उसी से पूझ भूझ के लिए काउं जा रहा था निशान नहीं जानती थी के रोज वो क्या करने और कहां जाता है ना उसने कभी बताया कुछ देर बाद ही वो कमले से बरामद हुआ नशान चाय बनाकर टेबल पर रखते उसे बुलाने का सोची रही थी जब वो बाहर आ गया चाय पिलो दोस्ताना अंदास में उसे बाहर निकलते देखकर कहा फैंक्स वो भी शुक्रिया अदा करते कपली सोफे पर बैट गया कुछ देर खामशी से सिप लेता रहा बीबी आप यहां बैट जाय करे मुझे यू अजीब सा लगता है वो जो फ्लोर कुशन पर बैटी थी उसकी बात सुनकर हॉले से मुस्कुराई मारिज ने उसके चहरे पर किलती खुफरत मुस्कुराहट से नजरे चुराई मुझे बादा किसी गुस्ताकी के लिए दिल लुक्सा आता वो तो अभी दोस्ती का ही रिष्टा कायम करना चाता था उससे आगे नहीं मैं यहाँ जादा रिलेक्स होकर बढ़ती हूँ तुम आज मुझे छोड़कर कहीं गए नहीं वैसे रोज कहां जाते हो उसे अपनी मर्जी बता कर आखिर आज पूछी लिया कि वो रोजाना इतने घंटों के लिए कहां गायब हो जाता है मैं आफिस जाता हूँ उसने सादे से अंदास में सच बताया नश्रा ने बमश्किल चांग का घुट हलक में उतार कर उसे हैरान नजरों से देखा तुम आफिस किसके आफिस उसकी बात पर अपके मारिज के जहरे पर खुफसरत मस्कुराइट उबरी अपने ओफिस बीबी मजश्च से बताया क्या काम करते हो मज़ीद पुरेदने लगी गाड़ियों का शोरूम है इसके जवाब पर नशरा की होट वाओ की अंदाज मिले कब से अपने शोहर की बिजनिस को उसे आज पता चला था यही कोई 6-7 साल हो गए है नशरा ने हॉले से सरी लाया अच्छा एक जरूरी बात कहनी थी उसे एकदम कुछ याद आया गाओ में नहर की जमीनों पर धगड़ा चल रहा है मुझे आज जरूरी वहाँ जाना है रात को मैं नहीं आ सकूँगा तो ऐसा है कि मैं जरनाब को आपके पास छोड़ जाता हूँ कल की आप दोनों चुट्टी कर ले कल दोपहर तक इंशालला मेरी वापसी हो जाएगी अपना प्रोग्राम बताने लगा तो हम दोनों अकेली कैसे रहेगी वहरानी से सवाल करने लगी तो फिर आप अपना कोई जोड़ा रख ले मैं आपको जरनाब के पास उसकी होस्टल छोड़ाता हूँ वैसे यहां सब सेफ है सेक्रेटी का कोई इशू नहीं और मैंने सिसी टीवी कैमरा भी लगवाया हुआ है कोई डर की बात नहीं है उसने नश्रा की तसलिक करवाई चलो ठीक है फिर जरनाब को छोड़ जाओ एक रात की तो बात है ओ मुतमैन हो गई हस्टल जाने का उसका मूड नहीं था ठीक है मैं जरनाब को पिक कर की यहां छोड़ जाता हूँ चाय का खाली का टेबल पर रखते उठा और मैं कॉंटेक्ट करता रहूंगा आप परिशान नहीं होएगा मुबाइल और वालेट कमीज की पॉकेट्स में रखता वो उसे और भी तसलिए देने लगा नश्रा के जरे पर उसके इतने केरिंग अंदास पर मुस्कुरहाट बिकरी मारिच मैं इतनी डर्पोक नहीं हूँ वो हस्ते उसे जटा आई इसकी बात पर सीधा होता उसे देखते खुद भी मुस्कुराया जी आप डराती है डरती नहीं मुलेसे अपना हाथ उसके बात उपर तक्तफा कर गोया जाने का उंदिया दिया उसके लम्स पर एक खुबसूरत एहसास उसके साथ लिपका वो खामोश उसे दर्वाजे से निकलता देखती रही शाम में सबसे मिलकर वो फिरस्ते कही जाने को तयार था अब कहां जा रहे हो तुम? सुग्रा बेकर ने उसे तयार देखकर पूछा हो तो उसके लिए रात की खाने में इतिमाम करवा रही थी मैं आज रात पॉमाऊस पर रहूँगा मुझे कुछ काम है बहाँ एक दो मुलाजमीन को भेज़ दे वो जो इसके कमरे में उसके पीछे आई थी उसकी बास सुनकर मायूस थी हुई बस हवा के गोड़े पर सवार रहते हो आखे कब मेरे पास भी चंगड़ियों के लिए सुकून से रहोगे उसके वजिया चेहरे पर हाथ पिरते ममता का मजबूर सा लहजा लिये बोली आप दुआ करे कुछ कामों को निटा लू फिर कुछ अरसा फुरसत से आपके पास रहूँगा अपने चेहरे पर रखा उनका हाथ अपने हाथों में थाम कर उसके पुष्ट पर बोसा देते महबबस से लवरेज लहजे में बोला कैसी है वो लड़की उन्हें भी तो इस बारे में बात करने का मौका मिला था बिलकुल आपका परतू अपने फैसलों में अटल आपके बेटे को अभी मिली नहीं और आपका बेटा सुधरने लग गया है सोचे मिल गई तो फिर तो बिलकुली सीधत हो जाओगा हौले से हस्तेओं ने इसनमें बहुत अपना सा लगा जैसा वो उसे देखना चाहती थी धीमा और बुणाईयों से पाक फिर तो मेरी दूआ है वही तुम्हारा नसीब बने हस्ते उन्होंने आँखोई आँखों में उसकी नजर उतारी आमीन उसने सच्चे दिन से आमीन कही अच्छा आप ऐसा करें शादा को भिचवा दे फॉर्म हाउस की कुछ सफाई करवानी है अगले हफ़ते शायद मेरे दोस्त आए मेरे साथ शिकार के लिए उनका हाथ छोड़कर वो अजलत भरे अंदाज में बोला तो अगले हफ़ते में तुम्हारे आने से पहले सफाई करवा दूँगी वहां की प्रोग्राम अगले हफ़ते का था उसे अब सफाई करवानी थी वो कुछ हैरान सी हुई नहीं मुझे कुछ सेटिंग भी चेंज करवानी है उपरानी यहां काम करने वाली है उसे काफी बहतर चीज़ों का और हमारी पसंद का अंदास है उन्हें बाजों के गहरे में लिये वो कमरे से बाहर आया अच्छा मैं एक कह देती हूँ उसके बाजों के हिसास से निकलती हुए जिसे बड़े कमरे से निकलती मुलाजिमों के कॉर्टर्स के जानी बड़ी थी जन्नाव के आते ही उसे लगा फ्लेट में रौनक आ गई हो तुम्हारे हालात कैसे चल रही भाई के साथ दोनों इस वक पास्ता बनाने मसरूफ थी साथ साथ धेरो बाते भी चल रही थी थोड़ी सी दोस्ती होई गई है तुम्हारे मश्रूर पर अमल करके मैंने इसके जाने दोस्ती का हाथ बढ़ाया मगर कुछ पसो पिस्त के बाद उसने हाथ थामी लिया वो वाइट सौस बनाती अपनी और मारिश की दोस्ती की रूदात बयान करने लगी अरे वाँ तो बात यहां तक पहुँच गी जर्नाब ने शरारत से उसकी हाथ थामने वाली बात पर उसे छेड़ा कुछ लम्हे तौकफ के बाद उसे जर्नाब की शरारत समझ में आई बत्तमीज निशला होंट दाटों में दबाए वो अपनी शर्मीली मुसकान उसे छुपाने की कोशिश में लगी थी मगर चहरे पर खली लाली और नजरे चुराने के अंदाज ने जर्नाब को बहुत कुछ बता दिया मैं कहती थी थी ना भाई बस उपर से सक्त बनने की कोशिश करते है हाँ यार दिल का अच्छा है बस वही बात के अभी वो महबत पर यकीन करने से डरता है नशरा भी उसकी ताइद करने लगी अच्छा रेडी हो गए है बताओ किस में डालो पास्ता उपर चुका था वो इधर उधर चलनी ढूनते हुए नशरा से बोड़ी उसके मुबाइल की रिंग टोन की आवास आई नशरा उसे चलनी पकड़ा कर मुबाइल के जानी मतवज हुई मारिज कॉलिंग लिखा देखकर उसका दिल जोर से धड़का उठा भी लो या भी तक सकते में होके भाई ने कॉल की है जरनाब भी उसके मुबाइल पर मारिज कॉलिंग देख चुकी थी दूसरी बात सच है वो मज़े से अपनी कैफियत बताते हुए एस कर चुकी थी अस्सलाम उलेकुम उसकी भारी बोड़ल आवास स्पीकर से उबरी नशरक को उसकी आवास आज तक इतनी खुबस्वत नहीं लगी थी जितनी आज लगी थी शायद महबत ने हर एहसास ही बदल दिया था वो अलेकुमस्सलाम वो मुबाइल ये मारिज के ही कमरे में चली आई अब तक दूसरी बार उसका कमरा देख रही थी हर चीज में उसका अहसास जाग रहा था उसके बैट पर बैट कर उसके तक्ये पर हाथ फिरते वो अपनी ही कैफियत पर मुस्कुराई यकिनन महबत ऐसे इनसान को बेखुद कर देती है ठीक है आप दोनो उसे समझ ना आएं के क्या बात करें फोन तो कर दिया था लेकिन अब हाँ ठीक है उसे भी समझ ना आएं क्या बात कहे क्या कर रहे थी बीबी लव्ज बीबी सुनकर वो चल भून गई सब एहसासाथ पर उसने पानी बहा दिया एक तक तुम आज के बाद मुझे ये बीबी नहीं कहोगे वो तड़क के बोली मारिज हसा उसकी हसी की आवास इतनी जरूर थी के नश्रा सुन सके तो फिर क्या कहूँ मतबस्तुम शरी लहजे में पूछा गया कुछ भी वो चिर गई कुछ भी तो बहुत अजीब नाम है उसे तंग करने में मसा आया मारिज ड्राइविंग करने के साथ-साथ उसे चिड़ाने का काम भी तंदही से कर रहा था कुछ भी से मुरादे बीबी के लावा कुछ और कहा करो वो भी जिच हो चुकी थी हमेशा की तरह बीबी नहीं तो बीबी बहतर है आपका क्या ख्याल है लहजा और भी शरीर हुआ और आवाज मजीद बोजल नश्रा की धरकने तेज हुई नश्रा कहा करो सब की तरह और रॉप से बोली मकसद उसकी शरारत का सर जाहिल करना था मगर मैं सब तो नहीं महबत की आँच उसकी लहजे में भी शामिल हो रही थी अच्छा बस यही बोंगिया मानने के लिए फोन किया है उसका ध्यान हटाने लगी नहीं आपकी खेरिया पूछनी थी क्योंकि मेरे फ्लैट से निकलते वे कोई डर रहा था जाते वक्त उसका डरा सा चेहरा तसवर मिलाते बोला मैं नहीं डरती बरती और जल्दी काम खतम करो तुम पहुँच गए होगा आओ उसे जुटलाने लगी जी बस हवेली पहुँचने वाला हूँ वो अपने कुछ गार्ट्स फ्लैट की बिल्डिंग के बाहर खड़े करवा कराया था इसलिए भी मुतमें था ठीक है सब को मेरा सलाम कहना वो बात समेटे वो बोली और कोई हुकम मौतिब अंदाज में बोला नहीं बस इतना ही काफी है बाकी की हुकम फिर कभी वो नास से बोली ओके अपना खयाल रखे का वो भी बात समेट कर फोन बन कर गया बताओ कहाँ है सफूरा खाला कुछ देर पहली वो शादा और कुछ मुलाजमीन के साथ फॉम होस पहुंचा था बाकियों को काम पर लगाकर शादा कुले एक कमरे में आया दर्वाजा लॉक किया वो घबरा गई क्या कर रहें साहब वो में वरीद से चन एक साल ही बड़ी थी एक सवाल पर वाहिस्त से सलता उसकी मुकाबिल आया उसके सवाल को नजर अंदास पर जो वरीद में कहा उसका शादा के चहरे पर बढ़वासी पहली मुझे क्या पता वो तो शायद मा चुकी है उसके लहजे के लिड़कराहाटी वरीद को बहुत कुछ बता गई देखो मैं शराफा से तुमसे पूछ रहा हूँ कि सपूरा खाला कहा है मुझे जूट से और जूटों से सखत नकत है मैं तुम पर कोई सखती नहीं करना चाहता मैं साहब मैं वो तक्लीफ से बिलबलाई छूट नहीं वो अपकी बार धाला वो जी वो सवाद के करीब एक काउ में है वहां अपनी बेटी और दामाद के साथ रहती है वो एक जटके ही से सब उगल गई मगर वहां मालूम करने पर वो कह रहे कि वो तो वहां से कही और चल गए उसका मूँ छोड़ता अब उसने उसे बाजू से ठाम कर सीधा खड़ा जिया जो मुआजाद होते हुए तक्लीफ से दोरी हुई थी साहब वो वहीं है फूट बोला होगा कब अभी कुछ दिन पहले मैं उससे मिलकर आई हूँ उसकी बात पर वरीद के आँखों में फून उतरा उनकी बेटी के खदोखाल कैसे उसके सवाल को उसने कुछ नक्षा बताया रुको वरीद ने एक हाथ उसे रोक कर अपना वालेट निकाला कमीज की जैसे एक पैंसे निकाली वालेट से एक तहे शुदा कागज निकाला उसे सीधा किया पैठो और बताती जाओ उनके नामाद को देखा है कभी उसे एक सोफे पर बैटने का शरा किया कमरे में मौझूद दूसरे सोफे पर खुद बैटा उसके आगे टेबल रखा था उस पर वो कागज रखते उससे सवाल किया नहीं जी हम मर्दों को नहीं देखते वो कुछ बुरा मना करो दी अच्छा चड़ो इनके बेटी का नक्षा बता उसकी बात पर वो उसका नक्षा बताती गई और वो सकेच बनाता गया जिस लड़की को मेरे साथ बनी किया था वो भी वहीं होती है इसकेच को तह करते सरसरी सा पूछा उसका मालूम नहीं सहाफ मैंने उसे वहां कभी नहीं देखा तो सफुरा खाला के मरने का क्यों मशूर किया हुआ है इसने अबरूच का कर फिर से सवाल किया पता नहीं खाला नहीं कहा था कि हवेली में बता देना कि मैं मर गई हूँ कि बात में इस बार सदाकत लगी थी ठीक है मैंने यहां जो कुछ तुम से पूछा है वो अगर इस कमरे को पार करने के बार किसी को बाहर पता चला तो तुम सोच सफ़ी हो के मैं तुम्हारे साथ क्या करूँगा अभी मैंने मार फिट नहीं थी बहुत सस्ते में तुम्हें बख्षा लेकिन अगर तुमने इतनी सी भी बात सफूरा खाला या हवेली में किसी को बताई तो मेरे पाले वे जानवरों को तुम्हें खाने में कोई आर महसुस नहीं होगी सफ़ाख लेज़े में से वार्निंग दी ची साथ कभी नहीं उसकी बात सुनकर ये दहशत से उसके आँके बाहर आने को बेताब हुई शाबाज सफाई करो अपनी जगे से उठकर वो कमरे से बाहर चला गया तुम और भाई अलग-अलग कमरों में ही रहते हो खाना खाने के बाद चाहे कि मगली और दोनों नश्रा के ही कमरे में आ मौजूद थी जायर है अभी इतनी प्रैंक्रेंस नहीं भी अच्छा तुम मुझे छोड़ो ये बताओ कि फखर वाले मौमले का क्या बना मैंने तुम्हारे भाई से पूछा था नगर उसमें कोई खातिर्खा रिस्पॉंस नहीं दिया नश्रा को एकड़ याद आया मेरी बात हो गई थी भाई से वो कह रहे कि मैं उनकी सफुरा खाला और उनकी दामाद से मुलाकात करवा दू उसकी बात पर नश्रा ने चनलमे उसके चेहरे पर कोई हिसास होजा लेकिन नाकान रही एक बात पूछो बैट के साथ टेक लगाई हाँ पूछो तुम्हारी कितने खुशे शामिल इस रिष्टे में इसकी बात पर जर्नाब चनलमे कुछ कहे नासाई के ठीका समस्कुराई उसमें खुशी का क्या तालुक है शादी तो करनी है आज एक कल किसी के साथ तो होनी है कोई गिरगडाता हुआ तस्वर में आया उसने सर जिटकर गोया उसके तस्वर से जान चुड़ाई शादी का तालुक है खुशी से होता है वन्ना तो वो एक कारुबार ये जिसे हम बाकी के कारुबार करते है आज शादी खालस सितन अपनी इस्जाद की खुशी का मौमला है तुम भी तो अपनी शादी पर खुश नहीं थी फिर सब ठीक हो गया शाद मेरा दिल भी आमदा हो जाए अब की बाहर वो नश्रा को चुप करवा भी कैसा इंसान है वो नश्रा उसकी पसंद से बहुत हटक वाकिश थी पता नहीं कभी उसके बारे में अतना गौर नहीं किया और साद्धी से बोली एक ही आउलत पर एक्तिपा करने वाला है अब ये मत कहना ये भी नहीं पता इतना तो बंदे को इर्टित की बातों से भी अंदाजा हो जाता है नश्रा की बात परो हुले से मस्कुराई अगर बेहत बज मर्दा मुस्कुराइटी नहीं नहीं वो शायद कभी एक लड़की पर एक उखाब करेगा उसके बात नश्रा को किसी इनकिशाफ से कम नहीं लगी और ऐसा शक्त इम्हारी च्वाइस है वहरा से मुझ खुले उसे तक रही थी वो मेरी च्वाइस नहीं है बस एक हलो उसके अलावा और कोई च्वाइस नहीं है उसकी बात नश्रा को शदीद उल्ज़न नुफ्तिला कर रही तुम पागल हो क्या तो अब तक बेयकीनी से उसे देख रही थी जो इस सब पे इंतहाई नॉर्मल भी है कर रही थी शादी क्या पागल करते है हसी में उसकी बात उड़ानी चाही लेकिन कुवे में पागल ही गिते है मैं हर्गिस तुम्हीं ये बेवकुफ ही नहीं करने दूँगी तो बरहम भी तुमका पागल हो अचीब बेवकुफ हो तो मुसर्फल शौप किसी कैफियत में थी तुम ऐसा कुछ नहीं करोगी तन्नाब अब की बास संजीदा होते हैं उसे मना करने लगी तुम अब चुप कर जाओ उसे समझ ही नहीं आ रहा था आफिर उसे क्या पढ़ी है ऐसे शक्स से शादी करने की चलो अब सो जाओ सुबा की उठे गए नश्रा को उसे मजीद बात करना खुदू लगा लहाज़ अवहीब पर बात खतम करते खाली मख लिये के चन्ड में रखने चली गई कुछी देर बात दोनों लाइट्स आफ करके दर्वाजों और फिर्टियों की लॉक अच्छी तरह चेक करके नश्रा केही कमरे में बैट पर लेटी बच्पन की बाते याद करते करते सो चुकी थी हेलो पर सुकून साफ़कर के बाप को फोन की टांग पर टांग रखे हो बड़ा मुतमें था हेलो जी आप कौन? उन्होंने फोन उठाते दूसरी चानिक से बोलते शक्स को पहचाना चाओ मगर नाकाम रहे मैं आपके बेटे के हवाले से आप से कुछ बात करना चाहता हूँ उसकी बात पर शहबास से की एकदम चौकरना हुए जी लेकिन आप कौन? फखर तो घर पर ही मौडूद था पिर ये कौन था? मैं आपका खेर कौन? असल में मुझे मालू हुआ है कि आप अपने बेटे की कही और शादी करवाना चाहते है जो कोई भी था शहबास से को परिशान कर रहा था मगर आप है कौन? अपकी बारों सखत लेजिंग बोले कहा ना आपका खेर खुआ आपका बेटा कही और कमिटेड है और ना सिफ कमिटेड है बल्कि लड़की प्रेगनेंट पिये लेकी नहीं आ रहा तो मैं अभी आपके नंबर पर उसकी प्रेगनेंसी रिपोर्ट भे चुका हूँ जहां आपके बेटे ने खुद को उसका हस्बेंट शोकिया है अब मैं नहीं जानता हो शादी कर चुका है या नहीं मगर रिपोर्ट बिल्कु दुरूस है किसी और की बेटे की जिन्दगी खराब करने से बहतर है आप अपने बेटे की असन को फौकिया दे अल्ला हाफिस कुछ दिर पहले ही फखर ने रिपोर्ट और परिशान सदा फोन करके अपने अफेर का रिजल्ट बताया था तो अक्ती परिशानी बैन कर रहा था मैकर उसकी परिशानी ने वरीद का रास्ता आसान कर दिया था वो ये रिपोर्ट किसी और नंबर से शेवास असन को और अपने नंबर से जरणाब को भेड़ चुका था भस देवेख ते पन पर थी बन गया इसलिए पकड़े जाने का उसे कोई डर नहीं था अभी कोई देरी हुई थी उसे अपना कारणामा इंजॉय करते के उसके अपना नंबर मुन बनाया वो समझा नार एहसान होगी मगर उसके खास बन्ने का फॉन था हेलो हाँ क्या रिपोर्ट है सर मारिज मलिक आज घर पर नहीं है और शाम में नार एहसान को अपने फ्लैट पर बीवी के पास छोड़ गया वो अभी भी मारिज मलिक के फ्लैट पर ये इसकी बात पर वरीज ने कुछ सोचते वे सल लाया ठीक है एतियास से फ्लैट के अंदर जाकर पता करो के आफिर उसका मारिज मलिक के साथ क्या तालुक है दोनों को ड्रा कर सिर्फ उगलवाना है दोनों में से किसी एक को भी हाथ लगाया ना तो हाथ तोड़ कर रग दुगा और नजरों को काबू में रखना समझे खड़कंदाज मुसे बहुत कुछ समझाया जी जी साथ समझ गया ओभी जानता था वरीज चौदरी के खिलाव परजी की तो वो पाताल में हंकेल देगा गुड गहरी नीन में होने के बावजूत नजाने के इस एहसास के तहत उसकी आँट कुली करदन गुमार करदाएं बाये देखा नश्रा मुपर एक बाजू रखे कहरी नीन में थी कुछ दिर वो यू ही लेटी रही थोड़ी दिर गुजरने के बाद साइट टेबल पर रखा मुबायल उठा का टाइम देखा रात के धाई बज़ रहे थे टाइम के साथ-साथ वरीद का नाम भी जगमगा रहा था वैटसअप पर कोई मेसेज आया हुआ था पहले तो मुबायल वापस रख दिया फिर कुछ सोच कर दो बार उठाया थोड़ अचा उठकर कमर बैट की पुछते से टिकाई मुबायल अनलॉक करके जो ही वैटसअप पर मौजूद तस्वीर खोली वो किसी प्रेग्मिन से ट्रेस्ट की थी मुंदी मुंदी आंके अप पूरी तरह अकुड चुकी थी रिपोर्ट पर फिज़ा के साथ-साथ जिस शक्स का शोहर की केटिगरी में नाम था वो जर्नाब को बनी तरह चौंका गया कुछ मजीद मेसेजिस भी थे जर्नाब ने पढ़ने शुरू किये बहुत बहतरीन चुआईस है आपकी शादी से पहले ही आपको एक और अन ओफिशिल बीवी और बच्चे का तुफ़ा भी आपका हस्बें तू भी कखर शहबास देने का इरादा रखता है मुबारफ हो अब डिसाइट कर लेजेगा सौतन आप बने की के हो वैसे मुबारफ हो क्या फूब बन्दा चुना है शादी के लिए जरनाब का दिमाग भक से उड़ चुका था अभी वैसी सदमे के सेरेसर थी के नश्रा के कमरे की पिछली जानिब बनी बालकुनी में किसी के फूदमे की आवास आई उसका दिल सुकर कर खलक में आ गया नश्रा आइस्ता आवास से नश्रा का आवास दी नश्रा पर्दे के करीब साया लहराया अपकी बार उसे जो से जोड़ा क्या है यार शुकर था कि वाहस्ता आवास नहीं बोली थी नश्रा बाहर बालकुनी में कोई है अपकी बार उसके कान के करीब आहस्ता से कहा नजरे उसकी बालकुनी के पर लहमताते साहे पर जमी थी क्या? इससे पहले कि नश्रा की मुझे चीख वरामद होती जर्नाद ने पौरन उसके मूँ पर हाथ रखा पागल हो चीख क्यों रही हो दबीदबी आवाज में गुर राए कुछ देर बाद फिलकी पर दोबारा ठख ठख की आवाज के साथ की ग्रील खुल चुकी थी नश्रा ने तेजी से दिमाग चलाते मुबाइल पर मारिश का नंबर डायल करके बहुत इहत्यास से वो हाथ अपने कमर के पीछे का लिया दोनों ने तेजी से डुपटे ओडे नश्रा को रुपटे के अंदर मुबाइल वाला हाथ चुपाने में आसानी हुई चनलमों में कोई नकाब में दोनों के सामने मौजूद था गन वाला हाथ उनके सामने था कौन हो तुम क्या चाहिए जर्नाब ने नश्रा को अपने पीछे किया नश्रा फुद भी उसके पीछे रहना काती थी ताकि आने वाले को उसका शक ना हो कि वो मुबाइल के जरीए किसे के साथ राप्ते में है तुम दोनों आपस में क्या रिष्टा है आने वाले ने उसका सवाल नजर अंदास करते अदीब से सवाल किया देखो हमारे पास इस वक कोई फास रकम नहीं है तुम तलाशी ले सकते उप लटकी वो मेरा बैग है उसमें चन हजार रुपे है जरनाप के कंदे से जहांकते वो तेजी से बोली जो बकवास की है उसका जवाब दो वो धाड़ा क्या बकवास की है नश्रा की बात पर आने वाले का दिल या अपना माता पीट ले क्या लगती है तुमारी उसके सवाल दोराने पर अब की बार जनाप का दिमाग सेजी से घूंकर वरीत की जाने गया कैसी अजीब बात है कोई चोर आए और वो चोरी की बजाए ये पूचे के घर के मकीनों का आपस में क्या तालुक है इसका मतलब है वो इसे कुछ ना कुछ राकिफ था और किसी के कहने पर बस भीजा गया था दोस्त हैं अब की बार जनाप का खौफ कुछ कम हुआ मारिश मलिक के साथ तुम्हारे क्या तालुक है उसके दूसरे सवाल पर नश्रा भी चोंगी कौन था ये चोर नहीं था इसका शोहर है अगला जवाब फिर जनाप की जानिब साय वो मुझे भी मालुम है मगर तुम्हारा क्या लगता है उसने आँके निकाली मैं उसे भाई कहती हूँ बस अब भाई होने का हक निबा रहा है जनाप ने अपकी बार गुमा फिरा कर जवाब दिया सच कह रही हो ये उसका रुक नश्रा की जानिब था नश्रा ने तेजी से सारी लाया जूट बोला तो ये भीजन उतार दूँगा वो फिर से घुराया सच कह रही है पताऊ नश्रा उसकी गन वाला हाथ अपने मजीद नजदी काते देखकर जल्दी से बोली इससे पहले कि जनाप का नाम लेती जनाप उसकी बात कारती हाँ हाँ इतनी बार कहें के सही करें ये सिर्फ मेरी दोस्त है जनाप ने ठॉले से कोहनी उसकी पस्त्री में मारी नश्रा कश मकश मुप्तिला थी के ये कौन रात की इस पहर उसे उचगूच करने आ गया है अगर एक लवज भी जुट हुट हुआ नहीं मैं शहर ही आ रहा हूँ जिन्दा नहीं चोड़ूँगा उसे जिस किसी ने मारीज मली के फ्लैट के जाने बुकिया आप घुबराएं नहीं मैं आपके पास पहुचने तक कॉल पर ही हूँ तो जो रात में जल्दी काम खतम हो जाने पर रात रुखने की बज़ाए शहर वापसी के रास्ते पर था रात के ढ़ाए बज़े नश्रा के नंबर से कॉल आते देखकर कुछ परिशान हुआ फोर उठाने पर उसके खशाद सच साबित हुए किसी ने उसके फ्लैट पर आने की शदीद हिमाकत की थी पर बातों से साफ मैसुस हो रहा था कि वरीद चौदी का बंदा है जो जर्नाब की तलाश या फिर नार एहसान के सच को जानने की कोशिश में था गाड़ी की स्पीड इस वक्त वो जितनी तेज़ कर सकता था कर चुका था शुकर था कि उन्हें कोई भी नुकसान पहुंचाए बिना वो जा चुका था लेकिन अपनी कमबक्ती को आवाज दे दी थी हेलो वो कब से इंतिजार में था जर्नाब मेसेज़स पढ़ चुकी थी मगर फिलहाल वो उसे कॉल या मेसेज़स मजीद नहीं करना चाहता था क्या हुआ अपने बंदे के फॉन का वो बेताबी से इंतिजार कर ला था साहाँ वो उनकी महस दोस्त है दोनों का बयान एक जैसा था तुमाई उसी सिकार ठीक है तुम अब अपने अड़े पर जाओ फिर बात होगी वरीद ने कुछ सोच कर फोन बंद किया अगले दिन उसमें सुवाद के लिए निकलना था इस वक्त एक पुरसुकून नीन के उसे अश़द जरूरत थी मगर मुबाइल पर आने वाले मैसेज ने उसकी सारी नीन फिल से उड़ा दी फखर अगर ऐसा ही हुआ है तब भी मेरी 24 कोई और शक्स होगा मगर आप कभी नहीं सरनाब की जाने से आने वाले मैसेज में उसका सुकून बरी तरह सिकारत किया अमोमन बड़े बड़े दावे करने वालों को अपने ही दावों का भुटान भरते देखा है इसलिए सोच समझ कर दावा करो अपनी सारी खौलन मैसेज में निकाल कर मस्कुराया वोया उसे चड़ाने में काम्याब हो गया हो फिर तो आप इस किसमत के चक्कर में मुझसे पहले आने वाले है देखते है किसके दावे उसके सामने आते है मेरे या आपके उसके जुमाइनी बात वरीट को फिर से वरते हैरत में डाल गई और क्या कहना चाती थी उसे समझ नहीं आई थी कुछी देर में वो फ्लैट पर मौदूद था दर्वासा खोल कर तेजी से अंदर के जानी बढ़ा वो दोनों परिशान सी नश्रा के कमरें मौदूद फिरकी से बाहर देख ले थी ठीक है आप दोनों उसके कदमों की तेज आवास पर वो मुड़ी मारिच उसे अपने सामने देखकर दोनों ने सकून का सांस लिया यग दम दोनों जजबाती साहरे के लिए उसके जानी बढ़ी वो भी उन्हें अपने सामने सलामत देखकर यग बुना सुकून में आया हाथ बढ़ा कर दोनों को पुछ से लगाया डोंट वरी मैं आ गया हूँ जर्नाब तो कुछ देर बाद उससे अलग हो चुटी थी मगर नश्रा वो जर्नाब की निजबत ज्यादा डर गई थी अरे आप तो इतनी भाद दूरे मुझे तो डर था जर्नाब ज्यादा डर पोके मगर यहां तो उर्टा हिसाब लग रहे उसे खुझ से अलग करना चाहा जो इससे अलग होने को तयार नहीं थी अगर वो अपनी गन चला देता उसके खंदे के साथ लगे लगे उसने खौफ से जर्नाब को और फिर एक नज़र सर उठा कर मारिज को देखा ऐसे कैसे चला देता मारिज के माते पर शिकने नमुदा ही वो हमें मानने के रादे से नहीं आया था जर्नाब की बाद सुनकर वो मारिज से अलग होती अब उसके करीग अगई तुमने इस वक जो मुझे कुनी मारी थी जब मैं तुम्हें जर्नाब कहने रगी थी अफिमारी से तुम्हारे तालुक को उसने पूछा हमारे दर्मियान मौजुद रिष्टे को इसका मतलब है तो चोरी की नियत से नहीं सिर्फ हमारा आपसे तालुक कुछने आया था वब कड़ी से कड़ी मिला रेगी उन तुनों के चहरोंपर एतनी परिशानीности नहीं जिला करे थी जितनी परिशान वो थी तुम दोनों क्या वाकिफ हो के वो कौन था बलके इसका बंदा था अबकि उसने मश्गुख नजरों से न दोनों को देखा जिनके चुप उसकी बात की तद्दीक कर रहे थी कौन है वो उसने बारी बारी दोनों को देखा जो एक दूसरे को खामोश नजरों से देख रहे थे वरीद चौदरी आपका सर और वो शक्त जिसके साथ दरनाब बनी हुई थी मारिज ने मस्तरब अंदास में बालों में हाथ फिरते वे बताया फिर उसे हटकर बालकुनी के जाने बढ़ा यनि वो शक्स वाकिफ था कि मारिज के बंदे फ्रंट साइड पर खड़े है और दूसरी और रहम बात वो ये भी जानता था कि पिछली जाने कैमरा नस्फ नहीं था मली कयाज ने ठीक कहा थो नार एहसान को कोई नकसान नहीं पहुचाएगा जिन से महबबत की जाए उनकी मुश्किलात और मसीबतों को कम किया जाता है उनके लिए मसाल पैदा नहीं किये जाते वरीद भी नार से ऐसी ही महबबत कर चुका था उन दोनों को मुतमेन करवा कर उन्हें सोने के लिए भीजा खुद वो अभी भी परिशान था जब वरीद पर यह हकीकत खुली के जरनावी नार है फिर तो वो उसे किसी भी तरह का नुक्सान पहुँचा सकता है क्या गैरन्टी थी कि नफरत पर महबबत भावी आए या महबबत पर नफरत आने वाले कलका तो किसी को नहीं पता था उच्छ सोच कर टाइम देखा फजर का वक्त करीब थे यानि मली कयास तहजुद के लिए उच्छ चुके होंगे कुछ सोच कर उसने उनका नंबर डाल किया वो लाउंज में ही मौदूर था खरियर बेटे इस वक्त कों किया शेहर पहुँच चुके हो उसकी जुरत को तोड़ना बहुत ज़रूरी है उसकी हिम्मत कैसे मेरे फ्लेर तक टसाई हासिर करने की वो शदीद गुस्ते में था जिनकी इज़तों को गयर नजर भर कर देखने की जुरत नहीं कर सकते उसकी बीवी और बेहन को कोई आदे घंटे तक देखता रहा वो भी इतने करीब से मारिच का बस नहीं चल रहा था तो शब्स की आँखे निकाल ले तुम वरीद तक अभी नहीं पहुचोगे हाँ जिसने तुम्हारे फ्लेर तक आने की हिम्मत की है उसकी चाहो तो आँखे निकाल दो हाथ तोड़ दो अपाहिट कर दो मुझे कोई मसला नहीं लेकिन तुम अपने गुस्ते को अभी वरीद तक नहीं पहुचने दोगे उन्होंने बड़े तहम्मल से उसके गुस्ते को कम किया लेकिन इससे पहले के कुछ कहता हूंनोंने उसे चुप करवाया मैंने कहा है न अभी नहीं उसका जल्म जर्नाब ने अकेले साह था तो उसका बड़ला भी मुझ से और तुम से पहले उसे लेने कहा थे और जर्नाब से कहो तयारी करे कल वो सवाद में मौझूद होनी चाहिए अब वक्त हो गया है कि वो उसकी वनी की हस्या से उसके सामने जाए मैं अपने कुछ भरोसे के बंदे बिजवा रहा हूं कारी समेश जर्नाब उनके हमरा सखुरा भी के पास जाएगी उनकी बात पर बहस करने की कोई गुझाईश नहीं थी ना ही वो कोई गुझाईश छोड़ते थे जी बहतर हमेशा की तरह परमाबरदारी से उसने उनकी हां में हां मिलाई थी शाबाश नमास पढ़कर तुम भी सो जाओ कर बात करते हैं उसे हिदायत देते हो फोन बन कर चुके थे अगले दिन वो अपने बाडिकार्ड के हमरा उस घर के आगे मौडूद था जहां सफुराफ हाला के मौडूदगी का उसे कामिल यकीन था तुम लोगों ने यही रहना है मैं कुछ देर में आता हूँ अपने गार्ड को घर के कुछ करीब रुकने का कहते हैं वो इस घर के करीब गया अच्छा तबर स्टोरी घर था बहुत पुर्ताईश नहीं मगर बहरहाल इस इलाके के हिसाब से काफी बहतर हालत थे जिससे अंदाजा हो रहा था कि उनका दामाद अच्छी आमदन रखता था जी साफ किसे मिलना है वो जो घर को देखते अभी बेल देने का सोची रहा था एक नजवान लड़का उसके करीब आकर उसे दर्याफ करने लगा मुझे फिरोज खान से मिलना है उसने अपने वहां खड़े होने की वज़े बयान थी आप कौन उस लड़के ने गौर से सब्टा पाओ देखा मुझे शादा ने बेज़ा है कुछ जरूरी पैगाम देना था सफुरा खाला को उसने पौरां सोची समझी इसकीम के तहट इदर देखते राज़दारी से कहा उसने में वह अपने मक्सूस पड़कते शांदा शलवार कमीज की बचाए आम से शलवार कमीज पर चादर लिए आम से उल्ली मौझूद था ताकि वहां के मकीनों को शक्त ना हो सखुरा खाला ने उसे कभी बच्पन में ही देखा था इसके बाद से वो उससे अंजानी थी वो कौन सा उसे पहचान लेती ये ख़द भी देना है शादा की जानिब से उने इसने हाथ में मौदूद एक लिफाते के जाने विशारा किया जिसमें शायद कोई कागस तेह करके रखता हुआ था अच्छा आ जाओ उसकी स्कीम कामयाब ही थी क्योंकि शादा के अलावा हवेली का और कोई बंदा नहीं जानता था कि सखुरा खाला और उनकी बेटी वही रहते है उस लड़के ने जेब से चाबी निकाल कर दर्वाजे की लॉक में डाल कर घुमाया दर्वाजा खुलते ही वो उसके पीछे चलता अंदर दाकिल वा पोज में गाड़ी भी खड़ी थी गाड़ी के पास से गुजरकर उसने एक कमरे का दर्वाजा खुलो जो यकिना ड्राइंग रूम था चल सोफो और एक सेंटर टेबल पर मुच्टमिल सामान वाला सादे से ड्राइंग रूम में वो खड़ा था आप बैठे में नानों को भिशता हूँ यानि वो लड़का सफुरा खाला का नमासा था वरीद ने सरी लाया दिमाग तेज़े से चल रहा था कुछ दिर बाद एक मर्द बेसाखी से चलता हुआ ड्राइंग रूम में दाखिला से अंदर आते देखकर वरीद अपनी जगे से खड़ा हुआ सलाम लाले अंदर आकर वो वहां के मुकामी अंदाज में बोला वा सलाम लाले मैं ठीक हूँ आप कैसे है उससे मसाफ़ा करके उसके इशारा करने पर वो वापस वहीं बैठ गया शादा बेहन क्या लगती है तुम्हारी अब एक और बंदा पूझवच शुरू कर चुका था मेरी चचचजाद है वरीद ने फौरण जवाब दिया तुम क्या करते हो उखोरती नजोसों से देख राता मैं शहर में होता हूँ जी वहाँ नौकरी करता हूँ लेजे को थोड़ा अजीब सा बनाया ताके तलफूज और पड़े लिखी अंदास पर वो शक में मुब्तिला न हो जाए लालाओ वही लड़का कुछ देर बाद वहां का मखसूस कहवा लेकर अंदर आया अरे लाले या आप किन तकलुफात में पड़ गए बस खाला से मिलना है वो घर पर है सफुरा खाला की गैर हादरी पर वरीड थोड़ा वेजार भी हुआ और किसी गरबर का हिसास भुआ हाँ हाँ खाला ना रही थी बस आती होगी उसकी बात पर वो थोड़ा मुत्वाइन हुआ आप तब तक पहवा पियो उसने प्याली उसकी जानी बढ़ाई थोड़ी ही देर बाद सफुरा खाला चादर में लिप्टी ट्राइंग रूम में दाकिली अपने मकसूस अंदाज में चहरा चादर में चुपा रखा था बस जुनियों जदा आंके नजर आ रही थी खाला खड़े होते उन्हें मौदिम अंदाज में सलाम किया वालेकुमस सलाम बैटो बैटा नहीर से आवाज में उन्होंने जवाब दिया शादा ठीक है दाए जानी मوجود सौफिक पर बैटते उन्होंने महबबा से पूछा जी खाला वो एक खद देना था शादा ने दिया आप पढ़ ले चेव से वही खद निकाल कर उनकी जानी बढ़ाया अरे बेटा मुझे कहा नजराता है फिरोज बेटे एक खद पढ़कर सुनाना उनके कहने पर उसने वो खद फिरोज को थमाया सलाम खाला अमीद है आप खेरिया से होगी खाला मुझे कुछ तीन चादरे म अपस आ गया है और जर्नाब को ढूंता फिर रहा है अपने बंदों को भी बार बार कभी शहर और कभी कही बेट कर पता करवा रहा है मैंने अपने तायाजात को इसलिए बेचा है कि अगर अभी तक आपने उसकी शादी कही नहीं करवाई तो उसे देख लो अच्छा उसने शुरू की चंड लाइने उंची और बाकी की तमाम लाइने सफुरा खाला के करीब बैठकर आहिस्ता आवाज मेंने सुनाई चलो देखते हैं लड़का तो ठीक ही लग रहा है आचा है जर्नाब आ रहे है वो आती है तो उससे बात करती हूँ तुम कल दो पहर में उस दिये बिना सुनतरा यानि आज हूँ यहां मौजूद होगी दिनी दिल में उससे मखातिबा तो आज रात मुलाकात के लिए तयार रहे मेडम जबड़े मैचे ठीक है बटा कल तुम दो पहर में खाना हमारे साथ ही खाओ और चादरी ले जाना सफुरा खाला ने अपनी बा उसके पिछाए तो उन्हें शक नहों वो वो नहीं जो अभी बनकर उनके सामने मौजूद था मली कयास के हुकम के मताविक अगले दिन सुबाई मारिज ने जनना आपको उनका पैगाम देखकर उसे वहां से रवाना किया नश्रा ने उसे वो सारा दिन कही जाने ना दिया उस शक्स का इतने आराम से मकाबला करके अपनी खाजर दिमागी से मुझे कौल मिलाकर अब आफ डर रही है कुछो खाना बनाने मगन थी मारिज की बात पर मुड़कर उसे गूरी से नवाजा आपका वो हाल है घर के शेर बाहर वालों के सामने गिदर बन जाते है और फिर स इसी तरह तो हमारे कात्ल तक पहुँच सकोगे माज़े से उसका दिल दहला गई बस खुजूल बातों के चलावा कुछ और आता है आपको उसकी बात पर मारिज ने शदीद नागावारी का इजहार किया आँच हलकी करके उकिचंद समेट कर चाय के मग लिए मारिज के पास पर सोफिक के साथ टेक लगाई आपको बताने से क्या होता वो अपना मग थामे मज़े से उसे और तपा गया और मुझसे चुपा के क्या मिला वो भी दूबद हुई आपका क्या पता आप उसके सर चल जाती लड़ने के मेरे दोस्त को क्यूं मारते थे उस पर जुल्म की थी नहीं आप ऐसी वैसी कोई हरकत नहीं करेगी संजीदा होते वे से तंबिया करने लगा अच्छा देखते हैं अब दूसरी बात पर आओ थोड़ा सा आगे भी मारे जिसकी लापरवा तबियत पर अश्ट अश्ट कर उठा महतरमा का अंदाजा ही नहीं था वो अपनी इस बेखबरी और लापरवा तबियत के बास कितनी बार उसके नजदी काकर उसे इमतिहान से दोचार कर देती है जी वो संबल कर बैठा ये जनाफ के बास फखर वही जिसके अब बास कर रिश्टा लेकर जाना चाते है तुमने उस लड़के के बारे में पता करवाया है उस शक्स को हम अपनी जर्नाब किस लिए दें उससे और जोश मों हमेशा की तरह सोचे समझे बिना बोलती चली गई उसके ठरकी कहने पर मारिज ने लाहौल पड़ी मैंने एक दो बंदे लगवाए हैं उस काम पर मुझे भी उसकी कोई अच्छी रिपुटेशन नहीं लगती म अलिक साइंसे बात करता हूँ मारिज की बात पर उसे कुछ तसलिए वही ना अब जर्नाब को उसकी खराब रिपुटेशन का पता है मेरे समझाने पर वो बेवकुफ कहती है तो क्या हुआ तुम्हें कौन सा शादी के टाइम भाई से महबत थी मुझे भी बात में हो जाए कुछ होना बाकी है वो ल्टा उस से बोला सामने रखे टिशू बॉक्स से टिशू लेकर मुझ साफ किया उटकर किचन के चानिक गया ताके इसके इनकिशाफात को कुछ ब्रेक लगे अभी उसकी चाम की हरकतों को मारिज ने बमश्किल इगनोर किया था कि रात में जिस वक मारिज सोने के लिए अपने कमरे में गया कुछ देर बाद उसके कमरे का दर्वाजा नौफ करके अपना तक्या लिए मज़े से वो उसके कमरे मौजूद थी अब तुम मुझे बेशरम कहो बत्तमीज कहो बेबाद या कुछ भी मगर मैं सोंगी तुम्हारे कमरे में मुझे अकेले कमरे में नहीं सोना अपना तक्या उसके करीब रखकर उसके करीब रखका तक्या उसके और अपने दर्मियान में रखकर तो मज़े से उसके बैट पर उसके करीब लेट चुकी थी मारी चख दक उसके कारना में देख रहा था आप क्यू जाती है कि मुझे चोटा तो तुम मुझसे भी ज़्यादा फुजूल बातों की रिकॉर्ड तोड़ते हूँ, वो बुरी तरह दहर गई थी, चेहरे की उड़ी रंगत मारिश को अच्छी तरह उसकी जिन्दगी में हैसियत बहुत अच्छी तरह समझा गई थी, इतना खुबसरत अहसास था कि वो से च हुआ हा था, क्या है अब उसे तुक्टुकी बान के खुद को देखता पाकर उसके माते पर शिकने नमुदार ही, कुछ नहीं, मैंने तो कुछ नहीं कहा, उसकी नागवारी पर हैरान हुआ, तो यू घूर क्यो रहे हो, नहीं डरने वाली में तुम्हारे गुस्टे से, सू फिर से लेट गई, अपनी मरतबा मासुमित के रिकॉर्ड तोड़ते इजहार करे, और मेरी दफ़ा आपको नहीं पता, मैं क्या कह रहा हूँ, सर हिलाते उसकी बेनियाजी पे वो अदाद ये विनाना रहा है, उसके जाने से कोई बंबारी नहीं, जिसका मतलब था, वो सो भी तुकी थी, पिश्मीर राज की टेंशन के बाद इसकी नीम बहुत बुरी तरह खराब हुई थी, लहाज अब सोने में एक सेकंड भी नहीं लगाया, मारिज कुछ देर उसके पुष्ट को देखता रहा, भने सया बालों को खोल के सोने की आदक थी, जो उसके इस लम्हे मारिज को नहायद गिरा गुजर रही थी, शुकर था कि टुपटे को अपने उपर फैला रखा था, दो बार उसके वदूत से नजर चुराई, आखरी तीसरी बार दिन के मश्बूर करने पर आहिस्ता से हाथ बढ़ा कर उसके बालों के नर्माहट को महसुस किया, आज कमरे और बैट पर भी काबिस हो गई, कल को पूरे दिल को कबसे मिले कर लेगी, हौले से उसके सोते वजूत से मुखाटिवा, उसके जागते वो ऐसा कोई इजार उससे करने की हमत नहीं रखता था, मुस्परा कर उसके बालों से हाथ निकाला, उठकर लाई टौफ की, वापस अ अजीज हो गई थी, मगर ये बात अभी वो उसे पताने का होसला नहीं रखता था, मैं सब्के, मैं खुर्बान मिली थी, इतने दिनों बाद आई है, सफुरा खाला महबबस इसे खुस्ते लिपटाए वो ली, शाम में वो सवाट पहुंची थी, उस वक्त सब उसके इर्द बस उनके गिर्द बाजु लपेट कर बोली, अभी तक उसने उन्हें मली कयास, मारीच और नश्रा से मिलने के बारे में नहीं बताया था, इसी कश्मकश में थी कि उन्हें बताया की नहीं, अच्छा चन्द मुहाद दो करा, थोड़ा आराम कर ले, रात को खुब बाते करे उसके चेरे पर हाथ रखकर प्यार से कहा, जी खाला जरूर उठकर वाश्रूम में जा चुकी थी, रात की खाने के बाद, तब अभी सफुरा खाला की कमरे में जमा बाते कर रहे थे कि बेरवजी, इस वक्त कौन हो सकता है, फिरोज खाने घड़ी पर वक्त देखा नौ कहा था, फिरोज खाने भी हैरान हुआ, मैं भी चलता हूँ, अपनी बेटाचिया लिए, वो भी सफुरा खाला के पीछे चल पड़ा, सरनाब और महागुल, सफुरा खाला की बेटी भी ड्राइंग रूम के दर्वाजे पर पहुंची, मगर उसकी ओट में खड़ी थी, खर जरनाब इस आवाज पर चौंगी, यह आवाज, यह लहज़ा तो हजारों में पहचान सकती थी, वही जरनाब जिसे लेकर आप भाग आई है, मेरी वनी, वरीद चहुदरी की वनी, क्या समझा था आपने, मैं कभी उसे ढूंडूंगा नहीं, सफुरा खाला को घुस्ते से फिरोस खान उसका बे अदब लहजा सुनकर घुस्से में आया, तुमने हमसे जूर बोला, तुमने भी तो जूर बोला था, जब मेरा बंदा यहां पता करने आया था, तुम ही ने कहा था ना के सफुरा खाला आप जिन्दा नहीं, और उनकी बेटी और दामाद यहां नहीं उसका क्या, जरनाप को मामला अब खतरनाख हट तक संजीदा होता लगा, उसके महसिन, उसकी वज़े से क्यों किसी नुकसान से गुजरे, अब उसका सामने आना जरूरी था, चहरे को नकाब में चुपाई और अंदर बढ़ी, महागुलू से रोकती रह गई, मैं हूं जरन आते हैं, आपके या मेरे, किसी के अलफाज उसकी नजरों के सामने कुमें, दुनिया गोल है, और इस बात का यकिन आज वरीड चौदरी को बड़ी बुरी तरह हुआ था, तो तुम नार एहसान, तरगोशी के से अंदाज में बमश्किले हैं अलफाज उसके होंटों से बर ना था, तो यह उसके सामने रहकर उसे ही सबक सिखा गए, नार एहसान नहीं, जरनाब मलिक, उसका मजबूत लचा बेखौफ नजरे परते मार, वरीड चौदरी का गरूर तो कपकर पाश पाश कर चुका था, वो समझा क्यों नहीं, वो जाना क्यों नहीं, उसकी जुमानी लाठी से ऐसा वार करता है कि वो फिर उठ नहीं सकता, वो जैसे नफरत करता था, शदीद नफरत, किसमत ने ऐसा बल्टा खाया कि उसी की चाह लिए दरदर भटकने लगा, और किसमत की सितम जरिफी के उसके आगे गिर गिर आया, तुम जानती थी, सब खामोश तमाशाई बने उन दोनों को देख रहे थे, अभी तो वक्त की तनाबे जर्नाब की हातों में थी, अभी तो वो फुटली बना उसके सामने खड़ा था, जिसे वो जैसे चाहे मोड देती, हाँ, मगर अफसोस, आप मुझे यहाँ वहाँ धूनते रहे, आज देखे, फिसमत ने कैसा इ आँखों में देखती, उसे वो वक्त प्याद करवा रही थी, जिसे उस लमें वरीद अपनी जिन्दगी के औराख से फार कर मसल देना चाता था, तुमने मुझे बताया क्यों नहीं, इसकी नजरों में बेवसी थी, महबत को ला रही थी, दुश्मनी तो नजाने कहां जास रही थी, अंदर बाहर, पुरा वजूद, बेवसी की तस्वीर बना खड़ा था, तो क्या करते, मारते, तकलीब देते, पाइदा उठाते मेरा, बोले, आपकी ताकत तर है ही क्या, वरीद ने तो इससे जिसमानी तकलीब पहुँचाई थी, मगर वो, वो तर लबजों के त भी लाचार करना था, जर्नाब होले से हसी, नहीं, जर्नाब और नार, एक ही हस्ती के दो रुख है, आज जैसे दरिंदे ने मुझे मेरी पहचान खटम करने पर मटवूर किया, ताकि मैं कभी ये याद ना कर सकूं के, जर्नाब मलिक भी कोई थी, वो तो आपकी बड़ी सी हवेली में ही मर गई थी, तिसक सिसक कर मर गई थी, वो बच्ची जिसे वर्नी का मतलब भी नहीं पता था, जिसी ये तक नहीं मालुम था, कि और किस गुनाब की पाफ़ाश में यू माल खाती है, कि उसकी तकलीफ पर मरहन रख़ी वाले को भी तकलीफ से दोचार किया जात उसके परी नजरों में वरीज के शल होते वजूद पर एक तरहम भरी नजर डालना भी जरूरी ना समझे। खड़ी हूँ मैं आपके सामने लाएं अपना कोई नया हदियार करे मेरे वजूद को फिर से जखने मारे मुझे यही ताकत है नाप की करे मुझाहर अपनी ताकत का वो चंद कदम चल कर उसके मकाबल खड़ी। या किरिया डिगरिया ये अकल ये समझ वक्त लोगों को धुका देने के लिए है। नफरत से दस्तबरदार हो जाओं। उसकी नजरे एक लम्हे को भी उस पर से नहीं हटी थी। आँखों से लपकते जजबे नफरत पर फौकित ले गए। उसे मालुम हो गया था कि शदीद महब्बत कभी कभी शदीद नफरत पर हावी आ जाती है। अरे इतनी सी धंकी पर ही अपनी नफरत से दस्तबरदार हो गए। ये तो वरीद चौदरी के शाया ने शान नहीं। उसकी बात पर उलम्हा भर के लिए साकित हुई। फिर तंज से भरपोर बार किया। तुम मेरी वनी हो ये मत भूलो। अपकी बार उसके लहज़े में सक तिदर आई। वनी हो बीवी नहीं। शायद याद हो आपको हमारा कभी भी निका नहीं हुआ। लहाज़ आप मुझ पर किसी किसम का हक नहीं जटा सकते। अब उटका कर उसे बहुत कुछ पावर करवाया। वह नहीं तो अभी और इसी वक्त हो तो सकता हूँ। ओभी वर शायद तो वह नहीं जटा सकते। मुझे जर्णाब और नार चाहिए हर कीमत पर एक एक लफ चबा चबा कर बोला मेरी कोई कीमत नहीं समझे आप उगुर्राई तुम्हारी कोई कीमत हो भी नहीं सकती बहुत अनमौल हो तुम आफिर वरीत चहुर्द्री की महबत हो सबके सामने अतिराफ जर्णाब को शर्म से पानी पानी कर गया मालूम हो गया आज आपको कि जर्णाब कौन है तो बहतर है कि अब आप यहां से तश्रीफ ले जाएं उसकी बात को बरी तरह नजर अंदास करके वो कड़े लहजें बोली अभी कहां अभी तो असल कहानी शुर कज़ें अब क्या होगा अब क्या होगा फुरा खाला उसकी धंकी पर दिल ठाम कर रह गई रूप कुछ नहीं होगा खाला तो चाहती ही वरीद का दिल किया, गारी वापस मोड़े और उसे बताया कि वरीद कितना दरिंदा है, मगर नहीं, अब उसे आसिल करना था और उसके लिए उसे नफरत नहीं, इस बाल जरनाब को महबत की मार मारनी थी, उसे खुद से करीड करना था, दूर नहीं, मस्तरिब अ इंतिहान ले रही थी, सुबा के करीब वो घर पहुँचा, एक लम्हे के लिए भी आख न लगी थी, बच्पन से अब तक के तमाम वाकिया एक फ्लिम की तरह चलते रहे, काड़ी पोच में खड़ी होते हो अंदर की जाने पढ़ा, फुद खौलन जिस पर वो अब तक काब पस में जकर आ गया, बहुत बुरा बदला लिया है तुमने, बहुत बुरा, तुम अब किसी सुरत मेरी जिन्दगी से नहीं निकल सकती, चाहे जो भी कर ले, उसके तसवर से मखाति था, वाश रूम में जाकर वाश बैसिन का नल खोल कर पानी की चिंटे, चेहरे पर मारे, अंदर की तपिश कम होने का नाम नहीं ले रही थी, यही महबबत का कमाल था कि उसकी नफ्रत की आपको सबसे बुचाये थी, और असल महबबत यही है जो बदल दे, महबबत उसे बदल रही थी, वरना क्या मुश्किल था उधान पान सी लड़की को तुनक कर रख रख दे माहो साल भूल गए थी, जो उसमें उस लड़की से बदला लेने की चहां में गुजारे थी, महबबत के सामने ना उसे वो साल याद थी, ना ही कोई बदला, बस याद की तो जर्ना, जिसे अब अपनी जिन्दगी में शामिल करना था, सुबह होते ही नश्रा को अपना करने में लगे कि आज पहली बार मारिज ने कोई फेश कर्मी की है, पन्ना तो उसे महसूस हो रा था, वो सारी जिन्दगी, इसी आस में रुजार देगी कि वो कभी तो उसकी जाने मतवचे हो, वो था भी तो बस अपने आप में रहने वाला, अपनी सोचों के ताने बाने में ही मसरूफ थी कि उसी लमे मारिज के मुबाइल की टोन बढ़ी, मगर वो भी शायद दो रातों का ठका हुआ था, मुबाइल की आवास खासी हूची थी, मगर वो फिर भी नहीं उठा, नश्रा ने आज का से अपना बास उसके खौला दी, हाथी शिकंदे से निकाला, मा इठाती भी जखकड की तरह है, उसके जोर जोर सी लाने पर वो बलाखर उट गया, मगर नहीं से जाकते भी हाथी जवाबी रजब की थी, वो वाकिए मजबूत आसा आपका था, नहीं तो हड़ बड़ा ज़ूर जाता, फून बच रहे आपका, कब से, उठाओ, उसके मेरी बोलती नगरों से खखा होती, मूँ खुला कर उसके पास से गुजरी, आपको कोई बेवकूफ ही घूरने की गल्ती कर सकता है, हाँ मैं बेवकूफ हरगिज नहीं, उसका जुमानी लहज़ा अपके उसे वहां से भागने पर मदबूर कर गया, उसके तेजी देखकर उ मस्कुराय बिना ना रही सका, नश्रा के कमरे से जाते, उसने साइट से बल पर रखा, मुबाइल ठाया, जर्नाब की कॉल थी, पोरन कॉल बैक थी, हैलो, तुम ठीक हो, जानता था, रात वरीद उससे, जर्नाब की होसे से मिल चुका था, मिल चुका है, मली कयास की बंदे, मसलसल फिरोस खान के घुर के आसपास दे, ताके किसी भी गलत सुरतिहाल के बैदा होने से पहले हाला तो काबू में रख सके, मारिश को सबसे ज़्यादा डर, इस बात का था, कि कहीं वो जर्नाब को वहां से उठवा कर ना ले जाये, मगर उसके सब हर्षात में हर्षात ही जर्नाब ने सारी उदात बयान की, तुम अब होस्टल नहीं जाओगी, उसने दो टोक अंदाज में कहा, भाई वो मुझे कोई नुकसान नहीं पहुचाएगा, पहुचाना होता तो कर रात ही मेरी असलियत से वाकिफ होने पर पहुचाता, उसे कायल करने लगी, तुम्हें ऐसे लोगों का नहीं पताओ, कोई और चाल चलेगा, और मैं कोई रिस्क नहीं ले सकता, उसे समझाने लगा, महफूस तो मैं आपकी फ्लैट पर भी नहीं, उसकी बात प्रोलमा भर को खामोश हुआ, मैं ताया सायं की वज़े से खामोश था, वरना बहुत पहले वरीट के मैं आज वापस आ रही हूं और फिल्हाल मैं हॉस्टल में ही रहूंगी, वो अपना फैसला बताने लगी, जरनाफ उसकी जिद के आगे जिच हुआ, ओके लेकिन तुम आज से बाडिकार्ट के अंडर रहोगी, वो भी आफिर उसका भाई था, और उसके आगे तुम जिद नहीं करोगी, और वीकेंड्स पर तुम हमारे पास रहोगी, वो अपनी बात पर जोर देकर गोला, अच्छा ठीक है, उसे आफिर मारिच की बात मानते ही बनी, बुड गर, महबब से कहते उसमें फोन बन किया, अब तुम से मुलाकात का वक्त हो गया है, फोन बन करके वो व बन देके उठाए जाने के खबाय मिली, जो उस राद मारिच मलिक के फ्लेट पर गया था, उस वज़े से भी वो कुछ लिपरा बैठा था, सहाब मारिच मलिक आया है आप से मिलने, वो जो लाउंज में टीवी देख, खमा और अपनी सोचों में ज्यादा मगन बैठा था, अपने मुलाजिम के अंदर आकर इतिला देने का चौंका, में मक्सूस लेबास सफेश अलवा कमीज में मल्बूस टांग का टांग रखी गठा था, फिर तो हास उसे मारिच को लाने का इशारा किया, जी सहाब, वो उल्टे पाहर रवाना हुआ, पुछी देर बात मसबूत भारी कदमों की धमस लाउंच के दर्वाजे पर उगरी, करदन मोर का उसमें आने वाले को देखा, जिसका ठेहरा और सुकून मगर आँखों से शोले लपक रहे थे, आओ भई, उसे दर्वाजे के ही करीब खड़े देखकर अंदर आने का शरा किया, अपनी जगे से खड़ हुआ, सतायशी नजरों से वरीब ने सिन्वार कमीज में मलबूस, उंचे लंबे मारिज को देखा, दोर्यों के कर टेक जितने ही थे, तो चलता हुआ उसके मुकाबल खड़ा हुआ, अच्छा किया तुमने आ आ गए, वरना बहुत जल मैं तुम तक आने वाला था, दोनों कुछ तो पर हाद बांदे एक दूसरे को देख रहे थे, वरीब के चहरे पर महजूस को नुस्कुराहती जबके मारिज के चहरे इंतहाई संजीदा, अपने बंदे की खबर तो मिली गई होगी तुमें, इसकी बात पर वरीब भॉले से हंसा, अंदाज जिच करने वाला था अगर मकाबल भी मारिज था, बाउस की माने हंदे मिज़ाज था, बिल्कुल, तुम्हारी कुर्टी की दाद देनी चाहिए, वो हुले हुले, अर रिलाता गोया से सरहा रा था, अर तुम्हारी इम्मत की भी, के मेरी बहन तक पहुंचने की गल्पी की, मारिज की बात पर उ आँकी काड़े उसे चता कर बोला, उसके लिए दुनिया में एक वही और एक तुम्ही नहीं रह गए, दाए आँकी अबर उठा कर वो भी उसे चताए बगए न रहा, मगर मेरे लिए एक वही है, ये बात खुद भी समच जा और अपने बड़ों की भी समझा तो, बहुत ज अपने तक उसकी आँकों में सकती दराई, दस्तबरदार होने के लिए मेरा इस दुनिया में ना होना जरूरी है, और अभी मुझे तुम्हारी बेहन के साथ एक लंबी उमर गजारनी है, अपने बच्चों समये, उसे चैलेंज करते हो, इसके चेहरे की मतफ़एर खालत पर महजूस हुआ, ये बात पहले अपने खांदान में करो, फिर हम तक अपने नादे ख्यालात पहुचाना, मेरी बहन तक अब दोबारा तुम पहुंचे तो याद रखना, आज तुम्हारे बंदे को उठवाया है, कल तुम्हें उठा कर, इस दुनिया से भेजने में मुझे क कोई दुख नहीं होगा, मैंड इट, उम्रे उठा कर सिवान करता हो, वहां से निकलता चला गया, वरीब ने गुसे में एक हाथ का मुखका दुसरे हाथ की हटेली करमाया, वो जानता था, उसकी घरवालों को राजी करना ही, जान जो खम का काम है, वनी के लिए और कहां यार नहीं था, तो वो तुम्ग तक पहुँच भी कया, वो दोनों इस वक्यूनिसिटी के कदरे कमरेश वाले बिराउन में बैठी थी, जन्नाब ने इस दिन का सब वाक्या से सुनाया, हाँ ना, तभी तो ताया साही ने मुझे सवाग बिचवाया था, फूप कलास नहीं म पहारती हो साच जटक कर बोली, जनाब मुझे महबत के दावेदा है, जन्नाब में मज़ग उडाने वाले अन्तास में कहा, महबत करने वालों का यूं मज़ग नहीं उडाती, तो तो पुद उसकी अस्यूह थी, उससे बहतर कौन जानता था, महबत की प्रण क्या होती है, म तुम्हारी मर्जी सुनता, तुम्हें ट्वाइस जगा नश्रा ने उसकी बहुत सी बातों की चानिक तबच्छ दिलाई। तुमने वो दुख नहीं साहना मेरी जान, मैं आज भी उन थपड़ों की पाउं की जोगरों की तकलीफ अपने जिसमें पर महसूस करती हूं। क्या मैं ऐसे शक्ती सची जूटी महबबत महसूस कर सकती हूं। नहीं नश्रा, माफ करना इतना आसान नहीं और फिर ऐसे शक्त को जिसने मेरी दूसरी शनाक्त से महबबत थी, मेरी असर शनाक्त को तो वो मिटा नहीं आया था ना, उसकी बतकिसमती के आगे मैं थी, वो इस मगर तुम ये भी तो देखो कि वो बदल गया है तुम्हारी असर शनाक्त होते ही तुमसे बदला नहीं लिया बेलकि वो अपनी नफरत से दस्तबरदार हो गया ये कितना बड़ा इंसाफ किया अल्ला ने वो जो तुम्हें तकलीफ से दोचार करता रहा तुम्हारी ही सामने तुम्हारी महबत की धीक मांगने लगा वो तो शाह से गदा बन गया क्या ऐसा बडला भी किसी के साथ चिसमत ने लिया होगा उसके हाथ थामे वो उसे समझा रही थी जो उसकी बात मानने को तयार नहीं थी तुम सोचो अगर उसे तुम्हारे दूसरे रूप से महबत ना ही होती तो क्या कर लेती तुम कैसे उसके मुकाबल खड़े होकर उसे नीचा दिखाती वो उसे हक्रीकत बतात लाने लगी तो तुम्हारा क्या ख्याले ऐसे बदले लेने वाली बीमार जहन के शक्स के साथ मैं शादी कर लो उसे महबत करने लगो नहीं नश्रा कि महबत सिर्फ तबी तक है जब तक मैं उसकी दस्तरस में नहीं आदते बदली जा सकती है खसलते नहीं और ऐसे लोगों की खसलते में खसलत में दोसरों को नीचा दिखाना है क्या गारंटी कि मैं उससे शादी कर लूँ और शादी के बाद वो शक्स अपने खुसे पर काबू पा ले क्या गारंटी है कि बच्पन की तरह वो अपनी खौलन मुझे मार पीट कर ना निकाले उसने बच्पन से अपने घर यही देखा है वो कैसे बदल सकता है नश्रा ये तो आँखे बन करके कबूतर बनने वाली बात है उसका एक एक लवज सही था नश्रा उसे ऐसी कोई गारंटी नहीं दे सकती थी वो जानती ही कितना थी वरीद को रात में उसने हवेली फोन किया कैसे हो मिल गई तुम्हें वो मा नहीं हाल चाल पूछते है उससे सवाल किया कौन उनके सवाल पुर एकदम चौंका वो तो किसी को बता कर नहीं गया था कि वो जर्नाब को डूनने जा रहा है ना रहसान उनके बाद पर उसके तने आसाब ढीले पड़े ना रहसान है जर्नाब मली उनकी तस्हीर करने लगा क्या मतलब वो चौंकी फरीद ने सब हकीकत उन्हें कह सुनाई कैसी हो बच्ची उनके लहजे की कपकपाट उससे चूपी न रह सकी वो जानता था उसकी माँ जर्नाब के लिए नरम गोशा रखती थी जब वो वनी होकर आई थी तब भी वो उसके नफरत करने वालों में शामिल नहीं थी बलकि कई बार उसे वरीद के अताब से बचाया था बच्ची नहीं रही वो शेर नहीं बन गई है परीद के चहरे पर एक खुशनुमा मस्कुर ले आई यकीना बहुत खास हो गई वो उन्होंने उसकी खुशकोर मस्कुराट मस्कुराटे लहजे से भांप ली थी आपके बेटे को कल भी वो चाहिए थी और आज भी चाहिए है वो संजिदा होते अपने मतलब की बात पर आया तो वो तो वनी है ना तुम्हारी वो लेता था मगर यहां मौमला चीज़ कर नहीं एक जीते जाकते इंसान का था आप और बाबा मलीकों की हविली मेरे रिष्टा लेकर जाएगे इसने खुआश का इजार नहीं किया था गोया उनके पाव तले से जमीन खिश दी थी मरीद क्या करते फिर रहो बेटा फशली बा पूरी की पूरी मेरे दिल पर काबिज हो चुकी है अब उस दिल से कभी नहीं निकल सकती मगर मैं उसे किसी गलत तरीके से अपनी जिन्दगे में शामिल नहीं कर सकता प्लीज अमा साइं मुझे आपकी मदद चाहिए वो मा को मनाने लगा मैं तुम्हारे बाबा साइं से ऐ मसरूफ था और वो बैट पर उसके खरीब बैटी किताबे फैलाय नोट्स बनाने मसरूफ थी क्या हुआ वो कब से किसी पॉइंट पर अच्टिवी थी कभी एक किताब खुलती कभी दूसरी फिर माते पर हाथ मारती फिर पेपर्स पर जुकती फिसीधी होकर बैट जाती ए अरे मुझे शादी का शौक चड़ा था या अबबा साही को तुम में सरखाब के पर नजर आ गए थे और वो भी ऐसे के मेरी एक न सुनी हो मुझ फुला कर वो ली इतना असान कोश्टन देखकर उसने लैपटाप साइट पर रखका रुख उसके जाने किया तुमने पड़ नहीं था कि MBA कर रखा है इसलिए मैं M19 को आसानी से पढ़ा सकता हूँ चहर उठा का शरी नजरों से देखा तब ही इतनी जल्दी जल्दी हल कर रहे हो वो भी इंप्रेस हुई और खुश भी कि उसका शरी के हयात बड़ा लिखा था ये लिए सवाल हल करके उसके सामने किया अफिस अंजित की से समझाने लगा ओफ यहां पर मैं स्ट्रेप गलत कर रहे थी तब ही समझ नहीं आ रहा था हुमाती पर हाथ मार कर बोली पढ़ने से जादा मुझ पर तवाज़े रखेगी तो यही होगा मज़े से से चोट करके बोला और यह सही भी था वो ऑफिस की फा पॉर्म के बस तुम्हें ही देखती रहूं उसके चरने पर वो खिल के मुस्कुराया वैसे तुम फेस्बुक इंस्ट्रक टुइटर इस्तिमाल करते हो अब मैसे से बाकी सारे सवाल हल कर रहे थी और मारीज अपना लैप्टॉप फिर से खोले बठा काम कर रहा था नहीं इ कई नजर उस पर डाले कभी पोस्ट करिये कभी नहीं उसे तंबिया कि हां दुनिया तो जैसे मुझे ही देखने के लिए बठी है वो हसी में उसकी बात उड़ा गई दुनिया को आप दिखनी भी नहीं जाए उसका गंभी संजीता लहजा नश्रा को पल भर को गुंग कर ग जैसे वो इस बात पर खुशी से जूम उठेगा लैपटॉप से नजरे हटा कर संजीता मगर तेज नजरों से सदेखा चेंज दा टॉपिक बीबी की बात पर नश्रा का मुह हैलत से खुला अरे मैं तुम्हारा इंट्रिव ले रही हूं जो ये कह रहे हो कि माती पर बर्ल कड़े वापस अपनी जगे पर बठी दोनों बेहन भाई सड्यल है नोर्स बंकर कर बरबराई कुछ कहा आपने उसकी तेज समाहतों से बरबराई चुपी न रहे हाँ ये कहा है कि अर्णदा बीबी ना कहना इतनी बार कहूं तुम्हे नश्रा नाम है मेरा मिसस नश्रा मार बेनियाजी से बोली ये मुझसे नहीं लिया जाएगा वो मायूससी बोला क्यों काटे मेरे नाम में तरक कर बोली नहीं मैं खुद को इस खाबिल नहीं समझता कि आपका नाम लूँ सादे से लेजिंग बोला उफ मारिज बस को रोए सेल्फ पड़ती अबरदार आइंदा बेनियाजी जो मारिज को हद बंदिया तोड़ने पर मजबूर करती थी आपको सच में अपने कहे का अंदाजा नहीं होता या आप मेरी शराफ़त आसमाती है लैपटॉप बंद करके से गहरी नजरों से देखा अब अगर शोहर की तारीफ ना करू तो किसी गएर की करूँ हाथ उठा कर बोली बिल्कुल करें मगर आपके अंदास बहुत जान लेवा है इसके बोज़े लहजे पर उसके हाथों के तोते उड़े अच्छा सुबह मुझे जल्दी निकलना है एक एसाइमें फोटर स्रेट करवानी है उप और उसका ध्यान हटाने लगी जो हुकम उसक मतवस्म शरीर लहजा उसे बहुत अच्छे से समझा गया कि उसके बात बदलने को जान गया है ये लड़का मेरे दिमाग खराब करके छोड़ेगा पता नहीं क्यूँ आ गया वापस वही दफ़ा रहता तो बहतर था कुछ देर पहले ही वरीब का फोन आया था और उसकी अगर वो ऐसा चाहता है तो हजी क्या है उनके सुर्ख खांखों से डरने के बाउचू तो बेटे के फैसले की तरफदारी कर रही थी तुम्ही पट्टी नहीं पढ़ाए उसे वो धारे नहीं मैं तो खुद हैरान हुई थी कि उसकी बात सुनकर वो फॉरन सफाई पेश करन उने जबत से अपने आंसों साब बाहर आने से रोके हाँ तो जब नहीं है तो फुदूल में उसकी हमायाद करके उसे सर चलाने की ज़रत नहीं है लगता है इस लड़की का कुछ करना पड़ेगा अंधा कर दिया है मेरे शेरो जैसे बेटे को अरे औरे औरत के लिए पागल है तह दिल से दुआ की ए अगर मेरा बेटा इस लड़की के लिए संजिदा है और उसे मान और इस्ज़त दे सकता है तो उस लड़की का नसीब मेरे बेटे से जोड़ दे ताकि इन फरसुदा रस्मों का कहीं तो खात्मा हो कोई ताउरत हो जो ये दिखाए कि वो कितनी ता हो रहा था तैयारी ज़्यादा खास थी अब तो महबूब सामने था उसे देखने अपने इर्द गिर्द महसूस करने की तो बात ही और थी मस्कुराते हैं बालों में जेर लगाकर बाल सेट थी अपने मखसूस लेबाद डाग गिरे चलवारा फमीस पर लाइड गिरे चाद हुआ उसी लमे मुबाइल बजा बरश रखकर ड्रेसिंग पर रखकर मुबाइल उठाया बाप की कॉल थी यकिनल मेरे ख्यालात जानकर कर रात आपकी नीन उट चुकी होगी वो भी उनका बाप था उनकी रग रग से वाकिफ देखो बेटे मैंने सारी रात बहुत सोचा त तो क्या जरूर है कि तुम उसे वीवी ही बनाओ अरे ऐसी लड़कियों को उठवाना क्या मुश्किल है मैं करी उसे तुम्हारे पास बिजवा दूँगा जितने दिन रखना है रखो फिर मार मोर के फिंग दो पड़े ज़त से गुजरते उसने बाप की नहीं नीच बात त अहम्मल से सुने वो मेरी महबत है और मेरी महबत की तोहीन आपके मुझे सुनने के बाद मुझे अब इस बात की खुआश ही नहीं कि आप मेरा रिश्टा लेकर उनके घर जाए अगर यही सब मुझे करवाना होता तो मेरे लिए कुछ मुछ मुश्किल नहीं था वंगर मिशा औरत की तोहीन ही की है मगर मैं अपनी महबद की तोहीन बरदाश नहीं कर सकता आज तो आपके अलफास मैंने सुन ली मगर आइंदा ना तो सुनूंगा और ना कितने ताहमल का मुझाहरा करूंगा आप जैसे ही मर्दे जिन्होंने मर्दजाद को बदनाम कर रखा है अपसोस है मैं आपकी ऑलाद हूँ और शुकर है यह आप जैसा नहीं बना जबड़े भेंचो वह मुश्किल अपना घुसा कंट्रोल करा था तोहन बन करके बैट पर फैंक करो खुद भी बैट पर गिरने के से अंदाज में बैठा सर हातों पर गिराए वो मश्किल अपना घुसा कंट्रोल करने लगा उससे गिन आ रही थी खुद से अपने बाप से इस वक्त इसे जब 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 वो भी औरत को टिश्यू पेपर की तरह परच चुका था तुम दोनों को कुछ मालूम है उनके बारे में क्या उसने मश्कूफ नजरों से उन दोनों को दिखा नहीं यार नशा उसे इटानने वाले अंदास में बोली पिट तुम दोनों को क्यूँ कोई हैडरत नहीों और भी बाल की כ allegiance उताने लगे लेकिन सर के बारे में कोई नहीं जानता क्यों कहां है वो जो मुक्तलिफ टीचर्स और अडमीन से पूछ चुकी थी और सबने लायलमी का मुझारा किया था इस बात पर वो हिराम थी और अगर छोड भी दी है यूनी तो अच्छी बात है जर्णाव एकदम सर च्टक कर बोली उसी लमें लाबरेलिय का दर्वाजा कोई अचलत में अंदर आया शुकर सर आ गए है जर्वा का दर्वाजे की जानी रुखता उसे अंदर आता देखकर वो खुशी से बोली लाबरेलियन के पास खड़ा कुछ बात कर रहा था तुम भी उन्ही लड़कियों के फैरिस्त में शामिल तो नहीं जिने इस सर पर करश है नश्रा की बात पर खुशत रंग जर्वा के चहरे पर आका ठहरा जर्णाव ने हैरत और अफसोस उसे देखा हर चमंती चीज सोना नहीं होती नजाने कब हमारे मुलक की लड़कियों को ये बात समझ आएगी जर्णाव ने हर्सोस सर लाते कहा जब तक आप जैसी लड़किया इस मुलक के नوجवानों को समझाने के लिए पेश पेश नहीं होगी उसकी आहस्ता आवाज में कही बात उसकी तेज समातों ने बड़ी आसानी से सुन ली उसे जो बुक चाहिए थी वो उन्हीं की टेबल पर मौझूद थी लाबरेलियन के बताने पर उनकी टेबल की जाने बढ़ा जरनाब का सर जुका था इसलिए हो अपनी टेबल की जाने बाता देख नहीं पाई थी जटके सर उठा कर देखा जो सामनी अपनी जान लेवा मुस्कराइट होटों पर लिए पुल शोफ नजरोसों से देख रहा था कैसे सर आप जर्वा जोश से बोली आइस्ता ये लैबरेली है पिकनिक पॉइंट नहीं जो हम यहां डिसकुशन करें और वैसे सर बाहर ही जा रहें तुम उनके साथ जाकर तफसील से उनके खेरियत पता करो कही वीकेंड पर तबियत ज्यादा खराब नहों लगता है किसी मौर्के में शिकिस्त खाकर रहे हैं जर्नाब ने उसकी पुशोक नजरों को नजरांदास करते जर्वा और उसे दोनों को एक ही बार अच्छी खासी सुना दी उसके बात पर वो नश्रा के करीब रखी कुरसी घसीट कर वही बढ़ गया नश्रने तूक निली अगर वो जो मारिच को मालूम हो जाता कि वो उन दोनों के करीब आया है आखों से जर्नाब को चुप रहने का इशारा किया इतने चोटे मार्कों में मैं शिकिस्त नहीं खाता अभी तो मनजिल की जाने के लिए पहला कدم सीड़ी पर रखा है अभी तो चंद कदम और चलना है मुझे अपनी सलाहियतों पर पूरा यकीन है कि जल्दी मनजिल तक पहुंच जाओंगा लेकिन शर्त यह है कि आप जैसे हमदर्द वहां मेरे होसला अवसाई के लिए मौजूद हो तो जैश्न बनाने में भी मसाईगा होले से बाजू टेबल पर रखता वो पूरी तरह जर्नाब के जाने मतवज़ था अरे सर ये ऐसे बखवास करी आप किसकी बातों को सिरियस ले रहे नश्रा ने मामला कंबीर होते देखकर बात आई गई करने की कोशिश की क्योंके जर्वा हैरान और परिशान से ये मुकाल में सुन रही थी अब तो मामला भी और मामला बनाने वाली तोरों को सिरियस ले लिया मैंने अब तो आपके इन हद बंदियों का कोई फायदा नहीं चहरा नश्रा की चानी मोर कर मस्कुरादी नजर से पहले उसे अफ़े जर्वा को देखा वो दोनों जर्वा की मौझूद की फरामोश कर चुके थे हद बंदियों को तोड़ने वालों का मुवी मैं बहुत अच्छे से तोड़ना जानती हूँ जर्वा उसकी गहरी नजर से उलचती उसे तपाना जरूरी समझा जर्वा हैरान परेशान सी उन दोनों को देखती अपनी सीट से उठकर उसकी पीछे चल दी घटिया इंसान जर्वा के साथ बाते करते उसे जाता देखकर वो गुस्ट से पेचोता आप खाती बोली पागल हो गए तो यूँ उसकी बातों पर चिर्का है अपना तवाशा लगवाना है नश्रा दबे दबे अंदाज में गुस्टे से बोलती उसकी किलास देने लगी इसे क्या जरूरती मेरे मूँ लगने की वो वो मिश्किल खुद पर काबू पाती बोली और तुम्हे क्या जरूरती उसके मूँ लगने की अगर उस शक्स तो अपनी जिन्दगे से निकानना है तो बहतर है उसके साथ कोई तालुप मत रखो चाहे वो नफरत का ही क्यों न हो परना ये नफरत वरीद की तरह महँबत में ना बदल जाए विकॉस यू नेवर नो किसमत ने क्या से क्या लिखाओ कंदे उचकाती अपकी बार वो जर्नाब को खामोश होने पर मजबूर कर गई एक्सक्यूज मी नश्रा क्लास खतम होते ही वो बाहर निकली जब अपने पीछे से आती वरीद के आवास पर वो मुड कर उसे देखने लगी जर्नाब अभी कलास में ही थी शायद इसलिए वरीद ने उसे मकातिब कर लिया था क्या हम कुछ देर के लिए बात कर सकते हैं इस दर्खास गुसार अंदास पर वो एक नज़र फलास में चीज़े समेटी जर्नाब को देखका सर इलाथी उसके साथ हो ली माजूरत मुझे आपको ऐसे अलग बुलाना नहीं चाहिए था मगर मुझे उसके अलावा कोई हल नज़र नहीं आ रहा खदरे पुरसकून कॉरीडर में उसे ले जाकर वो उसके सामने खड़ा हुआ मारिच को मालू हो गया तो मेरा कीमा कर देगा वो भी डरी डरी आवाज में बोली मारिच आपका हस्बन है ना उसने तज़्दीक जाही जी मैंने मालू करवाया है मगर जर्नाब का तो कोई भाई नहीं है फिर ये मारिच कली उसके बंदे के कहने पर उसे मालू होता कि जर्नाब के लावा सरफरास मलिकी दो बेटिया और भी है मगर बेटा कोई नहीं है उलजा और उसी उलज़न को रफ़ा करने के लिए वो नश्रा से मकातिबा कुछ वो उसका अंदास आज सुबा देखकर सोच बैठा था कि जर्नाब तक पहुँचने के लिए क्यों न उसे हमवार किया जाए बलकि ये मारिच तो आपके बाबस्ताइं का खास बंदा है फिर आपकी शाद्य और उसका जर्नाब को बेहन कहना नश्रा ने एक नजर बस उसकी जानी देखा ये हमारा प्रसनल मामला है बस इतना ही बता सकती हूँ कि मारिच जर्नाब को बेहन समझता और मानता है नश्रा ने महतात अंदास में से बता कि जर्नाब और मारिच की तरह आप भी समझती है कि मैं जरनाव के काबिन नहीं उसका टूटा सा लहजा नश्रा को उसकी तकलीव समझा गया मेरे समझने से क्या होता है जिसको समझना चाहिए क्या आपने उसे ये सब समझने के लिए गुझाईश छोड़ी है नश्रा की बात पर एक तकलीव दा मस्कुराट उसके चहरे पर लिखरी मैंने अपने घर में मर्दों को औरतों के साथ बुरा सुलुक करते ही देखा है जब जरनाव वनी होकर आई वो तो नहीं मगर मैं यहीं जानता था कि वनी बदला होती है और उसे मानना और इज़ा पहुचाना सवाब का काम वो उसे वो वक्ता और वो जजबात बताने रखा और अब आप कैसे जान गए कि वनी भी इनसान होती है वो तंस करते हो बोली कई बार अल्लह गुरूर तोर के आपको बहुत कुछ समझा देता है मेरा भी गुरूर तोटा है वो शेकिस्ता खुर्दा लहजेंग बोला पहली बार किसी से महब्बत की और वो भी कौन जिस से बढ़ला लेना था वो खुद अपनी खिसमत पर हसा नच्टा ने कुछ लम्यों से देखा आप किस हद तक उसके साथ संजीदा है उसके सवाल पर उसने हैरा से उसकी जाने देखा मेरा शेकिस्ता खुर्दा चहरा और उसके लिए शिद्दत देखकर आपको अभी भी अंदाजा नहीं हुआ कि मैं उसके लिए किस हद तक संजीदा हूँ फुल्टा उसी से सवाल करने लगा मैं उसके लिए अपने बाप तक के दूबदू हो चुका हूँ कि अब भी कोई वुनजाश बच्टी है मेरी शिद्दतों पर यकीन ना करने की उसने एक और सवाल उठाया क्या गैरंटी है कि उसकी हसूल के बाद आप उसे फिर कभी उस उलुक नहीं करेंगे इसलमी उस अन्नाम की सोच की तरजमानी कर रही थी क्या ये गैरंटी काफी नहीं कि मैं इन दीनों को किसी भीयानक खौब की तरह हमेशा के लिए भूल जाना चाहता हूँ जब मैंने बेख़वरी में उस पर जल्म किया किसी बोसीदा किताब के सफार की तरह उन दीनों के अपनी जिनगी की किताब से फार देना चाहता हूँ क्या ये गैरंटी काफी नहीं क्या तुबा जब मिने बाप ने उसे उठवाने का जिसमें उसे मुझसे दूर किया उसका एक ट्लब्स दर्द में डूबा हुआ था नश्रा का दिल पसीज गया मैं आपके लिए सिर्व दूआ कर सकती हूँ कि आप अगर इतने ही सच्चे है तो उसका दिल आपके लिए पिगल जाए वो बेबसी से बोली उसके हाथ में तो कुछ नहीं था नमारी जिसकी बात सुनता था न जर्नाब बस आपकी दूआ भी बहुत है शायद किसी की दूआ मुझे लग जाए हौले से ऐसे मुस्कुराय जैसे अपनी बेबसी पर अपना ही मजाग उड़ाया हूँ फैर बहुत शुक्रिया वक्त देने का हो सकते तो जर्नाब को समझाएए का वो इसी दर्खास दिकले उसे यहां तक लाया था मैं कोशिश करूंगी उसे दिलासा देने वाले अंदाज मुरी महबत यू भी होनी थी तुमसे तर्स खाती कासा फैलाती तुम्हारी नजरों की मुंतजर तुम्हारी भीक की आस लिए महबत यू भी होनी थी खुद की नफी करती अना का बुच जुकाती खुद को मिट्टी करती महबत तुम ही से होनी थी और महबत यू ही होनी थी वो जो पढ़ने में मगनती मुबाइल की टोन पर उसकी जानी मुतवज़ होई सरवरित का नंबर देखका गुसे से मैसेज पढ़ का डिलिट करना चाहा जब दुसरी जानी से उसके पढ़ने की तद्दीक करके वैर्ट सेप पर उसके नाम की नीचे टाइपिंग लिखाया क्या माफी मागने से तुम्हाई तस्किन होगी क्या तब तब तुम्हारे मिलने की उमीद होगी लवस लवस में शिद्दत तडप रही थी आप मेरा पीछा क्यों नहीं छोड़ देते हजारों लड़कियां हैं किसी से भी शादी कर लें वो जान चुणाने वाले अनदास में बोले हजारों हो लाकों हो या करोडों जर्नाम मली कुन में से एक भी नहीं है उसकी बात पर वो चन्नामें गुंग रह गई लड़कियों को बेवकूफ बनाने के हुर्बे मुझ पर मतास मैं बदला लेनो था ले लिया आपने कि जूट बोलने का कि आपको मुझसे मुझसे महबत है मंगर अफसोस मैं इस जाल में नहीं फस्तक्ती बस अब यही बात तरपा रही आपको वो खूब कारी वार कर गई बेवकूफ होती तो वरीद चौदरी तुम्हारे पीछे कभी खवार नहोता सिर्फ एक मौका दे दो एक ठंडी आप भरका उसने टाइक किया मुझसे अपसोस है कि आपका हर नया डायलोग मेरे लिए कोई हैसियत नहीं रखता उसा जटक कर आखरी उसका नमबर ब्लॉग कर गई वरीद ने जवाबी मेसेज करना जहां मगर जैसे ही मालूम वह वो ब्लॉग कर चुकी है मुबाइल घुसे साइड मेस पर पढ़का आज कुछ बनाया नहीं आपने शाम में वह यही किचन में पानी पीने आया जब चुलो पर एक भी हांडी ना देखकर पहले फ्रीज कोला उसमें भी कोई ऐसी काबिले जिकर चीज नहीं थी कि जिसे वो रात में खाते नशर लाउंज बटी कोई असामन बना रही थी इसकी बात पर एक नजर उसे देखा कल प्रिजन्टेशन है मेरी और परसू से एक्जेम्स शुरू हो रहा है अच्छे नंबस ना लिये तो तुम ही ताने दोगे पिर शादी का शौक था आपको ये तो होना ही था मूँ बिगार कर नौन स्टॉप बोले उसकी बात पर मारीज अपना कहका न रोक पाया नश्रा ने पहली बार उसे कहका लगाते सुना और देखा था और काश पिछल में उसे ना देखती उसे लगा उसे इश्क हो जाएका और इस खड़ील रूसे बेख्तियार माशालला कहती नजरे फिरी मारीज उसकी कहफे से बेखबर अब भी अपनी हसी रोकने की कोशिश कर रहा था आपकी आदाशत और सही वक्त पर ताना देने की आदत से मैं बहुत इंप्रेस हूँ मस्कुराते लज़े में किचन काउंटर से टेक लगा उसे नजरों के सार में ले लिया गरीन, मरून और जर्द रंगों के इमतिजाच का लेनन का सूट पहने पालों को केचर से आज़ाद के कुछ उलजाए एक कंदे पडाले फलोर किशन पर बठी नोर्स सामने फैलाए लैपटॉप गोद में धरे तेज़ी से टापिंग करने मसरूफ थी मारिज ने उसे बहुत कम चहरे पर कोई मेकअप इस्तेमाल करते देखा था इस वक्त भी धुले चहरे के साथ भी मारिज की दिल में उतर रही थी कानों में सोने की गोल से टॉप समावक्त पहने रखती थी गने में बारिक सी चैन होती थी बस इसकी कुल सज्धच होती थी मारिज को खुले बालों में भी उख किसी हसीना से कम नहीं लगती थी अब ये महब्बत के अजास था ये कुछ और हाँ तो इंसान को हज़े जाब होना चाहिए हुलिया लैप्टाउप पर चैने के साथ-साथ जुबान भी फरराटे से चल रही थी चले आज आज आप रेस्ट करें बलके पेपर्स होने तक रेस्ट करें तब तक किचन की जिम्मेदारी मेरे से उसे ने पर हाथ तकर फीच खुर कर कुछ पकाने के लिए सोच रहा था तब इतना ने हुआ कि बंदा कोई टिनर ही करवा दे पता नहीं कौन सी कमपनी चैनाते हूँ या पैसे डुबो रहे हूँ वो फिर से तरकश में तीर तेस कर चुकी थी उठे फिर चादर ओड़े आज आपको केंडर लाइट डिनर करवाते है इसकी बात पर हैरस से और खुशी से नश्रा ने उसे देखा हाई सची इतने अच्छी हो तुम्हारी खुशी से ताली बजाते जट पट लैप्टाउप बन किया ये सब में वापस आकर समेट लूँगी उसकी नजरे अपनी किताबों पर देखको नजाज़त भरे अंदाजम बोले उफ इतनी एक्जस्ट वो टुकी थी दिल कर रहा था बाहर जाने को क्या पता था तुम यूँ दिल खुश कर दोगे मेरी बात मान कर उसे बच्चों की तरह खुश देखकर फिचन से बाहर आकर उसकी तक किताबे समेटने लगा रहने दोना मैं आकर कर लूँगी उसे अपनी चीज़े समेट कर देखकर कमरे में जाते जाते पिलट कर बोली कोई बात नहीं कितना सा काम करने से कौन समेगी जाओंगा आप चादर लेकर आएं अपनी केयर के लिए वो पुर असर अलफास तेमाल नहीं कर पाता था मगर क्या किसी के अंदास काफी नहीं होते नश्रा को तो उसके बिन कहें खयार रखने की ननोखी रवीयों से भी शदीद महब्बत थी एक महब्बत भाई नजर उस पर डाल कर वो कमरे की जानी बढ़ी कुछ दिर बात दोनों गाड़ी में बठे नश्रा के पसंदिदर आइस्टोरेंट की जा रहे थे तुम्हारी गाड़ी में गाने लग सकते हैं इदर उधर हाथ मारते सिस्टम को चेक करने लगी आपके मेरी जिन्दगी में आने के बाद वो सब कुछ हो सकता है जो पहले कभी नहीं हुआ उसकी बात पर नश्रा ने हाथ रोकर तिछी नजरों से देखा जो दिल मौ लेने वाली मुस्कुराट होटों पर सजाए एक नजर उसे देखकर फिर सामने देखने लगा कि तुम मुझे पर तंस कर रहे हो ये शुकर करने का कोई नया तरीका है वो भी नश्रा थी आपके दूसरी बात दुरूस्त है मौ कार तो उसकी बात पर मुस्कुराटी नजर डाली मगर तुम्हें तारीफ करने का धंग नहीं आया वो उसकी गहरी नजरों को बहुत आसानी से खुद पर महसूस करती थी अब आपकी संगत में वो भी सीखी जायम का गुदी सहला कर बोला उसके जवाब पर नशरा के दिलकी धरकनों ने लेबद ली नशरान जो ही रिकॉर्ड आउन किया गारी में गुलने वाले अलपास दोनों का अपने सहर में जकर गए आखरी लाइन पर मारिज ने नजर भर कर उसे देखा जो नकाब किये खिलकी से बाहर देखती शायद अपनी धरकने शुमार कर रही थी हातों की उंगलिया इस्तराव या खबराट में मरोड रही थी मारिज ने आईस्ता से बाया हाथ मढ़ाकर उसके हाथ अपनी मजबूत की रफ्त में लिये शायद शादी की पहनी राट जब सरदर दिल ये चाय की फरमाईश करती आप मेरे कमरे के दरवाजे पर खड़ी थी या शायद तब जब आपने रोते मुझे पत्खर कहा था शुरू से यही समझता था कि आप बेबाग है रिवायत को तोड़ने वाली मगर आपके साथ मुझे इतने साल देती रही वो पहले बार वो यूँ उस पर अपना आप आशकार कर रहा था और नश्रा को और असीर कर रहा था मैंने सोच रखा था कभी जिन्दगी में किसी को अपने इतने करीब आने ही नहीं दूँगा कि वो मुझे से धोका करे या मेरा इतिबार मिट्टी में मिलाए तो मैं अपनी मां की तरह तकलीब से दोचार हूँ महबत प्यार ये सब मेरी जिन्दगी में कही नहीं था एक गहरी सांस लेकर उसने फिर से एक नज़र नश्रा पर डाली जो आँखे कोले उसके इनकिशाफ सुन रही थी लेकिन आपने मेरे सब इरादों पर पानी फिर दिया मस्मुई तासु के सर इलाते वो मलामती निगाँ उस पर डाल कर फिर से विंड़ स्क्रींग के पार देखने लगा यही तो मेरी खुबी है वो मज़े से गर्दन अकड़ा कर बोड़ी खुबी नहीं यह आपकी धौस है उसकी तस्थी करने लगा नश्रा मू बना गई मेरी कभी कमजोरी मत बनिये का आपने मुझे ताफ़त और जो मान बख्षाए मैं उमीद करता हूँ यह कभी न तुटे मैं अपनी मां जैसी अजियत परदाश नहीं करना चाता उसके लहजे में जो तुख है धाड़े मार रहा था नश्रा का दिल भी उस तकलीफ को महसूस करने लगा था हम मान और एतिबार भरा रिष्टा बनाएंगे उसके हाथों में दबए अपने हाथ को जोड़ से भेंचते वो उसे अपना एतिबार सौन गई हैंस उसके लिए फक्त इतना ही बहुत था कि वो अपने कोल से बाहर तो आ गया उसकी हैसियत तो खुबूल की उस रात ना सिप मारीज ने उसे डिनर करवाया बड़के शौपिंग भी करवाई अब आपको यकीन आ गया होगा कि आपका शौर एक कामियाब बिजनसमें है घर की जानिम काड़ी करो खमोड़ते उसे चेड़ने लगा हां अगर तुम हफ़ते में एक बार इस पिसम की शाह खर्ची कर लिया करो तो मुझे हमेशा के लिए इस बात पर यकीन आ जाएका नश्राबी शान बेनियाजी से बोलती हस पड़ी बंदा आपके हुकम का गुलाम सीने पर हात रखे अपने मख्सूस अंदाज में बोलता वो भी उसकी हसी का साथ देन लगा वो कब से उसे देख रहा थो जो हातों में परेशान तासू लिये फेपर को गूर रही थी जब से उसने वरीद का नंबर बलॉक किया था उसने फिर दोबारा उसे तंग ना किया नाही युनी में बराहरास्त मुखाटिब किया गर पर उसकी कोशिश तेज तर हो चुकी थी मगर वजहा चौदरी और अब तो उसकी दादी दोनों किसी सुरत इस प्रिश्टे के लिए तयार नहीं थी वो बुरी तरह से बेबस हो चुका था जरनाब से बराहरास्त अपने हर रवे की माफी मांगना चाहता था मगर वो भी कोई दूसर सिरा हाथ ही नहीं आने दे रही थी क्यों उसे पकड़े उस तक आता आहिस तरह वी से चलता उसकी चैर के करीब आया उसके पेपर पर नज़र डालते उस सवाल को देखा चाहूं कब से अटकी वी थी दो आप्शन्स को पैंसिल से मंतखिब कर चुकी थी मगर दोनों में से दुरुस्त कौन सी थी इसी कश्मकश में वो पिछले 20 मिनट से बैठी थी आदी किलास पेपर देखा चाह भी चुकी थी उसका भी पेपर मुकमल था मगर या आखरी सवाल अटक गया था वरीद ने दुरुस्त आप्शन पर उंगली रखी कोया उसकी खामोश मदद की जरनाब अपने पेपर में इतनी मगन थी कि उसका अपने खरीब आना पर रुकना नोट ना कर सकी कुछ देर बाद जब पेपर पर एक मरदाना उंली आका ठहरी तो बुरी तरह चौंकी तर उठाकर अपने खरीब खड़े वरीद को देखा जिसकी नजरे हमेशा कि तरह उसे उलचाए वे थी जरनाम ने दांप पीसे इसके अपनी चानिट देखते ही वरीद सीधा हुआ हाथ अटाकर मुड़ गया जरनाम ने दोनों दायरे मिटाकर गलत वाले आप्शन को पेंट से टिक किया अपनी सीट से खड़ी होकर वरीद के जानिब आई जो रॉस्टरांग के खरीब खड़ा उसे ही अपने खरीब आते देख रहा था इस्टूरंट्स को नकल करवाते शर्म आनी चाहिए आपको उसे पेपर पकड़ाते पहेंचे लेजिन बोड़ी इस्टूडंट्स नहीं सिर्फ एक इस्टूडंट जो सिर्फ इस्टूडंट नहीं इस से बढ़ करें मेरे लिए उसकी नजरों की बड़ती जसारतों ने जन्नाब को निगाएं जुकाने पर मजबूर किया मुझे आपका ये एस्टान नहीं जाहिए से वाज़े करवाया कि उसकी मदद की जरूरत नहीं थी मैं एस्टान नहीं महबबत करता हूँ और महबबत बहुत कुछ करने पर मजबूर कर देती है ऐसे बहुत से काम जो इनसान को नहीं करने जाहिए एक जानिब से चिंगारियां भरक रही थी तो दुस्सरी जानिब से उतने ही ठंड़े ठार गोलो की बरसाट चारी थी मुझे तुम से ज़रूरी बात करनी है उसके मुझे जाने से पहले इसके आवास पर रुकी मगर मुझे किसी भी खेर से कोई बात नहीं करनी टिक्ट करके उसे मजीद बता गई कि इसके नजदी कि उसकी क्या एहमियत है बेवकूफ अपना केरियर खराब करने पर तुली है वरीद को उसकी हरकत पर शदीद गुस्ता आया कुछ दिर बाद उसके आफिस में जरनाब की हाजरी थी जिससे कुमारे बांधे के आफिस आय थी मुझे नीचा दिखा के तुम क्या साबिट करना चाती हो उसके सामने पेपर टेबल पर पठखा उसकी टेबल के दूसरी जानिब पुर्सी के करीब खड़ी थी इसकी धार पर लमबर को घबराती पेपर पर नज़र डाली वही सवाल रेड पेंस से हाईलाइट किया गया था मुझे आपको नीचा दिखाने का शौक नहीं सिर्फ ये बताना चाहती थी कि किसी एक इस्टिरंट को ये फेवर देकर आप पेवर्टिजम कर रहा है और मैं इसमें आपका साथ बिलकुल नहीं दे सकती जी कड़ा करके बोली वरना उसकी खशूनत भरी नज़रे देकर दिल खबरा दरूर रहा था तो फिर किस चीज़ में आप मेरा साथ दे सकती है उसके चेहरे के तने जाविय यकलक बदले आँखों में मकसूस चमक नुमाया थी जो जन्नाब को जेर करने की पूरी कोशिश करती थी बस इतनी ही बात करनी थी आपने उसने मुकमल तोर पस की जज़बे लुटाती आँखों के तासूर को नजरनास किया नहीं बहुत सी बाते करनी है मगर तुम मुझे मौका दो वो फिर से अपने मकसद पर आया और मैं आपको कह चुकी हूँ कि सवाले से मैं आपकी कोई बात नहीं सुनूगी वो कदियत भरे लहजें बोली तुम अभी बात जौब कर रही हो फखर के पास उसके बात के जवाब नो फिर से परसनल हुआ जन्नाब के माथे पर बल पड़े इस से आपका कोई तालुग नहीं उसे साव जवाब दे कर उमुडी मेरा तुमारे हर मौमले से तालुग है अभी से नहीं बहुत सालों से फखर की नौकरी तो उसकी असलियत मालुम होती वो छोड़ चुकी थी कुछ मलिक आयाज और मारिच ने जोड़ दिया था कि अब उसे ये नौकरी करने की जरूरत नहीं है मलिक आयाज ने उसका फ़र्चा पानी सब उठा लिया था शायद बहुत जल वो उसे होई ले ले जाकर उसकी असल हकीकत भी सब को बताने का इरादा रखते थी मगर मसला उसकी वनी वाले मौमले का था अगर पंजाद को खबर हो जाती कि वनी हुई लड़की वहां से भागने के बाग जिन्दा सलामत है तो कभी मुसे मलिक आयास के पास सुकून से रहने ना देते इसलिए अभी वो मसलेहतन खामोश थे मंगर जनाब की अब पूरी तरह से खबर रखते थे मैं ऐसे किसी तालुक को नहीं मानती जो जबरदस्ती के जोड़े जाए वो फिर से इसकी नफी करती अपकी बार मुड़े बगर वहां से निकलती चली गई एक बात पूछो वो दोनों इस वक बालकुनी में बेटे मौसम की कुनकी इंजॉय कर रहे थे साथ साथ काफी भी पी रहे थे नशरा कब से पढ़ाई में मगन थी खाना भी पेपर की तैयारी करते वे खाया था आखे मारिजने से थोड़ी देर फ्रेश करने के लिए काफी बनाई और उसके ना ना करने के बावजूद उसका हाथ थामकर से लाउंज से उसकी मखसूस जगे फ्लोर कुशन से उठाया इतना पढ़कर क्या करेगी सारा सिमस्टर बढ़ा होता तो एक रात में तैयारी की टेंशन ना होती हमेशा की तरह अपनी बातों से उसका दिल जलाया तो कुछ जादा मुझे अंडरस्टिमेट कर रहे हो असाइमेंट्स और प्रिजन्टेशन में टॉप स्टुरेंट में नाम है मेरा वहां के सुकेड़े उसकी शरार्ती अंदास देख कर रही बोली तोनों इस वक्त केंड की कुर्सियों पर साथ साथ बैठे चांड की रोशनी को देखने के साथ साथ काफी पीते एक दुसरे को जलाने में मसूफ थे और मैं इनने कम में स्टुरेंट में से नहीं जो एक रात में तैयारी करे वो हमेशा एक तरह उसकी गयर संजिता बातों पर संजिता हो गई आपको इसलिए यहां लेकर आया हूँ कि दिमाग को थोड़ा फ्रेश करे मसलसल पढ़ पढ़ कर भी कभी कबार पेपर अच्छे नहीं होते क्योंकि हम इतना लोड ले ले लेते हैं कि एक्जेस हो जाते है कि पेपर में सब गुटमुट हो जाता है ख्याल रखने का वही अनुका अंदास तुमारे मुमें खाक उसकी महबत पर मतासिर होते थे भी वो उसकी बात से पेपर अच्छा ना होने वाली बात उचक कर सदमे में जा चुकी थी नहीं अभी तो मेरे मुमें ये काफी जा रही है खाक फिलाल नहीं आ सकती वो भी उसकी बात का बुरा मनाय वगर मज़े से सलमेलाना इंज्जाय कर रहा था नश्रा ने मूँ बिकारा फिर कुछ सोचकर उससे सवाल किया जी जरूर पूछे मगर ये मत पूछेगा कि मेरा पेपर कल कैसा होगा क्योंकि मैं आलिम बाबा हर्गिस नहीं नश्रा उसकी बात पर सर पर हाथ मार कर रह गई परेसंटेशन के तैयारी के दरान उसे सणा थे उसने मारिज से गलती से पूछ लिया था कि उसके मताबिक उसकी परेसंटेशन को कितना रेट करना चाहिए और फिर जो जो फर्मुदाद मारिज ने बताया उसके बाद नश्रा ने कानों को हाथ लका लिया कि आएंदा इसे ऐसी कोई बात नहीं पूछेगी जी मैं जानती हूँ और तुमने मेरा दिल जलाने के लिए कोई फुजूल तरीन बात करनी है और मैं हर्गिस नहीं चाहती कि तुम्हारी कोई फुजूल बात सुनकर बशुगू नहीं करवाओं उसा जटक कर बोली अच्छा अच्छा पूछे से बुरा मनाते देख करो हसी रोपते बोला अगर कोई शक्स अपने एकिये पर शर्मिंदा होकर माफी मांगे तो क्या हमें सब भूल नहीं जाना चाहिए अगर आप मुझसे माफी मांगना चाहती है तो इसकी ज़रत नहीं है मैं बहुत सखी हूँ मैंने आपकी हर बुरी बात फरामुश कर दी है कुछ देर संजीद्गी से सोचने के बाद जो बोला नश्रा को भढ़का गया तुम कुछ संजीद्गी से जवाब दे सकते हो उसके मजबूत कंदे पर अपना नाजुक हाथ पढ़के अंदास से मातियो पेचोता आप खाने लगी आप अपने हत्यार काबो में करें मैं संजीदा हो चाता हूँ उसके लंबे नाखुन उसे शर्ट के अंदा से भी चुबे थी मज़े से उसका हाथ पकड़कर नाखुन आगे करते उस पर चोट करने लगा तुम ही नोशने के लिए रखिया वो उसके हाथ में दबे हाथ क्यूंग्लियों को मोड कर वो ली रात में आपकी हत्यार काटूंगा उसे धंकी देने लगा हाथ अभी भी उसके हाथ में था जिसे दोनों हाथों में दबाए महबत भरा लंब्स बखश रहा था नश्रा की धड़कर ने मुंतशर हो रही थी खबरदार जो मेरे नील्स काटे तो मैं गंजा कर दूंगी नहीं तो उसके लंब्स का असने जायर करने की कोशिश कर रही थी मारिज प्लीज पताओ ना उसके हाथों से हाथ किचा आप क्यों इन खुबसरत लमहात में एक बिल्कुल भी मकसद टॉपिक चिरना चाती है उसके हाथ चोड़कर उसकी कुरसी के पुष्ट पर बाजो ठिकाते मख्मूर नजों से उसके चेहरे का तवाफ किया उसके बात परो शच्टर सी चन पल आंके कुलें से देखती रही वो किस कदर उसे जानने लग गया था लगता था उसकी नस नस में बसने लगाओ जैसे माफ कर दो तुम और जनाब उसे समझ गया था वरीद का जिकर करेए आप आइंदा उसकी कोई बात नहीं सुनेगी वो ये तक कैसे जान गया था तुम्हें कैसे बता उसने उसी हैरानी से पुछा आप और जनाब यूनी में होते वे भी मेरी नजरों में रहती है अब उसे क्या बताता कि इसके बंदे वहां हमा वक्त मौजूद रहते थे वो ये तक जानता था कि कब और कितनी बार वरीद ने जनाब को अपने आफिस में बलवाया है मैं तो समझ जी थी कि तुम्हें पता चला तो मेरा कीमा बना दोगे वो अपना डर उस पे वाज़े करने लगी चले आए पिर आपका कीमा बनाओ उसके कंदे पर हाथ रखकर आँकों मस्नुई गुस्ता लाते उसे घूर के बोला जी नहीं नश्रा ने डर कर अपने कंदे से इसके हाथ अटा और कुरसी भी घसीट कर उससे फास्रे पर की उसके डर पर मारिज का कहका को मजबूती सी थामा मारिज पंजो के बल उसके सामने बैठा नजरे मसलसल उस पर टिकी थी उनसे लपकते जजबे नश्रा को खेरा किये दे रहे थे उसने नजरे जुका ली उच्पा इतना ही अतिबार है हाथ उसके बाजों पर रखकर पूछा वो तो उसके जरा से देखने पर फिगल जाती थी कजा के कुर्बत सांसे नहमवार हुई तुम पर एतिबार है मगर तुम जर्नाब वाले मौमले में जितने चची हो उस हिसाफ से कुछ भी कर सकते हो वो भी साफ गोई से बोली इतना भी टची नहीं कि आप पर हाथ उठाऊं मैं ऐसा मरत नहीं इतना तो जानी गई होगी आप उसके कलों से उटती महक नश्रा के हवासों पर सवार हो रही थी हाइंदा इस मौमले में कोई बात हमारे तर्मियान नहीं होगी जिसे माफ करना चाहिए और जिसका वो असल कुसूरवार है अगर वो माफ नहीं करेगी तो मैं कभी भी इसे माफ नहीं करूंगा ये कोई फिल्म या कहानी नहीं के विलन को फीरो बना दी जाए उसने जितना बुरा जन्नाव के साथ किया जन्नाव जो कुछ उसके साथ करे वो कुछ भी नहीं है इस तकलीफ के आगे जो उसने सही है आप मेरे मारने पर खौवज़दा हो गई सोचे उसने उसकी मार सही है बाकी दिलों के हाल अल्ला जानता है अगर इस सबसे उसे अकल आ चुकी है तो अच्छी बात है लकिन आखरी फैसला जन्नाव का है और मैं हमेशा उसके साथ हूँ वरीज जैसे मर्दों का अंजाम उससे भी भैयानक होना चाहिए जो औरत को कमजोर समझ कर अपनी ताकत ऐसी घटिया मर्दानगी की सुरत दिखाते है दी में अन्दाजम बोलता हूँ उसके दिल में उतर रहा था नश्रा ने सर उठा कर उसे देखा मर्दानगी औरत को तहफुस देने में है उसकी सांस चीन कर उसे बे सरो समा करने में नहीं मर्दानगी औरत से महबच करने में उसे मौम की गुरिया के तरह ट्रीट करने में है जानवर या बेजान चैस समझ कर उसे इज़ा पहुचाने में नहीं है दुनिया के सर्दो करम से बचाने के लिए है ना के खुद से खौफ़दा करने में अपनी नाकामियों का बदला औरस से लो अपनी मौमलात उल्चे तो घर के औरत को धुनक कर रख दो अल्ला ने औरत को इसलिए मर्द की कफालत में नहीं दिया ना जाने हमारे यहां कफालत का मतलब ये क्यों समझते है के औरत के साथ जो मर्जी करो उसकी अल्ला ने इजाज़त दे रखिये अगर उसका भाई मरा था मेरे बाप की वज़े से तो उसमें जर्ना कोई क्या कसूर था मर्दानगी तो ये होती कि वो मेरे बाप को सुली पर लटकाते कि कहां का इंसाफ था कि उनकी बेटी को ले जाकर तकलीव देकर ये समझते है कि मेरा बाप तकलीव मेरेगा क्या वो जिन्दा है इस तकलीव को महसूस करने के लिए नहीं तो क्या फाइदा हुआ उन्होंने अपने आमाल खराब करवाए और लमा भर को रुका नश्रा ने उसके कंदे पर हाथ रखका यकिनन वो बहतरीन मर्दों में से एक था अब वो जर्नाब से माफी का खवाए तो क्या फाइदा है उसने तो बेकसूर तकलीव सही उसके लहजे में शदीद तकलीव थी तुम बहुत अच्छे हो मारिच वो बेक्तियार बोली चहरे पर उसके लिए महबबत ही नहीं मैं इतना अच्छा नहीं बस इनसान को इनसान समझता हूँ चाहे वो औरत हो या मर्द इसलिए कभी मेरे बारे में ऐसा मत सोचे का मुझे पल भर के लिए अपने मर्द होने पर अपसोस हुआ था जिसके मेरी बीवी डरती है मैं कभी भी आप पर हाथ नहीं उठा सकता ना उठाओंगा इसके हाथ को अपने हाथ में थाम कर फिर से तसलिए दी चंद पल उसके आँखों में देखता रहा फिर बढ़का उसके माते पर महबत भरा मान बख्षा नश्रा उसकी हरकत पर साकित रह गई माते पर आज अनुका ही एहसाल जागा था औरत बहुत खास होती है मर्द के लिए चाहे वो मां की सुरत हो बहन बीवी या बेटी और आप बहुत खास है मेरे लिए मेरी जिन्दगे में रंगी आपकी बदलत है आप से पहले मुझे नहीं मालूम था रूपना, मनाना, चुडाना और महबत करना क्या होता है ये सब रंग आपके दम से है उसके माते से माता टिकाए बोजल आवाज मुझे नश्रा के हुआसों पर च्छा रहा था मेरे लिए लफस बहुत खास है हर तारीफ से बढ़कर आँखे बंद करके वो हौले से मुस्कुराई जी तो आज हमारे साथ वरीद चाहदी जी मौचूद है वो आजकर की एकानुमी के हालात और उनको बहतर करने के कुछ खातिर कोई तरीके हमारे साथ चेयर करेंगे यकिनां आप मेंसे बहुत से नोचवान महंगाई और बेरोजकारी से तंग है वरीद साथ आप सब के लिए एक नई मौटिविशन लेकर आज हमारे दार्मियान है अपनी भरपूर तालियों में उन्हें दावत दूँगा कि वो बहुत से हकायक हमारे सामने रखे और उन सब पर हम कैसे काबो पा सकते वो भी बयान करे वो जो अपनी प्रेजेंटेशन अच्छी से स्यार करके आया था इस सेमिनार के लिए उसके हमरा स्पेश पर आया बहुत शुक्रिया आप सबने मुझे एकनी इज़स से बुलवाया हैं यहां तो मैं कुछ इंपॉर्टन चीज़े आपको दिखाना चाहता हूँ कि कि इन वजुहार की बिना पर हमारे मुलकों की एकनोमी खराब हुई है प्रोजेक्टर के साथ अपना लैपटॉप सेट करती है वो साथ साथ वहां बैटे बहुत सारे स्टुएंट से मुखादिब था दो तीन बार ये प्रिजेंटेशन में शामिल होने वाले सवालात को उसने बेताज्ज़ से सुना और ये आज नहीं पिछले तीन दिन से उसका सेमिनार का स्परजल था और तीन दिनों से वो मुससल गयर हासित दिमागी का शिकार था दो तीन बार सवाल कुछ दे और जवाब उसने कुछ दिये लोगों के चहरों से उसे अंदाजा हो गया कि वो बेरब्त बाते कर रहा है हम कुछ देर का बरेक लेते हैं फिर यही से सिस्सिला शुरू करेंगे मेजबाने सेमिनार के दर्मियान एकदम बरेक ली वरीद को अपने साथ ये हौल के साथ बने कमरे में आया सर आप डिस्क्राब लग रहे हैं वरीद वहां मौझूद कुरसी पर सर थाम कर बैठा था मैं शायद कुछ एक्जस्ट हो गया हूँ बहुत माज़ूरत आपका सेमिनार मेरी वज़े से खराब हुआ माज़ूरत खवाना लहटे पर वो मेजबान हैरत का शिकार हुआ वरीद चोधरी तो किसी से कभी माज़ूरत नहीं करता था आखिर इतना फूटा विकरा क्यों लग रहा था नहीं सर कोई बात नहीं हम आपकी किसी मजबूरी का कहकर इसको अभी खतम करवा देते हैं वो इसकी मुंतशर हालत पर तश्वीश का शिकार हुआ नहीं आप बस मुझे दस मिनिट दे मैं सेमिनार मुकमर करके जाओंगा उसने दस मिनिट के लिए उसे अकेले रहने की दर्खास थी जी जी सर जरूर वो फूरन कमरे से बाहर निकला उसके जाती कमरे में खामशी कराज था मत करो मेरे साथ ऐसा पिछले तीन दिन से नहीं बनके बहुत दिनों से वो इस बेतवजी का शिकार था ये महबबत उसे रफ़ता रफ़ता अंदर से खोकला करती जा रही थी हर लमा जहन में बस वही रहती उसे लगता था वो खाली हो चुका है वरीट जोदरी अब कही नहीं था उसके अंदर बाहर हर जगे बस जरनाब थी उसकी महबबत उसकाश उसकी अपनी पहचान खतम हो रही थी वो बेबसे से माथा मसल रहा था वो उससे किसी सुरत कोई बात करने को तयार नहीं थी वो उसे माफी मागना चाता था चाह दिये करके यही उसका जीना सहल हो जाए मंगर उसने भी बड़ा बड़ा बदला लिया फिर माफी के लिए गिलगड़ाने का मौका तक नहीं दे रही थी और यही सोच यही धुतकारना उसे पागल कर रहा था तो फिर मैं दूआ करती हूँ कि तुम भी इस जजबे का मज़ा चको और ऐसे के किसी दिन मेरी जबे तुम हो और कोई तुम्हारे इस जजबे का ऐसे ही मसाक उड़ाए यहनि के बहुत पहले कहे अलफाव से दिन रात कचुके लगाते थी देखो आज मैं इस जजबे से गुसर रहा हूँ इस तकलीव से दो चार हो रहा हूँ तुम्हारी बद्वा मुझे बहुत बुरी तरह लगिया जानी उसकी आँके नम हुई महबत ये तकलीव बड़ी दर्दनाक होती है हरा आज उसने महसुस कर ली थी बड़ी शिद्द से महसुस की थी कैसे हो बेटा तो एक जरूरी मीटिंग खतम करके फारिग हुआ था कि मैं लिकायास की कॉल आ गई जी साइं पर ठीक हूँ आप सुनाए उनका बहुत कम उसके आफिस टाइम में फोन आता था अलहमदिलिल्ला वेटे मैं ठीक हूँ रजिया की तब ये ठीक नहीं है मैं उसे लेकर शेहर हॉस्पिटल में आया हूँ लेकिन अभी वापस जाना जरूरी है तुम बच्चियों से जिकर मत करना हॉस्पिटल का चक्का लगा लो वैसे तो जरीना भी यहां है लेकिन मैं चारा था तुम आ जाओ उनकी बात पर वो परिशान सा हुआ जो भी था वो उसके बाप की बीवी थी उमारिज की हकीकत से तो अंजान थी मगर बच्च्पन से अब तक दरीना की तरह उन्होंने भी उसे प्यार और महबद दी थी नरम दिलवाली रजिया उसे फविली के और लोगों की तरह बेहत अजीज थी क्या उन्हें जरनाब का बता देना चाहिए जो भी है उन्होंने उसका गम भी दिल पर लिया है उन्हों जामता था कि वो माँ थी कैसे अपनी बेटी को भूलती अब ही वक्त नहीं आया आज जुमा था और जरनाब को उनके पास आकर रहना था मारिज की कहने पर हर वीकेंड पर वो उनके पास आकर रहती थी बीबी को फलेट पर छोड़ दिया है जी साब अभी छोड़ कर आपकी चानी बारा हूँ इसकी बात पर उसे ससली हुई पर और इसका फोन बन करके नश्रा को कॉल की वो काफी बना कर जरनाब को कब ध़मा कर अभी अपना कब लेकर बेठी थी के फोन गुन गुनाया अस्सेलाम उलेकुम मारिज बहुत कम आफिस दे फोन करता था हैरान होते फोन उठाया कैसी है उसने साधे से लहजे में पूछा जैसी सुबा थी और मज़े से बोली सुबा तो आप नीन में थी या भी भी नीन में हैं उसकी मस्कुराती आवास पर नश्रा ठिंकी हाँ तो तुम मुझे जगा देते अब सारी रात तैयारी करूंगी तो सुबा तो सोई होगी ना वो जो अपनी तारीफ सुनने के चक्करों में थी उमीद लगाई भी थी तो किस से जो कभी उसके तारीफ नहीं करता था उसकी बातों पर वो हमेशा की तरह उसे पेंस सिच्वेशन में भी हलका फुलका हो चुका था अच्छा ये बताए जर्नाब आ गई है उससे तद्दी की ओह तो ये कहो बेहन के लिए फोन किया है मैं ऐसे खुश वहम हो रही थी कि मेरे शोहर नामदार ने मुझे आज याद कर लिया जर्नाब को देखकर मस्नी तास्व से बोली वो उसकी लंद तरानियों पर मस्कुराए बगएर न रह सकी अपने भाई के हाल पर रहम भी आ रहा था जो उस रेडियो के साथ गुजारा करता था शुकर आपकी गलत तर्मी दूर हुई वो भी मारिश था इतनी आसानी से उसकी बातों में आने वाला नही था तुम आओ जराज अपने हधियार तेज रखूंगी अपने नाकुनों को देखकर दान पीस कर बोली मारिश कहका लगाए बगएर न रह सका आपके हधियारों पर पर पुर्बान जाओ जिने थाम लू तो आपकी जान हवा हो जाती है उप जानता था उसकी कुर्बत से कितनी घबराती है अच्छा बस मतलब की बात करो फॉरण हद बंदी लगाई जरिनाब के सामने शर्माने का उसे कोई शौक नहीं था पता था वो बाद में रिकॉर्ड लगाएगी मुझे कुछ जरूरी काम है एक फॉरण डेलिगेशन आया हुआ है तो मैं शायद आज लेटा हूँ कुछ उसकी बात तुमें सब फरामोश कर चुका था एकदम याद आने पर बोला मली कयास ने मना किया था लहाज़ उन दोनों को अभी रजिया विगम के बारे में बताना नहीं चाहता था अच्छा ठीक है खाना तो घर आकर खाओगे ना वो उसकी फिकर पर महबबस से मुस्कुराया कुछ कह नहीं सकता अगर ना नहुआ तो इनफॉर्म कर दूँगा अपना ख्यार लखे का महबबब भरा लहजा नश्रक की धरकन को हमेशा की तरह अपने बस में कर गया तुम भी महबबब भरी मुस्कान ने उसके चहरे का हाता किया होसला है मेरे भाई का जैसे उसने खौन बन किया जरनाब उसे चेड़ने लगी क्यों मैं जर्ला दूँ क्या पतिनक कर बोली कम भी नहीं जरनाब उसे चड़ाने लगी और ये हत्यार कौन से और जो मज़े से उनकी बाते सुन रही थी उसी की बात कर हवाला देखकर पूशने लगी तुम्हें क्यों बताऊं हमारी प्रसनल बात है तो बात गुमा गई अब इतनी रोमेंटिक बाते हो जरनाब से तो शेयर नहीं कर सकती थी ओ हो ते लिए प्राइवेसी भी होने लग गई उसे छेड़ने लगी फिर एकदम उसके गिर्द अपने बाजों का हिसार बानकर उसे जोर से खुद में भेचा दोने लाउंज में फ्लोर किशन पर आमने सामने बैठी थी मैं बहुत खुश हूँ तुम दोनों के लिए हो दोनों मुझे प्यारे हो उससे अलग होकर महबबत से बुलती चट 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 उसके गालों पर प्यार किया उसकी महबबत पर नश्रा मस्कुराई इसमें मेरा नह ख़ती तो हम उनसे मिल सकते उपर तास्व प्लेजर से बोली मैं तुम जानती हो जरनाब उस बंदे ने मुझे कभी साइम के हवाले से कोई ताना नहीं दिया मैं जो हमेशा उसे नाजाज उने के ताने देती रही उसने कभी वो सब बाते पल्टा कर मेरे मुझे पर नहीं म जिसे मारिज कभी दुनिया का सबसे बुरा इंसान लगता था और आज वो पूर पूर उसकी महबत में डूबी थी क्या इश्टियाक से पुछा वो माफ करना जानता है वो तुल्कियों को थकलीफ को भूलना जानता है अर ये हर किसी के बस की बात नहीं उसने मेरी नफरत को भी पूरे दिल से खुबूल किया अर अब मेरी महबत को भी पूरे दिल से खुबूल किया है तो बहुत खास है शायद हम सब के लिए अल्ला की जानिव से बेचा ऐसा बंदा जिसके वसाफ हमें भी इफियार करने चाहिए जरनाब का हाथ थामे मालिच का जिकर करते आफिर अपने मकसब की बात पर आ रही थी जरनाब जिसमानी तकलीफ से कही बढ़कर रूह की तकलीफ होती है क्या तुम मानती हो इस बात को उसके बात पर नशानी हौले से सरिलाया मेरे अलफाज ने हर लमा उसकी रूट च्छनी की मगर वो इन तकलीफों को भी भूल गया उसने मुझसे बदला नहीं लिया उसने मुझे माफ किया क्या तुम वरीद को माफ नहीं कर सकती मैं भी तो उसी की जगे खड़ी हूँ कभी मैं भी उसी की तरह सफाग थी मैं भी पिगली अल्ला ने मेरा भी गुरूर तोड़ा ऐसे ही वरीद का भी गुरूर तोट तोटा है तुम मारिज की बहन हो तो तुम वैसे उसाफ क्यों नहीं अपना सकती तुमने बहुत खूब उससे बदला ले लिया क्या तुम्हें नहीं लगता मेरी तरह वो भी तुम्हारी महबत मुब्तिला होकर अब रूल गया है क्या इसकी आजमाईश खतम नहीं होनी चाहिए जर्नाब ने साच जुका लिया एकदम आँखों में आंसों एकटे हुए मारिज के पास के यकीन था कि मैं वैसी ही नहीं हो जाओंगी जैसी पहले थी मगर उसने मुझके यकीन किया और मैंने उसकी यकीन का मान रखा जर्नाब अल्लह ने उससे बदला ले लिया है और मेरा नहीं ख्याल मगर क्या गैरंटी है कि वनी के इस रस्म में हर लड़की की इसमत मुझ जैसी हो तुमें नहीं लगता अब ऐसी रस्मात का फात्मा होना चाहिए जिसमें औरत की इतनी तदलील की जाती है कि वो बेगुना होते तकनीफ सहती है कि कि किसी मर्द को अब लड़की की इसमाल करे उसका एक एक लफ्स दुरूस्त था मगर ये सब मेरी और तुम्हारी हाथ में नहीं इन रस्मों को मैं और तुम खतम नहीं कर सकते तो बेचागी से बोली तो ये मर्द तो कर सकते है उसकी बात पर नशर में उलचकर उसे देखा दर्वाजे की जा ही रही थी कि मॉबाइल बचा मॉबाइल उठा करो खुद भी अपनी जगे से खड़ी हुई मॉबाइल पर सरवडी कॉलिंग देखकर वो लमा बर को वहीं खड़ी रही हेलो फोन उठाया असलाम उलेकुम दुसरी जानिब से सलामती भीजी गई वालेकुम आसलाम खेरियत एक नज़र मॉबाइल का जनाब को देखा जो सवाली नज़रों से उसके जानी देख रही थी मैं आपके फ्लैट के दर्वाजे पर खड़ा हूँ जनाब आपके पास है क्या मैं उसे एक चन्द मिनट के लिए बात कर सकता हूँ मैं जानता हूँ आपके लावा इस लमें मैं और किसी को मदद के लिए नहीं पुकार सकता वो मुझे कोई बात कहने का मौका नहीं दे रही मुझे उससे माफी मांगनी है मुझे उमीद है आप मेरी मदद करेगी फिलीज नश्रा इंकार मत करेगा समझे एक मरते इंसान के आखरी खुआईश पूरी करेए मैं बहुत अकलीफ में हूँ इसके आवास की नमी नश्रा से छुपी ना रह सके जी मैं आती हूँ जरनाब को एक नश्रा देखकर और दर्वाजे की जाने बड़ी दर्वाजा खुला उसे देखकर चंड पर नश्रा शौक ट्रे गई फुर्शकर लाइड ग्रीन शल्वार कमीज में बड़ी हुई शियों के साथ वो नकसक से तयार सरवरीद के हुलिये से अकसर मक्तलिफ नजर आ रहा था नेक्स्क पेपर के लिए उन्हें चार चुटिया थी इसलिए दो दिन से वो इन्हीं भी नहीं गई थी वरना इसका यह उलिया पहले ही नजर में आ जाता आईए सर्व दिल कड़ा करके उसे अंदर आने का कहा वो इस वक्त से पे एक बेबस इनसान की मदद कर रही थी जानती थी मारिश को मालूम हुआ तो वो बहुत गुस्ता करेगा लेकिन वो मना लेगी उसे लिक्टिन फिलीज मैं ज्यादा देर आपको यहां रहक नहीं सकती उसे साब को इसे बताया मैं ज्यादा वक्त नहीं लूँगा उसे शक्र भरी नजरों से देखता बोला आये उसे अपने पेछे आने का कहती आगे बड़ी कौन है नश्रा को देखते जैसे ही उसकी नजर उसके पीछे उठी वो कितने ही लमे साकित रह गई प्लीज जर्नाब आज मुझे मौका दे दो उसे अपनी जाने देखता पाकर विलाचारी से बोला तूटा भी ख़रा ले जा और कुछ नश्रा की कुछ देर पहले की कही बाते वो बस एक नजर उसे देखकर रह गई उसके सामने फ्लोर कुशन पर बैठ गया सर आप प्लीज सोफे पर बढ़े नश्रा को सका यूँ बैठना अच्छा नहीं लगा फौराँ आगे बढ़कर बोली प्लीज उसने आथ उटा कर उससे कुछ और कहने से मना किया सर जुकायो जर्नाब के रूबरू था नश्रा उसके पीछे खड़ी जर्नाब को उसकी बास सुनने के दर्खास कर रही थी कहां से शुरू करू आवाज में वाज़े लड़कराः थी जिस लब में मेरा भाई इतमारे बाबसाइं की गारी से टकराया मैं उसके साथ ही खेल रहा था उसे खून में लगपत मैं ही कार्ष के हमरा हॉस्पिटल लेकर गया मेरा बहस नहीं चलता था कि उसके मानने वाले को खुद अपने हाथों से कतर करूँ मैं वो बच्चा था जिसे ना सिब बाब बरके दादा दादी घर्स खानदान के सबी लोगों ने सर पर बिठा रखा था मैं शुरू से जहीं था और मा की निजबत बाब के ज़्यादा करीब था हमारे खानदान में लड़कों को बच्चमन से यही बताया जाता है कि तुम मर्द हो तुम औरत के साथ किसी भी तरह का सुलूख करो तो तुम्हारा कर मैंने मा को भी अपने बाब से मार खाते देखा जब भाई की मौत पर मैं रोया तब भी मेरे बाब ने यही कहा कि तुम मर्द हो अब तुम्हें बदला लेना है और बस यही बात दिमाग में घर कर गई जब तुम वहां वनी होकर आई मेरे दिमाग में दिन रात यही बात तुम्हें मानना सवाब का काम है और मैं बिना सोचे समझे वही करता गया लब भेंच करो लमा भर को रुका जैसे बहुत मुश्किल से इन तकलीव दा दिनों के याद कर रहा हो मैं उस बात को ये कहकर जस्टिपाय नहीं करूगा कि मैं बच्चा था क्योंकि ये सोच मेरी तक तक नहीं बदली जब तक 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 तुम से महबत नहीं हो गई हाँ मैं उस बात को इतिराफ करता हूँ वरीद चौदरी जो औरत को सिर्फ नफस की ज़रूर समझता था आज जान गया है कि औरत भी मर्द की तरह इंसान है जीदी जाती इंसान जो मर्द से भी ज़्यादा चत्तानों जैसा ना सिर्फ होसला रखती है बलके इसी बात का इरादा करके उस पर डड़ जाये तो मर्द को भी गुटने टेकने पर मजबूर कर देती है पहली बार उसने सर उठाकर लमा भर को जानाब की जानी देखा और फिर नजरे अपनी गोद में धरे अपने हातों पर जमाए मैं जो अपनी खुबसूरती पर गरूर करता था आज इसी खुबसूरती से चिड़ है जिसने कितनी ही लड़कियों को उसे बरतने पर इस्तिमाल किया हाँ मैं यकिनां बद्तरीन मर्दों में से एक हूँ मैं इस काबल नहीं कि तुम मेरी महबत पर यकीन करो मगर मैं अल्ला से फिर भी दुआ करता हूँ कि उसकी वो आयात मुझ पर पूरी ना आए जिसमें ल्ला कहता है बतकार मर्दों के लिए बतकार औरते भराही आवास मुस ने आयात का हवाला दिया मैं अपनी नस्ल बतकार औरस नहीं चला सकता मैं मानता हूँ, उसके लिए मैं अलाह से माफी मांगता हूँ, मैं तुम से माफी मांगता हूँ मैंने तुम पर जितनी बार हाथ उठाया, जितनी बार तुमी तक लिए दी मुझे माफ कर दो, मुझे किसी चीज़ का होश नहीं तीन जिन से मेरे सब सेमिनार खराब हो रहे हैं मुझे यूनी से भी वार्निंग मिल चुकी है मैंने किलास के सब पेपर्स गलच चेकी है मैं किसी मीटिंग में एक्ट्यू नहीं मुझे दिन रात तुम्हारी महबत के अक्टुपस ने जकर लिया वहाद बांदे अपने आंचों पर फ्यार न रख सका नश्रा दिवार को धामे इस उंचे लंबे मगरूर मर्द को जरनाब के सामने हाथ जोड़े हैरस से आंके कोले देख रही थी कम हैरान जरनाब भी नहीं थी आंके कोले वह हैरस से उसकी बाते सुन रही थी उसका नदामा से फूट चहरा देख रही थी मुझे माफी दे दो बेशक अपनी महबत मत दो मेरी यही सजा होनी चाहिए मगर मुझे माफ कर दो शायदी माफी मुझे कुछ परसुकून कर दे मैं इतने दिनों से तुम से इसी लिए बात करने का मुतमानी था कि शायद तुम्हारी माफी मेरे गुनाहों को दो दे तुम अल्लह से कहो वो भी मुझे माफ कर दे उसका हर आश इस बात का सबुत था कि अल्लह ने उसे उसकी गल्दियों का ऐस दिला दिया है इसक पहले था या आश़िक पहले आए माश proving तु आशिक पहले मैं आपको माफ करने को तयान हूँ एकी दिर से खामोच दरनामने लब खोले उसका लहजा मतवाजन था और चहरे पर कुछ अनों की तमक थी वो जो आँखे जुकाई बैठा था चटके से नजरे उसके चहरे पर डाली नाए हां से आसु साफ थी बेयकीनी से उसे देखा मगर मेरी एक शर्ट है इसकी बात पर वरीद ने तेजी से सरह आया तुमारी हर शर्ट मनसूर की बात सुनने से पहले उसने अपनी रज़मन्दी की महर सबत की आपको पूरी पंचायाद के सामने मुझे वनी के इस गंदे तालुक से आज़ाद करना होगा आपको ये कहना होगा कि रस्म आज के बात आपके अलाके में फरवान नहीं चड़ेगी आपको अपने खांदान वालों के सामने मुझे से दस्टबरदार होना होगा मैं भी उन सब के सामने आने के लिए तयार हूँ मगर इस्ते पहले इस करिया रस्म का खात्मा आपको करना होगा इस्ते कम पर मैं आपकी माफी कुबल नहीं करूंगी उसका लब्स लब्स एक उसम लिये हुए था यहीं मौका जन्नाब को गनीमत लगा मैं नहीं जाती मेरे बात महां कोई और लड़की सकलीड़ दर रस्म की तवबतों से गुजरे आँखे नम ही मैं यह सब करने को तयार हूँ वरीद के मिस्पत जवाब पर नश्रा ने शुकर का सांस लिया मगर फिर मेरी भी एक अधनासी बुसारी शुकर नश्रा ने बेक वक्त चौंग कर उसके जानी देखा बैस्मेंट में होने की वज़े से उसका मुबाइल मिल नहीं रहा था और को कैसे बताओं कि वरीद चौदरी उनके फ्लेट में मौजूद है उसका बंदा बाहर खड़ा अबसे मारीज को फोन करके बताना चाहता था कि उसने अभी वरीद को इनके फ्लेट में जाते वे देखा है वो यह जगे छोड़ कर नहीं निकल सकता था वन्हा खुद उसके आफिस जाकर उसे बताता मारीज ने उन्हें बस इतना बताया था कि आज उसके घर लेट आएगा लहाजा उन्हें अपनी आँखे खु़ी रखनी है पिछली बार की तरह इस बार वरीज चौदरी का कोई बंदा उसकी बीवी और बहन तक पहुंचा तो उन्हें जिन्दा नहीं चौड़ेगा और आज वरीज चौदरी का बंदा नहीं बलकि वो खुद उन तक पहुंच चुका था अस्सलाम लेकुम ताया साई आज हबते बाद उसका फोन आया था कली वो रजिया को लेकर वापस आय थे जिन्दागी पर उसने परेशाने समय थी इसलिए दिल अब कमजोर हो गया हफ्ता ट्रीटमेंट करवाने के बाद वो उसके घर ले आया मारिज ने इस तमाम वक्त में बाकाइद्गी से हस्पिडल के तमाम काम किये मगर नश्रा और जरनाब को उनमें किसी ने हवा तक नहीं लगने दी थी ताकि वो सुकून से अपने पेपर्स दे सके कल ही उनका आखरी पेपर हुआ था और आज जरनाब का उन्हें फोन आया वालेकुमस्सलाम मेरा बच्चा कैसा है महबबस से बोले मैं ठीक हूँ मुझे गाव आना है और आप से एक एहम बात भी करनी है बहुत कुछ सोच कर उसने उन्हें फोन किया जब कहो बेते मैं वैसे भी आपके पेपर्स खतम होने का इंतजार करा था मैं सब के सामने आपको आपकी असल हैसियत के साथ अब लाना चाता हूँ यो भी उसे अपनी अरादे बताने लगे मैं भी अपनी असल हैसियत से आना चाती हूँ वरी चौदरी ने मुझे से माफी मांग ली है कि बात पर वो लमा भर को गुंग रह गए मेरे लिए ये आसान नहीं था मगर मैंने एक शर्ट पर उसे माफ किया है उन्हे तफसीर से बताने लगी क्या ओ मतजसस हुए मैंने उसे काया कि वो पंचात बिलाए उस पंचात में उसके घर के मर्द हमारी यहां के मर्द मैं और वो हम भी मौजूद होंगे और वो सब के सामने मुझसे वनी की हैसिया से दस्किवरदार होगा उसके आवाज लहजे की बुक्तगी पर उनकी लमा भर को नम ही अभी कभी हम जिसे कमजोर समझते हो ऐसा ताकतवा निकलता है के दुनिया को शर्ष्टर कर देता है उन्हें फखर था कि उनके खांदान की बेटी तनी मजबूत थाबित हुई थी कि उसने एक किलिया रस्मक के खिलाफ आवाज बुलन की थी इसे मर्द खतम ना कर सके वो बच्ची अपनी ताकत के बल पर खतम करवाने चली थी I am proud of you बटा मेरे बच्चे नम लहजे में वो उसे सराहे बगएर ना रह सके दुआ करे कि वो लिन पूरी आब अताब से हमारी जिनदगी में आए और जैसा मैंने सोचा है वरी चौधरी अपने कहे पर पूरा उतरे इसकी बात पर उन्होंने सदक दिल से आमीन कहा मैं आज ही गाड़ी भुचवाता हूँ आप और नश्रा दोनों आ जाओ कुछ दिन रह लो उनके अगले सिमस्टर शुरूरने से पहले उन्हें एक हफ़ते के चुटी थी और इसी एक हफ़ते में वादे के मताबिक परीद ने इस सब करना था कुछ दिनों से वो उसे देख रही थी कि वो खामोश सा था वो शोकी और शरारत जो उन दोनों के दर्मियान शुरू हो चुकी थी अब वो नजर नहीं आ रही थी कुछ वो खुद अपने पेपरस मसूफ थी कि वो इससे ढंग से कोई बात ना कर सकी काली पेपरस खतम हुए सारा दिन सोने के बाद शाम में उटका उसने अच्छा सा डिनर अपने और मारेज के लिए तयार किया उसके आने से पहले खुद भी अच्छे से तयार हुई रात में आट बज़े कि वो ऑफिस से वापस आया घर में चिकन, स्रिक्स, गिरिल्ड पेटेस और पास्ता की खुश्बू फैली भी थी लाउंज में सेंटर टेबल पर केंडल से लाई गई थी लाउंज से होती उसकी नजर कीचें में चमकती दमकती नश्रा पर पढ़ी हलके चौकलेट, ब्राउन, रंका, सिल्क का, हलके काम वाला सूट पहने बालों को स्टाइडिस से मैसी जोडे में जगड़े कानों में खुब्सरा स्यावेजे पहने हलके से मेकप में उसका सुकून अच्छा खासा बर्बाद कर चुकी थी अस्सलाम उलेकुम खाने की प्लेट्स बनाते कदमों के चाप पर उसने मुर कर देखा कानों में सुनेरी बालिया और उनमें जुड़ा फैंडेंट, हलकोरे लेते मारिज की सब तब तबच्छे अपनी जाने मर्कूस कर चुके थे वहां से होती उसकी नजर नश्रा की आंकों पर लगे, लाइनर और फिर होंटों पर लगी लाइट सी लेपिस्टिक पर गई मारिज ने बमश्किल नजरे उसके जगमगाते चेहरे से मुरी लैप्टॉप का बैग सोफे पर रखा आज कोई खास बात है, आखिरों पूछे बिना ना रह सका हाँ ना, मेरे पेपर्स कता हुएं, इससे ज़्यादा खास क्या हो सकता है वह मुस्कुराते हो बोली, तुम फ्रेश हो कर आओ, तब तक मैं ये रेडी कर लूँ लैट्स काउंटर पर रखती, अब वो काफी फेटने में मसरूफ थी, मारेश की भटकती नजर एक बार फिर उसके जानी बुठी, जो उसके दिल की दिनाया दुनिया तह हो बाला करके, खुद सुकून से काम करने मंगन थी इतनी सच्धच कि वो खुद नॉर्मल थी और मारेश की धरकनों को अब नॉर्मल कर रही थी, वोट कर किचन की जानी बड़ा नशरा की, उसकी जानी पुछ थी, वो चीनी का जार खुरने मसरूफ थी जब कमर पर मारेश की हाथों का लम्स महसूस हुआ, हाथ धरकने और व जानी है कि आज आपने यू मेरे लिए तयार होकर खुद को सजा कर अपनी ले मुश्किले बढ़ा दी है, उसकी जजबात से बोचल आवास पर नशरा की गपरार सुआ हुई, उसकी उम्रिया उसके बालों में सरायत की, इससे पहले कि उससे बालों में लगी तुड़े की पिंस खुलता, नशरा ने अपनी कमर से उसकी हाथ हटा कर साइट पर निकलते फासला खायम किया, फूजूल बाते नहीं करो, जाओ, मुझे बहुत भूख लग रही है, अपने आवास की लर्जश पर ममर्शकुल काबू पाते, अपने सामने डार्क, बलू शलवार, कमीज मार्श की सीने पर हाथ रखे, उसे पीछे धकिला, मार्श ने इनी हाथों पर अपने हाथ रखे, मेरी वियत खराब करके, अब आपको अपने भूख की सोच रही है, उसकी गहरी आँखों का तास्व महसुस करते, वो बड़ी मुश्किल से उसके सामने खड़ी थी, नजरे महसुस होते, खुल कर हसा, इतनी जालिम आप हर्गिस नहीं, ये तो मुझे यकीन है पक का, उसकी हाथ अभी भी उसकी हाथों में थे, और इतने छिचुरे, तुम हर्गिस नहीं, मुझे भी पक का यकीन है, वो भी उसी के अंदान्स बोली, मार्श ने मस्नुई घूरी से देखा, ये छिचुरा होना नहीं, रॉमेंटिक होना है, केंडल लाइट डिनर तो बना दिया, मकर इस डिनर में रॉमेंस का अंसर होता है, ये नहीं पता, वो मस्नुई तासुच सर हिलाने लगा, उसके कपकपाते हाथों को छोड़ कर सीधा हुआ, तुम अपने रॉमेंस अपने पास रखो, जाओ, जाओ ना मार, इस तंग नहीं करो, वे चारगी से बोलती, इस लम्यों से और भी प्यारी लगी, कहां पता था, कभी यूं से जेर कर सकता है, गुस्ता नहीं, अपनी महबबस से, चेंज करके आता हूँ, फिर आपको केंडल लाइट डिनर पर पाना, उसने नहाया, शराफा सिखाया, काफी कमग लिए, दोनों बालपिने में चले आया, एक बात पुछो, वो काफी देर से नोट कर रही थी, कि वो कुछ खहना चाता है, मगर कह नहीं पा रहा है, अगर कोई फुजूल बात की, तब मारूंगी, और रोहां सी आवाज बोली, मारी जोले से हसा, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, तो दिन पहले हमारे फ्लेट में कोई आया था, जिस दिन जर्नाव यहां थी, मक्य किनारे पर उंड़ी फिरते नीची नजरों को आहस्ता से उठा कर उसके चेहरे पर सच्चाई खोड़नी चाही, वो उसी रात अगले दिनों में भी नश्रा ने उसे वरीद के वहां आने के बारे में कुछ नहीं बताया था, पुछ आता था खुद उसे वरीद के आने का मकसल बताए, मगर नश्रा उस जाने से मुकमल खामोश थी, मारी को इतने दिनों से यही बात चुब रही थी, उसकी बात पर लि वरीद वरीद आया था, उसमें हिकलाते वे कहा, क्या करने आया था, अपकी बार एक तेज मज़र, उसके हवास बाखता चहरे पर डाली, और आपने उसे अंदर किवानी दिया, एक दम उसके लहजे में सकती दर आई, मारिज वो माफी माँगना ठाता था, कुर्सी के हते पर उसके वाज़ों पर अपने नरमगदास हाथ रखते गोए, अपने लम्से से शांत करना चाहा, मैंने आपको मना किया था, कि आप और जर्नाब मुझे उसके करीब भी नजर नाए, जब ब्रे मैचे बोलता हूँ, नश्रा को खौफ़दा कर रहा था, वो जर्नाब से बात क सुन रही थी, वो अपनी सफाई देने लगी, और आपने उसे ये मौक का फराम किया, उसने थमसकर उड़ाया, देखो मारिच, अगर एक शक शर्मिंदा हो तो उसे मजी शर्मिंदा नहीं करते, और अगर वो आप मेंसे किसी को कोई नुकसान पहुँचा देता, कि बात पर बहुत ही कोई बेतु का बात करती है आप, वो उसकी मिसाल पर बोला, हाँ तो तुन तो बहुत तक तुकी बात करते हो, और रो रहा था, जर्नाब से माफी मांगी है, उसने, वो आहिस्ता हिस्ता उसे सब गुफटगू बताने लगी, ऐस्तो के आंसों पर यकीन ही करना चा गरदन मौर कर से देखा जो एक फास थी, वो निकल गई थी, बेक्तियार हाथ बढ़ा कर उसके बालों से पिर निकाली, नश्रा निमूब बना कर उसकी हरकत को देखा, इतनी अकल की बाते आपको कब से आ गई, गलत फिरमी दूर हुई तो भी अपने मूर में वापस आया, मैं हूँ ही बहुत अकल मन, तुमने मुझे हमेशा अंडरस्पिमेट किया है, गरदन उची करके उनाज से बोली, मारिज ने हाथ बढ़ा कर सके कंदे पर रखते उसे खुद से करीब किया, नश्रा की बोलती वही बंद हो गई, यकीना, ये मेरे साथ जिनने का सर है, तो क् कुछ रॉमेंस की भी क्लासिस में आपको दे दू, उसकी भारी बोजल आवाज नश्रा के उसान खता कर रही थी, चुप करो तो, उसका बाजो गंदे से हटाते पासले पर हुई, मारिज ने हाथ बढ़ा कर उसके बाल अपने हाथों में थाम कर उलचाए, बाबा साइं की क आते बोली, तुम्हारे बगर, सब होता है जाना, बस मेरा गुजारा नहीं होता, की बात के जवाब में इसके जजबों से चूर आवाज नश्रा को फिर से घबरात मुब्दला कर गई, मैं कुछ खाने बनाकर फ्रीज कर जाओंगी, तुम आकर गरम कर ले ना, इसकी आवा रहना बहुत मुश्किल लगता है, महबत पर अलम्स, उसके चेहरे पर जा बचा जगा गया, मैं खुद आप दोनों को लेने आओंगा, उसे जोर से खुद में भेचते हो, जैसे उसे उसे दूर नहीं करना चाता था, उसकी शिदतों पर नश्रा जितना नास करती कम था, इ बारेज़ ने मस्कुरा कर महबत से उसका माता जूमा, वापस आएं तो उसका जवाब दोंगा, नश्रा ने आसुदा होकर उसके कंदे पस्तर रखे, अपनी नाज़क बाजो का हिसार उसके गेद खींचा, बात की तुमने अपने बाबसाईं से, चन्दिन पहली जरनाब उसका नंबर अनबलॉक किया था, सुबह ड्राइवर और गार्ज में उन्हें लेने आना था, वो चन्द जोड़े बैग में रख रही थी, जब वरीड सब पर वरीड का मैसेज है, हाँ, मैंने आज सुबह उनसे बात करके सब बता दिया था, कल मैं और नश्रा काओ जा रह बस आपने जो वादा किया, उसे भूलिये कमद, उसे यकीन दहानी करवाने लगी, कभी नहीं, उसमें भी यकीन पर महर लगाने में पल भर की देर नहीं की, मैं आपकी गुजारिश मान चुकी हूं, और अल्ला के बात आप पर मरुसा कर रही हूं कि जैसा चाहती हूं वह अपने संजीत की से, फिर उसे बहुत कुछ बावर करवाया, मैं तुम्हारे इस यकीन को कभी तूटने नहीं दूँगा, तुमसे नफरत भी डंके की चोट पर की थी, अब महबत भी डंके की चोट पर निभाओंगा, की जानिब से आने वाले मैसेच को पड़कर, लमा भर के लिए सन्नाव की धरकनों ने लेवर दी, मगर फौरण ही वो सब फरामोश कर गई, बस मुझे आपकी चानिब से मिजबत रवईया ही चाहिए, ओ बात बदल गई, और तुम्हारी चानिब से मिजबत रवईया की, मैं अब कभ उमीद रखों, अपने मतलब की बात पर आय मेरा ख्याल है, मैंने आपको कहा था कि हम में ऐसी कोई बात नहीं होगी, वो बुरा वना गई, सुनो, थोड़ी सी गुंजाईश रख लो, वो आस से बोला, जितनी गुंजाईश निकानी थी मैं निकाल चुकी हूँ, आप मुझे प्रेशराइस कर रहे हैं, वो लब अब समझ आया कैसे लड़कियों को अपने पेशे लगा लेते, वो तंस से बोली, अभी तो एक ही लड़की को लगा लो तो बड़ी बात है, उसके तंस पर भी वो मस्कुराय बगर ना रह सका, शोख मस्कुरा ठोटो पर सजाय मैसेच किया, मुझे नमास पर नहीं हो, दाम इसकी माफिक कुबूल करके उसकी महबत को पूर पूर उसका बना दे, उसके अंदाज़ा था, कोई इसकी इसकी किस्म की दुआ होगी, गुट नाइट, इसकी बात को खात्मे लाए वगर तेज़े से मैसेच करकी मुबाइल रखकर नमास के लिए उट खड़ी वे, दौा म वाया था, जरनाब से शादी वाली बात को कोई हवाला ना दिया, वो खुश्टे के बूत सर से उत्रा, मगर उन्हें नहीं मालुम था, ये बूत उसके पूरे वजूद को जगर चुका है, उन्होंने किसी खश्टे के पेशन अज़र पूछा, जी कुछ हैं मौमला डिसकस करने, वो चाय पिता सरसरी इंदान्स बोला, कौन से हैं मौमला वलीद बोला, कुछ है, जिसने चलना है उचले, ये है, वही जाकर आपको बताऊंगा, बलके आपके सामने ही, भी सब कुछ आएगा, तो मुझे क्या डिसकस करना है, इसकी बात में अजीब पुरासरारियत स पी थी, तुम हमें अभी बता दो ताकि हम भी हमारा साथ दे, वो जहाँ चौधरी ने उससे गलुआने की कोशिश की, आपने जाना है या ने, कब सामने मौजूद टेबल पर रखकर टांग पर टांग रखते हैं, वो बराहे रास तो उनकी जानी देखते सर्द अतासरा त पाखों में लिए बोला, अचा ठीक है, हम चलते हैं, चचाओ को लिने क्या जरूरत है, उन्होंने हामी भरी, जब मैं कह रहाँ कि जरूरत है, तो जरूरत है, वो अपनी बात पर जोर देकर बोलता, वहां से उठकर अंगरूनी हिस्ते के जाने बड़ा, पता नहीं अब उन्होंने इंतजार कर ले, उसने मुबायल देखते वे का, सब बड़े बड़े फलंगों पर आमने सामने बैठे थे, कुछ दिर बाद मली कयाज अपने बेटे और जरूरत के हमरा वहां दाक ले, अस्तलाम उलेकुम, अंदर आते अपनी भारी आवाज में उन्होंने सलाम किया, उन्हें अंदर आते देखकर, वरीद की नजरे सिर्फ उसी एक वजूद पर टिकी थी, जो काली चादर में खुद को चुपाए उसके रूपर उथी, जरनाब ने नजर उठाकर सामने देखा, सफ़े शलवार, कमीज पर काली चादर लिये, दूप के बास, कोकल्स ल किया हुआ था, इसलिए उमाजर्थ कर गया, हलाकि उस दिन के लिए वो भी अपनी बहन की ही तरह बहुत पर जोश था, वजहाँ चौदरी तो मली कयास को देखकर ही चिटक गये थे, वरीद का उनके साथ यांदाज देखकर गुसे से पेचोताब खा रहे थे, गम गुसे स बुरहाल वलीदर उनके साथ आए, बाकी लोग को कभी था, सब कड़े तेवा लिये, वरीद को घूर रहे थे, आज इस जर्गे को बलाने का मकसद ये है कि बहुत साल पहले मेरे भाई की मौत, मली कयास के भाई, मली क सरफरास की कारिस हुई, इस वक्त में इतना चोटा था कि बहुत सेहन फैसलों को ना तो समझने की एहलियत रखता था और ना समझ सका, इस लम्हे मेरे वालिद में बजाये खून के बदले खून का फैसला करने के मली करफरास की बेटी को वनी के तौर पर मेरे साथ नब्धी किया था, सब खामोश देसे उसकी आवाज वहां गु थी उसे ना ढून पाए तो ये उसकी बेगैरती समझे जाती है, मुझे भी ऐसे बहुत से गटिया और गैर इकला की सबक पढ़ाये गए, और मैं भी यहां आकर उसकी तलाश करता खेर, कहानी का खुलासा ये है कि वो लड़की मुझे मिल गई, मगर इस अंदाज में कि अल रिजे पर पहुंचा हूँ कि मैं आज इस जर्गे के सामने, इन दोनों खानदानों के सामने, जर्नाब मलिक को वनी के इस प्रिया रसम से आजाद करता हूँ, बहुत सी बातों को हदफ करते असल मुझे पर आया, इसकी बात पर वजहा चौदरी उसके खानदान के सभी लो कोई रसम परवान नहीं चड़ेगी, वन्ना मैं खुद को इस खानदान से अलग कर लूँगा, आखिर बात मतوازन लहजे में कहते हैं उसने फिर से जर्नाब की जानी देखा, जिसके चहरे पर पुर सुकून तासुरात देखकर उसका दिल पुर सुकून हो गया, एक धीमी म तनफन करते उठे, नहीं, अगर आप खंडे दिमाग से सोचे तो आप की इज़त रवाकार बढ़ा है, वो उन्हें जुटलाने लगा, बहुत चुक्टिया बटे, मली कयास ने अपने लोगों को खड़े होने का शारा किया, मुझे खुशी है कि तुमने एक गलत रसम का ख उस वक्त मेरी उमर ऐसी थी कि मुझे सही गलत की पहचाना थी, अपने बाप को नजर अन्दास की वो खड़ा होकर उनसे मसाफ़ा करने लगा, जर्गे के मौसिदीन भी उसके फैसले को सराने लगे, उठो यहां से, वज़ा चौधरी अपनी बाकी दोनों बेटों और खान इस फैसले में मेरा कमान नहीं, उस अल्ला ने मुझे से किसी के अतौस तसे फैसला करवाया है, उनका हाथ ठामकर उस पर बोसा देख से इसमें बताते साथ ही करदन मोर कर जर्णाप की जाने देखा, जो मली कयास की बेटों की हमरा, वहां से निकल रही थी, खुश रहो, उ उन्होंने सच्चे दिल से उसे दुआ दी, सभी उसके फैसले पर खुश थी, सिवाया उसके खांदान की लोगों के, मगर उसे परवा नहीं थी, मली को की हवीलों में आज जैशन का सा समा था, नजाने क्यों, तुझे असीद की शादी पर देखती है, ऐसा लगा था, जैस आज एक और हकीकत भी आप सब को बतानी है, इसका घर के सभी बड़े और बच्चे हाल में मौजूद थे, सब जन्नाब से मिल रहे थे, आसू और खुशी दोनों इसलमी उन्हें घेरे वे थी, कहो बैटे, इश्रत बेगम ने बेटे को इजादा दी, आज वो भी बेहत आज साब, राजिया ने लब कुशाय की, सर्फरास ने चैन में एक शादी कर रही थी, मारिज उसी औरट का बेटा है, वो अब जिन्दा नहीं है, मगर मारिज को उसने मेरे हवाले कर दिया था, सर्फरास उसे अपनी कपलत में लेने को तयान नहीं था, और उसने मुझसे वादा लिया था, कि मैं यहां किसी को ना बताओ, मगर मुझे लगता है, यह उस बच्चे के साथ ज्यादती होगी, इसलिए वो प्रू से मेरे करीब है, क्योंकि उसकी असलियातर हकीकत से मैं वाकिफ था, मुझे मैसूस हुआ कि आज ऐसा मौका है कि अगर मैं उस हकीकत से भी परदा उठा दू तो, यहां किसी को कोई मसला नहीं होगा, उनकी बात पर इशरता जरीना दोनों ही बेख्यार रोपड़ी, और वो सब जो उसे नाचैस बच्चा समझ कर हकीर जानते थे, वो भी आज शर्मिनना नजर आए, भाई साथ आपको ये पहले बता देना चाह पर देर आए, दरूस्त आए, मेरे ख्याल में उन दो खुशियों के मौके पर क्यो ना आज सदका करे और मिलाद करवा लिया जाए, जरीना विकम की बात, यह सबने तायग थी, कुछी देर में वहां मिलाद कर निकार किया गया, सदका और खेरा दिया गया, वो इतनी जाने वरीद अपने कहे को पुरा करेका या नहीं, कैसी है, सलाम दूआ के बाद उसने खेरियत जानी, बहुत अच्छी और बहुत खुश, सफैर नेट की शलवार कमीस पहने और शिशे के सामने खड़ी, खुद को देख रही थी, साथ साथ उससे फोन पर बात भी कर रही तो फैसला जरनाब के हकमी हुआ, से ठैकते लहजे से ही वो जान गया कि वरीद ने अपना वादा पूरा किया है, तशक्तुर भरी सांस खारिच की, अलहमदिलिल्ला और एक आर बात की भी खुशी है, इसके मुस्कराते लहजे में कुछ अनोखा पन था, वो कौन सी, इसने हैरान होकर पूछा, अब बाबा साई ने सब को बता दिया कि आप जनाब, इसी घर के चश्म जिराग है, इसकी बात पर वो साकित हुआ, मेरी मां की हकीकत बता दी, कि आवाज जैसे किसी गहरी खाई से आई हो, नहीं, बाबा साई ने कहा है कि चचा साई ने शहर में शाद रो रहे हो, वो हैरान हुई, जी नहीं, रोने किसमें क्या बात, इसने अपनी आवाज पर काबू पाकर कहा, शुकर, मैं तो बहुत खुश हूँ, अब कोई यहां तुमें तेड़ी आँख से नहीं देख सकता, वो अपनी खुशी उसके साथ चेयर कर रहे थी, तेड़ी आ पर सकता था उनकी खुशी, अब तुम मुझे एक बात बताओ, पिछले दिनों चच्चिसाएं की तब्यात ठीक नहीं थी, और वो हॉस्पिटलाइस हुई, वो भी शहर में, जनाम ने दिन रात इमारदारी की, और बीवी को बताना भी कवारा नहीं किया, कुछ याद आने पर शिकवा करने लगी, उसे और जनाम का हवेले आकर मालू हुआ था कि रजिया, उनके पेपर की दिनों बीमार थी, ना सी वो शहर में हॉस्पिटल में रही, बलके जहीना के साथ-साथ मारिज ने उनके खूब खिरमत की, नेकी के कामों की तश्यीर करना, कोई अच्छी अच्छी बात है, तो मस्कुरहर दबा कर बोला जानता था, अभी फट पड़े गया और वही हुआ, अच्छा बच्चू, मैं कोई बात चुपाऊं तो तुम बेहतिबारी बीच में लेया आती हो, अर अपनी दफ़ा, तश्यीर नहीं करनी, बीवी को बताना तश्यीर करना होता है, बस अब मैं भी, तुम्हें कोई बात नहीं बताऊंगी, देखना तुम, एक खासे डूपटा सर पर साइट किया, मारिज ने बेच साथता, उसके चिड़ने पर कहका लगाया, उसी लमे जरीना उसके कमरे में आई, तुम्हारी अभी तक तैयारी मुकमल नहीं आपका दामादी फोन करके तंग करना है, वो मज़े से बोली मारिज फोन में से आदी जरीना की आवास बासा ने सुन ली थी, किस चीज की तैयारी कही जा रही हो, उसमें अचंबे से पुछा, हाँ मेला, मैं क्यों तुम्हें बताऊं, मज़े से बताती फिठेना गई, ऐस किसी मासूम को क्यों तंग नहीं करते, देखी, सजर मिल गई है आपको, वो तस्वर कर सकता था, कि इस वर जरीना ने इसके साथ क्या सलुक किया है, तुम तो बात ही मत करो अब मुझसे, वो नाराज होती फोन कार गई, तुम्हें कुछ कहता नहीं मारिज, अबरदार आइ जो हो औरे तुम्हारा इस तरह रॉप जाड रही हो, अब ही देखा है मुझे, मैं तुम्हारे बाबा साइन से ऐसे बात करती हूँ, उससे समझाया, उफ अम्मा साई, एक तो उसने गुस्ता दिलाया है, और अब आप शुरू हो जाएं, मैं जा रहीं नीचे, वो हाथ दि लाती, कमरे से निकली जरीना, उसकी हरकत पर अफसोस के सिवा कुछ नहीं कर सकती थी, चौधरियों की हवेले में कहराम बर्पा हो गया, पागल हो गया ये उस लगई की पिछे, परीज जिस लमें, वापस आया, वजार चौधरी और सभी मर्द उसे लानतार करने को तयार बैठे थे, उचानता था, उसकी फैसले को यहां सराहने वाला कोई नहीं था, उसे अपनी ये जंग तनहा लड़नी थी, हाँ, मैं पागल हुआ हूँ, इसी पागल पन में इंसानियत भरे फैसले कर रहा हूँ, कैसी अजीब बात है न, कि मैं और्ट की पिछे लगकर अपन यू सारे गाओ के सामने हमारी नाग कटवाएगा, उसके फुपा करामर चौधरी गुसे से गूरते वजाया चौधरी से बोले, किसी मासुम कैसी गंदी रसमें बगर वज़े के अपने घर लाने और उस पर मार पीट करने से आपकी नाग नहीं कट़ती क्या, उसके जैसे वरीदी नहीं था जिसकी सफ़ागी को सब जानते थे, तुम जानते हो उसकी पादाश में, मैं तुम्हारे साथ क्या कर सकता हूँ, वज़ा चौधरी ने कड़ी नजरोसों से देखा, मैं रती बराबर फ़रक नहीं पड़ता, आपने जो कुछ मुझे नायत किया है, आप स पस नहीं जाओंगा, मैंने कुछ दिन पहले ही अपने पैसों से अपना अपार्टमेंट खरीद लिया था, जो काड़ी आपने मुझे के उपकी थी, कुछ दिन पहले उसके पैसे आपके अकाउंट में ट्रांसफर करवा दी है, अब ये काड़ी मेरी ही मलकियत है, बाकिया जादते से आँखे फार्ड़ों से गूर रहे थे, मुबारक हो, आप मेरी उमीदों पर पूरा उतरे, मुझे इस सबका इन था, कि आप इस वैसले पर ना से कि मुझे पर गुस्ता होगे, बलके हर तरह का तालुक कर लिहाज में बुला देंगे, मुझे जरा भी फसोस नही जिन्दगी में हर रिष्टा, जिन्दगी के हर मोड पर आपके साथ नहीं होता, मैंने जहां आदी जिन्दगी आप सबसे अलग गुसारी है, बाकी भी गुसार लूँगा, मगर दूआ करूँगा, अल्ला आपको भी हिदायत दे, अगर अलाद की नाफरमानी माबाप को त जिन्दगी बातों से साकित करता, वहां से जा जुका था, एकना बड़ा फैसला करने के बाउटर उसके दिल में, मोहोम सी उमीद थी के शायद, बहस मुबाहसे के बाद उसका बाप उसके फैसले को कुबूल कर ले, लेकिन उनके चहरे पर मौजूस सखती और लेज़े में कोई लचप ना देखकर उसे वहां से जाना ही बेहता लगा, जनान खाने में भी, उसकी मा के सिवा सभी गुस्टे से भरी बढ़ी थी, एक जनानी के हातों बेवकूब बन गया, पागलाना होते, उसकी दादी ने गुस्टे से भरी बढ़ी थी, उसे अंदर आते देखकर पट पड़ी, अमा साइ, क्या मैं अकेले में आपसे कुछ बात पर सकता हूं, तब को नजर अंदास करते सुगरा बेकाम से मुखाती हुआ, उस सबसे नजरे चुराती उठी, उसे लिए दालान के जानी बाई, क्या आप भी मेरे फैसले पर ना खुश है, उनका जहरा दोन कभी या आपाओं के नहीं, इनके आपने मुझसे हमेशा रापते में रहना है, उन्हें खुद से रिप्टाते और तमानियत भरे लहजें बोला, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ, उनकी बात पर सरस्चारी से मुस्कुराया, क्या हो तुम्हारी हमसफर बनने को तयार है, उनके सवार पर उसने उन्हें उन्हें खुद से अलग करके कंदों को थामा, आपकी ये दूआ, मेरे साथ रही तो वो मेरी हमसफर बन जाएगी, बस आपने मेरे लिए दूआ करते रहना है, कि जिस औरत ने मुझे जिन्दागी के असल हकीका समझाई, उसे अल्ला मिन नसी उसके लहजे में दर्खास के साथ साथ एक उसम था, यकीनन उस औरत से पहले आपकी दूआओं ने मुझे सवारा है, मैं खुश नसीब हूँ कि मैं एक बहतरीन औरत की गोद में परवान चड़ा, आज से पहले ऐसी महबत का इसार उसने कभी उनसे नहीं किया था, वो बेक थामकर अकीदा से चुमकर आँखों से लगाया, आज उसे अपनी मां की कदरों मन्जलत का अंदाज हुआ था, यो किस कदर अच्छी औरती, मेरे लिए दूआ गो रही का, एक आखरे निगाउन पर डाल करना मांके साफ करके वो मुर गया, वो दूर तक उसे जाता देखती था, और वादा भी किया था कि काम का लोट खतम होते ही, वो काओ का चक्कर लाजमी लगाएगा, हमने साबित के साथ जन गार्स को भी नश्रा और जनाब को शेयर छोड़ने के छोड़के आने के लिए रवाना किया, अभी वो काओ की उदूद से निकल नहीं पायती कि एक ब्रस्ट वे, ये क्या हुआ है, किसी ने किली बिचा रखी है, साबिर जो फोन पर मसरूफ था, एकदम गाड़ी के डानडोल होते ही, ड्रैवर से मुखातिब होते हुए रास्ते की जाने मुतवज़ हुआ, सरनाब और नश्रा भी परिशान सी, उसकी जाने मुतवज़ ही ड्रैवर ने फोरन ब्रेक लगा कर काड़ी रोगी, साब कुछ खत्रा लग रहा है, ड्रैवर की बात अभी मुँ में ही थी, जब जानियों के पिछे से एकदम उनकी काड़ी पर फारिंग हुई, सीटों के दर्मियान हो जो तुम दोनों, साबिर पीछे मुँ करके चिलाया वो दोनों अपने नकाफ समालती, फोरन सीटों के तर्मियान बैटी, उची उची जाड़ियों के बास, साबिर और उसके काड़ के लिए, अंदाजा लगाना मुश्किल था कि किस जानिब से गोलिया बरस रही है, मगर फिर भी वो अपनी पोजिशन समालते जो आवी फारि का कहा, उन दोनों की वज़े से उन गाड़ी छोड़ कर बाहर भी नहीं निकल सकता था उसी लम्में, उनकी गाड़ी की पिछे तीन चार गाड़ीों के रुखने की आवास आई, निकाल कर लाओ उस हरामजादी को, आने वालों में से एक की धार खासी बुलंती, चारों जा सामने उस साथ बंदे, जादा देर मुकाबला बाजी ना कर सके, गन मार कर उसके एक बंदे ने साबिर को शदीज जखमी कर दिया, बाकियों को भी उठा कर वो गाड़ीों में डाल चुके थे, क्या करें, नश्रा को माउलला हातों से निकलता हो मैसुस हुआ, दर्वाजा खुलका जाडियों में डौर लगाओ, जर्नाब की बादपास ने सर उठाया, सब भी आपस में गुत्थम गुत्था थे, उन दोनों ने हैस्ता से गाड़ी से निकलते जैसे एक गदम उठाने चाहे, दो बंदे, चीलों की तरह उन पजप्पे, भागने लगी थी, हर राम खोल, एकने चादा समय जर्नाब के बालों को मुठी में डगड़ा, रिटके से उसका नकाब की जा, जर्नाब कौन है तुम में से, दोनों को बेनकाब की, वो करक्तावास बोले, इसके पहले की नश्रा बेवकूफी में कुछ कहती, जर्नाब ने जीप कड़ा करके, अपनी जाने बिशारा किया, उठा उसे, उबालों से घसिर्टों जर्नाब को एक गाड़ी के चानि ले गया, छोड़ो उसे, नश्रा चिलाती फरफड़ाई, पैक इस साली को, इसके भाई के पास, दूसरे ने एक जोरदार थपड़ नश्रा की मुँपर मारा, उलटकर कट्ची स से दूर होती गई, ठाकार करोती भी लगती वापस आई, साबिर को हिलाया जुलाया, मगर वो शदीद जखमी था, बमश्किल उसे उठा कर गाड़ी तक लाई, अपना बैक टाटोला, सीटों के दर्मिया नीचे ही गिरा मिल गया, रोते वे उसमें से मुबाइल निकाला, वो अभी फैक्टरे से निकल कर अपने आफिस के जाने जा रहा था, आज भर जल्दी जाना था, ताकि जनाब और नश्रा को सही से वेलकम कर सके, एक अफ़ता बाद उसे देखना था, दिल की हाला थी और थी, आफिस में दाकिल होते, मुबाइल पर नश्रा का नंबर क्या हुआ है, लहजे में शदीद परिशानी थी, वो ले गए उसे, बिलग बिलग कर रो दी, नश्रा कहा है, क्या हुआ है, इसको ले गए, आप कहा है, उसने पहली बार उसे नाम से मुखातिब किया भी तो इस लमें जब नश्रा उसकी मुँसे अपना नाम सुनकर कुछ भी नहीं हो सकती थी, हम हम शेहर आ रहे थे, वो बहुत से लोग आए, पता नहीं कौन थे, फाइरिंग की, साबिर भाई को सकनी किया, सब कार्ड कुमार पीटकर जरनाब को लेकर चले गए, उसे लाते खुद पर गुसरा, सितम बयान कर रहे थी, बाबा साहीं, और असीद के पेशिन असर, ज्यादा असर ड्राइवर के साथ ही वाद दी जाती थी, आप परिशान नहों, मैं जानता हूं, इसमें घटिया हरकत किये, हैतिमाद के नाम पर, हमारे फीट में चुरा घुपा है, मैं निकल रहूं गाओं के लिए, उसे तसलिद देते बोला, अपने मैन पर बैठा, तिजदी से कल की स्लाइट्स स्यार कर रहा था, साथ ही साथ चाय के सिबी ले रहा था, अभी उसे काम करते ज्यादा वक्त नहीं हुआ था जब दोर बिल बजी, चाय ककब, सामने मुझूद टेबल पर रखकर लैपटॉप, सोफी पर रखकर और दर्वाजे की जाने बड़ा, की होल से देखा, मारिज मलिक खड़ा नजर आया, वो कुछ चौंका, कुछ सोच कर दर्वाजा खुला, तुम यहां अभी उसकी बात मुँमे ही थी कि वो उस पर जपता, वुसे से उसका गरेबान था में उसे घसीड़ता, वो अंदर लाया, बोल कहा है मेर पागल हो तुम, मैं, मैं क्यू सरनाप को अगवा करूंगा, सदमे से वो बोलता मारिज को, इसना में शदीद जहर लगा, ज्यादा एक्टिंग करने की ज़रत नहीं है, मैंने ही बेवकुफ की, मुझे मलिक साइंग की बातों में आकर तुम जैसे सांप को नहीं चोड़ना चाहिए था, वही कहते थे, तुम जरनाप को नुफसा नहीं पहुचाओगे, चब तुम मे जगारा आँखों से सिकूरता उसके टीतले उडा रहा था, मुझे क्या पढ़ी है जरनाप को अगवा करने की, बीवी है वो मेरी, उसके लजामात पर अपकी बारों गुस्ते से चिलाया, दोनों आँखों में खून लिये, एक दूसरे को खूर रह थे, उसकी बात पर मारि गीरी रखने के पावजूद ये कब हुआ, फ्लैश बैक, कहें, उसकी गुजारिश की बात सुनकर, कुछ पल जरनाप खामोश रही फिर जी कड़ा करके, बोली, तुम उसे मेरी खुदगर्जी समझो, मुझे नफस परस्त कहो, ये जो भी, मुझे फरक नहीं पड़ता, मै पागल अपनी मर्जी के बगर नहीं रहते, मुझे तुम्हारे नाम के साथ अपना नाम जोड़ना है, तुम मेरी महबत नहीं, मेरा जुनून बन चुकी हो, अजुनूनी इनसान कुछ भी कर सकता है, मगर फिर भी, मैं तुम्हारे आगे हत्यार डालते, तुम से सिर्फ इत तैयार हूँ, मगर मुझे सिर्फ इतना सामान बख़च दो, जनाब लब भीच गई, आँखे बन करके जैसे हिम्मत तमा की, मैं तैयार हूँ, एक गहरा सांस खारिच करते, आँखे कोल कर उसकी जानी देखे भी न बोली, नश्रा मूँ खोले, उसका एकरार सुन रही थी, तुम पागल हो, तो एक दम बढ़कर उसकी जानी नहीं, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, मुझे हर हाल में आने वाली नसल को ऐसी रस्मान से बचाना है, और वैसे भी इनकलाब लाने के लिए जान से भी गुजरना पड़ता है, यह तो फिर एक रिष्टा है मैं आपके साथ निकाह के लिए तैयार हूँ, लेकिन मैं कभी भी आपके साथ नहीं रहूंगी, ना ही इस रिष्टे को आप कभी मेरे और अपने दर्मियान लाकर मुझे किसी भी तरह बलैक मेल करने की कोशिश करेंगे, मेरी जिन्दगी यह आप से अलगी गुसरे की, मेर मुझे से आप किसी किसम की फरमाईश और मुईद नहीं रखेगे, मेरा और आपका तालुक अजनवियों से ज्यादा नहीं होगा, वो उसकी जाने देखने से गुरेस करते उसे अपनी शराय से आगा कर रही थी, मुझे मनजूर है, उसे जैसे अफ़ते अकुलीम की दौलत मिल गई, नशरा वरीग को देखकर रह गई, कोई इतना भी दिवाना हो सकता है, उसे इस लमे दिवाना ही लगा था, ऐसा दिवाना जिसे अपने नफ़ा नुकसान से वाकई, कोई कर्स नहीं थी, तुम मेरा साथ दोगी, अपनी जगे से उठकर उसके करीब आथ उसमें आ लमा वक्त हमारा और आपका पीछा करते हैं, वो वरित को इतला देने लगी, वो भी अपने चेरे से आंसो साफ करता उट खड़ा हुआ, ये उनियरसिटी तक में उसके बंदे मौजूद होते हैं, उसकी बात पर वो भी उल्चा, मगर मेरे आफिस में तो उसके कोई बंदे मौजूद नहीं होते न, या वहाँ भी, उसने कोई खुपिया कैमरा लगवाया हुआ है, वो लमा भर को मारिज के सेक्यर्टी से मतासिर हुआ, नहीं वहाँ ऐसा कुछ नहीं है, नश्रा ने उसे पुर यकीन लेज़े में कहा, तो ठीक है, कला आप दोनों मेरे आफिस में आ जाएगा, वक्त मैं आपको बता दूँगा, बाकी की कारवाई मेरे जिम्मे है, खुछ सोच तो उसने फॉरां से सब मौअमलात करती, ड्रीव ठीक है, अब आप जाए यहां से, वैसे मारिज को मालूम हो गया होगा, कि आप यहाँ है, पता नहीं वो क्या हाल करेगा, न आप में से किसी को तो नुकसान पहुचाने नहीं आया, करकल आप दोनों का यूनी होना जरूरी है, उसकी बात पर दोनों ने सरी लाया, मुत्मईन होते वो वहां से चला गया, तुम एक बार फिर सोच लो, तुम ठीक कर रही हो ना, नश्राने से किसी भी परिशानी मुत पहला होने से बचाने के लिए एक बार फिर पूछा, जब दरिया में चलांग लगा दी, तो मोजों से क्या घबराना, बस खुद को बचाने के जतन करने हैं, हाथ पाम आने हैं, उसकी बात पर उलेज़े भर के लिए कुमसुम हो गई, और अगले दिन उन्हें स्पेशल ल लोग पहले से मौजोद थे, कुछ उसी के अपने खास बाडिगार्ड और चंद एक उसके बहुत करीबी लोग थे, साथ में एक मौलवी भी मौजोद था, वो सब ऐसा ही तासूर पेश करके उसके आफिस आए जैसे वो किसी और यूनी के बंदे हैं, और वरीद के महवानो की हिसे से उससे मिलने आये है, निकाह नामा आप फिल कर चुके है, सर पर डुपटा लियो, सपाट चहरे के साथ, वहां मौजोद थी, उसके सवार पर मौलवी ने हैरानी से दुलहन को देखा, जो दुले मौ के साथ, शकल पर कोई भी तास्र दिये, सामने मौजूद कुरस इससे बात कर रही हो, अजीब या आसियत भरी खोकली हसी थी उसकी, ये जैसे कहती है, वैसे ही इस निकाह नामे को फिल कर दे, मौलवी से मौलवी से मौकातिब होते है, उसने कहा, दस मिनट के अंदर फॉर्म फिल होते ही, किसी रोबोट की तरह उसने कुबूल है, अच्छा हल कर रही हो, जिसके नतायच की उसे कोई परवाना थी, जिस खामशी के साथ वाई थी, उसी खामशी के साथ वो दोनों, उसके आफिस से जा चुकी थी, मेरे पास इस वक्त इतना वक्त नहीं कि मैं तुम्हे इस निकाह नामे का माजरा बताओं, मुझे भी निकल बन करते, मुबाइल उठाते, मारिज से मुखातिबा जो कब से साकित खड़ा था, क्या तुम जानते हो, कहा होगी, पास से गुजरते, वरीद का बादू थामकर उसे रोका, मारिज के पढ़ने वाले तोड़दार थपड़ से उसका मुझ सूच चुका था, उसके सामने आ जो भूर चुका था कि अभी, थोड़ी देर पहले मारिज ने किस पुरी तरह उसे मारा, उसका गिरेबान तक पकड़ा, वो अपने महबूख के भाई को, मार्फ किये, उस लमें उसे तसलिए दे रहा था, उसके साथ नरम अंदास में बात कर रहा था, अगर तुमारे वालों की हरकत हुई तो याद रखना, वरीद, मैं तुम्हारा खांदान बरबाद कर दूँगा, इसका हाथ जटा कर अपनी सुर्क होती, आंकों से से वौन किया, अगर ये मेरे घरवालों का काम हुआ, तो यकीन जानो, तुमसे पहले मैं उन्हें बरबाद कर दूँगा, तुम्हारी ही नहीं, मेरी भी इज़त है, बस इतना चान लो, वो वरीद के लिए इतनी है मैं जैसा के सांस, मैं खुद को खतम कर लूँगा, मगर उस पर कोई आँच नहीं आने दूँगा, उसकी आँखों में फिनहा, सचाई और महुबच देखकर मारीज के तासुरात ए मारीज के सामने खड़ा था, मारीज ने सर इला खरवापजी की राली, वह भी उसके पीछे अपना फलیٹ लॉट करता, तेज़ी से अपनी गाड़ी के जानी बळा, मारीज की, गाड़ी निकलने से पहले, उस जनशे अपनी गाड़ी निकाल कर ले गया, हेलो वरी चोधरी क पिछा करो अपने बंदे को फोन मिलाकर उसने हिदायत दी उसे अब नश्रा के पात जाना था उगारी भगाता उस हुस्पिटल में पहुंचे जहां नश्रा साबिर को लेकर पहुंची थी इसके पहुचने से पहले वाली कयास और जरीनों वहां मौझूद थे उनके चन्ड अहम बोडिकार्ड भी उनके आसपास थे उन्हें सलाम करता एक पहर बरसाती नश्र उसमें नश्रा पडाली जो बेंच पर बैठी कुछ पढ़ने में मसरूफ थी चहरा नाकाब में पोशिदा था कैसी तवियत अब साबिर की उसमें मली कयास से पुछा अभी कोलिया निका मुझे बढ़ा चौदरी के अलावा और किसी का काम नहीं लगता वो अपना शक बताने लगे असीद इसी सिस्सरे में मसरूफ है उन्होंने मजीद बताया मारिज ने सर लाया नश्रा उसी की जानिब देख लए थी उसने उसे सलाम करना भी जरूरी नहीं समझा था परित के पास कहे थे तुम कुछ पता चला उटकर उसकी जानिब आई मारिज ने कोई जवाब नहीं दिया मुझे आप से कुछ बात करनी है आप बाहर आएगी उसका सपार्ट और बेल अचक लेजा नश्रा को अजीब सलाका उसा रिलाती उसके साथ बाहर की जानिब आई करीब करती आपने आँखों से निकलती चिंगाईयों से उसे जलसाया हाँ उसका तनफुस बढ़ा एक दम उसे जटके से खुस से दूर धखेलता हाथ का मुका बना का सामने दिवा पर जोर से मारा नश्रा उसकी हरकत पर उच्छल कर रह गई हौफस उसे देखा जो जबत क कि निकाह का सच क्या है गड़ दे अब और कोई बहाना एक दम उसका बाजो अपने हाथों की सफ गिरफ में लेते उसे जोड़ा मुझे सच जाना है कि निकाह कब और कैसे हुआ नश्रा थूख निगलते उसे एक एक बात बताने लगे किस कदर खुदकर्स है आप उसे मौत के मुं में धकिल दिया है वो दबे दबे लज़े में चिका क्या रहे है मारिच मैंने ऐसा कुछ नहीं किया सिर्फ उसका साथ दिया था वो उसकी अपने बाजों पर बढ़ती हुई सफ गिरफ पर रुहास हुए क्या मेरी जिन्दगी को बरबाद करके भी आपको सुकुर नहीं मिला जो मेरी बेहन की जिन्दगी भी बरबाद कर दी आपने उसने आप पर भरोसा किया मैंने आप पर भरोसा किया ये सिला दिया आपने मैंने आपको कहा था नश्रा कभी मुझे धोका मत दीजेगा मगर मेरी बेवकुफी थी कि आप पर अंधा इतिमाद किया उसे जोडते उसकी वूख को खायर कर रहा था आंसों उसकी आँखों में ठहर वो बेकीनी से उसके गुस्से से भरा चेहरा देख रही थी शुकर करे मैं आम मर्द नहीं मैंने आपको कहा था मैं कभी औरत पर हाथ नहीं उठा सकता अन्ना कभी उठाऊंगा लेकिन आप कोशिश कीजिए काईंदा मेरे सामने ना आए महबत और अइतिमाद के नाम पर आपने जो वार किया है वो मैं एतनी आसानी से नहीं बुला सकता जब ड़े भेंच कर उसकी आँखों के तासुरा से अंचान उसके कानों में सूर फूंक रहा था क्या किया है मैंने बताओ क्या गुनाह किया किसी की मदद करना तुम्हारे नजदिक अगर गुनाह है तो हाँ मैंने ये गुनाह किया है इंसानियत के नाते किसी की मदद करना गुनाह है तो हाँ मैंने ये गुनाह किया है मैंने तुमसे इसलिए छुपाया क्योंकि तुम वरीद पर इतिमार नहीं करते थे तुम्हें मालूम होता तो तुम जन्नाब को डांटते शायद वरीद को भी नुकसान पहुंचाते हूँ तो शक्स सिर्फ उससे महबद करने के गलती कर बैठा है जिसे तुमने नहीं समझ सकते इसलिए कि तुमने मुझसे कभी कोई महबद की ही नहीं तुमने सिर्फ पाज़ अदा किया है एहसान चुकाया है बाबा साइंका उसके सकत किरफ़ से खुद को छुडाते वो बिलग बिलग करोई मैंने कहा था ना तुम जन्नाब के लिए बहुत टची हो मैंने गलत नहीं कहा था वो अपने अंदास के सही होने का उसे बताने लगी क्यों आपने मुझे इस बात के बारे में नहीं बताया मैं किसी और तरह उसकी इफादत करवाता आपकी वज़े से आज वो कहा है हम मेंसे किसी को नहीं पता किस थाल में है किसी को नहीं मालूम वो फिर से उसे मौर्द अज़ाम ठहराने लगा मेरी वज़े से क्या मैंने उसे अगवा करवाया है वो तासुक और हिरानी से उसे देखते बोली काश ये पता चल जाए तो जिन्दा नहीं चुड़ूँगा उसे मगर ये बात अटल है कि आपका और मेरा अब कोई तालुग नहीं इतनी आसानी से वो उसकी जात को अपनी जिन्दगे से निकाल गया मैं सारी जिन्दगी की जूटी औरत के साथ नहीं गुजार सकता जो मुझसे बाते चुपाए और जिन्दगी को बार बार इस मोर पर ले आए जहां मुझे उससे महबत करने पर शर्मिन लगी हो नशना आंखे खोले उसके मुझसे निकलता जहर अपनी ले सुन रही थी बहुत बड़ी बात कह रहे हो तुम मारिज गमो गुसे से बेहाल उन जाने क्या कह रहा था वो वाकर नहीं जानता था उसकी जानिब एक खामोश मगसर दिनिगा डाल कर वंदर की जानिब बढ़ गया असीद पुलिस को लिए उस तड़क पर मौझूद था जहां से जनाब का अगवा किया गया था पुलिस वाले ने गोली का खोल उठा कर असीद को थमाया ये तो इमो की गोलिया हैं उचोंका ये सब महंगी पिस्टल थी जिसे बड़े बड़े लोगों के अलावा आम लोगों को रखने के उकात ही नहीं होती असीद के पास उसका लैसंस था इसके अलावा उनही दिनों वरीद के बड़े भाई वलीद ने भी इस पिस्टल का लैसंस लिया था असीद इसलिए जानता था कि एक दिन दोनों को ये लैसंस इशू हुआ था और दोनों मिनिस्टरी आफ इंटरियर के आफिस में मौजूद थे उनके अलावा यहां दोर दोर तक गाओं के किसी और बंदे के पास कीमों मौजूद नहीं थर ये वलीद चौदरी की गन से निकली वी गोलिया है वज़ा चौदरी का बेटा वो गुस्से से बोला ये उसी खबीज का काम है आप उसके खिलाफ पच्चा काटे उसकी बात पर पुलिस ऑफिसर कश्मकश में नजर आया मैं बकवास कर रहा हूं क्या वो जुनला कर बोला लेकिन वज़ा चौदरी पर हाट डालना इतना आसान नहीं है सर मुच किचाए इतने पैसे चाहिए मैं देनों को तयार हूँ तूसरी बात अगर ये गन वली चौदरी के पास मौजूद ना हुई तो मैं पच्चा वापस लेने को तयार हूँ वो खुदातिमादी से बोला जी सर जैसे आप कहते पुलिस वाले को मानते ही बनी शाम तक साबिर को होश आ चुका था मगर बहुत खुन बहने की वज़े से खुन की बोतले लगाए जा रही थी मलिक आया से कहने पर नशा को जो खराश आई थी उनके ट्रिट्मेंट के बाद उसे घर भेट दिया गया इस तुल्की के बाद मारी चुरू दोनों एक दुसरे को ऐसे नजरनदास कर रहे थे जैसे एक दुसरे को जानते ही नहों उसके हवेली वापत जाने पर मारी ने सुका सांस दिया उसने जिन्दगी में खुद को इतना वेबस कभी महसूस नहीं किया था इतना अप कर रहा था उसमझता था अब सब ठीक होने वाल रगा है उन सब की जिन्दगी नॉर्मल हो जाएगी मगर क्या पता था एक फैसले की बादाश में उसकी बहन को इतना बड़ा भुगतान पड़ेगा उसे मालुम हो जाता कि जन्दगी यह उदाओं पर लगाने रगी हैं तो कभी उसे वरीद से निकाह नहीं करने देता एक रसम खतम करने के लिए उस सारी जिन्दगी एक नापसंदीदा बंदे से जुड़ी रहेगी जिसके साथ रहने जिससे तालुक जोड़ने को वो तयार नहीं ये अकल की बात थी ये कम अकली की उसे नशना पर भी इसलिए शदीद कुस्ता आया कि वो अगर पहले बता देती उसे इतिमाद में ले लेती तो जर्नाब को हर मुम्किन कोशिश करके ऐसा कुछ भी करने से रोक देता मगर अब अब तो वो नजाने कहां थी वो शदीद इस्तिराब के आलम में हॉस्पिटल में मौजूद था किस बढ़ते पे तो चोधरीयों की हवेली जाकर उन्हें ललकार था कोई सबूत उसके पास नहीं था कि उसी ने जर्नाब को अगवा करवाया है हेलो सर अभी वो अपनी ही सोचों में गुम हॉस्पिटल में बेंच पर बैट था तो उसके बंदे का फोन आया जिसे उसने वरीद के पीछे लगाया था कुछ मालूम हुआ वो कहां गया है नजाने कि उसे अभी भी वरीव पर शक था कहीं उसी ने कोई गेम न खेलियो तर वो अपनी हवेली ही आया है कि बात सुनकर वो खामोश हुआ अगर उसे अगवा किया होगा तो हवेली तो नहीं रखेगा तुम वही पर मौजूद रहो जब तक वो बाहा ना आए और मुसलसल उसका पीछा करो वो अभी भी किसी नतीजे वर नहीं पहुंचा था उसका फोन बंद करते इसने असीद को फोन किया कुछ मालूम भा उसके लहजे में कास थी असीद ने कोली के खौल वाला साब मौमला उसे बताया मैं छोड़ूंगा नहीं उसे उसकी बात सुनकर लहसे भर में उसका चहरा सुखवा अभी हम सिर्फ इल्जाम की बनियाद पर उसे इंवाल कर रहे अभी पूरा सबूत हमारे पास नहीं है इसलिए कोई बेवकूफी मत करना मारिच असीद ने उसे समझाया अभी उनके हवेली प्रूप करने की जूरत नहीं है असीद ने उसे तंबिया की जी उफक्त इतना ही कह पाया उटकर साबिर के रूम के चानी बढ़ा जहां मल्कयास मौजूद थे उने सारा किस्ता बताया अगर यह उन चोहत्यों की हरकत है तो यह बचेगे नहीं इस बार उनके नरम चहरे पर भी इस लमें गुसे के तासरात थे वो इस लमें शदीद तकलीफ मुब्तिला थी उसे यहां चार गंटे पहले लाया गया गाडी बिठाया भी बालों से कीच कर था और गाडी से उतार कर भी उसे उसी वहश्याना अंदाज में था अभी वो अपने सर को हिला रही थी के नकाब में एक टेल डोल रखने वाला मर्द अंदर आया और उसे थपड़ों गूंसों से मार मार कर अद्मुवा कर दिया वो अभी अपना उसूर समझने से कासिर थी कि आने वाले की फंकार पर सब समझ में आ गया क्या समझती थी तू मेरे भाई को पागल बना कर जो चाहेगी करवा लेगी वो पागल बना था हम नहीं बड़ी खवाईश है तुझे वनी की रसम खतम करने की अब तो अपनी इस खवाईश पर ना सिप पच्टाएगी बलके तू हमारे सामने रोएगी गिर गिराएगी मगर तू फिर भी हमारे कहर से बच नहीं पाएगी यहां से भाग गई थी क्या सोज के भागी थी तुझे कभी पकड़ नहीं सकेंगे वो शक्स उसका सूजा मुँ अपने सक्स हाथों के गिरास में पकड़ कर उसके मुँ को मतादित बाद जटक रहा था सरनाव को लग रहा था उस मर्द के भारी हाथ की मार खाकर सूज गए थे पन पटी के एक जानिब से जिल्द पट चुकी थी जहां से खून डस रहा था तुम मेरे टुकड़े करके भी कहीं फैंक दोगे तो मैं तुम्हारे आगे नहीं गिलगडाऊंगी वो उसका तमसकर उडाती तुम क्या करने आए हो तुम उसे मर्दान खाने में आते देखकर उसे पूर कर बोले जर्नाब का आए गुसे से मुठी हम बेचे वो उनके सामने संकर खड़ा था कौन जर्नाब वो अनजान बने इतने बचे नहीं है आप अन्ना आपकी आताश ते इतनी कमजोर है कि जिस लड़की के बास भरे मजमे में आपके बेटे ने बकौल आपके आपकी ना करपाई थी उसका नाम इतनी जल्दी आप परमोश कर जाएगे अभी हफता भर भी नहीं हुआ इस वाके को जहन पर जोर दे आपको अच्छी तरह याद आ जाएगा मैं किस जर्नाब की बात कर रहा हूँ वो मुफस्ल जवाब देते वो शदीद तुल्क हुआ था मुझे क्या मालू कहा है तुम तो दे आया थे उसे उसके खांदान में तो अब यहां क्या करने आए हो मलिकों की हवेली जाओ और उन से पूछो टांग पर टांग रखे रहुना से बठे अपने मुचों और दाड़ी को उंग्रियों से सहला थे एक कबर उच्छा कर अपने सामने खड़े वरीद को तेज नजरों से देख रहे थे वो सुबह तक वही थी से रास्ते से आपने अगवा किया है वो चिला कर बोला अरे वह खूब इंसाम लगाया है किसी यार के साथ बाबा साही उनके बात पूरी भी नहुईर के उसकी धार पर वो खशुनत भरे अंदास में उसे देखने लगे बीवी है वो मेरी दान पर दान जमा कर बोलते उसने उनके सर पर धमाका किया तो पागल है चांग एकदम नीचे रखते वो खड़े होकर उस पर जखते उसने जटके से खुद को उनसे छुड़वाया मेरी बीवी मेरे हवाले करे वना जो लिहास में बरकरार रखना चाता हूँ तो नहीं रख पाऊंगा उनकी सुर्ख आंखों में अपने गुसीली नजरे कारे वो जिस अंदाज बोला उन्हें लर्जा कया देखो मैं वाकर नहीं जानता हूँ कहा है उसके कंदे पर हाथ रखते उसे शांत करने लगे वरीद ने एक बार फिर उनकी हाथ अपने कंदों से जटके मैं इस वक्त सिर्णाब का शोहर हूँ मुझे मेरी बीवी अभी और इसी वक्त चाहिए कहां रखिये मुझे बताए मैं खुछ जाऊंगा उसके पास वो कती अंदाज बोला मैं नहीं जानता हूँ कहा है उन्होंने नजरे चुराई मैं आखरी बार पूछ रहा हूँ कि वो कहा है इसके बार जो कुछ इस हवेली में होगा तो एक इबरत बन जाएगा वो फंकारा इसलिए में सेंटर टेबल पर धरा उनका मुबाइल बचा इससे पहले कि वो फोन उठाते वरीद ने उनसे भी पहले छपट कर उनका फोन उठाया दूसरी जानिब बलीद था ऐसा मारा है इस इंकलाव की बच्ची को कि इतने ही दिन उट नहीं पाएगी पिशाद मरी जाए अगर ठीट ना हुई तो और जोश में अपनी जाने से बचाहर चाधरी को अपना कारनमा बता रहा था इस बास से अंचान के दुसरी जानिब उसकी अपनी मौत खड़ी थी तो फिर याद रखना इससे कही ज़्यादा मैं तुझे ऐसा मारूंगा कि तू मौके पही दम तोड़ देगा काएं तू बोल जलील इनसान कहां रखा है मेरी बीवी को और चिला कौन वलिद का चरह लमा भर को फक हुआ उसके बाप के फोन से तो वरीद के आवाज आ रहे थी तेरी मौत वलिद अगर मेरी बीवी को कुछ हुआ तो याद रखना तू जिन्दा नहीं बचे का मेरे हाथो बोल खबीज का है मेरी बीवी नहीं तो तेरी बीवी और बच्चे मेरी तहवील में है उसके अंदर से आज वही सफाक वरीद फिरसे जागा था जिसे जर्नाब के इश्क ने थपक थपक कर सुला दिया था मगर इस लमें मौमला उसके इश्क था देख वरीद मेरी बीवी और बच्चों पर नजब तक नहीं डाला वो खौब से कपकपाते लजम बोला वो फोन थावे फौरण जनान खाने के जाने के जाने तेज तेज कदमों से बढ़ा वजहार चौधरी उसके पीछे पीछे उसे रोकने के लिए बढ़े वरीद इस लमें हुस्से से पागल हो रहा था भावी का है सामनी हॉल मौजूद अपनी माँ से पुछा वरीद को यूँ इस वक्ग उसे में आते देखकर वो जितना हैरान होती कम था वरीद मरियम को कुछ नहीं कहोगे तुम वजहार चौधरी चिलाते उसके पीछे आ रहे थे क्यों क्यों कुछ न कहूँ आप मेरी बीवी को टफाए मेरा सौकॉल भाई उसे जानवरों की तरह पिटे और मैं उसके बीवी वच्चो को कुछ न कहूँ और धाड़ा मुड कर वजहा चौधरी को खुंकवार नजरों से देखा मैं मैं बताता हूं तुम्हे वो कहा है उसका रास्ता रोक कर बोले शहर के करीब फॉर्म हाउस में है उनके बाद पस मुबाईल वाला हाथ मिकने की अंदाज में नीचे किया फिर पूरी कुवा से उनका मुबाईल सामने दीवार पर दे मारा दूआ कीजिये का मेरी बीवी बच जाए नहीं तो मैं यहां फून की नदिया पहाने में एक सेकंड की ताखेर नहीं करूंगा उनके जाने उमली उठाकर उन्हें वान करते वहां से भागने के से अंदाज में निकला काड़ी में बैटते ही मुबाईल हाथ में लेते तेजी से नंबर मिला है मार्च इस वक्त असीद के साथ प्रीस स्टेशन में मौझूद वलीद चोधरी के किलाफ एफायर कटवा रहा था सारे मौमला अभी तैप आ रहे थे कि इसकी मुबाईल पर वरीद का नंबर जगमगाने लगा उसके फ्लैट से निकलते वो दोनों एक दूसरे को अपना नंबर एक्चेंज कर चुके थे हेलो वो एक्सक्यूस करता फुलीस ओफिसर के कमरे से बाहर आया वरीद बात कर रहा हूं वलीद चोधरी के गाड़ी का नंबर मैं तुम्हें भेज रहा हूं और साथ ही उसका मुबाईल नंबर भी जितनी जल्दी हो सके उसे ट्रेस करके उसके चीतले उड़ा दो इंतही रेश अंदाज में गाड़ी को फॉर्म हाउस जाने वाल रास्ते पर डालता वो साथ साथ मारिज से भी बात कर ला था इसका बस नहीं चल रहा था कि वलीद को खुद अपने हाथों से मौत दे मगर इस वक्त किसी भी सुरात उसे जर्नाब के पास पहले पहुशना था और उसका बदला लेने के लिए वरीद के लावा भी एक शक्स मुंतेसर था और वो मारिज के लावा भला और कौन हो सकता था तुम उसे जान से मारो चाहे सिसका सिसका कर, चाहे उसे उल्टा लटका दो, जितना बुरा उसके साथ कर सकते हो, करो, वही जर्नाप का मुझरिम है मुझे नहीं मालूम उसने जर्राव को मार मार कर किन हालों तक पहुँचा दिया है मेरा इस वक्त जर्राव के पास जाना जरूरी है तुम वली चोधरी तक पहुँचो उसे नहीं मालूम था इतनी पिच्डी सरक और पेगडंडियों पर वो कैसे बढ़ाता हो गाड़ी लेका जा रहा था उसकी हातों की गिरफ्ट स्ट्रिंग पर सखत सखतर होती जा रही थी मेरे पास उसकी गाड़ी का नंबर और उसका फोन नंबर दोनों मौझूद है मारिज किसी को भी पताय बगर फूली सिस्टेशन से फौरी निकल खड़ा हुआ उसका फोन बन करके तेज़े से एक और नंबर डायल किया वली चौधरी का मुबाइल नंबर ट्रेस करो वो कहा है जल्दी और पांच मिनिट के अंदर बताओ अपनी कारी स्टार्ट करते उसने चौधियों के लाके के जानिब कारी दोड़ाई तो यहीं कही होगा उसके फॉर्म हाउस का भी वो पता अच्छे से जानदा था थोड़ी दिर में उसे पूरी लोकेशन केर हो चुकी थी वो वहीं एक करीबी लाके में बने अपने गुरों के अस्टबल में मौझूद था वरिद के गुस्टे के बास फिलाल उसने वहां कयाम करना ज़रूरी समझा वरना उसकी मौत वरिद के हाता यकीनी थी मारिश की गाड़ी फरराटे भड़ती वचा चौदरी के अस्टबल के जानिक जा रही थी साथ साथ मुससल वो कुछ और लोगों को भी वहां पहुँचने की अदायत कर रहा था अभी रात तक वापस नहीं जाना वरीच शदीद गुस्टे में है तो मिसे कोई भी अगर यहां से निकला मैं टांगे तोड़ दूँगा उसकी वो शदीद इस्कराब में इदा से उड़ा टहर रहा था उससे पता कैसे चला उसकी परेशानी इस वक्त रूट पर थी और वो उसकी बीवी भी है कब शादी की उसने बहुत से सवालार उसके दिमाग में सर उबार रहते जिनका इज़ार वो अपने बंदों के सामने वक्तन पॉंक्तन कर रहा था कल सुबह होते ही हम यहां से शहर निकल जाएंगे मुझे नहीं पता वो खबीज लड़की किस हाल में है लेकिन वापस जाना खतरे से खाली नहीं मुठियां खोलते बंद करते वो उन सबसे मुखादी था जो हुकम सरकार आपका उन में से एक बंदा बोला उससब इन बड़े लोगों की जी हुज़ी करने के लावार करी किया सकते थे सरकार आप कुछ देर के लिए बैट जाए उस सब हाद बादे उसके इड़कित खड़े थे एक चार पई पर बैटकर गाउन तक्ये से टेक लगाए एक टाउन दुसरी टाउन पर मोड़कर रखके पाउं जुलाता हो मुसलसल वरीदर उस बजाथ लड़की के बारे में सोच रहा था डर के मारे हविली इसको फोन भी नहीं कर रहा था कि अगर किसी को मालुम हो गया कि वो कहा है तो ये नहों कि वरीद को भी मालुम हो जाए वो अपने हिसाब से ऐसी जगे पे आया था जहां तक किसी का दिमाग फिलाल नहीं पहुंच सकता था मगर वो ये नहीं जानता था कि जब मौत आई हो इनसान को उसी मुकाम पर लादी जहां उसे इस शक्स को अपने कब्से में करना होता है वो गाउं तक ये से टेक लगाए उंग रहा था जब तीन गारिया तीन चार गारियों की आवाज ही चौंक कर उठा कि सभी गार्ज भी अलर्ट होकर खड़े हो गए दूर उड़ाती हो गारियां उसी जानी पार रही थी पर अग्दम उड़ बैठा खौफ से उन गारियों को अपने करीब से और करीब तर आते देख रहा था उससे कुछ इफासे पर उरुकी ठक ठक सब गारियों के दर्वाजे कुले जिन में से लगभग कोई तीस के बराबर गार्ज साथों में गंस थामें बाहर आये वो खौफ से आंके फारे तर्मियान वाली पिजारों में से मारिज मलिक को तर्ते देख रहा था प्राउंड शलवार कमीज पहने तंदों पर सेयाश और शादर डाले शदीद गुस्ते में गारी से बाहर आया जोड़दार धमाके से गारी का दर्वाज़ा बंद किया वलीद के कार्स उनके जानी बंदों के ताने खड़े थे गली इस इस इनसान उसकी खून चलकाती आंके वलीद को हवास बाफता कर रही थी तो अपने कार्स के पीछे चुटने की नाकाम कोशिश कर रहा था क्या समझाता तुने लावारी से मेरी बहन जागी रे तेरी हम के जो तू करेगा तू बच नहीं पाएगा मर्द है तो अपने गजर्गों के पीछे से बाहर आ मेरे सामने खड़ा होकर मुझसे बात कर अरे औरत पर हाथ उठा कर तू खुद को मर्द समझता है फाहिस ताहिस ता उसकी जाने बड़ता उसे ललकार रहा था उबोल नहीं रहा था उधार रहा था लमे वरीद के अलफाज उसके कानों में अब भी गूंच रहे थे नजाने ज़र्नाब किस हाल में है उसका बस नहीं चल रहा था वलीद चौदरी के चीत्वरे उड़ा दे हाँ मारा है मैंने उसे क्या कर लेगा तो उसकी बातों पर जजबाती होता अपने बंदों के पीछे से बाहर आया गन हाथ में थामे उसका रुख मारीज के जाने कर रखा था ना ना इस क्यूने को हाथ में लेकर मुझसे बात ना कर मर्द है तो अपने बाजू पर एकिमाद कर हाथ लगा मुझे इसी तरह मार जैसे तुने मेरी बेहन पर हाथ उड़ाए हाथ उठा वहलक पार के चीखा मारीज का इस कदर उगुस्ता उसके अपने बंदों ने भी पहली बार देखा था उन सब को आज अंदाज हो गया था कि जन्नाब उसके लिए क्या हिस्यत रखती है अरे मेरे घर की इज़त पर हाथ उठा कर तू समझता है कि तू छुट जाएगा मुझसे तेरी मौत हूँ मैं देख अच्छी तरह मुझे अपनी तरह इशारा करता हो वलीद चौधरी पर पैदर पे अपने लबजों के वार कर रहा था वलीद चौधरी ने अभी भी गन नीचे नहीं की थी नीचे कर उसे मारिज उसकी जानी उमली उठाकर गन नीचे करने का इशारा करते फिस से चिखा अगर तू ये समझ के आया है कि तू मुझे मार देखा तो याद रख तू मेरा बाल भुबेका नहीं कर सकता ये सब मेरे एक इशारे के मुंतजर है यहां मैंने इशारा किया वहां ये तुझे भून के रख देंगे उनीडर अंदाज में मारिज की घुसेली आँखों में आँखे डाल कर करक्तेगी से बोला मारिज के बंदे भी वली चौधरी के बंदों पर बंदूक ताने खड़े थे ये लड़ाई मेरी और तेरी है अभी इन बच्चों को इंवाल ना कर और तमस्कर उड़ा कर बोलता एक दम वली चौधरी पर छप्रा था वो बेहत चौकरना होने के बावजूद मारिज के दाओं पेट को समझना सका उसकी गन वही जमीन पर गिरी और उसका वही बाजू मौर कर मारिज ने उसकी गरदन पर अपने फौलादी बाजू की सख्त गिरफ्त में गिती इससे पहले के वलीच चौधरी के दो बंदे मारिज पर फायर करते मारिज के दो चौकन्दा मंदों ने फायर खोल कर उन दोनों को मार गिराया इतनी होश्यारी अच्छी नहीं होती मारिज ने एक दोरदार मुपका उसकी कमर में मारा वो बिल्बिला कर रह गया हाथ कैसे लगाया तुने मेरी बहन को उसके बाजुक गिरफ्त उसकी गर्दन पर इसकदर सखत से सखत तर होती जाए थी कि वलीच को लगा अब उसकी गर्दन की हटी तूट जाएगी उसकी आंके उबल कर बाहर आए थी तुम सब अपने हत्यार नीचे किराओ उसे इसी तरह काबू में लिये मारीच उसके बंदों पर चिखा अपने हाकिम का ये हाल देखा उन्होंने मेकने की अंदाज में अपनी बंदों के नीचे जमीन पर रखी पकर लो इन सब को और तुम सब इनी लेकर यहां से चले जाओ और अच्छी तरह उनकी खातिर करो अपने बंदों को कम देते वो वली चौदरी को वही से काबू किये वे था उसका तनाफुत बुरी तरह बिगड़ रहा था मगर मारीच को परवा नहीं थी चंदी लमों में उसके बंदे वली चौदरी के बंदों को लिए वहां से जा चुके थे अपसी फोथ था और उसका शिकार उसे अपनी गिरफ्त से आसाद करते चंद साथे लेने का मौका दिया वो खांस दोवा दोरा हो गया मारीच ने अपनी चादर कंदों से उतार कर चार प्याई पर रखी वरीच चौदरी के समलने तक बाजू फोल्ड किये और साथ साथ माथे पर तेयरी चड़ाए उसे देखता रहा जो जमीन पर दोरा होकर बैठा था अभी वो सीधा भी नहुपाया था कि मारीच ने उसे बालों से पकड़ का सीधा किया और फिर मारीच जिन्दगी में पहली बार दरींदा बना उस बेदर्दी से समारा जितनी बेदर्दी से उसमें जर्नाब को मारा था उसकी आँख से पून रसने लगा मारीच के मुको की मार इसकदर सखत थी कि वो अद मुआ मुट्टी में ल्टपत हो चुका था मारीच ने उसके मात्य के करीब सर के बाल अपनी सखत मुट्टी में जखड़े थे ऐसे मारा था तूने मेरी बहन को उसके मूँ से अलफाज नहीं जिंगारिया निकल रही थी वलीद के जबरे चटक गए उसके मूँ से खून निकल रहा था मुझे मुझे माफ कर दो वाद मुआ हुआ भूआ बमश्किल हाथ जोड़े बोला तुछ जैसो को माफी नहीं मौत मिलती है उल्टे हाथ का एक जोड़दार थपर उसके मूँ पर मारा उल्टा लिटा कर उसकी बाजु कमर पर लगा कर उसके कंदे और बाजु के जोड़ पर जोड़दार कौनी मारकर से जोड से अलग कर डाला उबलबला कर रह गया तुझे मालू होना चाहिए था कि वो लड़की सरफराज मलिक की बेटी मारिज मलिक की बहन है और वरीद चोधरी की बीवी थी जिसे तूने हाथ लगाने की गलती की अब इस गलती को सुधाना है है ना उसके सर के बालों को सर की पुछत से पकड़ कर उसका मुख मिट्टी में पै दरपे मारा मैं जानवर बनता नहीं मगर तुछ जैसों के लिए यो धरिम्दा बनने से दरीग नहीं करता चाकु निकाल कर वरीद नोसे सीधा करते उसके दिल के आर पार कर दिया चाकु निकाल कर वरीद चोधरी की कमीस के दामन से साफ किया बाजू फोल्ड करके पसीना साफ करके उसके मुर्दा वजूद के करीब भुका 4 पैसे चादर उठाकर जार कर गर्दन के गित लपे थी एक निगाहें गलत उसके वजूद पर डालने बिना अपनी गाड़ी के चाने बढ़ा ड्राइविंग सीट का दर्वासा खोल कर बैठा किसी को फोन किया इस मर्दूत की लाश यहां से उठाकर उसके बाप को भेटो स्प्रिंग पर गिरफ को सक्त हुई गार्ड रीबस की जिस तरह धूर उड़ाता आया था वैसे धूर उड़ाता वहां से चला गया फॉर्म हाउस के बाहर मौजूद कार्ड उसकी गार्ड इसकदर रेश अंदास में वहां आते देखकर कुछ हैरान और परिशान हुई गेट के आगे गार्ड रोख कर उसने शिशा निचे किया गेट को लो हुक्मी अंदास में बुला गार्ड ने तेज़ी से गेट खुला उसे हिदायत मिली थी कि वलीड चौदरी और वजाहा चौदरी के अलावा वहां कोई नहीं आएका मगर वलीड को देख और वहां वो कुछ उचने की घुस्ता की नहीं कर सकता था उसकी घुस्ते से सब भी वाकित थी लहाजा उसने फौरण गेट वाकिया उसकी गार्डी फर्राटे भरती रहाशी इस्ते के जाने बड़ी अच्छा खासा अंदर जाकर रहाशी इस्ता जुरू होता था उसने वो भी मिंटों में त्रै किया गार्डी कुछी दूर खड़ी करके धमाके दार अंदाज में गार्डी का दर्वासा बंद करते अंदर बढ़ने लगा मगर बाहर मौजूद गार्ड्स में उसे वहीं रोका आगे से हट जाओ नहीं तो बहुत बुरा सुलुक करूँगा उन्हें दाख़ी दर्वासे के आगे खड़े देखकर वो आँखे निकालते बोला साथी साथ अपनी गन निकालकर उन पर तानी साब हमें इजाज़त नहीं उनमें से एक ठूक निगलकर मन मनाया वरीद ने आगे बढ़ते छपटकर उसका गिरिबान पकड़ा मुझे किसी की इजाज़त की ज़रुरत नहीं गुर्राहट ज़र्दा आवास पर वो गार्ड सरता पैर कांपा दफाओ जाओ लेकिन जाने से पहले बताओ लड़की को कहां रखा है उसकी बात पर वो दोनों ने एक दूसरे को देखा वरीद ने एक बार फिर्म उसके गिरिबान को जटका बकवास करोगे कि यही कबर खो दो तुम्हारी सन्नाते दार थपड़ उसके मूँ पर मारा साप पहली मंजिल पर पहले कमरे में थपड़ खाय करो फॉरण सच उगरने लगा यही खड़ रहना वलीद के अलावा कोई इस कमरे में गया है उन्हें वही घड़े रहने का हुकम देते वापस काया भंगारे बरसाती नजरों से दोनों को देखा दोनों ने नफ़ी में सरी लाया अगर चूर बोलाना तो गर्दन उतार कर रख दूँगा दोनों को गुरते वो तेखी से अंदरूनी हिस्से की जानिब बढ़ा तीन तीन स्टेफ खलांता सीडिया चड़ते कपकपाती हाथों से पहले कमरे का दर्वाजा खुला सामने ही बैट के करीब नीचे जो लड़की पड़ी थी वो यकिनन उसकी मताय हया थी तीन से उसकी जानिब बढ़ा उसे सीधा किया और फिर लगा दिल किसी ने मुठी में पकड़कर जोर से खिट पेट चाहूं वरीद ने दो बाहर ही उसका चेहरा देखा था मगर उसका एक एक नक्ष उसे असबर था इसकदर सोचा था उस लड़की को उसने इस लमें उसे जरनाव की शकल पहचानी मुश्किल हो गए इस कदर सुझी हुई थी कनपटे के पास से जिल्द पटी हुई थी खून लगीरों की सुरफ जमा हुआ था फॉरा नबस टटोली बहुत धलकी चल रही थी चादर उसके वजूद पर कही नहीं थी जिसे वो हमा वक्त ओड़े रखती थी वरीद का दिल किया वो धाड़े मार मार कर रोए जिसे महरम होते कभी हाथ नहीं लगाया किसी गयर ने उसके भाई ने उसके साथ ये सुलुक किया था खमीज बहुत जगों से फट चुकी थी और जहां जहां से पटी थी वहां जखम थे जूतों की नौक के जखम वरीद ने फॉरण बैट पर बिच्छी चादर में उसका वजूद लपेटा और बावजों में उठाए तेजी से नीचे के जाने बड़ा वही दोनों गार्च दर्वाजे पर खड़े थी जिन में से एक जर्नाब को बालों से खसीट कर अंदर लाया था उसे अपनी जान हवा होती लगी वरीद उसे बावजों में उठाए अपनी गारी की जाने बड़ा दोनों को साथ आने कर शारा किया आंखों से चिंगारी अब भी बरस रही थी तो दोनों खामोशे से आगे बड़े एक ड्रावर करने को कहा और दूसरा आगे उसके साथ बैठा पिछली सीट पर जर्नाब के साथ बैठते से खुद से लिपटा रखा था साथ साथ उसके हाथों को गर्मारिश देकर उससे होश मिलाने की कोशिश कर रहा था जो बेसुद था गाड़ी करीबी हॉस्पिटल की जाने मोड़ों उन्हें हिदाद दी आंसों पीते उसके विकरे बालों को हाथों से समार थे उन पर अपने लब रख दिये कोगवा करने का लखाँ है और जागए वकुआ पर आपके बेटे की गन से निकली हुई गोलियों की ये खोल है हजार चौदरी टांग पर टांग जमाए उसी रहुने से मरतान खाने में मौझूद पुलीस एहलकारों को गहर बरसाती नजरों से देख रहे थे बहुत बड़ी जुरुत कर लिये तुमने मुझों को एक अंदास से समारते वो तीखी नजरों से सामने मौझूद पुलीस आफिसर से मुखातिव है सर इलाल इज़ाम है हम उन्हें मुझ्रिम नहीं कर रहे पुझी जग कर बोला तुम्हारी ये वर्दी उतरवाना मेरे बाए हाथ का काम है बहरेहाल इमो मेरे बेटे के पास है भी तो तो क्या इसकी गोली मुलक में जहां कही मिलेगी तुम अपना मुझ ठाकर यहां बखवास करने बहुत जाओगे गुस्ते से सामने मौझूद लकडी की टेबल पर हाथ मारते हो मुझतल अंदांस बोले देखे सर मलिकों ये इल्जाम लगाया है और अकर आपका बेटा इंवोल्ड नहीं तो आकर अपनी हक में गवाही दे दे हम केस खतम करवा देंगे पुलिस ऑफिसर हिम्मत करते हुए बोला तुमसे मैं बाद में लिप्टूँगा शकूरे पास खड़े बंदे का ओवाज दी जी सरकार शकूर हाथ बंदे उनके करीब आया हो मिस्टर को फोन मिलाओ चील जैसी आँकों से सामने करे ऑफिसर को घूरते वे शकूर को कम दिया जी साथ मौदिब हुआ तेजी से फोन मिलाया असीद कोई दस्वी बार उसका नंबर मिला रहा था इस बार बेल चली गई कहा हो तुम आखिर जुनलाय हुआ था जरनाम मिल गई है उसकी पर सुकून आवास पूर हैरान हुआ तुम कहा हो से असीद पर शादी मर्ग तारी हुए आपकी ये ऑफिसर कुछ नहीं कर सकते फिलहाल ये छोड़े के कहां से और कैसे मैं हॉस्पिटल जा रहा हूँ आप भी आजाए हूँ इस दिजाए हस्ता हुआ बोला ठीक है मारिज ने कुछ भी और बताए बगैर हॉस्पिडल का नाम बता कर फोन बन कर दिया असीद ने वहीं से गाड़ी कुमाई पुलिस ओफिसर को अंदर गए घंटा बहो चुका था मारिज ने भी कहा था ये पुलिस ओफिसर कुछ नहीं कर सकते क्योंकि इस वक्त इस ओफिसर की अपनी वर्दी खत्रे में थे अभी वो ओफिसर वहीं मौजूद था जब वजहार चौदे का एक बंदा भागता वो अंदर दाकि लुआ सरकार इसके चेहरे पर हवाईयां उड़ी वी थी क्या मौत आ गई तुझे उधारे अभी तुन जाने वो वलीद क्या करता और वलीद भी पता नहीं का हम अचुका था जो वापस ही नहीं आना था वो इन दोनों पर भड़के वे बैठे थे उनकी लाश तन मुलाजिम लेकर आए हैं वलीद वागई मरी चुका था हाथ में ठामा मुबायल वजहा चौदरी की हाथ से बुरी तरह फिसल का नीचा गिरा आंके हैरत की जादाती से फटने को थी क्या बकवास कर रहा है अपनी जगे से तेजे से खड़े होते हुँ इस मुलाजिम पर पल पड़े सर, सर, फुलीस आफिसल ने आगे बढ़कर बमश्किल वजहा चौदरी की गिराफत से उस मुलाजिम को चुड़ाया मैं माट डालूँगा ऐसे कैसे, ये कैसे हो सकता है वरीद ने बहुत बुरा वार खेला था वो यही समझे के वरीद ने ये सब क्या सर, फुलीस अपने जजबात को काबो में रखे हम हम देखते है वो उन्हें लिए बाहर के जानी बढ़ी जहां वलीद चौदरी की लाश को उनके मुलाजम लिए खड़े थे एक एक कदम उन्हें उठाना दो भर लग रहा था वलीद उसके कप्रे, वो अच्छी तरह पहचानते थे वो चीख के वे जमीन पर उसकी लाश के करीब बैठते चले गए सरकार किसी ने फून करके बताया था कि आपके अस्टबल के गरीब वलीद सरकार की लाश पढ़ी है किसी को नहीं मालम कि किसमें ये किया उसकी लाश लाने वाले मलाजम ने बताया मैं चानता हूँ ये किसने किया वो एकड़ भाड़कर खड़े वे वरीद चौदरी ने किया है यह, उसके गार्ड्स का आएं, वहीं बताएंगे बताओ का आएं, उसके गार्ड्स, उसका सराहतिया से निज़े रखते हो चलाएं, ताप वो तो चले गए, अंडरग्राउंड, ओु मलाजिम जिज़गते हो बोला, कैसे चले गए वो, वो धाड वरीद साहब के कहने पर उन में से एक ने मुझे फोन करके बताया था कि उनका हुकम है कि जब तक सरकार ना कहे और बाहर नहीं आना इस पुलिस आफिसा ने कुछ मश्कूक नजरों से उस मुलाजिम और वजहाँ चोधरी को देखा किस सिल्सले में अंडर ग्राउंड हुए हैं उसका चौकरना बनता था तुम यहां से अभी अरसी वक दफा हो जाओ और जहाँ चोधरी को लगा हर बाजी उलट गई हो जैसे क्या सोचा था और क्या हो गया था आप अभी सद्मे में हैं मैं फिर आओंगा और तुम तुम्हें इस बात का जवाब देना होगा कि उनके बन्दे कहां और क्यों गए हैं वो पलीस आफिसर अपनी शकूक भरी नजरों से उस मुलाजिम को देखकर बोला वजहा चौदरी के लिए इतने बड़े धचके के बाद मौमला समालना मुश्किल हो रहा था कुछी लमों में वो भी वरीद के पास हास्पिटल में मौजूद था कैसी है वो बेचैनी से उसे इस्तवसार किया वरीद नजरी चुरा गया नपस बहुत दीमी चड़ रही थी फ्रेटमेंट चड़ आए उसके कंदे पर हाथ रखते उसे तसलिए उसे तसलिए उसके आंखे दिमला गए परिद ने एकदम उसके कंदे से ठाम कर उसे खुद में भेंच लिया दोनों को इस वक्त तहारे की जरुत थी दोनों इस वक्त उस लड़की से की जाने वाली महबत पर रो रहे थे उनके पास से गुजरते लोग हैरस थे उन दो कडियल जवानों को रोते देख रहे थे मारीज ने भी उसके गिर्दबासों का घेरा सख्ट किया दोनों इस लमे बेबस थे उसे बचा लिया था मगर एकने जख्मों के बाद क्या वो बच जाएगी इस सब के बारे मूँ नहीं जानते थे मैं इसके मुझरिम को मार आया हूँ कुछ देर बाद को लुकी लहजे में सरगोशी के से अंदास में बोला इसका यही अंजाम होना चाहिए था मुझे जरास अभी शक होता कि सब के बाद मेरे घर वाले इस हद तक गिसकते हैं तो एकीन जानो उसे पहले ही तुम लोगों से मांग कर उनकी गन्दी नसरों से दूर ले जाता वो पश्टा रहा था कुछ देर बाद दोनों खुद पर काबू पाते पिछे वे मैं वजाहा चोधरी पर केस कर चुका हूँ उससे अलग होते आस दिन से अपने आंसों साफ करते मारेज को मुझा किया उसे इस लमें अपना बाप भी नहीं कहना चाता था अजनबियों के तरह उसका नाम लिया मारेज में सरी लाया उसे अब सिर्फ दरनाब के ठीक होने की गस्त थी कुछ ही देर में हॉस्पिटल में मलिक आयास मौजूद थे साबे के पास वाजीद को आने का हुकम दे चुके थे उसके आते ही मलिक आयास दरनाब के पास हॉस्पिडल में मौजूद थे वरीद और मारेज को देखकर वो तेजी से उनकी चानी पड़े कैसी है मेरी बच्ची उनके लहज़े में शदीद बेता भी थी अभी डॉक्टरस ट्रिटमेंट दे रहें मगर उसके बाएं हिस्ते पर बहुत ज़्यादा तशद्द किया गया है जिसकी वज़े से डॉक्टरस को शक है कि कहीं बाएं बाजू प्रेलाइस नहो जाए वरीद की बाद पर उलब भेंच कर रहें गए अभी वगपर शिद्द गिरिया से उनकी आवाज जदीद भाड़ी हो रही थी डॉक्टरस का ये भी कहना है कि यहां जदीद सहूलते मौचूद नहीं तो बेतर है कि उसे शहर किसी बड़े हॉस्पिरल लेकर जाया जाए अभी वो इतनी ट्रीटमेंट दे रहे कि कल तक उसे शहर किसी और हॉस्पिरल में शिफ्ट किया जाए मारिज ने उन्हें मजीद इप्तिला दी तुम दोनों फौरी कल उसे ले जाओ साथ में नश्रा माया और एक दो और मुलाजमाओं को भी मैं भीज देता हूँ उन्होंने फौरान सब कुछ करतीब दिया साबिर की हलत कैसी है मारिज के सवाल पर उन्होंने सरी लाया बेतर है अब बस कून की कमी है जो इन्शालला चांद एक हफ़ते में बेतर हो जाएगा मुझे तुम से कुछ बात करनी है उन्होंने एक नजर अपने सामने सा जुकाय मारिज पर डाल कर कहा वरीद उनकी बात समझते पौरान से पहले एक जानिब चल दिया क्या इसका और जर्नाब का निका तुमने करवाया था वरीद के एक जानिब होते ही वो बोले नहीं बीवी ने करवाया था जर्नाब की मर्जिसे उसने सचाई बताते सब बात उनके कोश गुसार की वो कुछ देर पहले ही अपने बंदों से यह सब बाते सुन चुके थे के जर्नाब वरीद की बीवी है और तुम इतने बेखबर थे के तुम यह सब जान ही नहीं पाए वो से आड़े हाथों ले रहे थे वरीद चौदरी को कतल कर दिया है और इसी ने जर्नाब को टपाया था क्या इस बारे में भी तुम इतने ही लायल्म हो अपकी बार उन्होंने कड़े तेवरों से सिगुरा नहीं मुझे उसका इल्म है वो हाथ सामने बांदे हमेशा कितरा मौदिब खड़ा हुआ था तुम और वरीद आपस में राप्ते में थे उपे तर पे उससे सवालाद कर रहे थे जी मैं सुबा उसके फ्लैट पर गया वहीं मुझे पर ये सब पता चला फिर बीबी से निकाह की खिकत पता चली और फिर वरीद ने जरनाब को ढून लिया वो एक एक बात सदक दिल से उन्हें बताता गया और वली चौदरी के कतल का तुम्हें कैसे लुआ उनकी बात पर उसने लहजे भर को नजर उठाई फिर उसे तरह वापस जुका लिए उसकी खामोशी उने बहुत कुछ समझा रही थी जो वो समदना नहीं चाते थे मैं पूछ रहा हूँ मारिच तुम्हें उसके कतल का कैसे लुआ उनकी बात पर और फिर से खामोश रहा दोनों कॉरिडर के एक सिरे पर रश्ट से कदरे हटकर खड़े थे इसलिए तो यह उनके जाने मतवज़ नहीं था मारिच मैं कुछ फूच रहा हूँ अब कि उनकी आवाज में सखते थी क्योंकि उसका कतल मैंने ही किया है उसके इनकिशाब पर एक जोड़दार थपर उन्होंने उसके मूँ पर चड़ा मारिच दुर खड़ा कया जिन्दगी में पहली बार मली कयास उस पर इतने मुश्टेल हुए थे खपड की आवाज पर वरीद ने चौँकर पीछे मुड़कर देखा मारिच का लाल चहरा उसे बहुत कुछ समझा गया तुम इतने खुदमुक्तार कब से हो गए कि ये सब मौमले अपने हाथ में ले लो उसके कंदे पर गिरफ तसक कि ये उस पर गर्चे मैं उसकी माफी नहीं मांगूगा हाँ मगर आप जो सजा कहेंगे वो सहूँगा चाहे वो सजा सजा मौत ही क्यों न हो पज़ुका चहरा अब भी उनके सामने नहीं उठा था क्या किया है तुमने उन्होंने बेबसिस उसे देखा फिर एक जटके से उसका खंदा चोड़ा कार चुपाए वो जलीन वलीद को दफनाने के बाद दी और जहार चौदरी की अकड़ वहीं की वही थी सरकार यहां पास यह जो हॉस्पिटल लिवा है उसके एक बंदे ने उसे मुतला किया है मार डालो जाकर उसे खतम कर दो वना यह वो सांप है जो मुझे भी खा जाएगा उसकी आँखों से चरारे निकल रहे थे जो हुकम साही वो बंदा तो उनके हुकम का गुलाम था चाहे बाप को मानने का हुकम होता या बेटे को और ये वज़ाहत चाओधी तो वो इनसान था जिसने खानदान का सरवरा बनने की खातिर अपने बाप को भी खतल करवाने से तरीक नहीं किया था हर आज वो अपने लाके पे तन तनह राज कर राज कर राज था तो आज अपने बेटे को मरवाते से कोई फरक ना पड़ता ऐसे बेहिसर मुर्दा समीर लोग अपनी ओलाद के लिए भी कुछ महसूस नहीं करते कमीना हमारे मुखालिफों से मिल गया वो गुस्से से बढ़बढ़ाया बस कर दे दुश्मनिया कितनों को मानना है और हवस नहीं कतम हो रही आपकी नजाने किस वक्त सुग्रा वेकम उनके पीछे आई उन्होंने सब तुन लिया वजहाँ चौदे जटके से पीछे मुड़े रोती भी लगती वो औरत तो नजाने किस बात की सजा कार तई थी अगर मेरी एक उलाद को अल्ला ने हिदायत दे दी है तो आप उसे भी सपह हस्ती से मिटाने पर तुले है क्यों इतने खुदवा सोचाते हैं आप जैसे लोग मेरा पहला बच्चा बे मौत मारा गया क्यों सोचा है कभी इस प्धार के लालुच में जिसके बड़ते पे आपने अपने बाप को भी नहीं छोड़ा अल्ला ने सजा दी आपको मगर आपको फिर भी खौफ नाया ले आएक मासून को उसके बदले और जुम किये उस पर वो तो अल्ला ने आपकी माँ को नजाने कौन सी हिदायत दे ली के उसे यहां से निकाल दिया इसलिए के उसकी हुसन से वो डर गए के कहीं फरीद लॉट कर आई और वो उससे बीवी का दरजा ना देर डाले मगर क्या हुआ देखा अल्ला का इंसा आज हो सारे हिसाब बेबाग कर रही थी अल्ला ने उसी की महबत मेरे बेटे के दिल में डाल कर आप जैसे सबी लोगों को बताया कि ये है मेरी प्लैनिंग जब उसने एक परसूदा अगंदी रसम का खात्मा करना चाहा तो दुसरे बेटे के कान भरके आपने उस लड़की के जरिये वरीब को तकलीब पहुचानी चाही और अब फिर आपको अल्ला ने सजा दी एक और बेटे की मौत की सुरत आप अब भी अपनी अकर नहीं भूड रहें उनकी आँखे खुलनी की कोशिश कर रही थी मगर दिन दिलों पर महर लिखी जाए उदिल अल्ला के जानीब फिर कभी नहीं बलटते बकवास बंद कर जरील औरत अलाद के लिए मेरे सामने मूँ खोल रहे है एक दरनाटे दार थपर सुग्रा के मूँ पर पड़ा था हाँ बोलूंगी और अब हर उस हद तक जाऊंगी जहां मैं इन जाहिलाना रस्मों को रिवाजों को खतम कर सकूँ मार दे मुझे भी चिलाएंगी गोली चलाए दे जहर और मार दे मुझे करो उनका मनसुबा नाकाम हो गया था अभी वो मजीद हालात को अपने हद में खराब नहीं करना चाहते थे हैलो आयाद मलिक ने नमबर देखती पहली बेल पर फोन उठाया मेरे बेटे को बचा ले आज वो दरिंदा मेरी बहु और मेड़े को मारने का पंसुबा बना रहे सुक्रब बेगम की बेबस आरोती आवास सुनकर वो लब भेंच कर तासुब में सरहिलाने लगे आप फिकर मत करें मैं उनकी पूरी तरह इफादत करूँगा आपका बहुत शुक्रिया आपने हमेशा मुझे आगाहा कर रखा और मतशक्र हुए मारिज जो उनके गरीब ही खड़ा था कुछ चौंक कर उनकी चानिव देखा उन्होंने फोन बन करते ही मारिज की सरफ देखा जो अर्चंबे से उन्हें देख रहा था तुम उससे पूछते थे थे ना कि मुझसे भी पहले चौधियों की हवेली के अंदर की मौमलात का इल्म आपको कैसे होता है तो वरीज की मानी हमेशा मेरा साथ दिया है बहुत नेक खातुन है शायद अल्ला ने उनकी दुआओं के अवस वरीज को अच्छी रहा पे चला दिया अब समझा के वरीज का जर्नाब को नार एहसान समझ कर उसे महबत का दावा करना फिर अपने माबाप के सामने डर्ट जाना ये सब बाते आयास मली को कैसी मालू हो जाती थी आज ही मौमा भी हल हुआ उन्होंने हमेशा उस मरदूद वजाहत चौदरी के गंदे इरादों से मुझे आगा किया जो जो उन्हें मालू होते कै मगर इतना सब होने के बाद भी अल्ला ने वजाहत चौदरी को एकल नहीं दे आज रात वरीद और जर्नाब पर फिर से हमला करवाना चाहता है जो के अब नामुम्किन है मैं गार्स बुलवाता हूं तुमने एक मिनिट के लिए भी जर्नाब और वरीद को अकेला नहीं छोड़ना तुम्हारे मसले का हल हम फिर करते हैं और सुबह होते तुम लोग यहां से शहर निकल जाओगे मैं नश्रा को भी विजवाता हूं वो मज़ीद उनके सामने कुछ नहीं कह सकता था यह भी नहीं के नश्रा को मत विजवाएं वो उसका भी सामना नहीं कर सकता जजबात में वो बहुत कुछ गलत उसे कह गया था क्या बात है आप इतने परिशान क्यों है जब से वो हॉस्पिरल से आये थे बिलकुल खामोश थे अब तो जर्नाब मिल गई है मैं मानती हूं कि जर्नाब और नश्रा ने बहुत गलत किया मगर निकाह ही किया है कोई गुना तो नहीं किया वो यही समझी के मली कयाज इस वज़े से परिशान है उनके करीब बैट पर बैटते हो पूछे बगर न रह सकी मैं जानता हूं और नश्रा की इच्छी खासी कलास भी ले चुका हूं मगर मुझे असल फिकर मारिज की है वो घबराएवे नहीं थे मगर शदीद परिशान थे क्यों क्या हुआ है मारिज को कोई नहीं जानता था कि वो क्या कारनामा कर चुका है वलीद चौदरी के कतल के बारे में तो आप जानती है उनकी बात पर तजबजब का शिकार भी कि वो बता रहे या सवाल कर रहे अब तक तो सबी जान चुके है उसके बारे में जरीना की बात पर उनोंने एक गहरा सांस भरा उसका कतल मारिज ने किया है उनके इनकिशाफ पर जरीना का मुँ खुला का खुला रहे गया हैरत की जादती के बास ताया हाथ एकदम मुँ पर रखा मेरे खुदा ये क्या किया मारिज ने उनका भी हाल अब मली कयास से कमना था मली कयास की तरह जरीना भी उससे अपने बच्चों की तरह अजीज रखती थी और जब से नश्रा से उसकी शादी की थी वो और भी प्यारा हो गया था उने अब क्या होगा उन्होंने फिकरमंदी से पुछा यही सोच मुझे परिशान कर रही है कि अब क्या होगा अगर एक बात याद रखे का मैंने सारी जिन्दगी इनसाफ का उबलिद दी है चाहे वो फिर मेरी आुलाद ही क्यों न हो मैं हरकिस किसी जूट के सहारे पर उसे नहीं बचाऊंगा उनका अटल लहजा उनके रादों का पता दे रहा था कि वो किसी भी कीमत पर उसे रियायत नहीं देंगे आप चाहें तो उन्होंने जचकते वे जो कहना चाहा उसे अच्छी तरह समझ गए मेरा ख्याल है मेरा इतना वाज़े अंदास कि ये सब कहना आप के लिए काफी होना चाहिए किसी भी सुरत में नश्रा को आपने ही समालना होगा मैं जानता हूँ उसे शोहर की हैसे से कुबूल कर चुकी है इसलिए आपको ये सब बताया है कि चन्द दिनों में कुछ भी हो सकते हैं लéाज आपने नश्रा को समझाना है गलत को सही में कभी भी नहीं कहूंगा और ना उसके लिए कोई कोशिश करूगा उनके फैसले पर जरीना कदिल को या काप करेगा नश्रा की मारिज के लिए पसंदेद की से वो भी वाकिफ हो गई थी और मुतमें थी के वो दोनों एक दूसरे के सार ठीक हो गए मगर ये क्या हो गया था रात में नश्रा उनके पास हॉस्पिटल पहुँच चुकी थी मली कयाज ने सिक्रेटी सक्त से सक्त करवा दी थी वो तीनों इस वक जरनाब के पास ही रूम में मौझू थे जहां वो धेरो पटियों में चकड़ी लेटी थी नश्रा तो उसे इस हाल में देखकर रो पड़ी मारिज ने किनकियों से उसे अपने सामने खड़ी रोती हुए नश्रा को बेबसी से देखा प्लीज भाबी ऐसे हिम्मत हा रेगी तो हम उसे ठीक कैसे कर पाएंगे मारिज के हवाले से उसने एकदम ही रोती हुई नश्रा को मुखातिब किया वो चौक कर मुड़ी एक नजर सा जुकाये दर्वाजे के करीब खड़े मारिज पर डाली बस उसे इस हाल में देखा नहीं गया को लोगी लहजे में बोलती आँखे साफ करने लगी आप लोग कुछ खाले आपके भाई का मालू हुआ था बहुत अफ्सोस हुआ एकदम कुछ याद आने पर वो वरीज से मुखातिब हुई जिसकी आँख में भूला वसरा आसू उदर आया था काश के उसका भाई इस हद तक दरिंदगी ना करता जी वो फक्त इतना ही कह सका ये खाले प्लीज दो पिलेटों में चावल निकाल कर एक वरीद के सामने रखी और दूसरी पिलेट पकड़े कश्मकश में खड़ी थी मैं एक मिनिट आता हूँ वरीद कुछ याद आने पर बाहर जाने लगा कहा जा रहे है तू मारिज यगदम उससे बोला डॉक्टर के आफिस तक जा रहा हूँ उसकी बात पर मारिज ने सरी लाया बाहर गार्ट खड़ा है उसलिए बगेर नहीं जाओगे तू वो तंबीहा के से अंदास में बोला ठीक है हास्पिरल का तमाम अमला मलिक यास को अच्छे से जानता था इसलिए उनके गार्ट को हास्पिरल में आने की पूरी अजाज़त दी गए थी वरीद के बाहर जाते ही नशनाने पल भर को उस सित्मगर के जानिद देखा खालो तुम भी उसके भी होट पर और हाथ पर जख्रम आये थे जिन पर बैंड़ेज की गई थी जुकरिया अभी भूग नहीं उसमें सहुला से इंकार किया सर फिर से जुका लिया सर फिर से जुका हुआ था समझते क्या हो तुम अपने आपको किस बात के हिरो बने पिर रहो मैं अगर यहां मौझूद हूँ तो सिर्फ बाबा साइं के उकम की वज़े से नहीं तो मुझे दुटकारने वाले की मैं शकल भी देखना का वारा नहीं करती उसकी बात पर नश्रा को भी मुखातिब होती हाथ पुष्ट पर बांदे वो अपने मुख्सूस दीमें अंदास बोला पता होता होना भी चाहिए तुमें अपनी अवकात का तुमारे साथ जुड़े रिश्टे को मान क्या लिया तुम तो मेरे सर ही चल गए उसके लिज़े से मारेश को वही पुरानी नश्रा की आदाई जो उसे हमेशा हकीर जान दी थी मैं आपसे माफी माँगता हूँ कि मैं अपनी अवकात भूल गया था कि अतिराफ पर नश्रा का दिल गोया किसी ने उठ्थी मे लिया बहुत हट किया है तुमने मुझे डेरो आसों आँकों में जमा हुए मुझे माफ कर दे इसकी नमावास पर वो और भी शर्मिंदा हुआ मैंने बहुत बार जर्नाब से पूछा था कि वो सोच समझ कर एक कदम उठाए मैंने जबरदसी तो नहीं की थी उसके साथ वो खुद को किलियर करने लगी मुझे इस बात का एहसास होना चाहिए था जर्नाब वो पहली इनसान थी जिसने बच्पन में मुझे इस लमे महबबत दी जब हर जगे मुझे तुदकार मिली जर्नाब और मलिक साई वो दो वाहिद बंदे हैं जिनकी महबबत में मैं कुछ भी कर सकता हूँ बेहन के जानी देखते उसकी आँखों में फिर से नमी आई और मैं मैं कही नहीं उसने हसरत से पुछा आप महबबत नहीं आदत है जरूरत है जिसके बगर मैं सांस नले पाऊ इसलिए आपसे हाट जोड़ कर अपने अलफास की माफी मागता हूँ शायद महबबत निसान को कभी कभी वहशी बना देती है इसलिए अल्ला ने दुनिया में दिल लगाने को मना किया है इसलिए अल्ला ने बार बार इस हकीकत को दोराया है कि रिष्टे माल और चाहे ये सब वो जब चाहे दे सकता है और जब चाहे वापस दे सकता है इसलिए उनकी महबबत में अंदे मत हो जाओ मगर मैं हो गया और शायद इज़त के लिए हर इंसान अंदा हो जाता है अपनी नहीं अपनी साथ जोड़ रिष्टों की इज़त के लिए उसकी आंकें आंसों जब्ट करने की घास से सुर्क हो रही थी नश्रा के कब से रुके आंसों यक लक्त उसके रुकसारों पर बहे मारिज ने बड़ी तकलीब से मंज़र देखा न चाने क्या हुआ बढ़कर उसे खुस्ते लगा कर भेंटा मुझे माफ कर दे मुझे आपकी जिन्दगी भी नहीं आना चाये था मैंने सिवाय तकलीब के आपको कुछ नहीं किया उसके दिल्गरफता लफास पर बिलग बिलग करोई अपनी बेबसी पर महभबत पर जन्नाब के साथ हुए इस खुबूप पर कुछ समल कर पिचरटी एक दम सहरे के तासुरात फिर से सख लो गए खाना खालो अब मैं बार बार तुम्हारे तरले नहीं करूंगी अपने खोल में सिंती इतनी आसानी से उसे माफ नहीं करना था उसी पल वरीद वापस आया वो दोनों फिर से अजनवी बन चुके थे उस सारी रात मारिज और मली कयास पर बहुत भारी थी फजर के करीब माया और दो और मुलाजमाई वो होस्पिटल पहुँचा चुके थे और उसके कुछी देर बाद उस सब मुCHTलिब गाडियों में वहाँ से निकल पड़ी जिनमें सब से आगे मारिज की गारी थी मारिज की ही गारी में टेर उसके हमरा थी उस गारी को राय भी मारिज कुद्ध कर था कुछी दूर चल कर वोसी रास्ते से गुजरे जहां से उस दिन जरनाप को अगवा किया गया था नश्रा उम्डिया मरोड रही थी मारिज ने चौंक कर उसकी जानी देखा नकाप सिजहां की आँखों में इस लमे वहिशत थी वो जान गया कि उसे वही मनजर यादा रहे हाथ बरहा कर उसकी मस्तरिब हाथों पर नगरम हाथ रखकर गया उसे तहफुस का हिसाथ दिलाया नश्रा ने चौंक कर अपनी हाथों पर धरी उसके हाथ को देखा वहां से होगी उसकी नजर मारिज की जानी बढ़ी जो लब भेजे संजीदगी से ड्राइव कर रहा था उसकी हाथों को जटक ना सकी शायद हो खुद इसوقक किसी का मान और ताखुद चाहते थी खौफ का हमेशा ने डर्डर अंदाज में मकाबला करते खौफ मारे बाहर नहीं हमारे अंदर होता है लहाज़ा उसे अंदा से खखब करना हमारे बस में होता है जिस दिन हम उसे अपने अंदा से खतम कर ले फिर खौफ कही नहीं होता इसका ठहरा लेजर नश्र को तक्वियत बखश रहा था मगर वो उसे ये सब बताना नहीं चाहती थी अभी वो इसे बहुत सख्त नारास थी कुछ भी कहे बिना वो बाहर देखी रही मारिज ने उसका दाया हाँ ठाम कर लबो के पास करते से खुशकुवार बीते दिनों की याद दिलाई जब उनमें सब सही हो रहा था फिर अचानक I am sorry उफिर दुप भरे लहजे में बोला काश वो अपना घुसा जब्द कर लेता जिन्दगी में पहले बार उसने यूजब्द का दामन छोड़ा था और वो शदीद पश्टाया था खुशे दो बहुत महबबत करने वाले लोगों को उसने जिक महँचाई थी मलिकायाज और नश्रा दोनों अलग-अलग वजुहात की वज़े से उसे नारास थे उसे आज इस बात का खुब अंताज़ा हो गया था कि घुशे को अलग-अलग ने क्यों हराम किया है क्योंकि ये हराम काम की जानिफ हमें रागिप करता है हॉस्पिटर पहुंचते ही वरीद और मारीद दोनों फिर से डॉक्टर से बातकीत और उन सब में मस्रूफ हो चुके थे शाम तक जरनाब को कुछ खोश आ चुका था डॉक्टर का भी यही कहना था कि जब वो पूरी तरह होश में आये की तभी उसके परेलाइस होने और ना होने की बारे में कुछ खा जा सकता है उसी दोरान वरीद को जैसे ही मौका मिला उसने सुखरा बेकम का नंबर मिलाया जानता था मा इस वक्ट गम से निडाल होगी मैं यह नहीं पूछूंगा कि आप कैसी है मगर इतना जरूर कहूंगा कि मेरे पास इस वक्ट दो ही रिष्टे है एक आप और दुसरा जर्नाप मुझे आपकी दुआओं की बहुत जरूरत है मा से बात करते रो पड़ा मैं ताइस बच्ची का ख्याल रखना कि मारे बाप के रादे ठीक नहीं वो से मुतला करने लगी मैंने उन पर केस की कोशिश की थी मगर पुलीस केस लेने को ही तयान ही वो मायूस को लहज़िंग बोला ऐसो का केस बस अल्लह की अदालत में डाल दो वो बहतरीन इंसाफ करेगा ऐसे फिरौनों के लिए उनसे बड़े फिरौन चाहिए होते है बटा तुम और मेरे जैसे लोग उनका मुकाबला नहीं कर सकते वो भराय वो लहज़े में बोली ममा क्या आप मेरे साथ है उसके लहज़े में क्या क्या नहीं था कैसी हसरते नहीं थी हाँ बटे मैं तुम्हारे साथ हूँ मेरी दुआएं तुम तोनों के साथ है काश मैं भी जनाब बच्ची जैसी होती तो तुम्हारे बाप के खिलाब बहुत पहले उटखड़ी होती मेरे बच्चे उस शक्स की फिरोनियत की नजर हो गए उस दते गिलिया से बेख त्यार रो पड़ी मगर मुपर हाथ रखकर अपने रोने की आवाज वरी से चुपाई वो पहले इतना परेशान था मज़िद परेशान हो जाता मुझे माफ कर दे वो वलीद के लिकमगीन हुआ नहीं बेटे जो बुरा करता है वो अपना इंजाम खुद पा लेता है एसलिए तो इस नहीं को आपने आमाल को सूचे परके आया हो गलत कर रहा है या सही और इंसन का खुद से बढ़ कर कोई और थिसाभ नहीं गर सकता इंसन अपनी अच्छाई बुराई से बहुत अच्छे से वाकिव होता है मगर जिसमें अपने खिसमत में बुराई लिक्वानी हैं वो खुद को तसलिदेने को हजार दलाईल ले आता है कि मैंने ये काम इस दे किया मगर जो अपनी बुराई को मान लेते हैं उन्हें डर उसका इतिराफ करते है जैसे तुम ने किया मुझे फखर है तुम पर कि तुमने खुद के अश्चोफल मखलुकात होने का सुबूत दिया अल्ला ने तुम्हें ठोका लगाई और तुम संभल गए अल्ला तुम्हारा हामियो नासिर हो अपना ख्याल रखना अब मैं फोन बन करें उनका के गलफ उसके अंदर अम्रिक की तरह टपक रहा था वो कॉरिडर में इस वक फर्ष पर बैठा हुआ था रिष्टो के इंचमेलों ने उसे तोड़ कर रख दिया था तुम मिल लो जर्नाब से जैसे जर्नाब को हुशाया था फैले नशरा और माया उससे मिलने कमरे में गई थी फिर मारिज अर वो बाहर आकर उसे अंद़ जाने का कह रहा उसमें सर उठा कर मारिज की कारें देखा मारिज ने गौर से उसकी आंके देखी मैं तुम्हें इतना ना उकसाता तो शायद तुम इस अच्छ तक ना जाते उसे अपने वो अलफाज बार बार कजू के लगा रहे थे जो उसने जरनाब का इल्म होते ही मालिच को फोन करके वरीद के बारे में कहे थे नहीं उसमें तुम्हारा कोई खसूर नहीं मेरे साथ ऐसा ही होना था हर किसी को अपने किये की सजा मिलती है उसकी बात पर वरीद ने उलच कर उसे देखा तुम क्या सोच चुके हो वो इतना बच्चा नहीं था कि उसकी सचाई उसके चेहरे से भाप न लेता जरनाब से मिल लो उसे दवाई दे दी गई है चैद कुछ देर तक वो गुनूर्गी में चली जाए उसकी बात पर वुलचा साजरनाब के कमरे की जानी बढ़ा उसकी होश में आते ही डॉक्टर्स ने पूरी तसलिस इसका चेक अप किया सब रिपोर्ट्स आने के बाद उन्होंने ससली दी के कुछ दिनों तक उसका दाया हिस्ता सुन रहे गा लेकिन जैसे ही प्रॉपर डाइट और दवाईयां उसके अंदर जाएगी वो परेलाइज वाली तकलीव के चानिब नहीं जाएगी मारिज और वरीद ने शुकर अदा किया वो दोनों शरीर टेंचन में थे मारिज के होते ही डॉक्टर उसे दवाई दे कर गई थी दर्वाजा खोल कर वो अंदर दाकिल वा अभी भी वो पट्टियों में जखड़ी हुई थी मगर इन सब के लिए यही काफी था क्यों जिन्दा थी और किसी भी खिसमानी माजूरों से बच गई थी आहिस्त तरवी से चलता उसके बैट के खरीब गया किसी के ख़द्मों की चाप उसे अपने बहुत करीब महसुस हुई आहिस्ता से आँखों के पपोटे खोल कर देखा वरीद चोधरी उसके सामने आँखों में नमी लिये खड़ा था आप यहां वो अभी बमश्किल बोल पारी थी क्यों मुझे नहीं होना चाहिए था उसका एक हाथ थामे महबबा से उस पर बोसा दिया जर्नाब का काम सी कई ऐसी जसारत का कब सोचा था नश्रा ने बताया था आपने बचाया और तूटे फुटे लबजों में बोली अल्लह ने बचाया तुम्हें मुझे तो बस उसने रहा दिखाई मुझे माफ कर दो मुझे जरा सब ये अंदाज़ा होता कि तुम्हारे साथ ऐसा हो कुछ होगा उस दिन जर्वे से मैं तुम्हें रुकसत करवा कर निकलता उस दिल की बात कहरा था शुक्रिया उसकी तासे फूल रही थी तुम इतना मत बोलो फिलीज अभी ठीक नहीं है तुम्हारे लिए बस जल्दी से ठीक हो जाओ तब शुक्री वसूल करूँगा उसकी हुंटों पर उंग्ली रखकर उसे चिप करवाते हो मुहंबत से चूर लहजे में बोला जर्नाब को अपनी बेबसी पर रोना भी आया अगुसा भी कि वो उसकी हाथों कलम्स खुद से दूर भी नहीं कर सकती थी वरीद के गरम हाथ मसरसल उसका एक हाथ से ला रहे थे उसे यह एहसास बहुत अजीब लग रहा था नश्रा से यह सुनकर कि उसने जर्नाब को उस जिन्दान से निकाला जर्नाब का दिल डोब कर उभरा वालीद ने उसे जितनी बेदर्दी से मारा था उसके कपड़े जगे जगे सिर्फ पर तिके थे उसके सर पर तो क्या जिसम तक पर चादर तक ना थी और उसी हालत पे वरीद ने उसे देखा था वो शरम सिकट गई थी मगर अभी उसकी हालत ऐसी नहीं थी कि वो इस सब पर ज़्यादा सोच पाती उसके हाथ पकड़े पकड़े ही वो गुनूड़की में जा चुकी थी अगले दिन सुबह 11 बचे पुलिस के चड़ अहलकार हॉस्पिटल मौजूद थे जी फरमाएं प्रिसेप्शन से पुछे वे वो जर्नाव के कमरे के बाहर मौजूद थे आप उने से वरीद चौदरी कौन है वो दोने इस वक कमरे के बाहर ही थे जी मैं वरीद ने अपनी चाने बशारा किया आप पर इल्जाम है कि आपने भाई का कतल किया उने से एक आफिसर ने करक्तिगी से इससे सवाल किया और ये इल्जाम किसने लगाया है अपके मारिज ने दखल अंदाजी की उनके बाप ने दो दिन पहले आपके भाई का कतल हुआ और उने बताया कि घरेलू चपकलिश के बास आपने उने कतल कर दिया इसकी बात पर वरीद ने गुस्से से मुठियां भेजी क्या आपने उनसे तफ्टिश की कि ये घरेलू चपकलिश किस नुएट की थी उस्ताख तले जिम बोला एक छोटी मोटी अयाशिया हो ही जाते जी अब लड़की के मौमले में भाई को मानने कि क्या तो थोड़ा सा आगया कर सर्गुश रुमा आवाज में कांग तबा कर बोलता वरीद और मारिज का शदीद घुस्ता दिला किया वरीद ने मुच्टहल होते उसे ग्रेबान से पकड़ लिया किसे की इजदत पर हाट डालना तुम जैसे कानून के मुहाफिजों के लिए चोटी बात है उगुर राया मारिज ने फौरान थाम कर उसे पुलीस आफिसर से अलग किया भोश में रहो वरीद उसे घर का इसका गतल वरीद ने हरकिस नहीं किया और जिसको उसने उठाया था मली कयास की भतेजी और मेरी बहन थी मारिज ने अपने सुरक आँखों से सिखुरा और ये गतल मैंने किया है उसकी यूँ आसानी से कहने पर वरीद अपना घुसा भुले शेश्टर उसे देखकर रह गया पुलीस वाले अलग फैरस से एक फातिल को कतल का एतिराफ इतनी आसानी से करते पहली बार देख रहे थे क्या हो रहे ये शोड की आवास सुनकर और घर आकर मुपर नकाब के बहर आई सामने पुलीस को मारीज और वरीज से बहस करते देखकर परिशान है आप अंदा जाए उसे यूँ बाहर आता देखकर मारीज ने आँखी निकाली हो क्या रहा है पुलीस वालों की नजरे उसे खोज रही थी मारीज का बस नहीं चल रहा था या तो नश्रा को एक लगा दे या फिर पुलीस वालों की आँखी नोच ले आगे बढ़कर यगदम और उनके और नश्रा के बीच आया ऐसे आया कि वो उसके चोड़े वजूद के पीछे चुप सी गई आप अंदा जाए मैं भी आपको बताता हूं जाए वो अपनी बात पर जोड़ देकर उसे अंदा जाने का शरा करते बोला मगर नश्रा को कुछ गलत होने का हिसास हो रहा था उसके चाहरे के पत्रीले तासरा देख यो मज़िद कोई बहस के बेना अंदा चली गई क्या हुआ है आपा माया भी खबराई भी थी पता नहीं यार पलीस खड़िये बाहर मुझे डर लग रहा है ओए बाबू ये भागने के तरीके हम पर मतास्मा हो मुझरिमों की इंचाला कि उसे हम अच्छे से वाकिफ है बहमे सुकेरते वो इंतहाई बदलिहाजे से मायर्च से बुला मैं अगर एक बाल जुम ना करता तो क्या कर लेते आप जब मैं इतना बड़ा सच बगएर किसी हिले बहाने के आपके सामने करक रहा हूँ तो मेरी इस बात पर भी यकीन कर ले कि मैं पांच मिनिट में आपके पास मौझूद हूँगा अंदर मेरी खौातीन है इसलिए मैं आपको अंदर नहीं बुला सकता तो मैं अभी इसी वक्त हमारे साथ ठाने जाना होगा तो मारी इस की बात पर कुछ देर के लिए सोच कर बोला जहां कहेंगे आपके साथ जाने को तयान हो मुझे सिर्फ चन्द मिनिट दे दे परी तमाशाई बना सब देख रहा था तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे मारी मैं आयासंकल को फोन करता हूँ आखिर उसे बोलना पड़ा मैं बहतर जाता हूँ कि मैं क्या कर रहा हूँ तुम बस इन सब का ख्याल रखना मारी इसके गंदे पर हाथ रखते पर सुकून अंदाज में कहा ऐसे जैसे पुलीस वालों के साथ अपने के की सज़ा भुगत में नहीं तुम पागल हो गए हो जानते हो उसका क्या अंजाम हो सकता है वो आप तक उसके तासुरात और उसके अंदास पर हैरान था उसे नहीं मालूम उसे सजाय मौट हो सकती है मैंने हर अन्जाम को जहन में रखकर यह सब किया था तुम्हारी फिकर अच्छी लगी मुस्कुरा कर उसके कंदे को तर्टपाया वरिद को वो उसे इस वक्त दुनिया भर का बेवकूफ इंसान लगा जो अपनी मौत को खुद दावत दे रहा है ओ हीरो बस करो यह जस्पायती फिल्म जल्दी से अंदर से हुकर आओ हमें और भी काम है पुलीस ओफिसा जिंड़ा कर बोला मारी तेज़े से कंदे की जाने बढ़ा यह क्या तुमाशा है वहा है नश्रा उसे अंदर आते देखकर आईस्ता मगर गुराते लेज़ेंबों नी कभी कभी इनसान जिन्दगी में अपनों की खातिर कुछ ऐसे एक्दाम कर देता है कि उसे अपनी जिन्दगी की भी परवा नहीं रहती एक गहरी सांस खायच करते वो उसके सामने खड़ा हुआ नश्रा ने उलजी नजरोस उसे देखा जर्नाब को वलीद चौदरी ने अटवाया था मारिज की बात पर उसने मूँ बनाया ये बात मैं जानती हूँ मगर ये नहीं जानती कि उसका पतल किसने किया मारिज की बात पर अपके उसकी आँखे हैरत की जादती से खैली कम हैरान माया भी नहीं थी एक जानी पैठे वो खामशी से उन्हें देख रही थी जो आमने सामने खड़े हर चीज को भुलाए वे थी जोन टेल मी मारिज के तुम दोनों में से किसी ने नश्रा ने अपने हाथ मूँ पर रखे दिल ये मानने को तयार ना था वो मैं ही था जिसके हाथों शक्स पतल हुआ इतने आराम से वो इतनी बड़ी बात उसे बता रहा था मारिज वो सब्मे के बास पस इतना ही कैसा की माया भी मूँ खोले उसे एतिराफ करते देख रही थी उसलिए कहता था रिष्टों के आगे कभी कभी इनसान बेवस हो जाता है उसा जुका कर इस्तिजाया हसा तुम पागल हो गय थे उसकी कमीज को सीने की मुठी से थामे सीने की जगे से थामे मुठीयों में जोर से भेंचते उसे खटब कर बोली हाँ खुस्सा इनसान को पागली कर देता है पर वो किसी अंजान को नहीं सोचता मारिश का दुख भरा अंदास मुझे माफ कर दे इसलिए कहा था मुझे आपकी जिन्दकी में नहीं आना चाये था सिवाए दुख अजियत और आंसों कि मैं आपको कुछ नहीं दे सका हाँ मगर मारिश आपसे बहुत महुपत करता है उसलिए जो मैंने कहा वो भी खुस्से में था कि मुझे आपकर एतिमाद था और जर्नाब कहीं मुझे चूरी चुपे निकाह करवा कर आपने मेरे अतिमाद को खेस पहुँचाये बस खुस्से में दो गलत काम हो गए आपका दिल दुखाने का और किसी के कद्र का उसके हाथों पर हाथ रखे उसकी आंसों बहाती आंखों में देखके उसका दिल डानलोल हुआ था मारिज तुम ऐसा कैसे कर सकते हो तुम तो लोगों का दिल दुखा दो तो तुमें ये दुख कच्चों के लगाता है कि तुमने किसी का दिल दुखाया फिर इतना बड़ा कदम तुम छूट बोड़ रहो ना वो बेबसे से बोलते उसे और भी तकलीफ से दोचार कर रही थी मारिज ने थूख निंगलते नफी में सरी लाया उसके सीने पर धरे अपने हातों पर रखे उसके हातों पर सर टिकार कर रो दी बाबा साइं तुमें बचा लेंगे तुमने एक बुरे शक्त को मारा है किसी मासूम का नहीं एकदम सर उठा कर मतरम नजरे उठा कर उमीद से बोली चाहे वो बुरा था या अच्छा मगर मैंने उसे मारा है बगएर किसी एथौर्टी के और उसकी सजा मुझे मिलेगी और मिलने चाहिए मलिक साही भी कुछ नहीं कर सकते की बात पर नशरा ने गुस्टे से उसके हाथ जटकते उसके कंदे पर ठपड मारे माया एकदम से मारीज से पीछे करने के लिए आके बड़ी मारीज ने उसे आके बढ़ते देखकर हाथ उठा कर मना कर दिया तुम्हें किसे से महबबत नहीं तुम सही कहते थे तुमने मुझसे महबबत नहीं की तुम अब छूट बोल रहे हो मुझसे महबबत करते तो मेरा भी एहसास करते मेरा सोचते मेरा क्या होगा तुम्हारे बगएर मगर नहीं तुमने सिर्फ जर्नाब को चाहा तुमने जूटे दावे किये मुझे अपनी महबत में फसा कर खूब बदला लिया तुमने तुम बहुत बुरे हुमारिच आखिर जब वो ठख गई उसी के गंदे पसा टिका कर फूट फूट करो दी अपनी बड़ी सजा अपनी ले तज्विज मत करो कोई तो हल निकालो इसके आंसो उसके कमीज में जजब हो रहे थे अब तो यकीन कर ले मैं आपके बहुत महबत करता हूँ ना करता तो यह आपके सामने खड़ा इतराफ न करता मगर जो काम मैंने गलत किया है माया को उसे संभालने कर शारा करते हूँ मजीद कुछ रहे बगए माया की गिरफते हूँ मचल मचल गई बड़ी मुश्किल से उसमें उसे खाबू किया वो दोनों रो रही थी चलिए कमरे से बाहर आते हूँ खुद को कंपोस कर चुका था वरीद से चले मिला इन सब का ख्याल रखना पुलीस उसे हिदाय देते हो मतوازन चाल चलता पुलीस एहलकारों के साथ वहाँ से चला गया वरीद तो अभी तक हगड़क खड़ा था ये पल घर में क्या से क्या हो गया वो कमरे के जानी बढ़ा नश्रा ने रो रोकर अपना हशर कर लिया आपने भी कुछ नहीं किया वरीद को अंदर आते देखकर वो बोली इसने मौक कहीं नहीं दिया वरीद बेचारगी से बोला पागल है बेवकूफ है वह एक नंबर का वो गुस्ते से बोली एक बात कहूँ वरीद नहीं उसके जानी देखा जो माया के साथ लगी अभी भी रो रही थी ऐसे सचे इंसान बहुत कम दुनिया में देखे हैं आप बहुत किश किसमत हैं जिसे वो शेक्स मिला वो सचे दिन से उसकी तारीफ बयान करा था और देख ले सच का क्या अंजाम होता है बुराई को लोग छुपाते हैं और काम्याब रहते हैं इस दुनिया में मगर सच का साथ देने वालों को सजा मिलती है कैसा अजीब इनसाफ है ना वो तुल्की से बोली अजीब रहा निकाल देखा उसे कोकली तसली दे रहा था कोई रहा बची ही यह नहीं अजीब रहा छोड़ कर ही नहीं गया रूते रोते एक दम उसे मलिक आयास का ख्याल आया फोँ्ति दो में रहा एक दम मायातेजी से बुली बड़ी जिसमस का फोन था, ये लेख से थमाया, उसने पौरन मली कयास का नमबर मिलाया, बबा साइं नश्रा की कौल आते देखकर उन्होंने मर्दान खाने में बैके लोगों को बाहर जाने का शारा किया, जी बेटे, क्या हुआ, फोन उठाते उसकी रोती वी आवास आप, आप जानते हैं क्या, क्या उसने ऐसा किया है, वो अभी बेयकीन ही थी, कि बातर उन्होंने गहरा सांस दिया, हाँ, मैं जानता हूँ, उसके इस कारनामे के बारे में, जिलनाहट बरी अंदाजन बोले, और क्या बताया है, उसने तुम्हें मजीद इस्तसार करने लग वो आसु साफ करते, लहजा मतवादन करते, आस से बोली, नशरा, मैंने कभी छूट का साथ नहीं दिया, वो तुर्रम खान बनकर बिना किसी के इल्म में लाए, जब ये हरकत कर चुका है, तो उसे उसकी सजा मिलनी चाहिए, मैं हरकिस उसकी लिए कुछ नहीं करूँगा, नहीं कर सकता हूँ, गुस्ते से बोले, बाबा साइं, केस में ये भी तो कहा जा सकता है, उसने अपने सेल्फ डिफेंस में उसे मारा, और दुनिया की कोई अदालट सेल्फ डिफेंस में हुए, कतली की सजा सजा मौत की सुरत नहीं देती, की बात पर उनका माता इप इनका मैं तुम्हें चुका हूँ, कि मैं इस नालायक के लिए कोई जूट नहीं बोलूँगा, तुम्हें समझ नहीं आ रही, उस सकत लेजम बोले, मैं वो आपको अपने बाप की तरह समझता है, आप ऐसा कैसे कर सकते हैं, उसके साथ, उनके अंदास पर, उनके सकती पर उह हैरा मैंने भी हमेशें उसे अपना बेटा माना है, मगर उसने उसकी लाज नहीं रखी, और मेरे इल्म में लाइब अगर निकल पड़ा, तीस मार खान बने, उनके लेजम परेशानी से साथा जिमलाहर थी, नशा जितना हैरान होती कम थी, वो तखतेदार पर लटकने जा रहा थ और उसके बाप को कोई फरक नहीं पड़ रहा था, मुझे आप से ये उमीद नहीं थी, कि आप ऐसा करेंगे, वो उनके सफ़चा जवाब पर उनसे खफ़ा हुई, अब तुम्हें पता चल गया ना, कि मैं इसकी किसी हमाकत में उसका साथ नहीं दूंगा, तुम दोनों मिय अरज के लिए सकते बुना मना गई, आप कुछ मत करें, मैं खुद पुलिस स्ट्रिसन जाओंगी, वो अटल लहजे में बोली, खबरदार अब अगर तुमने ऐसी कोई हरकत की, वापस बलवाता हूं तुमे में, उसके इरादे सुनकर धारे, नश्रा ने उनकी धार को खात ने मारिश को मखातिब किया, उसने चुप चाप, फोन उसके हवाले कर दिया, उन्होंने उसे हदकड़ी बाननी चाही, तुम्हारे पास अभी ऐसा कोई पर्मिट नहीं, जिसके तहर तुम मुझे हदकड़ी बान कर यहां से लेकर जाओ, मारिश के बात पर उस पुलिस वा था, थाने पहुँचने तक, एक फुलिस वाले ने उसे सक्ती से उसके बाज़ू दबोच कर गारे से निकाला, मैं बाहर निकली रहा हूँ, आराम से, वो अपना बाज़ू चुरुआ कर बोला, नखरे ऐसे दिखा रहा है, जैसे कोई मैट जीत के आया है, उए, कातिले आवाज और लहजे को नीचा रख, पुलिस वाला गारे से निकलते उस पर चिलाया, मेरी आवाज भी आप से नीची है और लहजा भी आप से बहतर, अकर देखो इसकी, अंदर चल, तेरी तो अकर निकालते है, उसकी बात पर मारीज ने अपने मकसूस अंदाज में सकुराह जी चलिए, कि अंदाज उन सब को हिरान कर रहे थे, या तो खातिल मजहमत करते हैं, या फिर शमीन दगे से सह जुकाय चलते हैं, ये अपनी तर्स का अनुखाई कातिल था, जो ढ़ल नहीं रहा था, ना गुस्सा कर रहा था, पुलिस अहलका ने किनकियों से सफैश, अलव आज यहां कैसे, मारिज ने हॉलेस उसके सलाम का जवाब दिया, सर ये कातिल है, वो वलीद चौदरी वाले केस में, वो हिलकार उसकी तस्री करने लगा, ओए, बेवकूफ तुम जानते हो, ये कौन है, डियस पी ने उसे आँखे निकाली, मारिज ने हलका समस्कराते हैं, वालेट निकाल कर उस पुलीस एहलकार के सामने किया, जो उसे पकर कर लाया था, डियाइजी मारिज मलिक, कार्ड उसके सामने करते, मारिज ने दोहराया, उस शक्स के चेहरे पर हवाईया उडी, बैठे सर जी, ओए, कोई चाय पानी का बंदबस करो, मारिज को बैठने का बोला, सौरी सर जी, मुझे इल्म नहीं था, और आपने भी बताया नहीं, उस अदीज शर्मिनदा था, कोई बात नहीं, तुम्हारा भी कसूर नहीं, तुम ड्यूटी कर रहे थी, मगर कुछ बाते तुमने गलत कही, जिस पर मैं तुमसे बाद में बात करता हूँ, मारिज की मुझे बात नहीं निकलने जाए कि मारिज मलिक डी आई जी है, समझो यहां तुम्हे कोई बात मालू हो ही नहीं, उसने वहां मौझूद तीन चार पुलिस एहलकारों को मुखातिब करते सक्ती से कहा, सब ने सिल्यूट करके गोया उसकी बात पर अस्पात का इसार किया, जो आप तुम सब S.P. से पहले मारिज ने उन सब को वहां से निकलने का शरा किया, सब जी इधर बैटे ना, अपनी सीट छोड़कर उसे वहां बैटने का कहने लगा, तुम जानते हो मुझे ये प्रोटोकोल जैसी चीज़े पसंद नहीं, चुप चाप अपनी कुरसी पर बैटो, मारिज ने उसे आँखी दिखाई, सर जी वो अजीब लगता है ना, हुमन मनाया, कुछ अजीब नहीं लगता है बैटो, अब के वो रौफदार अंदास बोला, और खुद उसकी टेबल के सामने रखी दो कुरसियों में से एक सवाली, सर जी, आप मुझसे बहता ज जानते हैं कि आपने किसी भी लिगल पर्मिशन के बगर वलीद चौधरी को मारा है, तो उसी वज़े से केस तो आगे चलेगा, और डरते डरते बोला, हाँ मैं जानता हूं, मगर मौमला मेरे घर की इज़त का था, तुम जानते हो दो बार, वलीद को मुझतलिफ रेप केसे मैंने अंदर करवाने की कोशिश की है, मगर वो हर बार एक दो दिन रहकर वाहर आ जाता था, खर मैं उसको देख लूँगा, अभी मैं यहां तुमारे आफिस में ही हूँ, रात तक, ये बात किसी को मालूम नहों कि मैं अपने फिलेट पर जा रहा हूं, समझ आ रही तुम् मलीस आफिसर आफिस से निकलने से पहले मेंस पर रखिया था, मलिक आयास की बहुत सी कॉल्स आई हुई थी, फिलेट में पहुंचते साथ ही उसमें मलिक आयास को फोन मिलाया, क्या तमाशे करते पिर रहा हूं, वो गस्से में बोले, इतने सालों में ऐसा पहली बार हुआ कि उसमें उन्हें यूँ जिच किया था, वरना जिस कदर वो फर्मर बर्दार था, एक्री तो उनकी अपनी उलाद कभी नहीं रही थी, बस आखरी तमाशा है, उसकों से बला, कितने दिनों बाद वो अपने फिलेट आया था, फिरीच खोले, टेकिन चारी थी, प्रीजर मे कुछ नगेट्स नजर आए, वही निकाल के लिए फ्राइ करने के लिए, नश्रा का ख्याल एक लम्हे के लिए जहन से जुदा नहीं हो रहा था, दो पैर हो चुकी थी और पता नहीं, वो अब तक किस हाल में होगी, बहुत दिल किया कि उसका हाल पूछी लेकिन अभी लागू रखना था, तुम जानते हो पुलीस की इजादत के लिए और किसी भी लीगल नोटिस के लिए, वली चौधरी को मानने पर तुम्हारे एक लाफ केस सब सकता है, और तुम्हें पुलीस पोर्स से निकाला भी जा सकता है, वो उसे ऐसे बता रही तो जैसे वो नहीं जी बिलकुल, मैं जानता हूँ, और इसलिए खीले बहाने करने या प्रोपोश होने की वज़ाया, मैंने इतिराफ कर लिया, तो कि इस तरह इतिराफ करने और मेरी हिस्टरी शफाफ होने की वज़े से, मुझे शायद तीन माह या कम के लिए सस्पेंट किया जा सकता है, ऐस ने मुझे वादा किया था कि इस फिल्ब में जाकर मेरा खुआप पूरा करने के बाद, तुम कभी किसी मुकाम पर अपनी जाती किसी दुश्मनी को बिच में नहीं लाओगे, वो थपर तुम्हे वादा किलाफी पर मारा था, वो अब तक उस थपर पर गुस्त थे जो गु जानी समझता हूँ, वादा किलाफी पर आप उससे बुरा भी मेरे साथ कर सकते थे, तो मुझे दुख नहीं होता, वो शर्मसान लेजिम बोला, नश्रा को बताया तुमने अपने बारे में, नहीं वीबी को सिर्फ कतल का इल्म हुआ है, बागी कुछ नहीं बताया, और उन्होंने मसलिए गुसे से कहा, कुछ मौमलात हमें खुद निप्टाने दे, अब वो अपने और इसके आपसी मौमलात को अपने ससूर से तो डिसकस नहीं कर सकता था, यह तो नहीं कह सकता था, कि उसकी नाराज की खटम करने के लिए फिलाल वो उसे नहीं बता सकता, क्यो और वो यह नहीं जानता था, इस सब के मालूम होने के बाद, अब वो मारिच का क्या हशर करेगी, मैं शहरी आ रहा हूँ, तुम कहा हो इस वक्त, उन्होंने उसे अपने आने के तला दी, अभी ठाने से फ्लैट पर आ चुका हूँ, कुछ दियर में पुलीस बचा, चौदर और वो हो गया है, वली चौदरी के वो बंदे जिन्होंने उसके साथ मिलकर वजाहत चौदरी की खिदायत पर जरनाब को उटवाया था, वो उसी दिन मैंने सेल बिजवा दिये थे, इसके अलावा वजाहत चौदरी के दो और गरगे भी मैं काबू कर चुका हूँ, वो भी उसके खिलाव गवाही दे चुके हैं, उसने तफसीर से उन्हें बताया, और सबसे बढ़कर मैं चाहूंगा कि वरीद और सुक्रा वेकम उसके खिलाव गवाही दे, इन दोनों मा बेटा की गवाही आखरी कील का काम करेगी, तब तफसीर सुनकर उन्होंने आमीन कहा, अल् जाहा चौदरी की घड़ी और गंगोटी आज भी मेरे पास मوجود है, जिसे मैं बतोर सुबूत अदालत में पेश करूँगा, फिर देखते हैं, पैनल मेरे लिए क्या फैसला करता है, दर्द भरे, अंदास में कहते भी वो पूर उमीद था, अल्ला तुमारे लिए आसानी करे मैं अभी हॉस्पिटल ही जा रहा हूँ, उनकी बात पर उसने अच्छा जी कहते है, पौन बन कर दिया, इन तकलीफ दर लम्हों के आसार उस लम्हे भी, उसके चेहरे पर तासा हुए, लोपहल की वक्त जरनाब को थोड़ा होश आया, नश्रा की लाल मतरम आंके देखकर, समझ गई थी के जरनाब उसे देखकर कुछ परिशान ही, वरीद को इशारा करती हो चली गई, बलाजमाएं बाहर ही होती थी, सिर्फ जरुरत के वक्त उन्हें अंदर बुलाया जाता था, नश्रा को क्या हुआ है, वो काफी बैतर थी अप, चहरे से पटिया हटा कर बस, ज खरीब किये, उससे बाते कर रहा था, आप यूनिसिटी नहीं जा रहे हैं, कुछ ख्याल आने पर फिर पूछा, नहीं मैंने अभी लिव ले ली है, और तुम्हारा और नश्रा का सिमिस्टर फ्रीज करवा दिया है, उसकी बात पर उसमें आंके उसकी जानिब की, उससे बा मारे जिसमें में इनरजी जाएगी, वो भी रिकवर हो जाएगा, उसकी उल्चे बालों पर हाथ पिरते, उन्हें सुलजाते, वो सरनाब को घबराहट मुटला कर रहा था, कब सोचा था, वो यूं कभी करीब आएगा, एक हाथ सुनता और दूसरे में मुसलसर डिप्स लग और महबत की फूल खिलाते बोलता हो, उसे गुंग कर गया, आपकी फैमिली मुझे नापसंद करती है, उसे कुछ और ना सूधा तो बेदुका सा इतिराज उठाया, मेरी माँ तुम्हें नापसंद नहीं करती, और मेरे लिए सिफ वही मेरी फैमिली है, अब उसके डृप बहुत ठीट है आप, वो बेबसी से बोली, अभी जल्दी जल्दी ठीक हो, बाकी किसे क्या पसन है, या नहीं, वो तुम मुझे पर छोड़ दो, उसके माते को महकाते हो, जर्नाप का अच्छा खासा जिच कर रहा गया, ज्यादा मेरे पास आकर ये हरकते करने की जूरत नह अगर मैं आपको पीछे नहीं कर सकती, इसका मतलब ये नहीं कि आप ऐसे करेंगे, खबकी भरे नजरों से देखा, अब ये तो बर्दाश करना पड़ेगा, वो भी कहां पीछ रटने वाला था, भाई कब तक आएंगे, उसका ध्यान खुद पर से हटाने के लिए, वो फौ पागल हो गया है तू, पुलीस एहलकारों को अरेस्ट वारन के हमरे आते देखकर वज़ार चौधरी भी पर गया, आप पर बहुत से केसे हैं, इन्हीं की पादाश में आपको अरेस्ट किया जा रहा है, तो पुलीस एहलकार शहर से आय थे, उसके अपने इलाके के थाने के पुलीस को तो वो कुछ समझता ही नहीं था, अरे कौन से केस के, कहां के केस खुर रहा है, आंके घुसे से उबर रही थी, यह आप तो ठाने जाकर ही मालूम होगा, कि कौन कौन से केसे हैं, फिलाल तो मली कयास की भतीजी और आपकी अपनी बहु को ना सिफा आपने अगव करवाया, बलके उस पर तशद्द भी करवाया, और उसका सुबुत आपके बेटे के मुलाजिम दे चुके है, पुलीस वाले की बात पर वो भड़ा कुठे, मैं, मैं, तुम्हारे खिलाफ केस करवाओंगा, उसे वान करने लगे, खिलाल तो आप अपने केस समझा ले, अब इस वक्त किसी को फोन नहीं कर सकते, मेरा खियाले आप आराम से बात नहीं सुनेंगे, उसमें अपने बंदों के इशारा किया, उन्होंने तेजी से वचाह चौदरे के गिल तखेरा डाला, जबरदस ते उसके हातों में हत्परी डाली, तुम तुम पश्टाओगे, उबना कर बोला, ले चलो उन्हें, उन्हों मक्य उडाता, अपने बागी अलकारों से बोला, उन्होंने खसीड़ते वचाह चौदरी को पुलीस की गारी में डाला, को रिष्टेदार, कोई मुलाजिम, कुछ काम ना सका, इस बार उन्हें पकड़ने के ओर्डर्स उपर से आए थे और सबसे भी पहले, उस दाद ने जिल्लत, इस वक्त उसके नसीब में लिखी थी, और ये अल्ला ही जानता है, उसने कब किस लमें किसी के लिए खैर करनी होती है, और कब किस के शरका उसे अंजाम दिखाना होता है, वजहाँ चौदरी के बुरे कामों के खात्मे की बारी अब आई थी, हेलो, अमा, करीडर में खड़ी वो आखरी उमीग के तोर पर माँ को फोन कर रही थी, मैं सथके क्या हुआ मेरे बच्चे, उसकी पुरनाव आवाज उन्हें परिशान कर गई, अमा, वो वो ले गए मारिच को, जच्कियों के दरमयान से बोलना दुश्वार ह पुरा था, तब वो शक्त सांसों में बसने लगा, उसे अंदाज ही न हो पाया, क्या मालूम था यूँ जदाई उनके दरमयान आखरी होगी, कौन ले गया, वो भी परिशान हुई, पुलीस, अमा, कुसूरवारों को क्यों नहीं पकड़ती है, पुलीस, कैसा गंदा निज काम है, कि हर बार बेकुसूर उनके हत्ते चड़ते हैं, और जो जालिम है, वो दंदनाते फिटते हैं, उसका लहजा शदीद करवाहट ले हुए था, काश अमा, मैं रोक लेती उसे, चाहे वो मुझे बिगड़ रहा था, गुस्सा कर रहा था, मुझे मार लेता इस लमें, लेकिन काश मैं उसे अपनी मुहबत में बान लेती, इस लमें तो वो इतना बड़ा कदम ना उठाता, माते पर हाथ रखे सारुकतार हो रही थी, तो मैं उसके कतल का इल्ग हुआ है, वो उसके मतोश हालत से समझ गई कि ये धमाके कि कुछ तेर पहले हुआ है, तभी तो त आपको और बाबा साइं को कोई फरक नहीं पड़ता, वो रोना दोना भूलकर गुस्ते से बोली, अनला ना करे, क्यो उजड़े, वो दहल गई, हाँ तो जो वो सच का अलम बरदार पहुच गया है थाने, तो क्या वो उसे फूलों की हार पहनाएंगे, और उसके कारनामे प उसकी बात पर लाजाब हुई, यही उन्होंने बलिकयास को समझाया था, मगर वो सुनने को तयार ही नहीं थे, जब सब बिगड़ जाएं तो अल्ला पर डाल दो, अल्ला भी हाथ पाओ, मार कर अपनी जान बचाने का हुकम देता है, यह किसी को नहीं पता, वो जिट हो कर बोली, कितना तो समझाया तुम्हारे बाबा साइं को, वो कहां सुनते है मेरी, वो बेबस थी, कहां जाती, किस से वायाद करती, उन्हें भी अपनी बेटी की अगली जिन्दगी का तसुर करते हौल उट रहे थे, उसी लम्हें से कोरीडर के सिरे पे, मलिकयास अपने गनमे बासके के बारे में खबरदार कर गया, कैसी है मेरी बेटी, महबबस से पूछा, मर गई है आपकी बेटी, उनके अंदाज पर आँके फिर से पानी से लबलब भरी, गलत बात नहीं करते बेटा, उनका लहजा यकयक सक्त हुआ, और जो आप कर रहे हैं, वो तो बिलकुल ठी है न जैसे, मेरी सिंदगी तबा हो रही है, और आपको कोई फिकर ही नहीं, वो भी ऐसे कया है जैसे, मेडल लेने थाने जा रहा हो, दुपटे से आंसों साफ करते, वही हाथ मोड कर, होंटों पर रखकर सिस्किया दबाई, अली कयास का बस नहीं चल रहा था, अपने गार् उला कर बुरहाल कर दिया था उनकी बेती का, तुम अंदर आओ, आराम से बैठो, कुछ छल निकालते उसका, मैं जाता हूँ अभी ठाने, उसे बहला कर अपने साथ लगाते, जर्नाब के कमरे के जानी बढ़े, जर्नाब इस नमे चाग रही थी, क्या हाले बच्चे, फिर से नश्रा की जानी देखा, जो सबसे बेनियास, कमरे में एक कुने में कुर्सी पासा धुकाया बठी थी, बेटे, निकाह, शादी, मजाग खेल नहीं होता, उनकी बात पर वरीद और जर्नाब ने लमे भर को एक दुसरे की जानी देखकर नजरे जुका ली, आप उसे जानी देखके वो सच्चे दिल से बोला, जर्नाब को पहली बार उसकी महबत पर तरसाया, अपना सब छोड चाड़कर उसकी लिए, दिन रात पागलों की तरह वहां मौदूद था, आज पहली बार उसे वरीद की महबत में सच्चाई लगे, कोई शक्स इतने दिन आखिर म महबत का डिरामा कर सकता है, मैं आप से माजूरत करता हूँ, कि मेरी वज़े से आपको उस बार की तकलीफ उठाना पड़ी, जर्नाब ने इस महरूश शक्स का गरूर टूपते देखा था, वाकई, अल्ला ने बहुत बदला ले लिया उससे, अब उसका वरीद के साथ ला तालुक और बुरा रवया रखना बनता नहीं तो, क्या वो उसकी महबत पर एमान ले आए, उसने खुद से सवाल किया, खर कोई बात नहीं, अब तो वही किया, मगर मैं चाहता हूं कि जर्नाब की तबियत बहतर होते ही, आप इस रिष्टे को पूरे तोर तरीके से निभा और हमारी बेटी को हमारी हवेली से रुकसत करवा कर ले जाए, उनकी बात पर नश्रा ने जटके से उनके जानिम देखा, यहां उसके सुहाग की जिंदगी दाओं पर लगी थी, और उसका बाद, लोगों की रुकसती की बाते कर रहा था, मुझे आपसी उमीद नहीं थी, अग्दम भी पर कर बोली, नश्रा, उसकी उची आवास पर उन्होंने तंबिया की, जन्नाब ने हैरस से उसका रियक्शन देखा, वो तो उसकी शादी के लिए सबसे ज़्यादा एक्साइटर थी, तो फिर अब ऐसे क्यों कर रही है, वहां वो तक्ते दार पर लटकने की तयारी कर रहा है, और आप यहां शादियों की बाते छेड़ कर बठे, उनकी बेहिसी पर जितना हिरान होती कम था, आवाज धीमी रखो, वरीद भी हक दक सा, उन बाप बेटी को लचते देख रहा था, कौन, किसकी बात कर रही हो, जन्नाब के लिए नश्रा का अंदाज औ बेटे है, पतने किस बात का बदला ले रहे इस से, चादर का कोना हाथ में थामें वही हाथ, मूपर रखे और शिद्ध सिरो पड़ी, ये, ये, क्या किया मारिज भाई ने, मेरे खुदा, जन्नाब वरते हैरस से मलिक कयास को देखने लगी, नश्रा, जब तुमें पूरी ह बात हुजाने पर इतने पुर सुकून कैसे, कुछ तो गलत है, इसका रिमाग सेजी से कुमा, मारिज का इतने सुकून से कतल का इतिराफ करना, ये सब एक काम इंसा नहीं कर सकता, और इतने बेधड़क होकर, वरित को ये कुछ और ही केम लग रही थी, तो क्या मारिज जो नजर आता है, वो नहीं है, अब कि उसे मारिज की शनाफ्त भी मश्कूक लगी, और क्या हकीकत खुलेगी, और क्या खुलना बाकी रह गया है, वो हाथ फैला कर, बेबसी से बोली, उसे बाहर लेकर जाओ, उन्होंने खामोश बैठी माया को इशारा किया, इस दुनिया से भेज़ दे, इसके साथ, उससे पाउ पटक कर बोलती, माया चुटने से पहले, खुद कमरे से बाहर जा चुकी थी, मुझे आपसे कुछ जरूरी बात करने हैं बैटे, जरना आपको गमसुम देखकर, कुछ सोचते, उन्होंने वरीद को मखातिब किया, आप इधर आए, उ उनकी जानीब से उसे घुस्ते से भरपूर फोन जल्दी आएगा, सर ये केस मेरा किस था, वो अपनी बात पर जोड दे कर बोला तनमीर अली, उसकी बात पर एक खंडी सांस भर कर रह गए, मैंने आपको मैसेज भिज़ा था ना, इसे पढ़कर मैं उसी लम्हें उसे मानने करादा नहीं था, मैं खुद उसे पुलिस की तहविल में देता, मगर वो मैसेज फोटी बात नहीं थी, जिसे वो डिलेट करके ये समझा था, कि मैं उसे रीकवर नहीं करवा सकता, वो इस लम्हें भी उस मैसेज को याद करके सरता पैर शदीर गुस्ते से भर चुका था, जिस लम्हें उस दिन नश्रा को डांट कर वो असीद के साथ ठाने पहुँचा उसी लम्हें तक, उसका जरनाब के मुझ्रिम को माने कराता नहीं था, वो चानता था कि बिना केस किये, तो किसी भी शक्स को मानने का हक नहीं रखता, ये उसकी अपने पैशे के साथ बद्या जानती होगी, मगर जिस लम्हें उसे वरीट के फोन से मालिम हुआ कि वलीट चौदरी ने जरनाब का अगवा किया है, उकारिम बैठा भी उसकी लोकेशन मिलने का इंतजार कर रहा था, उससे मैसेज मौसूल हुआ, उससे पहले कि वो पढ़ता, मैसेज जिलिट कर दिया ग वक्त तेरी बीवी पर नजर पढ़ गई, वाह, क्या पीस है, अब अगला टार्गेट वो होगी, मगर उसे में तेरा हर बदला लूँगा, दो बार मुझे जेल भिचवाया था ना, तूने, तो देख अब, तेरी बीवी की इज़त कितनी बार खराब करूँगा, और यही म मुझे पसन है, तुम अपनी गल्ती का इतराब बहुत जल्दी करते हो, बहरेयाल मैंने इन बात कर ली है, दो दिन में पैनल बैठे का, कोशिच करूँगा कि तुम्हें दो महा के लिए सस्पेंट कर दिया जाए, उनकी बात पर बास्दानी मान गया, मुझे कोई मसला नही जानता था, इस हब तक सजा तो उसकी बने गी ही, अब दो महीनों में वलीमा खिला देना, उनकी बात पर हलका सा कहका लगा गया, तुलहन नाराज बैठी है, और वलीमा खाने की बाते कर रहे हैं, फिर मैं इस सस्पेंशन को अपनी हनीमून की छुटिया समझू, वो भी श जी अल्ला ने हमारा साथ दिया, वो भी एक सरदा भरकर बोला, कहा हूँ अब, उनकी बात पर वो कफलिंग्स बंद करते वे, उतको आयनी में देखने लगा, हॉस्पिटल आ रहा हूँ, मैं भी फ्लू शलवार कमीज पर हरके गरे कलर की, चादर कंदों पर डाले, वो अप उनकी नाक में दम कर रखा है, नशरा का रोता हुआ रूप, तखयूल मिलाते हूले से मस्कुराया लगता है, आपको खूब टफ टाइम दे रही है, मुसलसल शरारक पर आमदा था, हाँ बिल्कुल, और इस टफ टाइम को, तुम खूद ही समालो, उनके अंदास और बमश् ना रह सका, मैं नशरा को भिजवाना हूँ, अपनी बास समेट करनों ने फोन बन किया, अब वो भी फोन बन करते है, केंडल लाइड डिनर की तैयारी करने लग पड़ा, नजाने केंडल उसके उपर ही ना गिरा कर वो उसे जुसा दे, मारिज उसके गुस्ते से खूब वा आई, इस अंदाज मन की दिल जोई करे, क्या मैं ठीक हो सकती हूँ, ऑलाद है तो वो मनो मिट्री दब गई, और शोहर है तो उसने सारे जिन्दगी बस अच्छा बुरा पैसा कमाने और गलत कामों में उचारने में लगा दी, उसे सारी लेकर बोली, मैं हवेली ड्राइवर को कहता हूँ, वो आपको मेरे पास शहर ले आए, मुझे इस वक्त आपकी बहुत जरूरियत है, लगता है, अब खाली हो गया है, आसो के कत्रे ने, ना चाहने के बावचुद उसकी आँखों से बहे, जो भी था वो बाप था उसका, मगर हक और सच के लिए रिश्टों को क काम इतने बुलंद नहीं, कैसे कैसे अपनों के कुर्बानिया दे कर, वो दुनिया में सच को फरोग दे पाए, सच्चाए करास्ता मुश्किल नहीं, मुश्किल तरीन होता है, वरीब को बखुबी इस बात का अंदाज़ा हो गया था, तुमारी भाबी अभी बहुत वे हैं, उन्हें मेरी जरूरत है, यहां तो वही गंदी जहनियत के लोग, उसे उसकी उलाद को मन्हूस कर रहे हैं, नजानी मफलूत जहन, कब सीधे होंगे, मैं आउंगी, जल्दी तुम्हारे पास बहुत ठीक हो जाए, इन्शालला फिर अल्ला के करम से उसकी रुक्तती परवाएंगे, अभी तो देखो, तुम्हारे बाप का क्या बनता है, उन्डी हाँ भरकर बोली, वरी जानता था, उसका बाप तो नहीं हाँ, मा वजाह चौधरी के साथ मुख्लिस थी, उसकी हर अच्छाई बुराई के बावजूत, सबसे बढ़कर यही बात थी, कि वो ब आने पर आमदा नहीं था, कल मारिच आ जाएगा, तो वो सुकून से दो दिन के लिए काउ हुआएगा, मलिक आयाज उसे मारिच के बारे में सब बता चुके थे, मैं भी यह सुनकर सुका सांस लिया, कि मारिच का तालुक पुलीस से है, वरना वो शदीद गिल्ट महसूस कर रहा था, मगर वो मुतमें था, नहीं तुम अभी काउ मताना, तुम्हारी दादी और चचा ताया तुम्हे कोस्ने दे रहे हैं, यह एक और हंगामा शुरू हो जाएगा, हालाद बेहतर होते ही, तो मैं तुम्हें खुद बलवा लूँगी, उनकी बातरों महस अफसोस से सर लाकर रह गया, जानता था अभी, उसके बापकी किरफ्तारी पे पागल हो रहे है, चन्द दिन बाद उसके बापकी जगे, गाव पर हुकुमत करने के लिए पागल होंगे, आखिर इस सल्कला कब खतम होगा, फून बन करके वो और भी मुझहमल हो गया, तुम कुछ दिर के पर चली जाओ, गाड्स के साथ मैं तुम्हें विजवा देता हूँ, अपने और जरनाब के चंद कप्रे लेआ, और कुछ फ्रेश हो लो, वो कॉरीडर में खड़ी, नीचे मौजूद लान के जाने नजाने क्या देख रही थी, कि अपने पीछे से मनी कयास की आवास सुना पर चलुम नहीं होगा कि तुम्हारे कपड़े फिलेट में कहा मौजूद है, तो बेटर है कि तुम ही जाओ, माया इधर ही रहेगी, अनकी बाद भी मनासिब थी, वो कोई भी बहस के बिना सर हिला कर अंडर के जानी पड़ी, बैक लेने के लिए कुछी देर में वो पर कर रही थी, क्या क्या मनजर आंकों के आके ना आये थी, बैक से मुबाइल निकाला गैलेरी खुली, एक दिन नजाने क्या हुआ था कि वो लैप्टॉप पर काम करते मारिश की चुपके से तस्विरे लेने लगी थी, चैज उसी दिन के लिए भी थी, वरना तो उसकी य अदास पर वो वारी सक्के होने लगे, अगली तस्विर खुलने की हिमत ही ना हो सकी, मुबाइल गोट में रखकर वो फिर से रोने को तयार थी, कहां चले गए हो, या ला, कोई हल, कोई एक हल निकाल दे, कि मेरे मारिश की जिन्दगी बच जाए, अभी तो उसके साथ हम ली थी, फ्लेट्स के कमपार्टमेंट में कारी रुखती, वो ठके ठके कदमों से अंदर की जानी बड़ी, कपकपाती हाथों से फ्लेट्स के सामने खड़े होते, चावी बैक सी निकाली, ऐसा लग रहा था, मीलो का सफ़र पैदल करके आई हो, दर्वाजा खोलती ही अंद उसे कितनी देर गुज़र जाती किसे अपने करीब सरसराहट मेंसुस हुई, पड़ से आंखे कोली, लाउंज में केंडल्स जड़ रही थी, जब वो आई थी, सब तो घुप हंदेरा था, सब भूल भाल वो थोड़ा सा खौफ़जदा हुई, एक हैवला सर लाउंज से करने का एडिया एकदम दिमाग में आया, आइस्ता कदमों से चलती अंदर बड़ी, बे खौफ होकर आई, किचन से आने वाली आवास को वो करोड़ों में भी पैचान सकती थी, बैग हाथ से गिरा, वो तेज़े से किचन के सामने आई, जहां की लाइट वो अब रोशन कर चुका था, आँके फारे बेयकिनी से, वो अपने सामने खड़े मारिश को देख रही थी, जो सीने पर हाथ रखे अपनी दिल फरे, मस्कुराहत होटों पर सजाए, उसी की चानी मतवज़े था, नश्रा को ये खौआ भी लग रहा था, आइस्ता से बढ़ते वो उसके मुक कर उसके सामने आखड़ा हुआ, आँके जखकेगी, तो वहाँ कुछ नहीं होगा, मैं हकीकत में आपके सामने मौजूद हूँ, हौले से हस्ते उसकी बचकाना हरकत देख रहा था, मारिश, उसके होने का यकीन होती हो, उसके बुरी तरह लिपट चुकी थी, मारिश में उस चाती अगर तुम्हें कुछ हो जाता, मेरी सांसे लग रहा था, बंद हो रही है, और रोते रोते दिल के सबीर राज आशकार कर रही थी, वहाँ से तुम्हें बच गया, लेकिन आपकी महबत मार देखिए अब मुझे, उसकी खुश्बूख खुद में उतारते, उसके गि की बादी लग रही थी, नव हुश्ब्रत की तो वह बही इंतारी, अर अब जब महबत की थी, वह वहाँ शिद्ध पसंद थी, नहीं बीबी, उन्होंने मुझे कुछ नहीं कहा, के हातों का अपने हातों में ठाम कर उन पर बोसा दिया, मुझे सच सच बताओ, तुम पर लगा कर फिर से अपनी खुरुबत का मान बक्षा, मायज मुझे सच सच बताओ, तुम मुझे बहला तो नहीं रहे, कही आखरी खुआश के तौर पर मुझे मुझे मुलाकात करने के लिए तो नहीं आए, मैं मैं जिन्दा नहीं छोड़ूंगी, अगर किसी ने तुम्हें फा चार दोहराई जा रही थी, आप रिलेक्स हो, मैंने आपके लिए डिनर बनाया है, आप फ्रेश हो ले, फिर आपसे कुछ जरूरी बाते करनी है, उसके अंदास नश्रा को ऐसी मैस्स दो रहती जैसे वो उससे बहुत कुछ चुपा रहो, मुझे कुछ नहीं करना, तुम सि कोई केस नहीं कर सकता, क्योंकि मेरा तालुक भी पुलीस से है, उसे साथ लगाए वो उसकी समातों पर इतना बड़ा धमाका कर चुका था, उसका अंदाजों से नश्रा की एकदम सांस रुकने से हुआ, मैं करने की अंदाज में उससे अलग हुआ, नश्रा ने उलज़न भ नश्रा ने गुस्ते से जोड़दार मुक्ता उसके बाजू पर मारा, क्या अब अकवास कर रहे हो तुम, उसके कमीज को उसी अंदाज में उसकी सीने की जगे से मुठ्थी में थामा जैसे हॉस्पिटल में थामा था, कौन है पुलीस में, मारिज कौन है, अपकी बारो ची उसे आप मलिक आयास का मुतमईन अंदाज समझ में आया, यानि वो जानते थे, यानि उन दोनों ने मिलकर उसे बेवकुप बनाया था, आप मेरे बात आराम से, वो उसके हातों से अपनी शर्ट छुड़वा कर उसे अपने साथ ले सोपे पर बैठने लगा, जब उसके मु उससे पीछे होते वो नीचे बढ़ती, एक बार फिर से हातों पर चहरा गिराये रोने मस्रूफ थी, मारिज बालो में हात फिरता, उसके करीब बढ़ने लगा, जब वो तेजी से उठकर उसके पास से हटके दूर खड़ी वी, मेरे करीब भी आये ना, तो मू नोश लूँ दम बढ़ाता, उसके करीब जा रहा था, भार में गई मस्राते, वो हलक के बल चिलाए, तुम तुम किसी महबत के काबिल नहीं, बेवकुफ थी जो तुम्हारे लिए पागल होती रही, सब की मननते और तरले करती रही, तुम्हारी जान बचाने के लिए, भार में जाओ त वो उसके कबड़ते कदमों से खायफ होते, तेजी से आपकी बार बालकुनी की जानी बढ़ी, क्या कर रही है आप, मारे इसकी वो अच्छी खासी दोड़े लगवा रही थी, तुम अगर, अब मेरे करीब आए, तो यहां से कुछ जाओंगी, तुम जानते हो, जो कहती हू कर गुजरती हूँ, अपनी ये शकल घुम करो यहां से, नहीं देखना मुझे तुमें, तुम तुम बेहिस इंसान हो, रेलिंग के साथ लगे लगे धंकियों पर उतर आई, दिमाग खराब हो गया आपका, सुकून से बैठकर मेरी बात सुनेंगी, तो आपको समझ भी आए ते रहे तुम, तो अब अच्छी तरह मज़ा लो, मेरी मौग पर शादियानी बचाना, एक बेवकूफ लड़की को अपनी महबत में पागल करके मैंने दुनिया पते कर ली, वो गुस्से से पागल हो रही थी, इससे पहले कि वो रेलिंग पर अपना कदम रखती, मारीज उसके तवज़े अपनी जानिब ना देखकर, तेजी से उसका हाथ पकड़कर अपनी जानिब कीचा, नशरा उसकी इस पुर्ती से अंजान थी, ऐसे ही तो पुलीस में नहीं था, हर तरहा के हलाद की ट्रेनिंग कर रखी थी, जैसे ही वो माईश से लगी, अपकी बाए उस रुखने के बज़ए अब उसे लिए अपने कमरे की जानिब बढ़ा, उसे बैट पर बिठा कर तेजी से दर्वाजे का लॉफ लगाया, मुझे यहां तुम्हारे साथ एक मिनिट के लिए नहीं रुखना, दर्वाजा खुलो, हटो, उसके सामने से गुस्टे से बैट से उ याद दिलाने लगी, मैंने एक बार भी नहीं कहा था कि किसी को मानने के जुम्हे, मुझे फासी हो जाएगी, मैंने कहा था मुझे सजा मिलेगी, इसकी बात पर वो फिर से उज़ी, मुझे दो मां के लिए अपनी सिट से सस्पेंड किया जा रहा है, वो अपने मखसूस दि ये को देख रहा था, बालो की डेली से चुटिया, एक जानिब गंधे से होती आगे पड़ी थी, मारिज मलिक, अपसे मेरा कोई रिष्टा नहीं, तुम्ही ने कहा था ना, क्या इंदा कोशिश करिएगा, मेरे सामने मत आए, मैं आपके साथ अपना रिष्टा रखना नही कि मैंने ये सब आपको पहले क्यों नहीं बताया, उसे बैट की जाने भी शाना करते हो बोला, बैटेंगी यहां मेरी जूती, अट रहो के नहीं, उंगली से उसे वान करते, वो मुड कर कोई चीज उसे मारने के लिए देखने लगे, जब पीछे से उसने नश्राओ का अप कुई, मुझे ज्यादा हलका लेनी की ज़रूरत नहीं है, मैं आज पे बिठाती हूँ ना, तो फ़र्श पर पटकना में मुझे अच्छे से आता है, उसे पेड़ पर हाथ रखे देखकर वो अब रुचका कर बोली, चीट तो फिर मैं भी अपने नाम कहूँ, बैटे यहां एक दम से सीधे होते, उसे बाजो से पकर कर बैट पर उठाया, खुद करीब ही नीचे, बैटे नश्रा ने अपने बाजो से उसका हाथ जटका, मैं बहुत, उसने अभी बात शुरू की ही थी कि नश्रा ने दोनों कानों पर हाथ रख लिए, ताके उसकी बात न सुन सके, म कानों से हाथ ठाते, उसे अच्छी तरह जटाया, ओके मत सुने, मैं खाना लगा रहा हूँ, बाहर आ जाये, उसके पास से उठकर बोला, मैं यहाँ डेट पे नहीं आये, जा रही हूं मैं, इसे पुर सुकुन होते देखकर और फिर से उठकर दर्वाजे की जानी बड़ी, जब मारीज ने पास से गुसरते, उसका बाजो ठामकर उसे फिर से साथ लगाया, आज तो पूरी डेट मनाऊंगा, उसके कानों के करीब सरगोशी करते, उसके धरका ने मुंतिशर की, बहुत खुश पहिमी है तुमें, इससे पहले के दोबारा उसके पेट पर या सीने पर कोहनी मारीज ने उसका बाजो अपनी गिरफ्त मी किया, हर बार में इतना बेखबर नहीं हो सकता, उसका बोजर लहजा नश्रा के गुस्ते को कम कर रा था, मगर वो भी अभी इतनी जल्दी उसे माफ नहीं कर सकती थी, दिल ने ढेरो शुकर अदा किया था, कि उसे कोई अब मैं नहीं रखना चाती, नहीं रहना मुझे तुम जैसे जूटे के साथ, वो फिर से उसे बुरा भला करने लगे, मैंने जूट नहीं बोला, तो सच भी नहीं बोला, उसकी बात काट कर बोली, वही सच आज सुनाने लगा हूँ, वो फिर से उसकी जिद के आगे हार गय अब क्यों अब किसली मुझे अब तुम्हारे किसी सच में कोई इंटरेस्ट नहीं बेतर है कि तुम मुझे पख़च दो इससे अपना आप चुड़ाते वो दर्वाजे की जानी बढ़ी लौक खोल कर कमरे से बाहर रही जहां मौम बतिया अपनी बेकदरी पर जल जल कर अब खतम होने वारी थी मैं वहाँ पागल होती रही तुम्हारे जिंदगे के लिए गिल गड़ाती रही और तुम मज़े से थाने से निकल कर यहां आकर मेरी महबत का सोचते मुझे पर हसते रहे उसे रहर रहकर अपना पागल पन याद आ रहा था ऐसा नहीं है एकीन जाने ऐसा नहीं है उसके पीछे पीछे लाउंज में आये जहां वो अपनी चादर ओड़ती बैक उठा का सीधी खड़ी होती आँखों में आँसु ले तुद पर पशिमान थी ऐसा ही है इतनी आसानी से कभी तालुक खतम करते हों कभी सच चुपाते हों मैं कौन हूँ तुमारी जिन्दगी में उसके सामने खड़ी उससे हिसाब मांग रहे थी आप ही तो जिन्दगी हैं उसके महबत की शिद्द से लबरेज अलफास नश्रा के दिल पे लगे जखमो तुमने फौर ग्रांटेड लिया है आंसों से भरी आंखों से उसे देखते हुँ अपनी महबत पन मातम कर रही थी बाखुदा कभी नहीं आपकी महबत तहुपा है मेरे लिए उसके हातों को थाम कर बेबरसी से उससे देखा बस करो यह ढखोस ले उसके हाँ जटके लेकिन वो भी गिरफ्सक्त कर चुका था पहले मेरी सारी बात सुन ले फिर जो कहेगी वो करने को तैयार हूँ वो फिर से उसे पहला फुसला कर उसी बात पर ले आया इन्हीं को सुनाओ अपनी बाते जो तुम्हारे सग्गे है जब तुम्हें मुझ पर किसी बात का यकीन नहीं इतिबार नहीं तो इस रिष्टे का भी कोई फायता नहीं इंतिजार करना अब मैं उसे खतम करने में पहल करोगी सोर से उसके हाठ जटा कर दाखली दर्वाजे की जानी पड़ी अगर ऐसा कुछ करेगी तो सच में में मर जाँगा ये बाजू का अपनी गिरफ्त में लेते गाड़ी हविली से ले जाओ मुझे हॉस्पिरल नहीं जाना इस वक्त तो किसी का सामना नहीं करना चाहती थी हॉस्पिरल जाकर मजीद अपना तमाशा नहीं लगवा सकती थी लेकिन बीबी हॉस्पिरल मारिज के अलावा किसी के मुझे इस लम्हें ये लफ्स सुनते हो फिर से विखर गई किस कदर चाहा था इतने कम वक्त में सिदम्ब जरीफ को जब मैंने कहा है कि मुझे हॉस्पिरल नहीं जाना तो नहीं जाना और ये वीबी किस खुशी में का आए तुमने मुझे वो उस ड्रैवर पर उलड़ पड़ी जी वीबी जैसे आप कहे फिर से वही लफ्स आइंद अगर मुझे बीबी कहा तो अच्छा नहीं होगा घुस्था अजियत तकलीफ महबब सब जजबे उस पर एकटे हमला आवा हुए थे जी जी वो नश्रा के गुस्ते से घबराया अभी ड्रैवर ने गाड़ी आके बढ़ायी थी कि नश्रा की मॉबायल पर तुम तुम चानते नहीं मैं उपर तक फोन करूंगा छोड़ूंगा नहीं तुम में से किसी को जब से उसे जेल की सलाकों के पीछे डाला था उसने चीख चीख कर पूरी जेल सर पर उठा रखी थी ओए चुपकर बड़े देखे तेरे जैसे ताज और तक्त वाले जब उपर से ओडर आते है न तो तुम जैसों की सारी अकड़ वो बारे में भरी हवा की तरह निकल जाती है जेलर उसकी चीख उपकार से अब तंग आ चुका था तुम तुम लोग जानते नहीं मैं मुझे अभी वो खसे से लाल चहर अली बोला अबे चल तुम नहीं जानता जब तेरे केस मिकलने शुरू होंगे ना तब सारी दोस्ती यारी पानी की ढ़ाग की तरह बैठ जाएगी तु अभी देख सार मारिज ने तेरे साथ क्या क्या है एक लंबी लिस्ट बन चुकी है तेरी कर्टितों की और साथ में तब पक्के गवा और शक्स मारिज को अच्छे से जानता था कहां अफ़स गया मैं चाल में गुरूर अब भी वैसा ही था उसे से बुना कर उस अलाकों से पीछे हुआ उसे हैरत थी अब तक उसका वकील आया क्यों नहीं था क्यों कि इसको इतना लड़काया जा रहा था आखिर इस मारिज मलिक की मुझसे क्या दुश्मनी है सिवाए इसके के मलिक आयास की भतीजी को हमने उठवाय लिया उस जहन पर जोड़ा था कि आखिर इस मारिज का उसके अलावा न सारी बातों से क्या तालग हो सकता था नहीं वो जानता था कि मारिज महिनिगार का बेटा है और बहुत जादिओ वो ये जानने वाला था कि मारिज के उसके साथ क्या दुश्मनी है वो सर थामे सोफ़ पर कितनी देर से एक ही अंदाज में बैठा था उसे अंदाजा भी नहीं था कि वो इसकदर शिद्दत पसंद होगी वो समझा था महबबब, उससे, जुनूर, नफरत, हर एहसास पर हावी हो जाती है पर निया बीवी के रिश्टे में तब बनता है जब दोनों एक दूसरे को अपना आप सौंटे हैं यह अतिबार की पहली सुड़ी होती है जिस पर आकर दोनों एक दूसरे का लेबास बनते हैं और फिर दोनों उस लेबास में चुपे राजों का पास रखते हैं वो तो अभी एक दूसरे को समझने की मनजिल में थे और फिर ऐसे लम्हों में ऐसे ही मौक्या आते हैं जहां रिश्टे बार बार रेश्टे के धागे की तरह तूटता महसुस होता है पर लमा उसकी तूटने का डर होता है उसने सही से उस पर एतिबार किया ही नहीं था उसका शिक्वा बचा था यकिनन वो तकलीब की इंतिहाओं को छुकर आई होगी आज करी यकिनन उस पर जिन्दकी का सबसे बड़ा थड़ा दिन होगा क्योंकि जो महबबत में पहल करते शदीद तकलीब से हमेशा वही बज़रते हैं महबबत में पहल नश्रा ने की थी तकलीब से वही ज़्यादा गुजरी थी काफी सोच बिचार के बाद उसे नश्रा का रवया ठीक लगा और खुशी काला की एहसास भी रगोपे में सरायत कर गया था की दुनिया में कोई उसे इस हद तक जनून तक चाहने वाला है कि उसका होना ना होना उसकी हस्ती को मुंतिशर कर गया है इन भूली बसरी मुस्कुराट उसके चहरे पर बिखरी इन लमों को याद करते जब वो उसके सही सलामत होने पर उसे चूँकर महसूस कर रही थी उन तमाम जगों पर नशला कि लम्स का हसास फिर से जगा जिने उसने अपने हाथों से चूँकर मौते बर किया था सर उठा कर सामने बुझी मौंबतियों को देखा जो पिकर चुकी थी एक नजर के जब मुझूद रेशियन सेलेट, पाइनेपल, चिकर और चावलों पर डाली जिने उसने देखना भी कवारा नहीं किया था उठका उसने सब चीज़े समेटी उसे हॉस्पिलल के लिए निकलना था शायद उस जाने अजीज को दोबारा देखकर मिल कर कोई ऐसा मौका बन जा सके कि वो उससे माफी मांग ले और वो मांग जाए इसी उमीद पर तेज़े से सब पका खाना फिरीज में डाला नच्टा के चंड कपड़े निकाले वो जानता था कि मली कयास में उसे यही कह कर वहां बिजवाया था और वो उससे लड़ भड़कर कुछ भी लिये बगर चली गई सब चीज़े तयार करके फ्लैट को लॉक लगा कर छोटा सा बैक लिए काड़ी में बैठा मली कयास कॉरीडर में मौझूद माया के साथ कुछ बाच्चीत में मस्रूफ थे जब कॉरीडर के सिरे पर मारिज को अकेले आते अचंबे से देखा कुछ देर बाद वो उनके करीब रुक कर अपने मखसूस अंदाज में उनसे मिला उनका हाथ थाम कर उल्टे हाथ पर बोसा दिया नश्रा कहा है जब काफी देर बाद भी वो करीडर में नहीं दिखाई आती नजल ना आई तो उन्होंने आखिर पूछ ही पैठे वो जो सीधा हुआ था उनकी बाद पर ठिचका क्या मतलब उसे समझ नहीं आई उसे नश्रा का क्यों पूछ रहे क्या मतलब का क्या मकसद उनकी तेयोरी चड़ी नश्रा क्या फिलेट पर ही है तुमारे साथ नहीं आई उनकी बाद पर और भी उलच कर उनके जाने देखने लगा बीबी तो काफी देर पहले हॉस्पिलल के लिए आ गई थी तो वो यहां नहीं आई उनकी बाद पर मली कयास यगदम अपनी नश्रस से खड़े हुए मारे वो तुम्हारे पास आई थी उन्होंने उसे ऐसे देखा जैसे उसकी दिमागी हलत पर शुबा हो मगर वो वहां कुछ देर रहकर वापस आ गई थी उसके बाद पर अब वो तीनों खबरा गए मगर वो तो यहां आई ही नहीं उनकी बाद पर मारे वो लगा उसके जिसम से जान निकल गई हो उनका फोन आफ है जब वो वहां से निकली तो मैंने काफी मरतबा मिलाया मगर आफ जा रहा था इसकी मजीद इतला पर मली कयास के हाथों के तोते उड़े शफी को कॉल करता हूँ उन्होंने ड्राइवर को फोरन फोन मिलाया मगर उसका भी बन जा रहा था और कौन कौन सा गार था गारी में मारे इसने तेज़ी से मुबायल खोलते मली कयास से पुछा दो तिन का नाम बताया उनके मुबायल पर बेल जा रही थी मगर कोई उठा नहीं रहा था इसनी गुस्से से हाथ का मुका हवा में लहराया आप यही रुके मैं निकर रहा हूँ कुछ सोच कर वो फोरन वापस हास्पिरल के खाजी रास्ते के जाने भागा या अल्ला ये कैसी आजमाईश है अभी एक बच्ची की जिंदगी बमश्किल बच्ची और अब मेरी दूसरी बच्ची इतने मजबूत होने के बावजूद वो आब दिदा हो गए बबा साइं पिली इस थिम्मत ना हरे अल्ला उसे अपनी हफाज़त में रखेगा माया उनके कंदे पर हाथ रखकर तसलिय आमेज अंदास बोली अब अब अड़दार तुमे से किसी ने बबा साइं और का फोन उठाया फवेली से दूसरी गाड़ी मंगवाओ जब तक नहीं आती हम यही पर है वो इन्हें हुकम सादर कर चुकी थी गाउं में दाकिल होने से कुछ देर पहले ही उनके गाड़ी अचानक बन हो गई जैसे ही ड्रावर ने उतर का चेक की किसी तकनीकी मसले की वचे से गाड़ी जाम हो चुकी थी किसी मेकनिक को दिखाने की दुर्ड थी एक गाड़ पास से किसी मेकनिक को देखने के लिए निकल चुका था जबकि ड्रावर समयत बागी दो काड़्स वहीं मौझूग थे रात के 11 बच चुके थे नश्रा का मॉबाइल बंद था जबकि ड्रावर के मॉबाइल की भी बैटरी खतम हो चुकी थी बागी बाड़ी काड़ को उसने फोन उठाने से सकती से मना किया था उनके मॉबाइलों पर कभी मलिक आयास कभी मारिज की कॉल वक्तन फॉक्तन आ रही थी मगर उनकी उखड मालकीं को नजाने क्या हुआ था कि उन्हें मॉबाइल उठाने से सकती से मना कर दिया वो मचबूरी में ना इधर के थे ना उधर के सोटी साइं मलिक साब हमें जिन्दा नहीं छोड़ेंगे एक गार्ट कुछ देर बाद बन मना कर बोला और अगर फोन उठाया तो मैं तुमें से किसी को जिन्दा नहीं छोड़ूँगी वो जो मैकनिक का पता करने गया था उसे फोन करके पूछो कब तक आएगा गुस्ते से बोलती होसे हुकम दे रहे थी साइं आपने उसको मुबाइल रखवा लिया था एक ने डरते डरते कहा ओ हाँ हाँ हवेली फोन करके पूछो दूसरी काड़ी कब तक आएगी वो इस वक्त मारिजा और मली कयाज दोनों से सफ ख़पा थी वो निकल पड़ा है प्रैवर ने फोन रखकर उसे मुटला किया जीब मुसीबत है वो इस वक्त सिर्फ हवेली जाना चाहती थी कि ये मुसीबत आ पड़ी उसे अंदाजा ही नहीं था कि उसकी सरकत की वज़े से मली कयाज और मारिज किस कदर परिशानी मुटला थे हैलो आखरी चौकी पर उस नंबर की गाड़ी गुजरी है वो किसी से फोन पर पूछ रहा था साथ गाड़ी का नंबर भी बता जी सर वहां से निकल चुकी है मारिज को एतना अंदाजा तो हो गया था कि वो शायद हवेली के लिए निकल गई हो और उसका शक पुरूस्त था गाओं और शेहर के दर्मियान जो आखरी चौकी थी उसकी गाड़ी उस चौकी से गुज़ा चुकी थी कितनी देर पहले गुजरी है उसकी बात पर मारिज ने घड़ी में वक्त देखा ग्यारा बज़ रहती यानि वो गाओं की खुद में अभी दाकिल हुई होगी ठीक है शुक्रिया कहते साथी अपकी बार उसने उन कार्ट में से एक नंबर पर मैसेज किया कुछी देर बाद उसका रिपलाई आते उसने कारी की स्पीड बढ़ाई अपना श्रक दिमाग ठिकाने लगाना ज़रूरी थी स्प्रिंग पर उसकी गिरफ्ट मस्बूत वी इतनी देर से तुम क्यों आए तुम्हें होश नहीं था कि मैं यहां इस दिन्दान में पड़ा हूँ वकील को सलाकों के पास आते देखकर और चिलाया सर मुझे देर से मालू हुआ था उसकी टोन ही बदली वे थी अजहाँ चौदर ने दीके चतुनों से गुरा क्यों मर गए थे क्या तुम जो तुम्हारी कबर तक मेरी बर्बादी के तिला नहीं आई उसने वकील को आड़े हातों लिया मैं जमानत के पेपर दिखाए इन हराम जादों को ताके मैं यहां से बाहर निकलू उसने हाथ उठाकर उसे साथ लाई फाइल की जाने बशारा करके कहा सर इस पर आपकी जमानत के पेपर नहीं आए उसने कुछ फिच्च पिचाते कहा क्या क्या बकवास कर रहे हो पागल तो नहीं हो गए शराप चड़ा कर तो नहीं आए मैं कह रहा हूँ कि मेरी जमानत के काकसात निकालो वचाहर चौदरी ने कुछ उलच कर उसकी जाने देखते गुसे से अपनी बार तहराई सर में वही अर्थ कर रहा हूँ कि आपकी जमाना तभी मुम्किन नहीं बहुत भारी केस पड़ा है आप पर आपको याद है बहुत साल पहले आपने महर मिकार के साथ ज्यादती करके उसे कतल कर दिया था उस केस से लेकर चौकत किसान की बेटी के साथ ज्यादती वाला केस भी खुल चुका है जिसके बाद आपने उसके माबाप को धंकिया देकर गाउं से निकाल दिया था फिर अब आपने बहुत को जो उटवाया था अपने बेटे के जर्ये उस पर भी मारिच मलिक ने अपनी बहन को हबस पेजा में रखना सिर्फ रखने पर इस पर अपने बेटे से तशद्द करवाने के जुर्में भी आपको पकड़ा है तीन केस बेहत मस्बुत है और उनकी गवाहिया भी रिकॉर्ड करके पुलिस के तहविल में दे दी गई है अभी इतनी जल्दी आपकी रहाई मुंकी नहीं उसने तफसीर से बता कर उसकी तमाम खुश्वाहिया दूर की ये ये मारिच मलिक वही है ना मलिक अयास का खास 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 बंदा उस अदमे के आलम में सब सुन रहा था पे दर्पे होने वाले इंकिशाफ उसे पागल कर रहे थे मैं निगार का ऐसा कौन सा सगा निकलाया जिसमें इतने सालों पर पुराना के सब खोला था और उसे तो उसने मारा भी नहीं था अपने बंदे से कहकर उसकी सांस खुटवा दी थी तो क्या उसके बंदे ने गवाही दी मगर उस केस को आफिर खोला तो खोला किसने वो शदीद उलच चुका था कोई सिराहाथ नहीं लग रहा था सर अभी आपको कुछ वक्त इंतजार करना पड़ेगा यह केस अब पूरी तरह से अदालत में पेश होगा और सुबह ही हमें अदालत में पेश होना होगा मैं आज रात हमाई जाने से सकेस के मनफी जवाबात तयार करता हूँ और फिर सुबह में आऊंगा वो चाहाँ चौजरी ने बेतावज़े से खिबास सुनी वो अपने हवासों में ही कहा था वो तो अभी तक उलजी जोरों के सिरे ही थामने मगन था मगर कोई दिरा हाथ ही नहीं आ रहा था तक हार कर नीचे मौजूद च्रटाई पर आखिर बैठी गया जो भी था कितनी देर वो खड़ा रहता तुम सब अपने फोन इदा रखो जब उन दोनों के मॉबाइल बजना बन ना हुए तब बिलाखर उसने मुडकर सक्थ लेज़े में उन दोनों को उकम सादिर किया और अपने साथ वाली सीट पर अपने मॉबाइल रखने का कहा उसकी बात पर उन में से एक ने चायदा के नीचे से मुबाइल पर कुछ टाइप करके वटन दबाते ही शराफ़ा से मुबाइल सीट पर रख दिया नश्रा ने उसकी जानी मश्कूफ नजरों से देखा फिर एक निगा उसकी मुबाइल की तारी के स्क्रीन पर डाली मुतमई होकर वापस अपनी पोजिशन पर बैड़ गी खत्रे का गुमान हुआ गाड़ भी पौरन गाड़ी से बाहर निकलते गंस हाथ में थामें गाड़ी का गेरा चुके थे नश्रा ने अपनी पूरी आँखे कोलते दाने जाने शीशे के पार देखा गाड़ी रुकते कोई गुस्ते से गाड़ी का दर्वाजा बंद करके बहा निकला अंध्रा ज्यादा होने के सबब नश्रा को सही से नश्रा नहीं आया मगर चार ढाल से जिसका गुमान हुरा था करीब आती हूँ गुमान नहीं हकीकत था जैसे उसे मालू हुआ कि गाड़ी अभी गाओं की हुदूद में या शहर की हुदूद में मौजूद हो उसने आफरी धमकी आमेज मेसेज उन बाड़ी गाड़ में से एक के नमबर पर किया अगर दो सेकंड के अंदर इस मेसेज का जवाब नाया तो याद रखना मैं पुरे गाओं के सामें तुम्हारा वो हाल करूंगा कि सालों लोग याद रखेंगे फॉरण से पहले मुझे जवाब दो कि कहां पर हो इसनमे और उसके उस धमकी आमेज मेसेज का ही कमाँ था कि एक गजनफर का सेकंड में रिपलाई आया माँ कर दे साहब ठोटी मलकाई गुस्सा हो रहे है कि आपका और बड़े साहब का फोन ना उठाए हमारी गाड़ी खराब है और हम गाओं के सिरे पर ही मौजूद है उसके जवाब पर मारी ने फोरण दिमाग में लोकेशन का एक मुटसर नक्षा कीचा और एन उनकी गाड़ी के पास जापोचा वो सब अलर्ट उसकी जाने गंट ताने खड़े थी जिस लमें उ धमाके की आवास से तर्वाजा बंद करता अपनी गारी से उतरा उन सबकी गंस का रुख वापस समीन के जानी हो चुका था किसकी जादा से तुम सब फोन बंद करके बैठे वे थे तोड़ दू तब उन सबके फोन उखसे से बोल नहीं धाड़ रहा था क्या क्या ख्याला दिमाग में उन चनलमों में नहीं आया थे सहाब वो चोटी मलकाई ने मना किया था कि किसी का फोन नहीं उठाना शफी की बात पर उसका रुख फिड़की के उस पार चादर में लिप्टे वजूत के जानी हुआ जो यकिनन उसे देख चुटने के बाद अब इग्नोर करते वे सामने देख री थी एक चुटकी बजाते उन सब को वहां से हटने का इशारा किया वो सब फौरान से बेश्टर साथ जुकाय गाड़ी के दूसरी जानिब जा चुके थी मारी जने नश्रा की जानिब वाले गाड़ी के दर्वाजे के चानिब चदम बढ़ाए एक जटके से दर्वाजा खोला वो जो दुम साधे बैठी थी उसके गुस्ते भरी आवास अंदर बहासानी आ रही थी उमीद नहीं थी वो इतने जा रहा ना अंदाज में उसके जाने का दर्वाजा खोलेगा वो तो शुकर था कि वो पूरी तरह दर्वाजे के सारे नहीं बैठी थी वरना यकिनन जमीन बोस होती क्या है गुस्ते से उसे गुरा बाहर आए उसका सर्द सपार्ट लेजा नश्रा को लमा भर को मुंचमित कर गया मैं तुम्हें नहीं जानती बैतर है कि यहां से चले जाओ वरना मैं वो जो अपनी तक्रीर शुरू कर चुकी थी उसकी तक्रीर को ब्रेक तब लगे फ्रेंड डोर खोलते उसे गोया सीट पर पटका अगर यहां से एक कदम भी अब बाहर आपने निकाला तो मैं यहां वो कुछ कर जाओंगा जिसके उमीद यकिनन आपको मुझसे कभी नहीं रही होगी लेकिन आपकी इस बचकाना हरकत ने मुझे इस तब पर मजबूर किया उसकी हैरस से गुंख फैली आँखों में देखते उसे उमली उठाकर वान करता धंका के उसकी जानिब का दर्वाजा बन कर गया नश्रा बुरी तरह उचली उसे लेने एक देने पड़ गये थे तुम लोग कारी ठीक करवाकर वापस होस्पिटर चले जाना बीबी मेरे जी साफ वो सब यक जुबान बोले बुरकर तेज तेज कदम उठाता अपनी गारी की जानिब आया उसी गुस्से भरे अंदाज में ड्राइविंग स्विट समाह ली स्प्रिंग पर गिरफ के सक्ट की एक गहरा सांस खारिश करके सर्द नजरों से नश्रा की जानिब देख बढ़कर उसके करीब हुआ नश्रा का दिल धक से रह गया तेज़े से आंखे मेंचे जैसे मारिश जब कुछ कर गुजरेगा उस पर जुकका सीट बेल्ट खींच कर उसके गिर्द बांदी नश्रा ने पड़ से आंखे कोल कर देखा मारिश का चेहरा उसके चेहरे के बेहत खरीब था गुस्से से जबरे भेंच रखे थे सीट बेल्ट लगाती दीदा हुआ कारी स्टार्ट करती इतनी स्पीड पर भगाई जैसे जहाज उड़ा रहा हूँ नश्रा ने कभी उसे इतनी रेश ट्राइविंग करते नहीं देखा था अबके उसके हाथपा फूर रहे नकाब कपका खुद को गिनने से फचाने के चक्करों में चेहरे से हच चुका था फीड बेल्ड बांधी होने के बास वो दोबारा डैश बोर्ट से टकराई मगर दूसरी जानी परवा किसे थी गंटे का रस्ता बमश्किल 20 मिनिट में तैय करके वो अपने फिलेट से कंपा आएंगे तान परदार जमाय वो बमश्किल अपने गुस्से को काबू किये बोर रहा था नश्रक उसकी बातों से इतनी तो समझ आ गए कि मली कयास से बात कर रहा है सुबा आने वाली बात पर उसका रंग फक हुआ इस लमे मारिज के साथ एक ही जगे पर उखना अफोर्ड नहीं कर सकती थी जितने गुस्से में वो था उससे कुछ भी तौका कर सकती थी ऐसी सक्ति उसमें आज तक उससे नहीं बढ़ती थी उत्रे फोन बन करती उसे ख्यालों में गुम देखकर फार खाने वालने अन्दास बुला नशरा उसकी धार पर उच्छल कर रहे गी वो बेन्याजी से अपनी चानिब का दर्वाजा खोड़कर उत्रा उसके उतरते ही गारी को लॉक लगाकर उसे सक्ति से उसका बाजू पकड़ा मारिश बाजू छोड़ो मुझे दर्द हो रहा है चल तो रही हो तुमारे साथ और वहां सी होकर बोली वो ऐसे था जैसे उसकी आवास उसे सुनाई नहीं दे रही हो फ्लैट का दर्वाज़ा खोलती उसे अंदर धकेल कर दर्वाज़ा जोर से बन जिया वो भाग कर अंदर की जानी बढ़ी इससे पहले कि वो अपने कमरे में बन होती मारिश भी तेज़े से उसकी जानी बढ़ते खबाजो थामते से अपनी चानी की चुका था क्या समझ कर आपने इतना सीम की रिट किया पागल समझा हुआ है मुझे वो इतनी देर की परेशानी गुस्ता फिकर सब इस लमें चिलाते वो उस पर निकाल रहा था कुछ देर पहले वहाँ ऐसे ही नश्रा चिला रही थी और अब कुछ ही देर बाद वो खामोश थी और मारिश उस पर चिला रहा था चिलाओ मत पागल तो तुमने मुझे समझा हुआ था जो मेरे जजबात से खेले उस कुसे से खायफ होकर बोली मगर आवाज इतनी उची नहीं थी चानती है इस बात का मतलब यह हमेशा की तरह अकल का इस्तिमाल किये बगए बोल रही है क्या खेला हूँ मैं जैसे आपने मेरे अइतिमाद को ठेस पहुँचा कर मुझसे बहुत कुछ चुपाया मैंने भी चुपाया हिसाब बराबर हो गया उसे दोनों बासों से ठामे उट जोड कर बोला जैसे उस दिन मैंने आपकी बात नहीं सुनी थी वैसे आज आज आपने मेरी बात नहीं सुनी फिर गुस्ता किस बात का चानती है आपकी इस हरकत की वज़े से किस कदर अजियत से मैं और मलिक सायं गुजरे है उसका चेहरा उसकी तकलीफ का गमास था तो मैं भी आज सारा दिन उसी तकलीफ से गुजरी हूँ तुम्हें खोने की तकलीफ से तुमने तो चंड मिनिट ही गुजा रहे होंगे तो सोचो मेरा क्या लुआ होगा उसकी बात पर ना चाहते भी आंसू फिर से उसकी आँखों में जमा हुए ले लिया आपने बदला मिल गया आपको सुकून जानती है क्यों आपको अपने पुलीस में होने का नहीं बताया वो तुलकी से बोला मुझे नहीं सुनना कुछ उसके हाथ अपने बाजों से चटपने की तगदो कर रही थी चहरा मोड का दूसरी जानिप देखने लगी अब सुनना पड़ेगा आपको यू मैं नहीं छोड़ूगा मेरी माँ थी वो वज़े उस माँ का बडला लेना था जिसका उसके साथ साला बेटे के सामने रेप हुआ था उसकी तकलीब दावास और उसमें गुली नमी और इनकिशाफ ने नश्रा को उसकी चानिब देखने पर मजबूर कर दिया वो अंगश्ट बदन दा उसकी आँखों में देख रही थी जिन में तक्वीफ ऐसे रुकसा थी जैसे अभी अभी वो वाकिया उसकी आँखों के सामने हुआ हो मेरे बाप मलिक सर्फरास के साथ तालुक बनाने के बाद मेरी माने मलिक साइं की मदद से वो कोठा छोड़ दिया जहां उनके सौधे होते थे उन्होंने अपनी जिन्दगी बस मेरे लिए वक्त पकर दी वजहां चौधरी भी अक्सर इस कोठे पर आता था जहां मेरी माँ उसने लब भेचे नश्रा के बादों पर गिरफ ते सक ली उसे लिए वो वही बैठ गया वो भी मेकने की अंदास में वही उसके सामने दोजानों बैठ चुकी थी ऐसे जैसे अब दोनों में मज़ीद खड़े होने के सकत नहीं थी उसे नहीं मालुम था कि मेरी माँ के मलिक सर्फरास से किस किसम के तालुब बन चुके थे काफी अरसे उन्हें कोटे पर ना देखकर उसने वहां की बाई से मेरी माँ का पुछा उन्होंने पक्त ये बताया कि वो ये सब काम छोड़ चाड़ कर कही और शिट्ट हो गई है वो मेरी माँ के घर के अडरेस से वाकिफ थी वाजहाच चौधरी ने असरार पर उन्होंने हमारे घर का अडरेस उसे बताया उन दिनों मलक साई मलक मिलक से बाहर थे मेर्ना मीरी माँ के साथ इतना गिनोना वाकिः पेश ना आता वो दो-वो तीम दिन मुसलसल हमारे घर आकर मेरी माँ को चन राते साथ कुसाने की मुमागी कीमत के लिए असरार करता रहा मगर मेरी माँ ने इंकार किया उसा चुकाय पहले बार इस वाक्य पर नश्रा को अपना सब कुछ मांते लब कुशाय कर रहा था उजब भी आता मेरी माँ मुझे दूसरे कमरे में चुपा देती चादो उसके सामने अपनी कोई कमजोरी रखना नहीं चाहती थी और फिर तीन दिन मसलसल इंकार का नजिजे निखला के चौथे दिन रात के पहरो घर में अपने मसलभा बंदों के हमरा आया मेरी माँ ने मुझे दूसरे कमरे में बंद कर दिया उसके बंदे बाहर खड़े रहे और वो हमारे लाउंज में मेरी माँ को गसीड कर लाया और वहीं उसने जबत से आँखे मीची नश्रा ने उसके हाथ को धामा आँसों के कत्रे मारिश की आँखों से पूट कर नश्रा के हाथों पर गिरे मैं दर्वाजे को थोड़ा सा कोल कर सब मंदर देख रहा था बस नहीं चल रहा था कि उस तलीज से अपनी माँ को छुड़वाओं मगर मेरी माँ ने मुझे अपनी कस्नम दी थी कि जो भी हो जाए मैंने बाहर नहीं आना उस शैतान ने मेरी माँ को नोश डाला भंबोड़ा कि मेरी हिस्सियात मुझमित हो गई और वहीं अपने एक बंजे से कहलवा कर मेरी माँ के मुपर तक्या रखवा कर उनका दम गोड़ दिया मुझे नहीं मालूम मैं कितने लमें उस कमरे में बेस्व हरकत पड़ा रहा मेरे कानों में आज भी मेरी माँ की चेके गुंती है उनकी इलते जा वो नश्रा के हातों पर सर रखता सिसक पड़ा नश्रा के अपने आश्व रुखने का नाम नहीं ले रहे थे बेक्तियार होकर उसके अपनी गोद में जोके सर पर अपना सर रख गए एक उलाद के लिए कितना तकलीफ दा मंज़र होका उसके रॉंटे खड़े होके इस पड़र तूटा बिकरा शक्स हो नश्रा को अपसे कुछ देर पहले के अपने रवएये पर शदीद नदामत में आगिरा मारिज ने कितनी मन्नते की थी उसके के एक बार की बात सुन ले मारिज जब कितनी देर वो यूही बैठा रहा नश्रा को आखर उसे हिलाना पड़ा फुरकां के लिए उसीदा हुआ अपने हाथ उसके हाथों से निकल कर आखरू इस ताफ की वो गलती से अपनी घड़ी और अंगोटी वही छोड़ गया था जब मुझे होश आया मैंने माँ पर चाद़ डाली और वो दोनों चीज़े इसने पास रख ली और आस परोस के कुछ लोगों को बलाया उसी दिन से ये सोच लिया था उस शक्स को कभी न कभी सूली पर लटकाऊंगा और फिर वही से फुली जवाइं करने का खुआप गुन लिया मलिक साय ने हर लमा मेरी मदद की मैं ये बात इसलिए डिस्कलोस नहीं करना जाता था कि एक तो मुझे प्रोटोकोल की हुआईश नहीं दूसरे सूल पुलीस का हर किसी को बताते नहीं और फिर अगर मैं मनजर आम पर आ जाता तो अज़ाहत चोधरी के खिलाफ और बहुत से कैसिस में सुबूत एकटे नहीं कर पाता क्योंकि कहीं न कहीं उसे मालूम हो जाता तो शायद वो और भी बहुत से लोगों की तरह मुझे मरवा देता या फिर पैसे लगवा कर मुझे नौकरे से ही निकलवा देता आपको इसलिए नहीं बताया कि वरीद और जर्णाफ वाले मौमले में आपने मुझे मायूस किया था आप पर एतिबार करके बताया था कि मेरे बंदे कहां कहां आप दोनों पर नज़र रखते हैं और आपने उसे मेरे ही खिलाफ इस्तिमाल कर लिये उसकी जानी देखकर कहा नश्रा पशिमान हुई इसलिए जब तक वजहा चोधरी पकड़ा ना जाता मैं आपको नहीं बता सकता था कि वलीद वाले मौमले में मुझे कोई सूली पर नहीं लटका सकता आज शाम वजहा चोधरी पकड़ा जा चुका था इसी खबर के बास सोचा अब आपको अपने बारे में बहुत सी हकीकते बताओं मगर आप उसमें आखिर में जिस अंदास उसे देख नश्रा पर गड़ो पानी पड़ा मुझे क्या पता था सारी तरहादारी निकल चुकी थी मनमना कर बोली आपने ऐसी दोड़े लगवाए हैं ऐसा दिमाग गुमाया है कि आपको अप सजा मिलेगी गहरी नजरों से उसके शर्मीनदा चहरे को देखा दोनों इस वक इतने करीब बैठे थे कि दोनों को एहसास अब हुआ था नशरा पीछे को किसी नारिज ने बाज़ों से थाम कर उसे वापस अपनी जानिब घेचा सजा के नाम पर किसक रही है जो कुछ तेर पहले मुझे सजा दी उसका क्या उसका बोज़न लेज़न नशरा को गबराट में उबतिला कर गया कोई सजा नहीं दी इतना जो चिलाए हो तो दिल बंध हो जाता था मेरा तो को मुझ बना कर उसे देखते हुए बोली पीछे की सकने के कोशिश नूस चारी वो सारी थी आएम सौरी मुझे अंदाजा ही नहीं था तुम इतनी तकलिफों से गुजरे हो उसके नरम खूर तहरे को देखते हो उसकी तकलिफ शिद्दत से महसुस करते हो ली आप जानती है इस वाके के बाद मुझे और मर्द का तालुक हमेशा हवस्जदा लगता था मगर फिर वक्त गुजरने के साथ साथ जरनाब की महबत ने बताया कि नहीं मर्द और ओरत के रिजदा, बेहन और भाई की सुरत तो बहुत पाकिज़ा है पिर आपकी माँ साएँ और जरनाब की अमा साएँ की चानिफ से मिलने वाली इजदत और महबत ने बताया कि ये माँ और बेटे की सुरत में भी मौझूद है और फिर आपने तो महबत का हर मानी ही बदल कर रख दिया महबत से इसका हाथ थाम कर हटेली को महबत से महकाया नश्रा जो बेतकलूफी से बैटी तो उसकी हरकत और आंखों के गहरे तास्रों पर अपने जगे से इमट कर रह गई आपकी महबत ने समझाया कि मिया बीवी का रिष्टा दुनिया का सबसे खूफ्सुरत रिष्टा है जिसमें मरदर और अरट जुड़कर इस काइनात को मौतिबर कर देते हैं एक दुसरे की एहसास से उसके चहरा दोनों हातों के प्याले में लेकर महबत से एक एक नक्ष को नरम गरम सांसों से मैकाया तुम इतना गुस्ता हुए मुझ पर नश्रा जिजकर पीछे वी कहा इन शिद्दतों क्यादी थी अभी तक बस उसका गुस्ता ही तो देखा था इसकी बेगानगी देखी थी यूँ आपरे करम की तरह बरसना ये तो सब अंजान ऐसासात थे अब महबत पी दे रहा हूँ उसकी मानी खैस नजरे नश्रा की सांस से हमवाना हमवार कर रही थी मुझे भूक लगी है अब किसी तरह तो उसका ध्यान हटाना था बहुत गलत वक्त पर आपको बहुत गैर जरूरी कामयादा दे है उसे मसमी घूरी से नवाजा इतना अच्छा आपके लिए केंडर लाइट डिनर का इंतिजाम किया था अराब लड़ भिड़कर निकल गई किस कदर जिनूनी मुक्य मारे मुझे कोई निशान देखे अपनी गर्दन पर मौझूद उसके नाफुनों की खरूंचे दिखाई हाँ तो जब संग करोगे तो ऐसे ही पेशाओंगी वो भी कहां शर्मिंदा होती उसकी गर्दन से नजरे चुराकर अपनी जगे से उठते वो ली कोई अखलक तो उसका हाथ थाम गया एक जटका दिया नश्रा ने सवालिया नजरे उसकी गुदास चहरे पर डाली जहां वो होट दबाए धनी मोचो तले शरीर मुस्पराहट लिये उसे देख रहा था फिर तो मेरा रोज रिमांड हुआ करेगा आपके हाथो इसकी बात का मतलब समझते वो जीब कर अपना हाथ चुराकर फास्टे पर होती चादर कंदों पर दुरूस करने लगी तेज कदम बढ़ाकर पिचन की जाने गई बस बाते बनाने का पता है क्या बनाए हैं यहां तो कुछ भी नहीं सिफ़ा जदा चहरा लिये वो उंची उंची बोल कर अपने चहरे के लाली को चुपाने की कोशिश कर रही थी फिर इच खोल कर बारी बारी सब चीज़े उसके सामने रखी नश्रा इतना कोई देख कर शर्मिंदा हुई फिर बारी बारी सब गरम करें लगी बीबी वो जो कमरे से हाथ मुध होकर उसके साथ आकर बैठा था उसके अपने अंदाज मुखातिब करके कुछ कहने ही लगा था जब नश्रा ने काटा उठा कर उसके हाथ पर चुबोया सी अब क्या कहा मैंने यकीन करें आपकी तरफ देखा भी नहीं वो शराफ़ से बला बीबी कहना कप चुड़ो के वो बेचारगी से बली उसके सवाल पर वो शरारत से हसा जब आप मुझे शोहर समझना फिरू कर देगी उसकी बात पर वो उससे बमश्किल घूर सकी तब तुम ज़्यादा ओवर हो रहे हो उससे घूरने की नाकाम कोशिश की ओवर होना नहीं उसे रोमेंटिक होना कहते है महबत की कुछ तकासे भी होते है मुझे नासे की तरह उसे समझाने लगा अच्छा जल्दी खाओ मुझे नीन आ रही है किसी सूरत इस बात पर उसकी हाथ नहीं आ रही थी हाँ तो खाना खाकर हम सोएंगे कौन सा धमार डालेंगे उसकी जिजग समझता हसी में बात उड़ा गया दोनों शदीद ठक चुके थे खाना खाकर कमरे में जाती मजीद कोई और बात किये बगर सोने के लेट चुके थे हाँ मगर इस सब के बात इतना जरूर हुआ था कि वो जो उसके करीब आने की हमत नहीं कर पाता था इस लमे मज़े से उसके सर अपने सीने पर रखे उसके गिर्दे मजबूत बाजो का हिसार बांदे कहरी परसकून नीन में था और नशरा भी शायद बहुत दिनों बाद इतनी परसकून नीन ले सकी थी जिस लमे नर्स उसके बाजो का मसाज करने कमरे में दाकिली वरीद ने उसे प्रोग दिया आप जाए मैं खुद कर लूँगा उसने माया और बागी दोनों मुलाजमा को नर्स समेथ बाहर भीज़ दिया जरनाब ने उसकी जानी देखकर नफी में सर लिलाया मनिका यार्स सुबह ही हवेली वापस निकल चुके थे आप कैसे कर सकते हैं वो इसके करीब आके उसके गाउन का बाजू कंदे तक उपर कर चुका था उसके बाजू में भी इतनी सिक तकत नहीं थी कि वो उसे हरकत दे पाती इसलिए हिमसाहमा सिर्फ जुबान से ही कर सकती थी ऐसे उसके बाजों पर स्क्रीम का मसाज उसी अंदाज से करने लगा जिस अंदाज से दो तीन दिन से नर्स को करते देख रहा था और डॉक्तर से इजाज़त लेकर उस नर्स से मसाज का तरीका भी अस्वर कर चुका था वो जर्नाब का हर काम खुद अपने हाथों से करना चाता था उसे पल-पल अपनी होने का यकीन दिलाना चाता था उन हालों को वो उसी की वज़े से पहुंची थी वो उस नदामत को उसकी खिदमत करके कम करना चाता था और शायद किसी सब के बरले उसके कासे में महभबत भी डाल ही देती किसी आस को लिए वो ये सब कर रहा था मैं तुम्हारा महरम हूँ चाहे जैसे भी हालात में बना मगर तुम्हें मुझसे जिजगने की जरुरत नहीं अर तुम्हें इस हकीकत से इंकार भी नहीं कर सकती नरम हातों से वो मसलसल उसके बाजों पर मसाज करता उसके चेहरे की लाली को नजर अन्दास कर रहा था मुझे इस अब पसंद नहीं उस्ताक तलहजिम बोली ठीक है कि वो उसकी अपने इर्दिगर्द मौझूद की पर अहतिजाज नहीं कर रही थी मगर यूं उसे अपने काम करते भी नहीं देख सकती थी कुछ चीजे नापसंद होने के बावजूद करनी पड़ती है वक्त की जरुरत होती है लहाजा दिल को ऐसी मजबूरियों पर खामोश करना पड़ता है मेरे और अपने साथ को भी वक्त की मजबूरी समझ लो नजरे उठा कर लमा भर के लिए अपनी गहरी नजरों से उसकी खफा नजरों को देखकर मुभम सा मस्कुराया आपको ऐसी मजबूरी निभाने की जरुद नहीं अब सब किलियर हो चुका है बेटर है के हम अपने रास्ते अलब कर ले उसकी बात पर वरीद का मसाज करता हाथ रुका एक हाथ उसके उपर से गुजार कर वो हलका सा की जाने चुका उसके हरकत पर जरुद निभन होश कर उसे देखा मैंने तुम्हें पहले भी कहा था ठोड़ना होता कि तुम्हारी मनते करके तुम्हारा नाम अपने नाम के साथ कभी न जोड़ता मुझे नाम सारी सिंदगी अपने साथ ही देखना है तुम चाहे अपनी महबत मुझे सौंपो या नहीं मगर मुझे अब अलग नहीं हो सकती हॉस्पिटल से डिस्चार्ज करवा कर तुम्ही रुखसत करवाओंगा मैं तुम्हारी हर बात मानने को तयार हूँ मगर तुम से रास्ता अलग करने के लिए मैं इतना ही जंगली और वहशी इंसान साबित होंगा जिसकी जलक तुम बहुत पहले देख चुकी हो वरीद सर सापैर तुम्हारी महबत में बदल गया है मगर तुम्हारे लिए वो आज भी उतना ही जनूनी है पहले नफरत में था और अब महबत में अपने चोड़े से दिमाग में ये बाद बिठा लो और आज से तुम्हारे बागी सबी काम भी मैं खुद करूंगा इस देट क्लियर उसकी आँखों में ज्छांकते एक की लफ़ पर जोड़ देते वो अच्छी तरह उसे अपना मकाम उसकी जिन्दगी में बावर करवा जुका था जुकर उसकी वहशे जदा आँखों को महबत से चुआ पीचे हटकर उसके गाउन के बादो को नीचे करके महबत की एक और निशानी उसके सुनजदा हाथ की पुष्ट पर दी चीजे समेट कर नर्स को कॉल की जो आकर चीजे समेट ले जाए सुबह जिस लमें उसकी आँख खुली नश्रा उसी अंदाज में अब भी उसके सीने पर सरके पुर स्पूंस हो रही थी मारी ने साइट टेबल से मुबायल उठा कर टाइम देखा उसे कोट पहुशना था आज वचाहत चौधरी के केस की पहली पेशी थी इसी नमें उसके आस बंदे का फोन आया है हेलो सर आप कब तक पहुँचेंगे वह यकीनन वहां पहुँच चुका था बस 20 मिनित तक मैं वहां मौजूद होंगा और हाँ वो करॉप्शन वाली केस का क्या बना उससे बात करते होले से नश्रा का सर उठा कर पास पड़े तक्ये पर रखा बैट से उतर कर आहस्ता से कमरे से बाहर निकला ताकि उसकी नीन खराब नहूँच तर वो जो सस्ता करोड ही राशन लोगों में मिला है बागी का उसके बैंक में मौजूद है और डॉकॉमेंट्स में उसने दो अरब को तक तीन इस अंदाज से किया है कि ऐसा शूर हो रहा है कि वो सब लोगों को दे चुका है लेकिन वहां के पटवारियों से जब तफसीली रिकॉर्ड नि असा बर्दस मैं बस पहुंचता हूँ फिर ये रिपोर्ट भी तुम जज़ को पेश करोगे उसने कहते साथी फोन रखते वाश रूम का रुखिया बाहर आकर नश्रा के लिए एक नोट लिखकर किचन काउंटर पर रखा फ्लेट लॉक करके वो फोट की जानिब निकला द लेकिन वो खाली था बाल समटे उठी मूँ पर हाथ रखकर जमाई रोकी बैट से उतर कर तेज़ी से बाहर की जानिब लपकी वो पूरे फिलेट में कही भी नहीं था वाश रूम के जानिब बढ़ी मूँ हाथ दोकर किचन के जानिब आई काउंटर पर मक के नीचे एक नो कर कपड़े चेंज किए वहां से निकली काड़ी का नंबर और रंग वो नोट में बता चुका था कंपार्टमेंट में जाकर उसे काड़ी ढूनने के लिए ज़्यादा तरद्द नहीं करना पड़ा जैसे काड़ी के नजदी काई डराइवर ने फौरण अपना तारुफ कर किया भाई का कुछ पता चला को कितनी ही बारवरी से पूर चुकी थी लेकिन उसने फिलहाल कुछ नहीं बताया था उस दिन मली कया आज ने ना सिर्फ मारिज के पुली स्पोर्स में होने का इनकिशाफ किया था बलके ये भी बताया था कि वो उनके भाई का बेटा है उसे अब मालुम हुआ था कि वो सब उसे इतनी एहमियत क्यों देते थे और जनाब और उसका तालुक इतना गहरा क्यों था उसे खुशी हुई थी ये जान करके इतना मजबूर शक्स इस खांदान का हिस्सा है जिसका हिस्सा अब उसकी जाद भी थी उसे शदीद दूफ पर तक से मश्क बनाया जाता है इसी लिए वो हर तरह से उसका साथ देने को तयार था हाँ यार बिलकुल ठीक है और फ़ेर से फुलीस वाला है मज़े से अफ़तारी बात उसे बता रही थी शुकर है मैं बहुत परेशान थी माया भी उन्हीं के पास बठी थी नशन ने आते वरीद को कुछ दिर के लिए उसके फ्लेट जाने का कहा ताकि वो भी फ्रेश हो जाए वो मसलसल हॉस्पिटल में ही था यूनी से उसने फुटी ले रखी थी अल्ला करे अब इस घटिया शक्स को सकत सकत सजा हो जरनाब की दिल की बात माया ने गहडा ली आमीन उन दोनों ने भी सदक दिल से आमीन कहा पहली ही पेशी में मुसलसल वो अपनी हरकतों को नफी करता रहा जिस पर अदालत ने उसे चंद रोज रिमान के लिए भेच दिया मारिज ने कोर्ट से बाहर खिलाफ पैनल पैट रहे और तुम इसका रिमान लेने की बात कर ले हो उस पर बरहम वे मारिज ने बेबसी सकर कुझाया कोई सूरत मैं शक्त को उसके अंजाम तक अपने हाथों से पहुचाना चाहता हूँ उसका रवा रवा अजिया से गुजर रहा था मैं जानता हूँ जजबात को बहुत अच्छे से समझता हूँ लेकिन फिल्हाल मैं तुम्हारी इस स्सले में खास तोर से कोई मदद नहीं कर सकता उमीद है तुम मौमले की नजाकत को समझोगे उन्हों ने इस सबहा उसे समना किया जी सर उसके पास उनकी बात मानने की सबहा कोई चारा नही था बेहन कैसी है उन्होंने जरनाब का पूछा बेहतर है अलहमदलिल्ला वाकर तेजी से रिकॉर कर रही थी अल्ला उसे जल्द सेहत याप करे मैं हॉस्पिटल चक्का लगाऊंगा कल मजीद एक दो बात करके उन्होंने फोन बन कर दिया मारिज करो खब हॉस्पिटल की ज कर रखा है वो अभी नश्रा की हरकत को बमश्किल बरदाश कर पाये थे बच गया है मारिज एक एहम बात आप सब को बतानी थी मारिज पुलिस में है इसलिए वलीद वाले मौमले में उसे कोई सजा नहीं मिलेगी सिवाए इसके कुछ अरसे के लिए उसकी सीट पर काम करने कि अजाज़त नहीं होगी इसलिए उसने ये सब अपनी हाथ में बरसानी लिया था अब मज़िद मुझसे पूच गुच मत किजे का मैं इस वक शदीद ठकवा हूं आराम करना जाता हूं सबके मज़िद सवालों से बचने के लिए उन्होंने हौल से उटते फौर अपने कम बैठे थे पुलाज़मे ने खामुशे से ट्रे बैठ के सामने मौजूट टेबल पर रखी दरीना ने उसे बाहर जाने का शारा किया उसके बाहर जाते वी चाय बनाकर उनके करीब बैठ गई यूँ परिशान है तायकक अप उन्हें थमाते साथ ही सेंविचेज भी पेश क उन्होंने नश्रा की हरकत कहस दुनाएं आप दुनोंने उसे नहीं समझा जानते है किस कदर होते हैं उसमें कल मुझे फोन किया था उनके सामने धीरे से बैठते वो अपने मद्धम अंदास बोली जानता हूं मगर उसका ये मकसद नहीं कि वो मारिच और हम सब को यूं पर उनकी बात पर वो भी खोले से मस्कुराएं मुझे तो खुशी है कि वो मारिच की हैसित को अपनी जिन्दगी में कुबूल कर चुकी है वो महबब से उसका जिकर करने लगी हां और इस हद्दा कर चुकी है कि बाप भी दुश्मन लगने लगा है मरी कयास की बात पर वो खुश्ट कुन मस्कुराइट उनके चेहरे पर रुकसा हुई अलहमदलिल्ला हमारी बश्चियों की नसीब में अच्छे लड़के लिखे नजर बच से बचाये लगा और अब किसी तकलीफ और आजमाईश से हमें ना गुजारें उनका लहजा पिछले दिनों के तकलीफ औ नहीं हामेस हरिलाए जी मैंने दो तिन बार उन्हें पोन किया था बहुत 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 दुर खातों ने अल्ला ने वरीग की सुरब उन्हें कितना अच्छा अच्छा अजर दिया है अल्ला करे वो सारी जिन्दगी माँ का कदरिदान रही जिसमे इतनी आजमाईशों से गुजरने के बाद भी किसे से शिक्वा नहीं किया वाकिकतन सुग्रा बेगम की हिमा से शदीद मतासिर थी बेशक अल्ला उनके लिए आसानिया फरमाए वही तो थी जिन्होंने लमहा बलमहा उनका दाद दिया था जिस लम्हें वहास्पिटल पहुंचा जरनाब सो चुकी थी माया और नश्रा वही एक कौने में नमास पड़ने में मगन थी वो खामोशे से अंदर आकर जरनाब के बैट के करीब आया पहरे पर चोटों के निशान मद्दम हो रहे थे बाएं चांग की पटिया भी उतर कर अब मतासर रगे पर चोटी चोटी पटिया लगा दी गई थी महबत से उसके माते पर प्यार किया इतनी अजीज थी वो उसे काश वोसे बता सकता नश्रा ने जानमा समेट कर पीछे मुड़कर देखा जरनाब के बैट के पास खड़ाओ किस कदर महबत से उसे देख रहा था कदिर क्या ये लमा यही कैद कर ले उसके अपने भी भाई थे मगर जो महबत उसने मालिश की जरनाब के लिए देखी थी वो अलगी थी दोनों भरपूर तकलिकों से गुजर कर भी किस कदर मजबूत आसाब के मालिख थे जरनाब के तक से उसे अपने चेहरे पर किसी की गहरी निगाहों का एहसास हुआ गर्दन मौड कर देखा तो नश्रा महवियस से उन दोनों को देख रही थी नश्रा ने रुक मोड कर जा नमाज पास रखके रेक में रखी माया भी नमाज खतम करके मारिख के बाजों के गहरे में खड़ी उसके सलामत अपने सामने खड़े होने पर शुकर अदा कर रही थी हम सब बहुत परेशान हो गए थे जब से उसे मालूम हुआ था ये उसका भाई है तब से मारिख के लिए महबत में औरी तरह का सिकाक आ गया था आई कैन इमेजिंग उसका सर सीने से लगाए नश्रा को नजरों के इसार में लिये है था जो इदा उधर देखती उसकी गहरी नजरों का असर जायर करने की कोशिश कर रही थी अब सब ठीक हो जाएगा उसे तसलिदी इंशालला माया आसुसाफ करती उससे अलग हुई वरीत कहाए मारिख ने उसकी कमी को शिद्द से महसुस किया मैं जब हॉस्पिरल आई थी तब जबरदसी उन्हें घर बेचा था इतना रफ उनका हुलिया हो रहा था सोचा जाए फिरेश हो ले और कुछ रेस्ट भी कर ले खबसे तो जर्नाब की खिद्मतों में लगे हुए है उसके करीब सोफे पर बैठते कहा माया जर्नाब के बैठके करीब कुरसी रखे कुई सुरह पर रही थी मारिज जो नश्रा कुछ फास्टे पर सोफे पर बैठे थे क्या बना उस शेतान का नश्रा की लहज़े में वज़़ा है चाहदरी के लिए नफरती नफरती मारिज ने गहरी सांस खारिच थी इतनी जल्दी तो फैसले नहीं होते अभी तो रिमान के लिए बेचाए फैते के केस तो बहुत मजबूत है बचने वाला तो वो हर्किस नहीं है तो फेके पुछ पर बाज़ू टिकाया नश्रा उसके हिसार में आ गई इन्शालला काश में भी पुलीस में होती कचूमर बना देती उसका वो दान पीसके बोली मारिज उसकी बात पर ऐसी हंसा जैसे बच्चे की बात पर हंसा जाए शुकर अभी आप पुलीस में नहीं वरना तो हम सब को अंदर करवा चुकी होती उसकी मजाग उड़ाने वाले अंदास पर नश्चाने तीके चतुनों से उसकी जानिव देखा कुछ खाया है सुबा का याद आने पर एकदम बोली नहीं सुबा जल्दी में निकला था फिर टाइम ही नहीं मिला वो कनपटिया हलके से दबाता हुआ बोला कभी अपना ख्याल ना रखना उने मलामत भही नजरों से उसे देखा उठकर एक रेप की जाने पर वहां सैन्विचेस मौजूद थे जो वो आते हुए बना कर लाए थी आप जो है मेरा ख्याल रखने के लिए मुझे क्या करना है ये सब करके गहरी नजरों से उसे देखा लेनन के लाइट ब्राउन प्रिंटेट सूट पर डाग ब्राउन चादर ओडे वो हमेशा की तरह उसे अपने दिन के करीब धरकती महसुस हुई हां मैं तो तुम्हारे पीछे पीछे तुम्हारी जौब पर भी तुम्हारे साथ जाया करूंगी आंके सुप्रेयर का उसे गुरा आपके जो अंदाज है आपको वाकी पुलीस में होना चाहिए मज़े से उसकी हाथ से प्लेट लेकर सेन्विस से इंसाफ करने लगा क्या वाकी मैं जा सकती हूँ उसकी मज़ाग पर संजीदा होते इश्तियाग से बोली मुझे मजरिमों से थोड़ी हमदर्दी है कि जुमानी बात पर उसने एक नज़र माया की जानी देखा जिसकी हनुस उनकी जानी पुछती मौके का फायदा उठाते अपने नाखुन उसके कंदे में चुबए देखा सशब्द पसंद हसीना उसके हमले के लिए बिल्कुल तयान नहीं था माया का ख्याल करते अपनी सी दबा गया मुड कर उसे घुरा शाम में वरीद भी हॉस्पिटल आ चुका था कॉफ वायड चलवार कमीज पहने फिरेश सा वो मारिस के सामने मौजूद था खुशी हुए जान कर कि तुम प्लीस में हो उससे गले मिलते वरी ने साब गोई से कहा इसी बदोलत तुम्हे उस दिन बचा लिया था वो उस दिन का फिर से जिकर करके बोला आओ कुछ जरूरी बाते करनी है उसे लिए वो कमले से बाहर निकल आया दोनों का रुख आस्पिटल में मौजूद पैफे के जाने था जिस दिन तुमने वनी की रसम खतम होने के लिए पंचाद बुलाई थी उस दिन भी मैं एक जरूरी केस के सिलसले में शेहर से बाहर था बहुत कोशिश और चाहने के बावजूद मैं उस लमें जर्नाब के पास मौजूद नहीं था मैं लिक साई चूंके मेरे प्रोफेशन से बाख़वर थी यसलिए उन्होंने अस्तार नहीं किया वो तफसीर से उसे एक और मासी का दिन याद करवा रहा था और इबरी उस दिन मासी को वहाँ ना पाकर हैरान था आज ये मौमा भी हल हो गया मुझे समझ नहीं आ रही मैं कि इन अलफाज में तुम्हारी मदर के साथ हुए जल्म पर अपने बाप की जाने से तुमसे माफी मांगो वहाखिकतन उससे बहुत शर्मिंदा था तुम्हें माफी मांगने की जरुद भी नहीं हो क्योंकि तुम्हारा इस सारे मामले से कोई तालिफ ठाना तुम्हारा कोई कसूर है किस कदर जगरे वाला था हो वरना ऐसे विक्टिन कैसिस तो इस साथ में जल्म करने वाली की नसले तबहा कर देती है तुम बहुत आला जर्फ हो वो कहरे बिना ना रह सका नहीं मैं आला जर्फ नहीं तुमसे नफरत की एक वज़े तुम्हारा वजाहत चोधरी का वेटा होना और फिर जर्नाब के साथ वो सब करना था जो भी था पहली वज़े की बन्याद पर तुमसे नफरत नहीं बनती थी मेरी और इस खुद साथता सोच पर मुझे सारी उमर शर्मिन्दगी रहेगी मैं लोगों से इनकी इन्फरादी शक्सियत की बन्याद पर अगरी कौन था जो इसकदर तक्रीब दाहला से गुजरने के बावजूद पे खुद को हर सते पर पर रख कर अपनी चोटी से चोटी कोताही को दर गुजर करने को तयार नहीं था चाद ऐसे लोगों के बारे में ही कहा गया है के कुछ तोट दुनिया की भट्टी से गुजर कर कुंदन बन जाते है मारिज वैसे ये एक कुंदन था जना मुझे बहुत अजीज है उसका अंदाजा तो तुम अच्छी तरह लगा चुके होगे परीद की सोचों को ब्रेक मारिज की अगली बात ने लगाई उसकी बात कर मस्कुरहाट उसकी होंटों पर रिंग गई बहुत अच्छी तरह वैसे उसे धंकी समझू या इत्तिला मारिज का अंदास की थी धंकी से कम ना था कि बेसाख साथी बर वो भीरे से हसा कुछ भी समझ लो मलक साय ने मुझे बताया था कि तुम जल्दी रुखसाती चाहते हो दोनों हाथों की पहनिया टेबल पर टिका कर हाथों को बाहम पेवस करके ठोड़ी के नीचे जमाया हाँ क्योंकि मैं चाहता हूं कि इस लम्हे जब उसे किसी साथी की सबसे ज़्यादा ज़रत है मैं उसके पास हर हर लमा मचुद हूँ चाहर मेरी उन तक्रीफों का मदावा हो जाए जो मैंने उन्हें पहुँचाई है तो यासित मेरे रहजे में बोला इसमें महबबत कितनी शामिल है उसके कड़े सवाल पर वरीदे चौंक कर इसकी आँखों में जाता वैसे तो तुम भाई हो तुम्हारे सामने ये महबबत के अत्राफ अजीब लगता है लेकिन मैं ठहरा धिट बकॉल तुम्हारी बहन के तो शायद मेरी हर पल उसके साथ मौजूद ही उसके लिए सरता पैर खुद को बदल लेना अपनी कोताहियों को शमार करना अपने रस्ते बदल लेना ये सब इनसान तब ही करता है जब अपने किसी बंदे की महबबत में जगरकर उसे राह रास पर लाए जन्नाब मेरे लिए वही शक्स है जिसने अल्ला के रास्ते के जाने मुझे पलटाया अभी महबबत है, जनूर है, कैश तुम उसे जो नाम देना चाहूं दे लो उसकी लहजे की सचाई रांकों से जहांकी जन्नाब के लिए उसकी महबबत पर उसे वाकई कोई शक्त न था ठीक है मैंने आज डॉक्टर से बात की है एक अफ़े तक डिस्चार्ज कर दिया जाएगा कहते हो तो यहीं से डारेक्ट उकसाती कर देते है मलक साही से भी वो बात कर चुका था इसलिए इस वक्त वरीद से खुल कर गुफता को कर रहा था जैसे तुम मनासिब संजों मैं मां साही को भी ले आउंगा उसकी बात पर मारीज ने अस बात में सलिल आया ठीक है मैं मलक साही से फाइनल बात कर लेता हूँ तुर देखते हैं तुमने अगर काउ जाना हो तो बेशक एक दो दिन के लिए चले चाओ मैं यहीं पर हूँ मारीज ने उसे उपर की मैं तो जाना चाता था लेकिन मेरे चाचा और दाया बहुत भी प्रेबेटे अब वहां पगड़ी किसे बाननी जानी है उसकी जंग शुरू हो चुकी है वह सिजाईया हसा एक बात कहूं एक मशुरा है मारीज ने कुछ सोच कर कहा जरूर हरीज ने उसकी जानी देखकर इजाज़त दी तुम क्यों नहीं अपने बाप की जगे समाल लेते मुझे यकीन है वहां की लोगों को एक इनसाफ पसद सच्चे और खरे शक्स की अच्चच जरूरत है मारीज की बात पसमें बेयकीनी से उसे देखा तुम समझते हो ये सब होने के बावचूद भी मुझे इस सब की खौइश है तो मेरी बात तो गलत समझ देओ मारीज ने अपीम सरिलाए नहीं या ये ताज और तक्स इंसान को स्वाए खुद को खुदा समझ लेने की और क्या देता है वो टूटे लहजम बोला जरूरी तो नहीं हमें यही तो मुझरियात बदलने हैं फिर इस बात पर सोचना ज़रूर चलो सब के लिए चाय के कहे दे वो दोनों उट खड़े वे मैं कहे रहूं कि मैं किसी महनिकार को नहीं जाता समझ नहीं आ रहे एक तुम लोगों को पिछले तीन दिन से उसका जिसमाने जिमान लिया जाया था अब वो था कि कुछ उगलने और मानने को तयार ना था तेरी आदाश लगता है बिलकुल ही खराब हो किया सर डालो उसका ठंडे यख पानी के ड्रम में उसका सर डाला गया यहां तक कि वो बंदेवे हाथ जोर जोर से चलाने लगा बाल उसे पकड़ कर उसका सर बाहर निकाला सरदी में ऐसी तक्रीव दा सजा वजहा चौदी को महसूस हुआ उसका चहरा सुन हो गया है ना देखने की हमती ना बोलने की बकवास करेगा कि नहीं एक जोरदार हंटर उसे कमीज से मुबरा जिसम पर पड़ा मैं मैंने उसे रेप नहीं किया था वो बिलबला उठा चलो ये तो याद आया कि महन निकाल कौन थी अब ये भी आता आजाएगा कि कब कहां कैसे और किस तरह तुने उस बेचारी औरत के साथ जादा दिकी थी समू अब दूसरे ड्रम में डालो पलीस आफिसर ने अपनी खड़ी की नौक उसकी मंजमित फुड़ी में जोर से मारते वे घुस्सर से जबड़े भेंटे कहा दूसरे ड्रम में खौलता पानी था जिस पुलीस आहिलकार ने उसे जकर रखा था उसे बालों से थाम कर फिर से उसका मुँ खौलते पानी में डाला उसकी चीफ निकल गई बाहर निकालो उने ढाल होकर बमश्किल उस आहिलकार के साहरे खड़ा था जजी बेहोश वोड कया है उसी गरदन एक जानी के लुड़कते देखकर वो बोला होने दो अभी तो सारी खोश आने है उसे पेंको उस हरामजादे को उसकी कोट्री में और आज से उसकी दाल और रोटी बिलकुल बन उसकी बेहोश जिसम पर जोड़ से अपने बोट मारकर उस से बाहर निकल गया आज दो दिन बाद उसमें थोड़ी हिम्मत हुई मलिक आयास के फोन पर बात करने की सुबह य उन्होंने रज़िया कि बहुत असरार पर में हास्पिटल बिजवाया था और माया को वापस बुलबा लिया नश्रा तो किसी सुरत वहां से जाने को तयान ना थी वरीद को भी बहुत असरार करके उसने यूनी भिजवाना शुरू कर दिया था वहां से सिधा वो हॉस्पिटल ही आता था असलाम अलेकूम बाबा साही ती मी आवास बोली वालेकूम असलाम कैसी हो बेटा उनके लहजे में हमेशा वाली नर्मी और शफकत थी मैं ठीक हूँ आप कैसे हैं उनके पोशफीक लहजे पर उस पर घड़ो पानी पड़ा मैं भी ठीक हूँ तुम बताओ माईश ठीक है उनकी आवाज में शराड़ा सिती मैं बहुत शर्मिंदा हूँ आपसे मैंने बहुत बत्तमीजी की थी वो फौरान मुद्धे पर आई अरे कोई बात नहीं मौमला मारिश का था इसलिए मैंने भी मारी बातों को संजीता नहीं लिया उनकी दरिया दिली पर ठीनकी हाँ वो तो है ही आपका चहीता तो मूँ बना कर बोली मेरा तो शुरू से ही चहीता है मगर शायद अब किसी और का भी हो चुका है उनके छेड़ने वाले अंदास पर उसका छेरा तब गया नजाने क्या क्या बगवास उमारिश के हवारे से उनके सामने कर गई त्यूफ अब सोच सोच कर शदीर शर्रम आ रही थी बाबा साइं उसने इहतिजाजी नारा लगाया हाँ हाँ मुझे अच्छा लगा तुम्हारा ऐसा उसके लिए पोजसी होना मगर बेटे मुझे बुरा लगा जब तुमने हमें बताए बिना हवेली जाने का फैसला किया उन्हें ये लगा गनीमत लगा उसे थोड़ा सा समझाए उसकी गल्दी की तरफ उसकी तवज़े दिलाए बेटे शिद्ध पसंदी अच्छी है मगर इतनी नहीं कि इनसान नफ़ नुकसान की परवाना करे उनके सर्जिश ने उसे मजीद शर्मसार किया मैं तो तुमने जितना तंग करना था कर लिया मैं उमीद करूंगा कि तुम मारिच को अप अपनी हरकतों से आजिस ना करो वो हलके फलके लहज़े में उसे बहुत कुछ समझा गय और इससे बात करते थोड़ा आप जनाब का इत्माम कर लो तो और भी अच्छी बात है मैं जानता हूं तुम दिल की बहुत अच्छी साफर खरी हो मगर बहुत से जगों पर बहुत सी मसलते देख कदम उठाना पड़ता है मारिज कभी तुम्हारी शिकायत नहीं करेगा लेकिन मैं चाहता हूं कि वो दिल में भी तुम्हारे और मेरे हवाले से कोई बात न रखे समझ रही हुना बेटे जी बाबसाई मेरी तरफ से आपको कोई शिकायत नहीं लेगी मुझे नहीं मारिज को शिकायत ना हूँ उन्होंने पौरण उसकी तसी की जी जी अलविदाई कलमात के बाद उसने फोन रखकर एक सुकून भरी सांस ली हाए अब मारिज को आप कहना पड़ेगा मली कयास के अलपास सोचकर उसे एक नहीं फिकर लाहक हुई वो और नश्रा कुछ देर पहले फ्लेट आये थी रजिया वरीद अपने और मारिज के लिए उकुछ खाने का इत्माव करने आई मारिज के आजकल मसलसल कोट के चपकर लग रहे थे कल उसकी पैनल के साथ मिटिंग भी थी इसे सिलसले में वापस आते से शाम हो गई हॉस्पिटर पहुंचते ही जर्नाबर रजिया से मिलकर वरीद के वहां हुने कद मिरान करते नश्रा कुले कर उफलेट के लिए निकल आया मारिज फिरेश हुने चला गया चब के उसने चादर दारते किचन कर उठ दिया हेलो नश्रापा चाए बनाने के साथ साथ तो माया की कॉल पी अटेंड कर जुकी थी कैसी हो विरेश सी आवाज मुझे बाते करने लगी आपको पता चला माया के सवाल पर उचौंकी किस बात का पैन में दूर डालता हाथ उसका थमा जरनाब आपको हस्पिटल से डिस्चार्ज करवा कर वरीद भाई रुखसी करवा कर ले जाएंगी उसके इंटिशाब पर उस्धीद हैरान हुई तुम्हें किसने बताया दूर डालकर फिटिज में वापस रखते वो हैरान परिशान सी फैन को देख रही थी अम्मा साही ने बाबा साही मारिज भाई और असीद भाई ने मिलकर फैसला किया है वरीद भाई ने उनसे गुजारिश की थी उसकी बात पर मुठियां भज गई कि मेरे हाथों से अब जाय हो जाएगा ओबर बढ़ाई क्या कह रही है माया बमश्कुल सुन पाई मगर कोई एक लवज भी फले न पड़ा कुछ नहीं अच्छा मैं ज़रा काम करें तोड़ी तोड़ी देर तक कॉल करती है मारिश को कमरे से बाहर आता देखकर उसने फॉरन फोन बन किया अब ज़र तुम मुझे कोई बात बता दो फोन बन करती हूँ वो पंजे ढ़ार कर उसके पीछे पड़ गई कफ लिंक्स बन करता हूँ छटके से सर उठाकर उसके कुंखवार तासराद देखने लगा अब क्या कुसूर कर दिया मैंने एक थंडी सांस भरकर उसके अदालत में पेश होने के लिए तयार था नश्रा ने खबगी भई नजर उसके वजिया चहरे पड़ा लिए मस्करट किलर की शलवार कमी स्प्रेश था वो नश्रा को कुस्ता दिला रहा था एक क्या बेवकुफी है जरनाप की हॉस्पिटल से रुखसती करवा रहे हो वो चाय भूलकर फिचन में केबिनर्स भंगालते मारिच की पीछे-पीछे बिरने लगी साथ साथ उसका सर भी खारी थी हाँ तो वैसे बोला जैसी कोई बात ही नहीं यह फैस्बा कब हुआ उसकी बेनियाजी पर सुलख करे गई परीद ने एक दो दिन पहले कहा था आज सुबह ही फाइनल हुआ मैं सुबह से आप से मिलने ही सका वरना सबसे पहले आपको ही बताता डाजिस्टो का रोल निकाल का उसमे पिलेट में रखा और इसमी बेवकूफी क्या है इशारे से उसका ध्यान चाय पकने की जानी मब्सूल करवाई तो बहुत अकलमंदी है ऐसे कोई रुखसत करता है बेटी को वो चाय डालते भी अफ़ाखवा सी बोली पहली बात यह है के वरीब के खांदान की सिच्वेशन ऐसी नहीं के वो कोई आम हालात की शादी अरेंज़ करे दूसरे यह वरीब की खुआश है के वो जरनाब के ठीक होने तक उसे अपनी ही पास रखना चाता है कैदू बन रही है उसकी बात पर मारिज की उमियत के मताबिक फिर से खुंखोर तासुरात उसके जहरे पर बिकरे मैं क्यों विलन बनूँगी वो सर जटक कर बोली हाथ बढ़ा कर कब थामा मुझे लगता है जरनाब अभी इस सब के लिए तयार नहीं उपाएगी वो जरनाब का सपार्ट रवया नोट कर चुकी थी अपनी रुखसती पर तो आप भी तयार नहीं थी उसे कुछ याद दिलानी लगा ओहो मैं और तुम कहां से बीच में आ गए वरीद बहुत समयदार है और इस रिष्टे की नजाकतों से भी बहुभी वाकिफ है और जरनाब की कंडिशन से भी यही अच्छा मौका है जरनाब उसके करीब रहेगी तो शायद उसकी महबत को बहता तरीके से कुबूल कर पाएगी इसकी बात पर नश्रा के जरे पर नरम तासुर बिकरा तो हर रिष्टे के लिए कितने मुत्वाजन अंदास में सोचते हो न उसकी मौत रफ हुई यह तारीफ ती यह इतला एक प्लेन प्लीज उसका हाथ थाम कर सवाल क्या तारीफ की कोशिश की थी उसकी एकदम हाथ थामने वो जिजगकर उसे गूरते भी बोली जब मैं समंदर के करीब रहते सबर कर सकता हूँ तो वरीद भी कर सकता है यो डोंट वरी फिलहाल इस बात की टेंशन ले के एक दो दिन में मलिक साही और आपकी अमा साही तुम्हें आप कहा जाए है अल्ला मारिच मैं कैसे कहूंगी उसे फिर से फिकर लहाक हो चुकी थी मारिच का कहका भरपूर था जैसे मैं आपको अब बीबी की जगे नश्रा कहा करूंगा वो बड़े आराम से उसका नाम ले कया था मारिच कितना अच्छा लगता है मेरा नाम तुम्हारे मूझ से उगले जचचक बड़े मज़े से उसकी तारीफ कर चुकी थी वो वाकर अजीब थी बेबाग भी और जैसे मारिच पहल करता तुई मुई हो जाती थी उसके इन दोनों रंगों में वो खुद भी कई बार उलट जाता था मेरी तारीफे ना करे फिर नुकसान भुगतना पड़ता है तो आपके हाथों के तोते उर जाते वो गहरी नजरों से देखते उसे नजरे जुकाने पर मज़ूर कर चुका था अच्छा बस पौरण चोहर मत बना करो वो घबराते चाय का खाली कप लिए पौरण वहां से उठी आप मौका ही नहीं देती पौरण मेरे अर्मानों पर पानी डाल देती हो बेचार की से बोला अच्छा ये बताओ वजहार चौधरी के केस का क्या बना कुछ कंफेस किया उसनी या नहीं तो किचन में जाती ही खाने की तैयारी करने लगी घंटे दो में उन्हें वापस हॉस्पिटल जाना था जी आखिरकार कुछ रोज जिसमानी रिमान के बाद वो अपने तमाम जुराइम का इतिराफ कर चुका है मारिज की बाद पर उसने शुकर किया कर मेरे भी केस का फैसला होगा उसकी पुष्ट पर खड़ा वो गंभी लहजें बोला वैसे तुम्हारी सजा ये हुनी चाहिए कि दिन रात तुम्हें आफिस में ही रहना पड़ता उसकी कंबी लहजे ने हाथ पाफ उलाए सदा तो वाकई बहुत कड़ी मिल रही है और लहजे में तजस्स समो कर बोला वो क्या? वो भी मसरूफ से अंदास मुढ़ी दो महीने के लिए सस्पेंड किया जा रहा है यानि दिन रात आपको जहिलना पड़ेगा उसकी हाथ से चुरी लेते तेज़े से सबसिया काटने लगा लेकिन नशरा को ब्रेक लगवा गया क्या? मुझे जहिलना पड़ता है तुम्हें वो गुस्से की ज्यादाती से चिलाए मार जिसके चहरे के तने तासुरा देखकर हंसते वे उसके चहरे पर जुका, दो महीनों के लिए हम हनीमून पर चलेंगे उससे खुद से लगाया, उसके गुस्से को ठंडा करने में काम्याब हो गया नशरा की बोलती तो उसके अम्मा से ही बंद हो चुकी थी इतना लंबा हनीमून कौन करता है? नजरे उसके इशर्ट के बटन से उचा कर बोली मैं और आप वैसे मलिक साई का ख्याल है वजहात वाले केस के बाद हमारे वलीमे के छोटी सी तक्रीब रखी जाए आपका क्या ख्याल है उसकी जुकी, लरस्ती, पलको का फेल मारिश के लिए बिलकुल नया और बेहद दिलफरेव था मुझे क्या पता? तुम ही बने रहो फंक्शन का और्गिनाइजर किसी की रुकसाती का अरेंज कर रहे हो तो किसी के वलीमे का उसकी नजरों की जसारात से घपराती हुई लहजे की लोड़कणाट पर बमश्किल काबू पाते बोली आपके नाज नहीं उठाओंगा तो किसके उठाओंगा? हाँ, मगर यह इजाज़त तब तक है जब तक राहिमा मारिज नहीं आ जाती उसकी आखरी बात पर ढटके से नशरा ने इसकी कंदे से सर उठाया यह राहिमा कौन है? तासुरात ये अखलक बदले खूर कर मारिज को देखा हमारी बेटी जो आपका परतू होगी हसका उसके माते से अपना माता टिकाए मारिज के अलपास नशरा की दिनकी धरकाने बढ़ा रहे थे तुम तुम बस बहुत खुजूल हो गयो हटो, खाना बनाने दो चहरे के सुरकी किसी तौर कम न हुई तो उसका हिसार तोड़ते वो मारिज को खुल कर हसने पर मजबूर कर रही थी वरीज उसके साथ रात हॉस्पिडल मौजूद था मारिज और नशरा रजिया को जबरदस्ती अपने फ्लेट आराम की करसे ले गए थे जरनाव रुकसाथी के लिए तयार नहीं थी और वो दोनों चानते थी वरीज का इस सिल्सले में उससे बात करना उससे कायल करना बेहर जरूरी था उसी करसे वो वरीज को उसके पास अकिला छोड़ गए क्यों परिशान हों से वाश्रूम ले जाना खाना किलाना तब वो अपने जिम्मे ले चुका था इस वक्ट भी उसे सूप पिला रहा था और उसके जहरे पर तफकरात को बासानी पर सकता था क्या परिशान नहीं होना चाहिए उल्टक से सवाल करने लगी उसके हिसासात ना जाने क्यों वरीद के लिए अब भी स्कर्द ही थे नहीं जब मैं तुम्हारी परिशानी ले चुका हूँ तो तुम्हीं परिशान होने की क्या जूरत है उसे सूप पिलाते हुँ मुसलसल उसे नजरों के हिसार में लिये वे था उसकी आँखे अब भी वरीद को वैसे ही दिवाना करती थी मैं आपके साथ या जिन्दगी तो गुजाने के लिए तयार हो जाओ खुद को किसी नग किसी तोर आमदा कर लो मगर वो उस बंदे की अच्छाय की मौतर रफो गई थी मगर वो खुद को उसके साथ जिन्दगी गुजाने के लिए तयार नहीं कर पा रही थी मगर क्या वरीद ने उसे मजीद बोलने पर उक्साया मगर आप मुझसे किसी महबबत और उल्फत की उमीद मत रखेगा मुझे इन जजबों पर यकीम नहीं वो नजरे जुकाए एक हाथ से मजीद सूफ ना पीने के लिए मना कर चुकी थी वरीद ने सूफ वाला बाउल साइट टेबल पर रखा फिसक कर उसके मजीद करीब आया जरनाब ने चौनक कर उसका करीब आना महसूस किया उसका दाया हाथ अपने हाथों में ठाम कर उसने लग कुशाए कि मैंने पहले भी कहा था मुझे तुम्हारा साथ चाहिए तुमारी महबत मिल गई तो मेरी खुश नसीबे में इजाफा होगा ना मिली तो मुझे कोई मलाल नहीं होगा बस तुम साथ रहो मेरे लिए यही बहुत होगा तुम जानती हो तुमारी महबत में मुझे इस कदर बदल दिया है कि मैं वरीच चौदरी रहा ही नहीं मेरा अंदर बाहर बस हर सिम्थ तुम हो मैं मैं नहीं रहा मैं तुम हो चुका हूँ उसका जजबात से चूल लहजा जरनाब के दिल की खसीलों को ढ़ाने की भरपूर तगदो कर रहा था तुमारी महबत में मुझे सबर और सकामत सिखाई है और इन दोनों चीज़ों के सारे मैं इस उमीद पर पूरी जिन्दगी तुम्हारे साथ कुजाने के लिए तयान हूँ के कभी न कभी तुम्हारे दिल में थोड़ इसी जगे तो बना पाऊंगा तुम्हें छोड़ने का तो सोच भी नहीं सकता मगर मेरी खुदकर्जी समझो तुम्हें किसी और के लिए छोड़ भी नहीं सकता महबबस उसके हाथों पर लब रखे तन्ना आपके हाथों के कपकपाहट ने उसे इतनी तसलिए जरूर दिलाए कि वो उससे महबबत भले ना करती मैंगर उसकी महबबत और शिदतों को पूरी तरह महसूस जरूर करती है यह आपके साथ जादती होगी नचाने कि उसे वरीद के लिए अपना सर्ज अंदास को सोचकर बुरा लगता था तो तुम दिल को आमदा कर ले ना कि वो मेरे साथ ये जादती ना करे गेरी नज़े उसकी बड़ी बड़ी आँखों में डाल कर गया उसे अपनी महबबत में जगड़ा कभी पश्टाएंगे वो अपने शक उस पर आया कर रही थी पश्टाना होता तो इतनी आगे तक का सफर ही ना करता मैंने तो हर नतीज़ को पसे पुछ डाल कर खुद को तुमारी महबबत के धारे पर छोड़ दिया डूबू या पाल लगो मुझे इससे गज़ नहीं इसका हुर्फ हुर्फ उसकी सच्चाई का गवा था उसने आसूद की से लमा भर के लिए आँखे बंगे तो फिर मैं कल अम्मा साइंग को बला लो परसु से उसे डिस्चारज करना था और आज उसे हर हाल में मनाना जरूरी था अगर कभी पच्चताए तो याद रखे का मैं महबबत तो भले करू ना करू फिर आप पर कभी यकीन नहीं करूँगी उसे बावर करवा गई तुम्हारे इस यकीन का मान कभी तूटने नहीं दूँगा ये वादा है तुमसे महबबत से उसकी सभी पेशानी को चुआ पहले बार जरनाब को उसका अपने नज़ी काना बुरा नहीं लगा ये अजीब से हसास ने उसके दिल को चुआ तुम मिरे लिए बहुत कीमती हो उसका चेरा हातों में लिए उसके नक्ष आँखों से चुने लगा महबबत से उसे खुद में समेटा जरनाब ने आँखे बंद करके खुद को अल्ला की जानिब से अपने लिए चुने गए इस शक्स को सपुर्द कर दिया जरनाब पर नश्रा इस वक्त पेशन बैट पर टांगे लटकाये बढ़े थी मारिच मली कयास और धरीना और रजिया को अपने फिलर्ड से लेकर आ रहा था कल की रात नश्रा और मारिच दोनों उसके साथ रहे वरीद सुग्रा वेकम को लेने कया था तरनाम ने कभी नहीं सोचा था ये दिन उसकी जिन्दगी में आएगा बच्पन से अब तक इतनी गयर मामूली वाक्यात उसके साथ पेश आये कि शादी जैसा एहम रिष्टा और दिन अपनी जिन्दगी से खारिच कर चुकी थी किसी को वहा ना पाकर नश्रा को चन एहम बाते करने के लिए मौका और नहायत मनासिब लगा मैं तुम्हारे लिए आज बहुत खुश हूँ उसका बाया बाजू अब हरकत करने लगा था नश्रा नहाले से उसके बाजू पर हाथ रखकर महबत भरी लहजे में कहा चांती हूँ तुम और भाई दोनों मेरे लिए आज बहुत खुश हो वो हले हले मुसकुराई उसके ना ना करने के बावजूद नश्रा दिदाजेब और स्टालिश पारीग धागे और हलके से काम वाला जिंग कलर का सूट उसके लिए लेकर आई थी इस वक्त वही जेबतन के बढ़ी थी चहरे पर चोटों के निशाना आते अभी वो सहरे के साथ ही चलती थी सूट के साथ का डुपटा उड़े वो कुछ उलजी कुछ निढ़ाल सी थी जना महबत दुनिया का सबसे कीम्ती तोफ़ा है अगर हो जाये तो क्या ही खुबसूरत बात है और अगर ना हो तो किसी की महबत की कदर कर लीनी चाहिए मैं जानती हूँ तुम्हारे दिल में अभी बहुत से वस्वसे होंगे मगर एक बार दिल से इन शकूक और शबहात को निकाल कर वरीक की शक्सियत का तज़्या करो तो तुम्हें अंदास होगा कि वो शक्स तिरे से ही तुम्हारी महबत की बदूलत बदल गया उसकी आंके, उसका चहरा, उसका हरहर अंदास चीश चीकर तुम्हारी महबत का दम भरता है उसे एक मौका दो कि वो खुद पर लगे सब दागों को दो सके दरनाफ सा जुकाय उसकी बाते सुन रही थी तुम्हारी महरी दोनों के साथ जिन्दगी ने किसमत ने बहुत से सितम किये मगर तुम दोनों की सबसे अच्छी बात ये है कि तुम लोगों ने किसमत की सितम जरीपी पर आहाव वगा नहीं किये हमत नहीं हारे जिन्दगी की आंकों में आंके डाल कर हर मुसीबत, हर मुश्किल का मुकाबला किया मारिज ने तो मेरी महबत को अपना कर पराख दिल होने का सुबूत दे दिया वो जिन्दगी के इस पदलाओं पर भी साबर और शाके हो चुका है ये चैलिंज भी उसने कुबूल कर लिया है तो फिर तुम क्यों नहीं ऐसा कर सकती जरनाब ने पलंके उठाकर उसकी चानिद देखा तुम सही कह रही हो इसलिए मैं वरीज को एक और आखरी मौका देने के लिए तयार हो गई हूँ मैं ये नहीं कहती कि मैं चन्हीं लमों में उसकी महबबत पर एमान ले आऊंगी क्योंके महबबत इतनी जल्दी हो ही नहीं सकती ये तो मसलसल खुद को जुटला जुटला कर फिर उसकी आगे खुटने टेकने का नाम है हाँ अगर ये सफ़र शायद मैं शुरू कर चुकी हूँ वलीद ने जो यकीन मुझे सौबबा है उसी पर एतिबार करके मैं उसके साथ हम कदम होने को तयार हूँ बस दूआ करना नश्रा मेरे दिल में कभी ख्याल ना आए कि ये वलीद चौदरी का भाई है जिसने मेरी इस्दत तार तार करने में कोई कसन नहीं छोड़ती मुझे डर है मैं बदला ना लू अब मैं माव कर दू उसका हाथ ठाम करो अपनी दिली कैफियाद बताते नश्रा कुछ वोड़ इसी बच्ची लगी जो किसी नई जगे नए लोगों के दर्मियान जाने से खौफ़सदा हो मुझे पूरी उमीद है तुम ऐसक कुछ नहीं करोगी तुम मारिज की बहन हो इतनी ही बावाकार और इतनी ही मश्बूत हो उसकी हम्मत बंदाने लगी महबत किसमत वालों के दर प्रकटाती है तुम उसकी दस्तक पर उसे अंदर बुला लेना नश्रा नहीं सर इलाते मुस्कुरा कर कहा तुम इतनी अच्छी बाते कैसे करने लग गई जन्नाब ने शरी लहजे में कहा ओ पिलीज अब ये मत कहना मेरे भाई की सोबत का सर लग रहा है नश्रा हाथ उढ़ा कर जन्नाब की नकर उतार कर बोली हा हा बात तो सच है अब चाहे तुम मानो या ना मानो वो कंदे उचका कर बोली फिर बढ़कर उसे कंदे से लग गई मेरा ये नया सफर आसान होगा ना इतनी मुश्किल जन्दगी वो देख चुकी थी इतनी जल्दी वो नॉर्मल होती भी तो कैसे इन्शालला बहुत आसान होगा नश्रा ने उसे जोर से भेशते महबबस उसके सर पर प्यार करके यकीन दहानी करवाई कुछी देल में वो सब हास्पिरल में मौजूद थे सुगरा ने बढ़कर उसे खुद में समोते प्यार किया वो वरीद के लिए आज बहुत खुछ थी खुछ तो आज रजिया बेकम भी बहुत थी गो के जरनाब के साथ अभी वो बहुत कम वक्त खुदार सकी थी लेकिन वो मुतमें थी कि उनकी बेटी अपने घर वाली हो गई है जिंदगी रही तो मिलना चुनना तो हमेशे रहेगा बहुत शुकरिया भाई साहब शुगरा बेकम जरनाब से अलग होकर मली कयास की जानी मुड़ते हुए ता शुकर आमेश लजिम बोली शुकरिया आप का कि आप तक हमारा बहुत साथ दिया अल्ला आप के लिए आसानिया पैदा करे मली कयास ने साजुकाए को शफीक अंदास में कहा विर्कुल बहन आपने बहुत तकलीफे सही उसके बावजूद आपने हिमत नहीं हारी सरीना बेकम ने उनके कंदे पर हाथ रखी उन्हें सराहते वे कहा बस मेरी जित्नी सकती मैंने उन फर्सुदार रस्मों अश्यतानियत के मकाबला करने की पूरी कोशिश थी मैं बबान दहल बहुत से फिलाफात नहीं कर सकती थी लेकिन नहीं अस्ताफ हो अल्लह रस्ते खुद बखुद बना देता है इनकी बात पर सबने सर हिलाया मेरी बेटी का बहुत ख्यार रखियेगा मुझे तो उससे पूरी तरह महबत करने उसके नाज उठाने का मौका ही नहीं मिल सका के पराई हो गई है रजिया नम आँखों से जरनाब को देखते बोली जिसकी अपनी आँखे चलकने को तयार थी वरी ने एक नजर उसके आंसों जब पकड़ते पहरे पटाली आफ फिकर मत करें ये मेरी बेटी बंद का चारे है उसे हमारे पास अब कोई और तकलीफ सहनी नहीं पड़ेगी जरनाब को साथ लगाए और अजिया विकम को तसली दे रहे थी सबसे मिलकर वाखिर में मलिक आयास की जानी बड़ी उन्होंने बढ़कर उसे साथ लगा कर महबब से सर पर प्यार किया I am sorry मैंने आपका दिल दुखाया इसका इशारा अपने और वरीद के निकाह के जाने था मुझे उमीद है नादानी तुमने पहले और आखरी बार की थी और महबबस उसे खुद से लिपटाए मान भरे लहजे में बोली और हुले से सहरी ला गए उन्होंने महबबस उसे खुद सिर्थ अलग करते माते पर प्यार दिया बाजों से थाम के मारिश के करीब किया जसने बढ़कर उसे खुद में समय तिया जसनाब को एक गुनार सुकून महसुस हुआ उसे बाप याद नहीं था मगर मारिश ने बाप से बढ़कर उसके लिए किया तुम बहुत बहुत प्यारी हो मुझे इस कदर मजबूत होते भी उसनाब में खुद को बेहत कमजूर महसुस कर रहा था बेटिया और बेहने तो सवाना मर्द को भी कमजूर कर देती है मारिश को अच्छी तरह इस बात का हिसास हुआ और इसके सबसे बड़ी ताकत भी थी और उतनी ही बड़ी कमजूरी भी मुझे हमेशा ऐसे ही चाहेंगे न उसके सीने से सर उठा कर उसके सवाल में अजीब सी आस थी कि तुम यह पूछने की जरुरत है तुमारे शादी करने का यह मकसद नहीं कि तुमसे नाता तोड़ लिया है बलकि यह तो अब और भी मजबूत हो गया है उसके चेहरे से आंसु साफ करते अपने सुरुक आंखों में महबब समो कर उसे यकीन दिलाया आप से भी माफी मागनी है आपको भी बहुत बुरी तरह हर्ट किया है उसकी बात पर एकदम मारिज की नज़रे सामने आंसु बहाती नशरा पर पड़ी बस आइंदा कुछ भी छुपा कर मत करना उन्हीं जानती थी उसकी कल्की का खम्याजा किसी और ने भुकता था हैं अपना ख्याल रखना मैं और नशरा तो यही है तुमारे पास आते जाते रहेंगे मारिज ने बास समचते उसे खुद से अलग किया वक्त काफी हो गया था वरीद को हाथ से उसे थामने का शारा किया उसने बढ़कर मारिज की हाथ हटाते ही उसे बास उसे ख़ाम का सहरा दिया अलगर ने एक मर्द बाप उसके जिन्दगी से लिया तो कितने ही और मर्दों के हाथों में उसे कखाला देती तिनों ने उसे हदेली का च्छा बना कर रखखा अललगर के बढ़कर कोई ना समच सकता है ना जान सकता है उसे और सुग्रा वेकम को लिए सीधा अपने फ्लैट में पहुंचा तुम अपने पुराने घर भी रह सकते हूँ सुग्रा ने उसे रास्ते में भी वहां जाने की जित की जो बहुत अरसे से उसके जेरे तसरुफ था नहीं मेरा दिल नहीं लगता वहां वैसे भी मैं आपको अपनी कमाई से खरी दे अपने घर रखना थाता हूँ बेशक छोटा सही बहरया वो मेरा अपना घर है वरीत की बात पर चुप कर गई यकिनन वो बहुत सी अजियत से उस लमें गुजर रहा था वो अपने सब भाईयों में सबसे ज़्यादा बाप के नस्दिक था अब बाप को ये गिनाओना रूप न जाने वो कैसे सह गया किसे से कुछ नहीं कहा मगर वो जानती थी वो अंदर ही अंदर सदीद तकलीफ में था जननाब पीछे बैटी खामुशी से उनकी बाते सुन रही थी फ्लैट के कपार्टमेंट में रुकते ही उसने जननाब की जाने से लाया एक बैग गारी से निकाला लिफ्ट से वो अपने फ्लोर पर उन्हीं लेकर आया वो फ्लैट तकरीबन मारिज के फ्लैट जैसा ही था मगर कशादा ज्यादा था और एक और इजाफ़ा ये था के इस फ्लैट में सिल्डिया चड़कर दो कमरे उपर की जानी बी थे लाउंज की किलास वाल के पार बहुत कशादा पैरिस था जहां से नीचे के जानी बहुत पसी लौन का मंज़र आँकों को बेहत भला लगता था जनाब को लिए वो अपने कमरे में आया कमरे से ही उसकी नफासाद पसंद सबीयत का अंदाजा हो रहा था डाग गरे फरनीचर में बैट था बैट के सामने काउट और उसके दाएं जानीब दीवार के साथ ड्रेसिंग टेबल मौझूद था बैट के बाएं जानीब दो चोटी कुरसिया रखी गई थी जिनके पीछे बड़ी सी चिड़की के आगे दबीस परदे पड़े थे बैट के सामने बड़ी सी वार ड्रॉप थी ड्रेसिंग के साथ ही वाश्रूम का दर्वाजा खुलता था जानाब को बैट पर बिठाएं कमर के पीछे दो तक्ये लगाएं वो इतने से में ही अच्छी खासी ठग गई थी सुग्रा बेकम भी उनके पीछे उसकी कमरे में मौझूद थी आप बैटे मैं अभी आता हूँ उन्हें जानाब के पास पिठा कर वो कमरे से निकल गया चादर उतार दू पैते साथ ही उन्होंने बढ़कर उसकी चादर उतार कर उसके कंधे पर डुपटा दे दिया ठाने के खुछ लाओं इसनी महबबस उससे पूछ रही थी उसने नफी में सरह लाकर थोड़ा सा किसकते उनके लिए अपने पास ही बैटने की जगे बनाई जब तुम्हारे बारे में मालू हुआ था तब से ही तुम्हे देखने देखे बिना दिलने खुआश की थी कि तुम मेरे बेटे का नसीब बन जाओ उसके खरीब बैटे महबबस उसके कपहाद थामे वो गर्दान पीछे किये संजीत की से उनकी बास सुन रही थी नजर उठा कर उनका मस्कुराता चहरा देखकर बेरिया सी मस्कुरात उन्हें दी अल्ला करे यह हमेशा तुमारे हक में ऐसा ही अच्छा रही मेरा बेटा खुश किसमत है इसकी जिन्दगी में तुम जैसी बाहादर लड़की लिखी गई उसके थोड़ी चूते वो धीमे लेजन बोली मस्कुराहट मसलसल उनके होंटों पर रक्सा थी जरनाब की बलके लेरस कर जुकी मुझे आपके बेटे और शोहर के लिए अफसोस है उनके हाथ में थामे अपने हाथ को देखके वो साफ को इसे बोली हाँ कुछ लोगों और रिष्टों के लिए वक्त अफसोस ही रह जाता है रंडी आ भर कर बोली हम लोगों को उनकी गलतियों की बस निशान दही कर सकते है मगर उनके सर पर बंदूक रखकर उन्हें मना नहीं कर सकते क्या शायद मैं तुम्हारी तरह इतनी हमत वाली नहीं थी के बुराई की खुल कर मुखालिक करती मुझे छप चिन जाने का खौफ था मगर तुम्हें ऐसा कोई खौफ नहीं था वो पहली बार यूं किसी से अपने दिल का हाल पहरे थी वो वाकर शायद उसे बेटी बना कर लाई थी या फिर गम गुसार जरनाब ने दूसरा हाथ उनके हाथ पर रखकर ठटपाया गोया तसलिदी हो इसलिए मैं चाहती थी तुम जैसी लड़की से मेरे वरीद की नसल परवान चड़े जो उन सब गंदी रिवायत को कुचल डाले कि फिर कोई इतना बेबस नहों इस मौशरे के हाथो उन लोगों के हाथो उन्होंने बढ़कर उसकी पेशानी चुमे वरीद अपने बाप के बहुत नजदिक था यकिनां अन्दा से तूट चुका होगा मैं उमीद करती हूँ तुम उसे समेट लोगी उन्होंने उमीद भई नज़रोस की जाने देखा जो नज़रे चुडाते मैं कोशिश करूँगी उनके मुससल खुद पर मौजूद नज़रो को महसुस करके उसने उन्हें तसली दी नज़रे चूटी थी या सची जन्हाब अभी खुद भी फैसला नहीं कर सके मगर वो उन्हें मायूस भी नहीं करना चाहती थी हमेशा खुशर आबाद रहो कल मैं चली जाओंगी लेकिन उमीद करती हूँ जल्दी तुम ठीक होकर वलीद के हमरा आओगी अभी वलीद की बीवी को मेरी बहुत ज़रत है उसके चेहरे पर महबब से हाथ रखके उन्होंने अपनी मजबूरी बताई इंशालला मैं जरूर आउंगी नजाने वो ये सब कैसे कह रही थी उसके खुद भी अंदाजनी हुपा रहा था रात में जिस वक्त वो कमरे में आया हो कुछ देर पहले ही नीम पूरी करके उठी थी इसी वक्त वाश्रूम जाना जाती थी सुगरा बेगम सारा वक्त उसके हमरा रही इसलिए वरीद कमरे में ज़्यादा देर के लिए नहीं आया था इसे खाना देकर दवाई देकर नचाने उकिन कामों मसरूफ था इस वक्त भी उसकी आवाश कमरे में आती खटपट से खुली आखे खोल कर सामने देखा जहां वालमारी कोले अपने कपड़ों के साथ उसके कपड़े रख रहा था गरनाप को चनपल के लिए ये सब बहुत अजीब और अनुखा लगा कभी वहमों गुमान में भी नहीं सोचा था वो इस शक्स के कमरे में उसके घर में उसके बैट भाई हूँ इसने कास लेटी होगी और वो इसकी चीज़ों को पुरे हक से हाथ लगा रहा होगा बैट पर होती सासराथ पसमें गर्दन मोर कर पीछे देखा जहां वो एक बाजू पर जोड देकर फटकर बैटी बैट के साथ टेक लगा रही थी वरी तेज़ी से उसकी जानी बढ़ने लगा पुरान हाथ उठाकर उसे आगे आने से रोका इतनी कमजोर नहीं हुई थोड़ा बहुत तो जिल सकती हूँ सादे से लहजे में कहा तुम कभी भी कमजोर नहीं थी उसके जिगर जिगर करती नज़रों ने जर्नाब को अपने हिसार में लिया कि खुद पर मर्कूज नज़रों को महसुस करते उसका हाथ ना महसुस अंदाज में अपने डुपटे की जाने गया वरिद ने एकदम रुख मोड कर बाकी का काम समेटा अल्मारी बन करके बैठके दुसरे जाने बाकर से करीब बैठा थैंक्यू तुम ने मुझे एक मौका दिया वो हकिकतन उसका मश्पूर था मैंने हवेली से दो मुलाजमा बलवा लिये कल मेरे यूनी जाते ही वो कुमारे पास रहेंगे उसके बिखरे बालों को माते से पीछे करते हाथ से समार रहा था सर्णाब का जहरा उसके हाथों की बड़ती हरकत पे सुख हो रहा था वही हाथ उसके चहरे पर ठहरा महुंबस से उसकी पल को उसकी आँखों पर अंगो था फेरा मुझे एकीन ही नहीं आ रहा तुम मेरे कमरे में मेरे इतने करीब मौजूद है उसके जजबास से चूर अलफाज उसके आँखों की गर्माईश सब उसकी महबत की दावेदार थे कुछ लोग खास होते हैं और कुछ खासल खास होते हैं तुम आखरी वाली केटेगरी में से हो उसकी आवास का बोजल पन बढ़ रहा था जरनाब को अपने हवाल मुक्तल होते महसूस वे क्या मैं आउनलाइन अपना सिमस्टर पूरा कर सकती हूँ उसका ध्यान हटाने के लिए उसे आफिर उसे एक अलगी मौज़ू छिड़ना पड़ा लमी भर के लिए चौंका फिर उसके चहरे पर फैली अगर मैं मज़ामत नहीं कर रही तो इसका मतलब यह नहीं कि आप फैल दे चले जाए जो पूछा है उसका जवाब दे तो दबंग पड़क फ्लहजा वरीत को खुलकर हसने पर मजबूर कर गया उसका हाथ छोड़कर अपकी वो उसकी गोद में सर रख कर चुका था जरनाब का मुह हैरत की जादती से खुल गया फैलना इसको कहते में ड़क की नाथ भोले से दबाते उसके तासरात का इज लेते बोला ऑनलाइन पढ़ने के बारे में मैं कल पता करूँगा अगर तो इजादत मिल गई तो फिशला कवर करवा कर बागी का सिमस्टर पढ़ लेना उसकी नंबी चोटी को थामे उसके बालों से खेले लेना का जरनाब उसकी बे तकल्लिक वोपर उसे खुल भी नहीं पा रही थी कमबक्त ऐसी एक्सरे करती नजरों से देखता था कि उसका चेहरा समतमा उठता आप इतने फ्रैंक किस खुशी में हो रहे हैं? उसकी जसारतों पर वो शदीद घबरार का शिकार हो रही थी वो कैसे उसे हटाए फ्रैंक मैं इसी खुशी में हो रहा हूं कि मा बदलत आपके शोहर होते है और शोहर इतना सा तो फ्रैंक हो इसकता है न कि हाथ को फिर से खामते उधी में लहजम बोलता उसकी इजादत तल कर रहा था अच्छा उठे मुझे नीन आ रही है इसकी बात सुनकर उस पर हैरतों के पहाड उटे कितना सोना है तुमने लड़की फिछले तीन घंटों से सो रही हो अभी भी तुम्हारी नीन पूरी नहीं हुई वह हैरत की जादाती से उट पर था जरनाब ने मुस्कुरहाट दभाई मुझे सरा चेक करने दो कहीं तुम्हें दोवाईयों की सुरत में भंग तो नहीं दे रहे साइट टेबल्स उसकी दोवाईयों वाला शौपर उठाकर नए सीरेस उसकी दोवाईया टेक करा था की बात पर जरनाब खुल कर मुस्कुरहाई ओ आप भस्ती भी है दोवाईयों से नजर हटाकर उसकी जानिब देखते मस्मी हैरत का मुझाहरा किया क्यों मुझे हसना मना है जरनाब की हसी को ब्रेक लगा भंवे सुकेर कर उसे देखा बिलकुल नहीं मगर इतना कम हसना मना है उसका लिज़ा फिर शिद्दत समेट लाया बढ़कर उसकी पेशानी पर महबत भरा लंग छोड़ा पहले अपनी आँखों में कैद किया था और आज हसी में कैद कर लिया है कि पोशोग नजरे उसके चेहरे से हटने किसे इंकारी थी जरनाब ने नजरे चुरा ली अब आप क्या सारी रात ऐसी बातों से मेरा दिमाग खाते रहेंगे वो फिर से बात पलड़े नहीं हम मज़िद रॉमेंटिक बाते भी कर सकते हैं वो शरीर वआ उसकी घूरी पर उसका कहका बेसाथता था तो लो फिर स्ट्रॉक एक्स्चेंज पर बाते करते हैं ऐसी हिला यानी बाते करके वो वाकई बहुत देर उसका सर खाता रहा मगर इस सब के दोरान वो उसे खुद से बेत तगलुफ करने में कामियाब हो गया था रजिया जरीना और मली कयास हस्पिडल से ही गाओ की जानिब निकल चुके थे वो मारिज के साथ वापस अपने फ्लैट आ गई थी उसे फ्लैट पर छोड़कर वो पैनल मिटिंग के लिए जा चुका था आफिस पहुंचते हुँ सीधा अपने सीनियर्स के कमरे की जानिब बढ़ा जहां पांच लोग उस मिटिंग में शामिल थे दर्वाजा नौक करके जादत मिलते हैं अंदर दाकिला बैठिये उन्हें इसलिए उड़ करते वो उन पांच लोगों के सामने रखी में इसके करीब रखी कुर्सियों में से एक की जानिब बढ़ा आपका रिकॉर्ड बेहत शफाफ है लिकिन कि हम पूछ सकते हैं कि ऐसा क्या मौमला था कि आपने अपने प्रोफेशन पर जजबात को हावी आने दिया गो कि इन सब के सामने उसकी हिस्ट्री फाइल की सुरत मौजूद थी उसके बावजूद वो उससे बयान लेना चाहते थे सर मेरी फैमिली इस मौमले में इन्वाल थी और कुछ नाजिबा मेसेजिस की बिना पर मैं अपने गुस्टे पर काबू नहीं रख पाया समतवाजन ले जा उन सब को उन फाइल्स में मौजूद उसके पहले से रिकॉर्ड कुर्दा बयान के साथ मताबिकत करता हुआ लगा आप जानते हैं आपने अपने प्रोफिशन के चंद एहम रूल्स को तोड़ा है सामने मौजूद एक सिनियर ने सवाल किया कि सर मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ इसलिए आज आपके सामने सच्चा ही लिए पेश हुआ हूँ इसका बहारी शफाफ लेज़ा किसी किसम के जूट से पाक था तोके इस शक्स पर पहले से भी केसेस फुल चुके थे लहाज़ा एक मुल्जुन को मानने की बदलत आपकी सजा में सक्ती नहीं की गई एक सिनियर की बात पर उसने महस सर हिलाने पर एक्टिपा किया आपको दो मेहने के लिए सस्पेंड किया जा रहा है लेकिन आपका नाम उन लोगों की लिस्ट में शामिल कर दिया गया है जो दो बारी ऐसी कोई भी गलती करेंगे तो उन्हें अपनी जौब से हाथ दोने पड़ेंगे कि आपके लिए पहली और आखरी वार्नी है कि अपने उहदे का इस्तिमाल किसी सूरत गलत नहीं करना इस डैट किलियर मारिश मलिक उन्होंने सभाओं से तमाम मौमला समिटे अपना फैसला सुनाया तो यकिनां वो पहले ही तर्टीब दे चुके थे लेकिन उसे सामने पिठा कर वार्निंग देना असल मकसद था जी से मैं बहुत अच्छे से इस बात का अंदाजा कर चुका हूँ और आपको उमीद दिलाता हूँ मैं अब कभी कानून के तैक पुर्दा उसलों को तोड़ने की कल्की नहीं करूँगा ने पूरी तरह से उन्हें यकिन दिलाया बहुत अच्छी बात है के दो बारा ऐसे किसी सुरतहाल से आपको और हमें गुजरना न पड़े पेपर पर साइन करते हैं अपनी बार जारी रखते हुए थे अब आप जा सकते हैं उमीद है दो महीने बाद आप अपनी जिम्मेदारिया इसी तरह अंजाम देंगे जैसा पहले देते रहे हैं उनकी बात पर उसने फिर से सारी लाया अपनी सीट से उट गया उन्हें सिल्यूट किया आपके सस्पेंशन पेपर्स तयार हो चुके है आप उनको लेते हुए जाएगा उनकी बात पर उसने एक बार फिर सिल्यूट करके कमरे से बाहर कदम बढ़ाए उसकी वापसी रात तक हुई थी खामुशी से खाना खाकर वो कमरे के जानी बढ़ गया नश्रन ने उसका मुझामल अंदाज बुरी तरह महसूस किया वो यही समझी के सस्पेंट होने की वज़े से वो परेशान है खाने के बरतन दोकर कीचन सम्रेट कर तमाम दर्वाज़े चेक करके और कमरे में आई जहां मुबाइल हाथ में ले नजाने क्या यक्टुक देख रहा था चेहरे पर दोख खुशी गम के मिलेजिले तासुरा थे वो इसकदर महू था कि उसने नश्रा का कमरे में आना उसके करीब बैठना महसूस ना किया नश्रा ने थोड़ा सा आगे जैसे ही उसके मुबाइल की स्क्रीन को देखा वहाँ सरनाब की उनके शादी पर लिगए एक तस्वीर जगमा कर रही थी नश्रा को उसकी फजमर्दगी की वज़े अब समझ आई महुब बस उसे कंदे पर हाथ रखा वो चौंग गया फिर मुबाइल बन करके नश्रा के जानी मतवज़वा तुम किस कदर हिस्तास इंसान हो अब पता चला वन्ना तो पत्थर लगते थे मज़े से उसके उसके पर तफसरा कर रही थी ये अंदाजा तो आपको बहुत पहले हो जाना चाहिए था कमाल जब्द से अपने आंसू पीका चेहरे पर मुस्कुराइट लिये उसे महुबत लटाती नजरों से देखा मैं सिर्फ अपने हवाले से नहीं हर रिष्टे के हवाले से केरिंग वैसे जर्नाम बहुत खुशनसीब है उसके कंदे पसर रखे फहिमाईशी अंदाज अपनाया खुशनसीब तो आप भी है उसके कंदों के गिर्द बाजू का हिसार बांद कर उसे कुछ और करीब किया अच्छा मैं के सवाले से उसे खुशनसीब कहने लगी थी तर उठा कर उसके जाने देखते सवाल किया यही कि उसे मेरे जैसा भाई मिला और आपको मुझ जैसा शुहार दूसरा बाजू भी उसके गिर्द लपेट कर उसके खड़ी नापको महबब से चुआ बड़े खुश पहिमो उसके तरदीर के बिना मज़े से बोलती उसके मुस्कुराते लबो को देखा वरीद उसका बहुत ख्यार रखे का तुम फिकर मत करो उसे तसली दे इंशालला इस बंदे को परक ना चुका होता तो कभी जर्नाब को उसके साथ न भीचता नश्रा के घने बालों से ढखे सरपर ठोड़ी डिकायों से खुद में भेंच कर गया उसने किसी शक को जटका अच्छा एक बात बताओ तुम्हें मैं सजी सोरी अच्छी लगती हूँ उसाथ की में उसका ध्यान बटाया वो भी खासा जहान दीदा था फौरान समझ गया हसकर उसे पीछे करके उसके चहरे के जानी देखा अब आप जाती है मैं आपकी सची जूटी तारीफे करूँ लग दातों में दबाए शोख मस्कुराट रोकी जूटी तारीफ करके तो दिखाओ सच सच बताओ वो मस्मी खुबगी से बोली हम इसे खुद से पीछे करते पुर सोच अंदाज में एक जानी देखने लगा इतना सोचना पड़ता है मेरी तारीफ करने के लिए वो सदमे से बोली उसकी हालत पर वो खुलकर मस्कुराया आप सच में मुझे हर रोक में अच्छी लगती है लेकिन जब सच्ची सवड़ती है तो क्या ही बात है वो साब गोई से बोला लेकिन वो रोक कभी कभी वना रोज हजा समारा देखकर मैं आपकी असल शकल भूल जाओंगा इससे पहले कि अपनी तारीफ पर खुश होती उसमें फॉरण से उसे खुशकुन ख्यालों से बाहन ला पटका तुम ना कभी ढंग से मेरी तारीफ ना करना ऐसी बात करोगे कि सारी खुश्पैमी को आग लग चाए अपने कंदों से उसके हाँ जटा कर मूँ बना कर बोली उसके नाराज़की पे वो एक बार फिर उसके गर्द हिसार बांग गया मैं तो दिन रात आपकी तारीफ करने को तयार हूँ लेकिन वो क्या है कि अमलन तारीफ में ज्यादा पसंद है मुझे लेकिन आप उस पे ऐसी हवास बाकता होती है कि मजबूरन मुझे अपनी तारीफ पे बंद बानने पड़ते है कि कान में सरगोशी किसे अंताज में रसम रेलता हो वो वाकई इसलमे उसके हवास बाकता कर गया तुम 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 बस फजूलिया तो उतर आया करो बात मेरी तारीफ क्यों रही थी उसके लोग देदी नजरे उसके चेहरे की सुरकी बढ़ा रही थी नजरे चुराते उसके हिसास से निकलने की कोशिश थी मैं भी तारीफ की ही बात कर रहा था तो खुमार आरूट लहजे में कहता उस पर पूरी तरह चाच चुका था आज मुझे आपकी महबबत को पूरी तरह महसुस करने दे नर्मी से से ठामे नशरा उसकी परमाईश पर बुखला गई मारिच उसने सहम कर उसकी शिदते लुटाते अंदास को देखा क्या हम सारी उमर एक दुसरे से अपने हिससात चुपाते ही रह जाएंगे इस महबबत को दुआम बख़चते उसका बोजह लहजा महबबत भरे लंब्स नशरा को महबबत के इस नए सफर पर ले जाने को तयार थे अपनी सांसों को शुमार करते उसने हैस्ता से सिकंदे पसर रखते गोया उसे अपना आप सौंब दिया मारिज ने मुस्पराते इसी कांच की गुरिया की तरह से खुद में समेट लिया और आखिर आज अपने तमाम जुरायम कुबूर करने के बाद फैसला सुनने के लिए उकमरे अदालत में मौझूद था आखरी गवा के तौर पर मारिज भी वहां मौझूद था वजहा चौदरी के केस की आखरी खड़ी के तौर पर मैं एक शख्स को इस कटहरे में बुलाना चाहता हूँ जो ना सिफ महनिगार के कतल का एनी शाहिद था बलके उसके पास वजहा चौदरी की दो निशानिया भी मौझूद है मारिज मलिक मेरी आप से दर्खास है कि आप कटहरे में आईए वकील ने जच की इजादत मिलते ही केस की समाज शुरू होते ही मारिज को कटहरे में आने की दावत दी दूसरे कटहरे में खड़े वजहा चौदरी ने बमश्किल आंके कौल कर अपने सामने खड़े मारिज मलिक को देखा मसलसल रिमांड और घुरूर तोटने पर उसकी हालत बरसों की बिमार किसी थी मारिज चंड लमें तो उसे पहचान ही नहीं पाया तो उसके सामने मौजूद शक्स वजहा चौदरी है जो चलता था तो ऐसे के जमीन पर मौजूद हर मखलूब को रोन डालेगा आज गंते, पंदे और सरजुकाई, बड़ी शेयो, बिखरे बाल और अबतल हालत ने उसे बतला दिया था कि वो इंसान है जो किसी भी लमें वक्त यर्दिश में आ सकता था और आ चुका था वो इंसान जिसे अल्ला ने उसी विट्टी से पैदा किया है जहां वो अपने पाओ की दमकते लोगों के दिल लर्जा देता है वही इंसान जिसे ना गुरूर जच्टा है और ना में वही इंसान जिसका अंजाम इस मुट्टी में मिल जाना है मारीज ने गहरी सांस लेकर कुरान पर हाथ रखा मैं जो कहूंगा सच कहूंगा सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगा इसकी नजरे मुसलसल वजाहत चौधरी को देख रही थी और दिन अल्ला की चुनी गई इसके लिए इस सजा पर बार बार अस्तवपार का वर्थ कर रहा था मैं महिन निगार का बेटा हूँ इसके अलपास पजाहत चौधरी की आंके खूलने के लिए काफी थे छे साल की उमर में मैंने इस शक्त के हाथो अपनी मां का रेप होते देखा ना सिर्फ रेप बलके इस शक्त ने उन्हें कतल करवाए कि घड़ी और इसकी अंगोटी उस बार की निशानिया है जो वहाँ उस औरत को नोचने खसोटने में वहाँ भूलाया जब्त से सुर्ख परते चहरे के साथ और किस दिल से वो माज़रा बयान कर रहा था कि वही जानता था एक एक हख़एत सुनते वहाँ मौजूद लोग तंग उस बेटे की बहादुरी देख रहे थे जो आज अपनी माँ के मुझरिम के सामने खड़ा की आँखों में आँखे काड़े उसका फक्ट चहरा देख रहा था मैं तमाम हकायक बता चुका हूँ बाकी के तमाम कैसेस के लिस्ट आपके पास मौजूद है ये कहते साथी वो कठेरे से निकल कर अपनी सीर पर बैठ चुका था फिश्टे तमाम समातों और आज की समात सुनने के बाद अदालत इस नतीजे पर पहुंची है के वजहाद चौदरी को मुक्तलिब बच्चियों के साथ जादती करने और बहुत से लोगों को बिलवास्ता पतल करने के जुर्मे सजा मौत की सजा सुनाती है फैसला सुनते ही वजहाद चौदरी के रौंटे खड़े हो गए मारीज ने एक निकाहें गलत उसके सफैद पढ़ते चहरे की जाने देखा एक और वजूद भी वहां शिदत गिरिया से जब्द के मनाजित तेह कर रहा था वरीज चौदरी अदालत के आखरी सीटों में से एक पे बराजमान था चौँके वजहाद चौदरी अपने सबी चरायम का इतिराफ कर चुका था वरीज ने मुनासिबे ही समझा के बाप और बेटे को एक दूसरे क्यामने सामने होकर गवाही देने के इस तकलीफ दा मरहले से बचा ले जाए उसे बजहाद चौदरी से तो कोई हमदादी ना थी हाँ मगर वरीज की तकलीफ का अंदाजा जरूर था और वो उसे तकलीफ नहीं देना चाता था वरीज जिस खामुशे से वहां आया उसी खामुशे से वहां से जा चुका था रात के आखरी पहर उसकी नीन सिस्कियों की आवाज से खुली चंद लम्हें नील को बलब की रोशनी में उसे समझ नहीं आई कि वो चाक चुकी है या खुआब में या आवाज सुनाई दे रहे हाथ बढ़ा कर वरीज की जगए को टटूला बैट पर वरीज की जगए खाली थी हलका साथर उठा कर आवास की जानी देखा कमरे में अलमारी के सामने जाए नमाज बिचायों सिच्दे में गिरा जारो कतार रो रो रहा था जरनाब आहस्ता से अपनी जगए पर उट बैटी आज वजाहा चौदरी के केस का फैसला हुआ था नशरा से उसे फैसला मालम हो ग रहता था लेकिन आज सोने से पहले तक वो बिलकुल गुमसुम असोचों में डूबा रहा जरनाब ने भी उसे जादा नहीं चेड़ा जो भी था जैसा भी था वो उसका बाप था जरनाब टांगे लटका कर इस्टिक पकर आहस्ता से जलती उसके पास दे चौप सिच्दे स उटकर दौा मांगने मजबूर था आजसो चेहरे को भी गो चुके थे वो इतना महू था कि उसे जरनाब के उटने का इल्म ही नहीं हुआ जिस लम्हें जरनाब ने कंदे पर हाथ रखा वो उस लम्हें चौँका चेहरा साफ करके गर्दन मोड कर से देखा कुछ चाहिए ग जा नमाज उठाकर अलमारी में रखते वो उसके करीब आया नजरे हनूस उसे चुरा रहा था मगर मुझे कब से नजर नहीं आ रहें कि विदू मानी बात पर वरीद ने नजरे उठाकर उसकी बड़ी बड़ी गोर आँखों में जाका क्या वाकर तुम्हें मेरी तलाश थी लहज़े में बेयकीनी थी अपना आदी बनाकर एकदम अजनवी कर देंगे तो क्या तलाश नहीं करूंगी आगे बढ़कर उसके सीने पर हाथ रखा वरीद को उसका लम्स एक अलगी सुकून बख़श गया सही कहते है मेरीं के लम्स में तकलीफ रफा करने का ऐसा इहसा होता है जो किसी दवास typ Kane मुंकिन नहीं होता मैं तुमसे कभी अजनवित नहीं बरत सकता कुछ मौमले ऐसे होते हैं जिन में इंसान अपने और अल्ला के तर्मियान किसी तीसरे को आने नहीं दे सकता चाहे वो आपकी महबत ही क्यों नहों अल्ला और बंदे के मौमलात में भी प्राइविसी चाहिए होती है और आनसू बड़ा ही प्रसनल मौमला है किसी ने पर रखे हाथ पर हाथ रखे उफी की हसी हस्ते बोला सरनाप को उसके इस रूप से बड़ी तकलीफ हुई कुछ लोगों की महबत के उनके हस्ते किलते चहरे के आप ऐसे आदी हो जाते है कि उनकी गमजदा हालत शदीद बेचैनी से दोचार करती है सरनाप को भी ऐसी बेचैनी ने अपने लपेट में ले लिया अगर आप समझते हैं तो अपनी परिशानी मुझसे भी शेयर कर सकते है उसे अनदासा नहीं था उसे अपने रिश्टे का मान बखश रही थी पभी कभी हम चाइते हुए भी इसी बहुत अपने को परिशान नहीं कर सकते वह अपने लिए ही वो से नर्मी से अपने सार लगाय औपना गम गलत करने की कोशिश कर रहा था वो आपके वालिद के कुछ कहने से पहले वरीद ने उसके मूँ पर अपना हाथ रखकर उसको वही रोक दिया मेरे और अपने दर्मियान किसी ऐसे शक्स को मत लाना कभी जिसके जिकर पर मुझे तुमारे सामने शर्मिन्दगी महसस हो मेरा जो तालुब जिसके साथ था वो सब तुमसे प्रिसकस करने की मुझे जरूरत नहीं मेरे साथ सिर्फ अपना तज़करा किया करो मेरी मा का किया करो बस किस दर्द से वो ये सब कह रहा था वो ही जानता था मगर अपनी जात के सपहलू और उसकी तकलीफ को वो वाकरी जर्नाब तक के साथ शेयर नहीं करना चाता था उमने दवाई ली थी वो अपनी सोचों में गिरा उसे रात की दवाई देना भूल गया उसे खुद से अलग करते उसने फिकरमन बहजे में को पूछा знаю जर्नाब ने उसकी आँकों में जाकते नफी में सरिलाया क्या करती हो या अपना खयार रखा करो कुछ हमलाया तो जिमेदारी आप ने लेती उसके इस्ताक भी अंदास पर वो उसे अलग करते करते चिच्चका वापस उसे अपने सामने करते अपके इसकी नजरों से महबत की शोले लगके जनाब के इत्मिनान ने गेरा शायद उसकी नजरों में हर लमे अपनी महबत देखने की इतनी आदी हो गई थी उसे मफ़कूत देखकर वो हकिकतन आज घबरा गई थी क्या महबत रंग ले आई हैं उसके सवाल में बड़ा वाज़े पैगाम चुपा था नहीं बस इस तक पहुशने का सफ़र शुरू हो गया है उसाफ को इसे बोली वरीद के चहरे पर शफ़ाफ मुस्कुराहाट रेंगी एहसास है कि हमदर्दी उसकी बात पर उसने जटके से सर उठा कर उसकी जानिब खश्मगी नज़ों से देखा आप कहां से इसे बेचा रहे है कि हमदर्दी की जाए आंके सुक्यर कर नाख चड़ाई वरीद उसके अंदास पर खुल कर मुस्कुराया इस्टिक उसके हाथ से लेकर एक जानिब रखते बढ़कर उसे बासुम इठाया मरीज इश्क में मुब्तिला शक्स से भी बढ़कर कोई बेचा रहा इस दुनिया में नहीं होगा इसकी गहरी मोलती नजरों ने बड़े गौर से जरनाब का गुलाबी होता चहरा देखा उसकी बदलती रंगत में उसे मेहजूस किया क्या इस मरीज इश्क को इश्क की हदों को चूने की जादत है त्याहिस्ता से बैट पर उसकी जगे पर लिटा कर इसकी आँखों में अपनी आँखे काड़े वो जरनाब का हलब खुश्क कर गया आँखे बंद करके उसमें गहरा सांस लिया आखिर तो ये लमा उनके दर्मियान ठहरना ही था उसका गम करने की खवाइश मन थी और वो अपना गम बूलने की जस्तजू लिया उसकी कुरुबत में गुम होना चाहता था अगर मैं ना कहूं से शायद उसका मजीद इंतिहान मक्सूद था धरकने तो कुछ और कह रही है उसकी करीब करते हो बोजह लहजे में बोला फिर जुबान की क्यूं सुन रहे है वह है आमई इस लहजे में बोली महबत जो नहीं है दिल ये भी कह रहा है उसके चहरे पर महबत भरा लंप सोड़ते वो उससे समेटने पर मजबूर कर रहा था महबत तो कभी नहीं होगी इसकी आँखों में बमश्किल देखे उसका महबत से नफिक करना वरीद को मज़ा दे गया मैं मजबूर कर दूँगा कि बालों में जहरा चुपाए हो उसे महबत भरे गिरफ्ट में ले चुका था इसकी धौन सर नाप को हमेशा की तरह बेबस कर रहा था नजाने कहां कहां गुंता और किन किन लोगों से मुलता था तो अकेली हट में उसका इंतजार करती थी क्या करो यहां बहुत से दोस्त है वो जान ही नहीं छोड़ रहे इसकी दोहाईयों पर आज का सारा दिन उसके साथ रहा था मगर सारा दिन सिर ताने ही सुनता तो उन्हीं के साथ हनीमून मनाते मुझे हवेली छोड़ाते वो सरजटा कर गुस्ते से बोली तो आज तो आपके साथ हूँ वो उसके गुस्ते को शान्त करते बोला बहुत महरबानी तुमारी तो एक चोटी पर बैठी फार खाने वाले अंदास बोली उसके मुँ फुलाने पर मस्कुराए बगर नहीं रह सका अच्छा वो सामने पहार पर चलना है एक जाने पिशारा करके बोला मुझे इतनी बरफ में चला नहीं जा रहा तर्दी से सुर्ख होती नाफ सुकेर कर बोली मेरा हाथ पकड़ेंगी तो चला जाएगा ना वुस्ता वापस जाकर कर ले ना अभी इर्दित को इंजॉय करे उसका हाथ ठामकर वो उसे बरफ से ठकी चौंटियों पर लिये आगे बढ़ गया मुझे गिराया ना तो अच्छा नहीं होगा उसे मश्कूक नजों से देखकर बोली कभी गिरने दिया हैं महबबस उसे साथ लगाया आँ देखा वो जो बेध्यानी में उसके जाने की ती गिर्ते गिर्ते बची तुम भी ये रोमैंस वापस जाकर करना अभी इर्दित को इंजॉय करने दो कि बाज उपर हाथ मारते हूं उसी के अंदास बोली पता है जो किसी की बात की नकल उतारता है वो कौन होता है शरारती लहजिंग बोला जानता था वो तब जाएगी वो तुम होते हो बंदर कहेगे वो हजब साबक चिर्ड सी कुर्टी इतने दिनों का गुस्ता बुलाए वो उस पर चड़ दोड़ी थी जो कर बरफ का गोला बनाकर उसके जाने बुचाला शे साल बाद एक तो मुझे तुमारी इस लॉजिक की समझ नहीं आती वो इस वक्त घर की विरानी से उक्ताई उससे उलज रही थी जो मज़े से मुझे लगाया उससे साथ लिये सोफे पर बैठा इस तनहाई और मन पसंद साथी का साथ इंजॉय कर रहा था जब बूरी हो जाएगी तब मेरी इनलॉजिक को याद करेगी इसके बालों में हाथ देरता वो उसकी चुनलाहट का मज़ा ले रहा था पिछले तीन सालों से वो दोनों एक विकेंड बच्चों को हवेली भेज देते थे और वो विकेंड मारिश का अपनी प्यारी बीवी के साथ अकेले घर में गुजरता था इस विकेंड वो अपने और नश्रा के दर्मियान किसी तीसरे को बरदाश नहीं करता था चाहे वो उसकी पांच साला प्यारी बेटी राहिमा मारिश थी या तीन साला बेटा चेर दिम मारिश था उससे अगला विकेंड वो भी बच्चों के हमरा हवेली जाकर रहते थे पढ़ाए खतम करते ही मारिश की बिजनस में नश्रा भी उसका साथ देनी लगी प्लीस की नौकरी के साथ वो बिजनस मैनेज नहीं कर पा रहा था नश्रा ने आगे बढ़कर उसका साथ भरपूर तरीकी से दिया इन छे सालों में उसे बेटी और बेटे का तुफ़ा दे चुकी थी हर गुजरता दिन उसकी महबत में इजाफा कर रहा था आपकी महबत कम हो गई है तो मुँ बना कर बोला जी नहीं यह तक्सीम हो गई है और महबत की तक्सीम में फिर भी सबसे ज़्यादा हिस्सा तुम्हारा ही निकलता है मज़स इसकी कोड में मौजूद पॉपकॉर्ण के बाउल से पॉपकॉर्ण खाते बोली उसे मज़ीद तक्सीम होना चाहिए गहरी नजरों की मफ़ूम पर नश्रा ने घूर कर उसे देखा चुप करो बच्चे दो ही अच्छे उसकी इतनी जल्दी बात समझने पर उकहका लगाए बगर ना रह सका दो बच्चों पे महबत खतम होती महसूस हो रही है तुम्हें किसरे पर तुम समझोगे कि मैं तुम्हें ही भूल गई हूँ फिर से शिक्पे शुरू हो जाते है मेरी तरफ नहीं देखती मेरा ख्याल नहीं रखती हलाके बच्चों से ज़्यादा तुमने अभी भी मुझ पर कबज़ा किया है वहाथ उठा को उसे उसकी हरकते याद दिलाने लगी मारी जहस्ते हस्ते उसे खुद में भेंचते उसे हमेशा कितरा घबराट मुझ दिला कर चुका था बड़ी बड़ी बाते करने में आपका कोई सानी नहीं लेकिन यहां आपका हाथ पकला वहाँ आपकी घबराट शुरू उसकी हालत से हिज उठाते बोला हाँ तो तुम इनसानों की तरह बात सुना करो न वो फास्ता कायम करने की नाकाम कोशिश करने लगी अच्छा मैं जानवरों की तरह सुनता हूँ उसके होंक होते चहरे को देखते मज़े से बोला जी वो भी जनली जानवर आप एक ही बार मुझे अपने पसंदिदा अलखाबास से नवाज दे यह हर कोई दिन बाद मेरे नामों की लिस्ट में इजाप हो जाता है उससे मश्वरा देने लगा जल्दी इस पर अमल करूंगी उसके रोमेंटिक मूट का वो हमेशा की तरह पतेनास करके उसे लड़ाई में उलचा चुकी थी उन दोनों को ढूंटा आखिर वो पाइन बाद की जाने बाया जानता था अगर जन्नाब पूरी हवेले में कहीं न मिले तो बस आखरी जगे ये भेना दरफ्त था यहां तो वो लाजमी मिल जाती थी और अपनी छोट इसी परी सारिया और वरीत को भी साथ ली होती थी बाबस आई वरीत को अपनी जानी बाते देखका सारिया बढ़कर उसकी गोद में चड़ी आपको दादो बुला रहे हैं जल्दी से जाओ उसके गालों पर प्यार करते उसे हवेली की जानी भगाया दरनाब भी इतनी देर में उठकर उसके करीब आ चुकी थी ये दरफ्त और मेरी बीवी जनम जनम का साथ है क्या उसके जाने देखते हो पर मसा अंदाज में बोला वो हस पड़ी इस दरफ्त से बहुत सी यादे जुड़ी है आपकी मार से बचने के लिए उसमें पना लेती थी वो रवानगी में कह गई अपनी बात की सक्ती का हैसास वरीद के चहरे पर लहराने वाले साय से हुआ आगे बढ़कर उसके बाजों पर हाथ रखा आएम सॉरी वाकिकतन शर्मिंदा सी हो गई चॉकलेट ब्राउन शलवार सोट मलबूस अपनी हयात को देखा सर पर डुपटा जमाय चादर कंदों पर रखियो उसे लमों में अकलीवदा लमों से बाहर निकाल लाई वही तो थी जिसकी खवाइश वो रद नहीं कर सकता था उसे की बदलत आज वो अपने बाप की सीट समाल चुका था उसे आज भी जरनाब की अलफाज याद थे जो इस इस लाके की बागे समालने के लिए उसने अदा किया थे इस रात उसकी मा का फोन आया था कि वहां के लोग वरीद चौदरी को अपनी लाके के हमकुरान के तोर पर दिखना चाते है तो मसलसल इस बात से निकारी था उसी रात उसकी माने जरनाब को फोन करके उसे मनाने की दर्फास दी थी आप क्यों खोफ़जदा है आकर उसमे वरीद से बात करने की हामी भली मैं अल्ला को अपने हिसाब देने से खोफ़जदा हूँ उसकी जिद को रद भी नहीं कर सकता था पहले बार उसने अपनी खुआईश बताई थी बच्चों का खेल नहीं है इसलिए आप से कह रहे हैं आप में लोगों को बहुत कुछ बदनने की उमीर नजर आ रही है हर काम अल्डा की रजा से करेंगे तो वो मुश्किलों से बचने के सो रास्ते भी दिखा देगा मगर क्या फायदा होगा अगर पहले जैसा कोई और उनके सरों पर आ जाए हमारी चन्द मेहनते तो यूँ ही अधूरी रह जाएगी उसका इशारा समच चुका था हम वहां आपका खौलज बनाने का खौब भी पुरा करेंगे तो उसकी तवज़े उसकी खौब की जानी दिलागे जिसे वो भूल चुका था मैं कहीं भी कलती करूं तुमने मेरे बखिये उध्यर देने हैं उसके साथ का खौब था जो वो इस रिष्टे के बनते ही उसे दे चुकी थी मैं हर कदम पर आपके साथ हूँ वो महबबस उसे देखते बोली और यूं सब फैसले आसान हो गए वो हवेली आ गए जाओं उसने फगड़ी समाली यहीं उसे जर्नाब ने एक प्यारी सी बेटी का तौपा भी दिया जो अब पांस साल की हो चुकी थी मैं आज भी अपने हर फैल की माफी मंगता हूँ हाल मैं लोडते हूँ अपना दर्द मस्कुराहट में छुपाता उसे भी शर्मिन्दा की से बाहर निकाल लाया वैसे तुम्हारे ख्याल में अब एक शरार्टी से बच्चे को भी यहां तुम दोनों के साथ मौजूबत होना चाहिए उसके कंदे के गिर्द बाजू हाल करते उसे लिए वाहिस्ता रवी से बाग में चलने लगा मेरे दिल का सब हाल सुनाता है वो मज़े से उसकी हैरत ज्यदा जहरे को देख रहा था मेरे दिल अभी नाफरमान नहीं हुआ कि दहुदर मेरे दिल का हाल सुनाता फिरे वो चहरा उठाकर पुर यकीन लहजे में बोली क्या यह तुम्हारे पास है उसके अलफाद जर्नाब को हमेशा की तरह उलजा रहे थे महबत का इसार करने के लिए यह बड़े तमतराख से इन जगे पर मौजूद है वो भी जर्नाब थी यानि महबत नहीं हुई वो मायूसी से सर इला कर बोला बिलकुल भी नहीं वो भी मज़े से इंकारी हुई हमारे दिल का क्यामत वाले दिन अलग से इसाब होगा वो धंकी आमेश जहजे में बोला जर्नाब उसके बेबस अंदास पर किल किलाई अच्छार आपका अलग से इसाब नहीं होगा रोस एक ही बात करके और मुझे तंग करते हैं उतीके चतुरों से उसे देखते हो बोली और तुम फिर भी तंग आकर यह नहीं कहती कि हाँ तुम ही से महबबत है वो मस्नु बेचार की तहरे पर सुमें बोला इजहार जरूरी है अपके सवाल जर्नाब की जानिब से आया बहुत उसने भी फोरण हाँ की महें लगाई फिर तो कभी नहीं करने वाली और दामन बचा गई तुम्हारे तो अच्छे भी करेंगे आज मेरे गजब के लिए तैयार रहो वो लहजे में रौब लाकर बोला रोज ही आपके गजब होता है वो हाथ से मक्य उड़ा कर बोली आज तो सुनकर ही सूंगा और सूने दूंगा वो धंकिया बढ़ती जा रहे थी और जर्नाब की किल्खिला थी जिन्दगी कितनी आसान रहसीन हो गई थी क्या ही अच्छा हो सब लोग इन किर्दारों की तरह लोगों की जिन्दगियों में आसानी लाने का सबब बने अच्छाई और बुराई का अंजाम सब जानते हैं फिर भी अपना अंजाम बुलाए वजहा चौधरी की तरह लोगों उपर जिन्दगी तंग करके फतह महसुस करते हैं फरीद ने उसके अंजाम से बहुत कुछ सीखा और यही वजह है कि आज उसके इलाके में सुकून भी है और इत्मिनान भी क्योंकि हर रात सोने से पहले वो अपना इत्साब खुद करता है इस खौफ से लोगों की मौमलात तुलजाता है कि वक्त के तराजू में उसकी बुराईयों को और कोताईयों का पढला भारी न हो जाए क्योंकि अल्ला का हिसाब बहुत कड़ा होता है फत्मिशुदा नोवल कैसी लगी जरूर बताईएगा और इस नोवल में पढले में मुझसे जो भी जल्दी जल्दी पढ़ने के चक्पर में जो भी गल्दी हुई होंगी इसके लिए माफित आती हूँ दर गुजर कर दीजेगा ठीक है और फिर से मिलेंगे कोई अच्छी सी नोवल के साथ खुदा हाफिस दुआउ मियाद रखेगा